असलाम अलेकुम मैं हूँ एसद महमूद and welcome to Xions लास्ट वीडियो में हमने HTML fundamentals के module को complete किया था आज की वीडियो से हम CSS fundamentals के module से start करेंगे चलते हैं वीडियो की तरफ मैं यहाँ पर Chrome browser को open कर लोगा और xions.com की website को यहाँ पर open कर लोगा जब हमने HTML fundamentals का part start किया था तो मैंने आपको बताया था कि जो हमें web page यहाँ पर नजर आ रहा होता है वो तीन चीजों से मिलके बना होता है यहाँ पर मैं text editor को open कर लेता हूँ जो तीन चीजें हमारे web page को बनाती है जो यहाँ पर हमें browser में नजर आता है वो है HTML, CSS और JavaScript यह तीन चीजें हमारे इस website की layout को बनाती है HTML से हम अपने website के structure को define करते हैं कि कौन सा element होगा image tag, heading tag और इस तरहां बाकि जितने भी elements हमारे website में होते हैं वो HTML से define होते हैं CSS फिर उन सभी elements को style करता है जो भी यहाँ पर styling नजर आ रही है वो सारी CSS से हुई हुई है और lastly, JavaScript functionality को जो actions होते हैं जो functionality होती है उसको define करता है ओके तो last part में हमने HTML को complete कर लिया था उसके basics को जो हमने basic fundamentals उसमें cover कर ले थे वो हमने वहाँ पर cover कर लिये थे आज की वीडियो से हम start करेंगे CSS से और हमने last time जो HTML fundamentals के test में जो एक layout बनाया था, जो structure बनाया था उसको CSS यूज़ करते होए style करेंगे यहाँ पर मैं आपको HTML, CSS और JavaScript का roll clearly show करवाने के लिए सबसे पहले JavaScript को disable कर लूँगा और साथ ही CSS को भी disable कर लूँगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने JavaScript को CSS को disable किया है तो यह पीछे जो मेरे पास बच गया है, यह सारी HTML बच गई है यहाँ तक हम लास्ट वीडियो में cover कर चुके हैं कि हम HTML को use करते होगे headings कैसे add कर सकते है, text कैसे add कर सकते है links को कैसे add कर सकते है, images और भी बागी काफी कुछ जो elements है उनको अपने web page में किस तरह add कर सकते हैं आज की वीडियो से क्योंकि हमने CSS स्टार्ट करना है तो मैं यहाँ पर CSS को enable करूगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि CSS जैसे ही मैंने enable की है तो मेरे पास जो HTML का structure था क्योंकि अभी java script disable है तो इस वज़ाद से थोड़े glitches यहाँ पर आपको नजर आ रही है लेकिन वो जो part है वो सारा java script के साथ handle होने वाना है mainly जो CSS है उससे हम अपने web page की styling करते है जैसे कि यहाँ पर यह heading का bold होना और central line होना images का in squares में आना और इस anchor tag का एक button की shape में आना यह सारा CSS के through handle होता है यह था introduction to CSS next video से हम अपने first line of code लिखेंगे जिसमें के मैं आपको बताऊँगा के CSS का syntax किस तरह का है और हम CSS का code किस तरह write करते हैं यह थी आज की video इस video में हमने देखा कि CSS क्या है और web pages में CSS का क्या role है next video से हम अपना first line of code लिखेंगे जिसमें मैं आपको CSS का syntax बताऊँगा और यह explain करूँगा कि हम अपने HTML document में CSS को किस तरह add कर सकते हैं वीडियो के related कोई भी question हो तो उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करें मैं आपसे मिलूँगा next video में तब तक के लिए लिए लाह आफिस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum मैं हूँ Aisam Mekmoud and welcome to Zayons आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि CSS को हम अपनी HTML फाइल में किस तरह एड़ कर सकते हैं हम तीन तरीकों को study करेंगे जिसके तुरू हम CSS को एड़ कर सकते हैं और साथ ही मैं आपको CSS में syntax के मतलिक भी बताऊँगा कि हम CSS में अपनी styles को किस तरह एड़ करते हैं चलते हैं वीडियो की तरह स्टार्ट करने से पहले हम सबसे पहले अपने finder explorer में finder में आ जाएंगे और लास्ट टाइम जब html fundamentals पर काम कर रहे थे तो हम इस folder में काम कर रहे थे html starter course यहां पर यह जो सारा code है यह html fundamentals का course है मैं इसको basically html fundamentals इसका एक folder बनाऊंगा और सारे code को इसमें move कर दूँगा next मैं यहां पर एक folder बनाऊंगा जिसका मैं नाम रख दूँगा css fundamentals और हम अपना सारा css fundamental का जो properties को study करेंगे और जो भी study करेंगे वो code मैं यहां पर लिखूँगा मैं इसको right click करके टर्मिनल में open कर लोगा और vs code में इस folder को open लोगा यहां से हम start करेंगे सबसे पहले हमें css और javascript को execute करने के लिए browser में देखने के लिए एक html file required होती है तो मैं यहां पर सबसे पहले html file बना लोगा index.html और यहां पर basic html skeleton को add कर लोगा यहां पर मैं इसकी title चेंज करके html fundamentals कर लोगा और यहां पर एक heading एड़ कर लोगा एच्वन understanding how to add css in your html file इसे मैं यहां पर right click करके इसका copy बात करूँगा और इसे browser में open कर लोगा यहां तक हमारा काम complete हो गया अब हम देखेंगे कि हम css को अपनी html file में किस तरह एड़ कर सकते हैं css को html file में एड़ करने के तीन तरीके हमारे पास हैं सबसे पहला तरीका inline css next internal css और last external css सबसे पहले मैं आपको inline css use करके दिखाऊंगा कि इसको कैसे add करते हैं और कैसे इसको use करते हैं फिर हम internal css को study करेंगे और फिर हम study करेंगे external css को start करते हैं आप html की file में आ जाएंगे और internal css को add करने का तरीका कर यह है कि जिस tag पर आपने css का style apply करना हो आप उस पे एक attribute है style यह special attribute है जो के हर एक html की tag पे available होता है यह हर एक tag पे available होता है इन meta tags को छोड़ के क्योंकि इन की कोई specific जो front enter इस तरह element कोई नहीं show online का जितने भी tag head section में होते हैं उन पे हम यह style का attribute apply नहीं करते है style का attribute हम apply करते हैं body tag और बाकि जितने भी tag body tag के अंदर हम use करते हैं जो के हमें यहां browser में actual कोई element के तोल पर display होते हैं उन सब में हम style का attribute use कर सकते हैं यहां पे मैंने style का attribute add किया और इसके अंदर अब मैं कोई भी css की property use कर सकता हूं css basically properties per dependent हैं जिसमें के property का नाम यूज किया जाता है और colon लगाकर उस property की value define की जाती है कि जो value आप इस property को assign करना चाते हैं और उसके बाद semicolon के साथ यह एक property declaration complete होती है यहां पे इन-line style में मैं एक property use करूंगा font size यह एक css की property है जिसको use करते हुए हम अपने text का size control कर सकते हैं font mean text जो हमने text लिखा हुआ है font लिखा हुआ है और size उसका जो size है display size उसको control करने के लिए css में कुछ units हैं जिसके तुरू हम इसके font size को control कर सकते हैं अभी के लिए हम सिर्फ most simple जो unit है उसी को study करेंगे जो के है pixel यहां पर मैं इसे लिख दूँगा 40 pixel और इसे save करूँगा और यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इसका जो font size है इसका जो size है display size वो increase हो चुका है मैं यहां पर इसको visually थोड़ा clear करने के लिए 140 pixel यहां पर add करूँगा और save करके यहां पर refresh करूँगा तो अब आप देख सकते हैं कि यह काफी clear है और आपको font size उसकी understanding हो गया कि उसको use करते होगे हम अपने text का जो size है उसको control कर सकते है एक दफ़ा मैं repeat कर देता हूँ यह font size यह CSS की property है mean कि इसका नाम exactly यही होना चाहिए हम यहां से यह hyphen नहीं खतम कर सकते हैं अगर यह करेंगे तो फिर style apply नहीं होगा मैं पहले सिर्फ size नहीं लिख सकता यह कोई valid property नहीं है यह भी apply नहीं होगा हमें इसका नाम exact लिखना परेगा और उसके बाद यह specific किसम के जो values हैं उसी को accept करता है मैं यहां पर 140 सिर्फ 140 नहीं लिख सकता इसे save परके refresh करूँगा तो यह invalid value है पहले जो मैं लिख रहा था वो invalid property थी CSS को इस property का नहीं पता जब मैंने उस property को correct कर दिया तो अब यह इसकी invalid value है क्योंकि इसके साथ मैं कोई unit define नहीं कर रहा CSS में जैसे के मैंने आपको बताया हर एक property को specific value accept करती है जो font size की property है यह specific unit की value को accept करती है जिसमें के अभी के लिए हमने सिर्फ और सिर्फ pixel को study किया PX pixel basically आपका यह जो पूरा browser होता है इसमें number of dots को represent करता है यह एक थोरा सा advanced concept है जिसको हम throw out the codes बार बार repeat करेंगे और उससे यह आपको काफी clear हो जाएगा अभी के लिए मैं यहाँ पर इसका unit we define कर दूँगा pixel और इसको save करके जब यहाँ पर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह property apply हो चुकी है मैं आपको यहाँ पर एक और प्रोपर्टी यूज करके दिखाऊंगा जिससे के मैं इस text का color control करूँगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने यहाँ पर semi colon add किया है यहाँ पर दो चीज़े हैं जो के मैंने यहाँ पर आपको explain की property का नाम उसके बाद colon colon लगा के इस property की value define करनी है कि जो इसको value हम assign करना चाहरे है और एक property जब हमारी complete हो जाए उसकी completion को show करने के लिए CSS को बताने के लिए कि यहाँ पी यह मैंने property की value assign कर दी है और next को इस property यूज करने लगाँ हमें semi colon यूज करना पड़ता है यहाँ पे मैंने semi colon एड़ कर दिया और space देके अब इस space की ज़रूरत नहीं है लेकिन यह code maintainability और readability को आपके code का structure बहतर होना चाहिए इसलिए यहाँ पे space एड़ करना बहतर है यह सिर्फ और सिर्फ readability के लिए मैं यहाँ पे space एड़ नहीं भी करूँगा semi colon require है एक property के बाद दूसरी property use करने से पहले आपने semi colon एड़ करना है यहाँ पे मैं अभी के लिए space नहीं एड़ कर रहा सिर्फ दिखाने के लिए कि वो code इतना readable नहीं होगा फिर हम वहाँ पे space एड़ करेंगे और moving forward अच्छे standard practice के साथ ही continue करेंगे यहाँ पर एक old property है जो के color को control करती है जिसका नाम भी color ही है color और अब इसकी value assign करने के लिए मुझे colon यूज़ करना परेगा shift और यह colon इसको मैं थोड़ा सा increase करके आपको दिखा देता हूँ यह colon यहाँ पे लगाया और again यहाँ पे अप space required नहीं है लेकिन readability के लिए space add करना बहता है और यहाँ पे जो भी color मैं इसको assign करना जाता हूँ again यह specific type of value को accept करता है जिसमें के keywords आ सकते हैं जैसे के green, red यह color keywords है उसके लावा यह hex code की value को भी accept कर सकता है जैसे triple zero यह black को represent करता है और इसकी full form अगर हम six time zero लिखेंगे यह value और यह value exactly same black color code को represent करती है यह चीज़ भी हम course में बार बार repeat करेंगे जिससे के आपको यह चीज़ भी काफी clear हो जेगी अभी के लिए मैं यहाँ पर एक keyword यूज़ करूँगा जो के color का नाम है जैसे के red और semicolon add कर दूँगा जिसका मतलब है कि यह property की value यहाँ पर मैंने property declaration को complete कर दिया save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो font था उसका color red हो गया यहाँ पर continue करने से पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने red लिखा है तो vs code मुझे यहाँ पर एक small box में red color code शो कर रहा है यह basically मैंने extension install की हुई है आप यहाँ पर extension के tab पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर search करेंगे color और इसे यह वाली extension मैंने install की हुई है इसी के साथ हमने दो CSS properties को सीख लिया font size जिसके थूँ हम अपने text का size कंट्रोल कर सकते हैं और color जिसके थूँ हम अपने text का color कंट्रोल कर सकते हैं और साथ ही हमने यह सीख लिया कि inline CSS किस तरह आड़ करते हैं next हम देखेंगे कि internal CSS को एड़ करने का तरीका क्या है internal CSS को एड़ करने का तरीका का यह है कि आप यहाँ पर head section में जो head का tag starting और ending tag से पहले एक tag एड़ करें जिसका नाम है style यह style का tag एड़ करें और इसके अंदर आप CSS का code लिख सकते हैं यहाँ पर आप मैं आपको CSS का code syntax बताता हूँ CSS का जो code syntax है उसमें सबसे पहले selector होता है जो के element select करने के लिए use होता है उसके बाद properties box होता है जिसको हम represent करते हैं curly brackets के साथ opening और closing और इसके अंदर हम लिखते हैं property name और same column के साथ property value और semicolon के साथ हम एक property declaration को complete करते हैं इसी तरह हम जितनी properties इस element को जो selector element जिसको हमने selected किया होता है लगाने ही होती है उन सब को इसी pattern के साथ लगा देते हैं इसको property box भी कहते हैं और declaration box भी कहते हैं यह selector यह property box यह declaration box यह एक single property declaration और इस सब को मिला के हम इसको कहते हैं CSS property CSS property box यहाँ पर मैं इसको comment कर दूँगा comment करने का तरीका का यह है कि आप यहाँ पर forward slash add करें shift 8 यह steric symbol और यहाँ पर यह comment start हो गया CSS में और comment add करने का तरीका का यह है कि आप इसको reverse order में यहाँ पर लिख दें जहाँ पर आपने comment को end करना है सब पहले आजाएगा steric और बाद में forward slash okay तो यह हमने comment यहाँ पर देखा कि CSS में comment किस तरह add करते हैं यहाँ पर आप मैं आपको internal CSS के थो एक element को style करके दिखाऊंगा हम यहाँ पर एक new heading add कर देंगे h2 and इसको मैं text दे दूँगा internal CSS okay सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया था हम selector यूज़ करते हैं जो most common selector है जो सबसे ज्यादा simplest selector वो है tag का नाम जिस element को जिस tag को आप style करना जाते हैं आप उसका नाम यहाँ पर लिखते हैं मैं यहाँ पर क्यूंके h2 को style करना जाता हूँ मैंने यहाँ पर h2 लिख दिया उसके बाद हमने सीखा था कि properties को लिखने के लिए हमने एक property box को start करना है property block को वो हम curly brackets के थूँ implement करते हैं यह property block start हो गया और इसके अंदर अब हम जो भी properties implement करना चाते हैं key और value player में वो यहाँ पर implement कर देंगे मैं same properties को यहाँ पर भी implement करके दिखाऊंगा font size और इसकी मैं जो value है वो 100 pixel यहाँ पर add कर दोगा save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि internal CSS कि जो हमने level 2 heading h2 heading add की थी वो add भी हो चुकी है और उसका font size भी 100 pixel set हो चुका है यहाँ पर आके अगर मैं इसको comment करता हूँ जिसका कर शोट हैंड वे है command plus forward slash मैं इसको एक दफ़ा प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर comment add हो जाता है एक दफ़ा और प्रेस करता हूँ तो comment remove हो जाता है यह comment को toggle करने के लिए use होता है यहाँ पर मैं इसको comment करके save करता हूँ और refresh यहाँ पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि by default जो इसका font size था वो यह है और जब मैं इसको एक different font size करके save करके यहाँ पर आता हूँ तो इसका font size उसी तरह हो जाता है next हमें जो second property की सिखी है color की वो भी यहाँ पर मैं implement करूँगा color और इसे मैं एक और keyword देदूँगा green save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसका color भी change हो गया next अब हम study करेंगे external CSS कि हम HTML में हम external CSS add करने का तरीका कर यह है कि आप सबसे पहले एक CSS की file create करते हैं मैं यहाँ पर आ जाओंगा और इस file का नाम कुछ भी हो सकता है जो common name हम use करते हैं वो है style dot और यहाँ पर आप file की extension आएगी HTML file की extension थी HTML CSS file की extension है CSS enter करूँगा और यहाँ पर यह एक CSS की file create हो चुकी है मैं यहाँ पर आके एक new heading एड कर लोंगा h3 और इसमें कह दूँगा external CSS और यहाँ पर same internal और external CSS में syntax बिल्कुल सेम है जैसे कि यहाँ पर हमने selector add किया था उसके बाद property block को start किया था और जो जो CSS की property हमने add कर दी थी उसको उसके नाम लिखा और उसकी value उसको assign कर दी थी external CSS में भी बिल्कुल ही same concept और syntax यूज होता है मैं यहाँ पर selector जो के h3 element है property block को start करूँगा यहाँ पर उसका font size जो है उसको set कर दूँगा 80 pixel और color को set कर दूँगा yellow मैं यहाँ पर save करूँगा और यहाँ पर आके अगर मैं refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि वो external CSS apply नहीं हुई इसकी वज़ा यह है कि सिरफ और सिरफ इस तरह यह file create करने से इस html की file को यह पता नहीं चलता कि यह जो style है यह मेरी file के लिए मेरे जो html quote है उसके लिए लिए लिखे गया है और मैंने उनको apply करना है उसके लिए एक जो missing piece है वो यह है कि हमें इस css की file को इस html की file के साथ link करना पड़ता है जिसका तरीका का यह है कि हम link का tag यूज़ करते हैं यहाँ पर मैंने क्या किया है मैंने सिर्फ पर सिर्फ link लिखा है और जो vs code उसकी auto completion यहाँ तो मुझे दिखा रही थी कि यह link का tag है मैंने सिर्फ enter किया है उसने by default क्योंकि link का tag by default एक css की file को add करने के लिए use होता है हमने last section में जब हम html fundamentals को कर रहे थे तो हमने यह सिखा था कि link का tag हम अपनी website का fav icon लगाने के लिए भी use करते है link के tag का एक बहुत important use case यह है कि उसको हम external css की file को link करने के लिए use करते है और यह इसका most important use case है यहाँ पर मैंने link का tag add कर दिया और हमें already पता है html fundamental के module से के rel का जो attribute है वो बताता है कि यह किस तरह की information है जो css की file हम add करते हैं उसके लिए यह specific keyword है style sheet यह as it is लिखा होना ही चाहिए यह बताता है कि यह style sheet की file को हम link कर दें और lastly href जो के हमें last fraction से पता है कि इसमें सिर्फ हमने जो उसका value होती है जो उसकी file का जैसे के fab icon के लिए हमने जो हमारी png की या जिस भी format की fab icon की file थी image उसका link यहाँ पर paste किया था hopefully आपने guess कर लिया होगा कि css की file के लिए भी हम यहाँ पर css की file का link add करेंगे उसका relative link सबसे पहले dot और forward slash यह भी हमें पता है कि dot और forward slash लगाने से यह जो html की file जहाँ पर परी हुई है वहाँ तक हम आ जाते हैं और क्योंके css की file यहाँ पर बिल्कुल साथ ही परी हुई है तो यहाँ पर save for save मैं लिख दूँँगा style और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह auto complete भी मुझे दे रहा है तो मैं इस पर click कर दूँँगा और save करूँगा यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि वो style apply हो चुका है यहाँ पर css लिखने का तरीका का बिल्कुल सेम है जैसे कि हमने internal css में लिखा हमने selector लिखा, property block को start किया property का नाम लिखा और उसकी value को लिखा internal css में हम सारी जो भी css होती है इस style के tag में add करते हैं और external css में इस separate file में add करते हैं next अब मैं आपको बताऊँगा कि इन तीनों में से हम कौन से pattern को follow करेंगे और कौन सा pattern recommended है जो css pattern हम अपने पूरे course में use करेंगे और जो most recommended pattern है वो है external css क्योंकि इसके साथ आपका जो code है वो highly maintainable लगाता है आपका जो css का सारा code है वो एक separate file में है अगर हम internal css को use करते हैं जो के un recommended नहीं है लेकिन maintainable नहीं है ये basically अगर आपका एक छोटा सा page है जिसमें आपने तस elements यूज की है और आप उसकी सिर्फ css लिखना चाते है तो आप internal css को use कर सकते हैं लेकिन मैं उसको recommend नहीं करता है आप बहतर है कि external css को use करें क्योंकि उसके साथ आपका code जो है वो proper और maintainable लाता है और जो inline css है ये हम बिल्कुल भी use नहीं करेंगे ये सिर्फ मैंने आपको दिखाने के लिए और सिखाने के लिए कि css को हम तीन तरीकों से add कर सकते हैं inline ये style का attribute यूज करते होए internal ये style का tag यूज करते होए और external एक css की file यूज करते होए ये तीन तरीके हैं जिसके तरू हम css को add कर सकते हैं हम अगर कभी हो सकता है कि अपने पूरे course में internal css को use करें otherwise throughout the course और throughout the recording journey मैं आपको recommend करूँगा कि आप external css को prefer करें क्योंकि इसमें ये basic साथ small setup है कि आपने से विए फाइल क्रिएट करनी है और उसको link कर देना और इसका एक और benefit ये भी है कि अगर आपने इस file में कोई default rules एड़ की है जो कि आप different html की files में लिखना चाते हैं अगर आप internal css में वो rules लिखेंगे जैसे कि मैं यहाँ पर about.html create कर लेता हूँ और यहाँ पर simple html को एड़ कर लेता हूँ explaining why external css is better और यहाँ पर मैं सिर्फ एक p tag paragraph tag एड़ कर देता हूँ simple p tag और अब मैं चाहता हूँ कि इसको जो color है इसका वो purple होना चाहिए अगर मैं internal css के दूप काम करूँगा तो मुझे क्या करना परेगा कि यहाँ पर p tag को एड़ करना परेगा और मैं नीचे p tag को यहाँ पर इस फाइल में अड़ भी कर देता हूँ थोली देर तब color add करता हूँ जिसको कि मैं purple set करतेता हूँ और यहाँ पर भी उसी tag को add करतेता हूँ save करता हूँ और यहाँ पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसका color पर पर लो चुका है मैं same काम यहाँ पर भी चाहता हूँ तो internal css का जो drawback है वो क्या है कि मुझे यह style at least इतना style copy करना परेगा और यहाँ पर आकर style का tag एड़ करना परेगा और इसमें यह जो property है उसको add करके फिर मैं इसको देख सकता हूँ मैं इसको right click करके copy path करूँगा और यहाँ पर open करूँगा अब जाके अगर मैं इसको यहाँ पर नहीं लिखता जैसे कि आपको पता है तो यह चीज़ यहाँ पर apply नहीं होगी लेकिन अगर मैंने यही काम इस external css में किया होता यहाँ पर जो एक principle हम follow नहीं कर देए वो है do not repeat yourself कि आपका जो code है वो repeat नहीं होना चाहिए यहाँ पर मैंने same style यहाँ पर भी लिखा और same style यहाँ पर भी लिखा और वो principle break हो गया कि coding का यह principle है html css javascript क्योंकि अभी हमने सब basic html लिखिया तो अगर मुझे यह element एक दफ़ा all चाहिए तो मुझे इसको repeat करना ही परेगा लेकिन moving forward जब हम javascript पे यह उससे जो advanced जो most efficient है react angular view इस तरह के frameworks में चले जाएंगे तो फिर हम इस html में भी अपने उस principle को properly apply करेंगे अभी simple html में हमें elements को copy करना परेगा अगर हम चाहते हैं कि element दो दफ़ाश हो लेकिन css में हम अभी से इस rule को implement करेंगे do not repeat yourself हम इस चीज को properly implement करेंगे यहां पर मैं t tag को add करूंगा और इसका color purple set करूंगा save करूंगा और यहां पर मैंने इसे भी comment कर दिया और यहां पर मैंने इस चीज को भी comment कर दिया अभी के लिए मैं style को भी comment कर दूंगा otherwise इसका color purple ही रहेगा save करूंगा और यहां पर आके refresh करूंगा और आप देख सकते हैं इसको मैं remove कर देता हूँ जो मैंने एक सकीन एड़ की थी refresh यहाँ पे h3 का style भी remove हो गया क्योंकि मैंने link रेक कर दिया css के file के साथ और यहाँ पे color भी इसका purple नहीं है अब सिरफ और सिरफ मैं इस external css का link add कर दूँगा और save करके यहाँ पे refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस p tag का color जो है वो purple set होगी रहाँ यहाँ पर about.html में भी मैं इसका color क्योंकि purple set करना चाहता हूँ तो मुझे सिरफ और सिरफ इतना काम करना परेगा कि इस style file के साथ इसका link create करना परेगा मैं save करूँगा और यहाँ पर refresh करूँगा यहाँ पर आके और इसका color भी यहाँ पर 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 लोगी है इसी के साथ हम यह जो style duplicate कर रहे थे वो हमारा do not repeat yourself का principle जो है वहाँ पर properly apply होगी होगी है एक जो इसका काम हुआ है वो यह है कि h3 का style भी इस file में already add हो चुका है यहाँ पर क्योंके कोई h3 element नहीं था इस वज़ाँ से आपको वो style apply होता हुआ वा नजर नहीं आया अगर मैं यहाँ पर एक h3 add करता हूँ तो इसको automatically यह style भी apply हो जाएगा यहाँ पर कुछ भी मैं add कर देता हूँ refresh करता हूँ तो आप देख सकते है कि वो style उसको apply हो चुका है इस चीज़ को हम next video में study करेंगे कि हम इसको कैसे avoid कर सकते हैं ताके यह जो style है कि किसी भी h3 को apply ना हो जाए बलके specific elements को ही apply हो मैं एक दफ़ा repeat कर देता हूँ जो हमने आज की वीडियो में cover किया हमने यह देखा कि css को html file में add करने के कितने तरीके है हमने तीन तरीकों को study किया inline css, internal css और external css और मैंने आपको यह बताया कि external css को use करते होगे हम move forward करेंगे हम ना internal css को use करेंगे और inline css को बिल्कुल भी use नहीं करेंगे और उसी के साथ हमने दो css की properties को भी study किया जिसमें के हमने font size को study किया और color की properties को study किया यह थी आज की वीडियो hopefully आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो के related कोई भी question हो तो kindly comment section में उसको mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करें इस तरह की और बहुत सी वीडियो आने वाली है मैं आप से मिलूँगा next वीडियो में सब तक के लिए अलाम बेस असलाम अलेकूम मैं हूँ एसन महमूद and welcome to Zyons लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि CSS को हम अपनी HTML फाइल में कैसे एट कर सकते हैं और उसी के साथ हमने दो CSS properties को study किया था जिसमें थी font, size और color आज की वीडियो में हम next कुछ और CSS की properties को study करेंगे इसके लिए मैंने आपके पसानी के लिए एक sheet उनाई है जिसको आप इस link से देख सकते हैं zyons.com slash hcjcs ये basically एक short URL है जो आपको इस sheet के ले आएगा जिसके आपको view only की access available होगी है मैं इन properties की description साथ साथ add करता जाऊंगा last video में हमने इन दो properties को study कर लिया था font size और color जिसके जरीए हम अपने text का size और color कंट्रोल कर सकते हैं आज की video में हम ये next seven properties को study करेंगे जिसमें के हम font style, font weight, text align, font family, width, height और background color इन properties को study करेंगे चलते हैं video के तरफ हम start करेंगे font style प्रोपर्टी से मैं अपने code editor को open कर लूँगा और यहां पर मैंने css fundamentals वाला folder open दिया हो है यहां पर मैं html index.html को open कर लूँगा और copy बात करके यहां पर इसे open कर लूँगा मैं इसे यहां पर pin कर लूँगा और इस url को भी यहां पर pin कर लूँगा मैं यह जो internal css का code है उसे यहां से remove कर दूँगा और 0 for syrup यहां पर h1 को रह मिलूँगा इसका inline css code remove कर दूँगा और css style में आकर यह code भी यहां से remove कर दूँगा refresh करूँगा और यह हमारी basic file आ गई है यह इसकी मैं heading text को change कर दूँगा और इसे एक simple paragraph टैग ना दोगा ताकि मारे लिए और बाकी properties के लिए भी एक एक tag add करना सामगे learning about font style css property refresh और यहां पर यह set हो गया सबसे पहले आपका एक short test है extended css को use करते हुए इस paragraph टैग का जो font size है उसको 40 pixel पर set करें वीडियो को post करें और इस challenge को complete करें hopefully आपने इसे complete किया होगा अब हम इसे बिलकर complete करेंगे मैं यहां पर code में आ जाओंगा और जैसे के हमने सीखा था css में properties ask करने का तरीका का यह है कि आप सबसे पहले selector लिखते हैं जिस element को आपने style add करना होता है HTML tag को हमने paragraph tag को add करना है तो P उसके बाद property block को start करते हैं curly brackets के star और यहां पर जो properties हमने add करनी हो उनको add करते हैं अभी के लिए हमने दो ही properties study की थी जिनमें से एक property को use करते होगी यह test complete होगा था font size और मैंने इसको कहा था कि 40 pixels पर set करते हैं यहां पर मैं इसे save करूँगा और browser में आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहां पर इसका font size set हो चुका है next अब हम continue करेंगे font style के साथ font style की property basically इस font का, इस text का style control करने के लिए होती है यह अभी normal style में text लिखा हुआ है हम इसको font style की property के साथ इसके style को italic में change कर सकते हैं मैं यहां पर आऊंगा और font hyphen stylic style की property को add करूँगा और जैसे ही मैंने enter किया है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर हमें यह जो इसकी values हम add जो कर सकते हैं वो यहां पर show रही है जो most common value हम use करते हैं वो यह keyword है italic इसको मैं यहां पर add कर दूँगा और save करके यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इसका जो font style है वो italic में change हो गया है आपको दिखाने के लिए कि यह by default जो हमने HTML में tag परा था i tag वो भी यह same काम करता है मैं इसी चीज़ को यहां पर copy कर लूँगा paste करूँगा और यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इसका जो end result है वो भी same है इसके इलावा हमने एक और tag परा था em tag और उसमें भी same ही end result है तो यह जो style है यह हम control कर सकते हैं इस property के साथ font style के साथ हम इसे italic लिखेंगे और इसका जो style होगा वो italic पे set हो जाएगा जो by default इसकी value है वो है normal इसे मैं refresh करूँगा और यह आप देख सकते हैं कि यह normal पे reset हो गया इसी के साथ हमारी यह property complete होगी है मैं इसे done पे mark कर दूँगा और next अब हम continue करेंगे font weight के साथ font weight की property basically इस property के साथ हम अपने font की जो bold behavior है उसको control कर सकते हैं कि यह कितना थिक हमारी web page में नज़र आएगा मैं यहाँ पर अपने text में आता हूँ code editor में और इन दोनों को यहाँ से remove कर दोता हूँ refresh करता हूँ और यह हमारे पास send result आ गया अब मैं चाहता हूँ कि यह जो text है यह bold में लिखाओ तो उसके लिए जो हमारे पास property है वो है font-weight और यह जो value accept करता है यह 100 से लेके 900 तक number value और numeric value को accept करता है और तीन इसमें keyword है जो के है bold, bolder और lighter ओके यह तीन keyword मैं यहाँ पर bold का keyword यूज़ करूँगा save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इसका जो text का जो font weight है जो इसकी thickness है वो increase हो गई है मैं यहाँ पर आके इसे comment करूँगा और font weight को फिर से add करूँगा font weight और अभी के लिए फिलहाल इसे comment ही लगूँगा यहाँ पर refresh करता हूँ, यह इसका normal है जो normal font weight है वो 400 होता है 400 यह लिखें, यहाँ पर refresh करूँगा तो कोई change नहीं आया क्योंकि यह इसकी normal value है यहाँ पर मैं normal लिख दूँ, यह 400 लिख दूँ, दोनों का end result same है mean, यहाँ पर मैं comment add करूँगा normal equal to 400 और जो bold keyword है इसकी value है 700 मैं 700 add करूँगा, refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं यह end result है, मैं इसको comment करूँगा इसको comment करूँगा, यहाँ पर refresh करूँगा, कोई change नहीं आया mean, जो bold keyword है, इसको मैं यहाँ पर ले आऊँगा और bold ही देने दूँगा जो bold keyword है, इसकी जो value है, वो है 700 next मैं continue करूँगा font weight bolder जो हमने ख़रा था, इसको और यहाँ पर आप देखेंगे, यह थोड़ा old thick हो जाएगा, इस basically, यहाँ पर bolder और यहाँ पर आके refresh करूँगा तो visually आपको कोई change नजर नहीं आया, basically जो font weight होता है जो font family हम use कर रहे होते हैं, जो के मैं आपको next video में बताऊंगा कि font families इस क्या होती है, जो text लिखा होगा है, इसके लिए font family, browsers में by default, काफी font families by default included होती है उसके लावा हम अपनी मरसी की font family भी add कर सकते हैं जो के मैं next video में वह भी बताऊंगा लेकिन अभी के लिए, अगर font family में जो font weight है जो font weight है अगर वो define नहीं किया गया जो bolder font weight है इसकी जो value है, वो है 900 अगर font family हम use कर रहे हैं उसमें 900 का weight है वो define नहीं किया गया 900 set करते हैं तो किस तरह ये नज़र आना चाहिए तो वो कोई effect नहीं लेगा मेरे से पहले वाला कौन सा define है, जो 700 है तो उस पे fallback कर लेगा ये उपर से नीचे fallback करता है ये जो by default हम font use कर रहे हैं ये है serif और इसमें जो हमें available property है, यहां पर basically आपने चेक करना हो कि कौन कौन सा font weight available है उसका simplest तरीका का ये है कि आप एक font weight की property को add करें जो font आपको provide करेंगा जो designer वो तो आपको बता ही देगा लेकिन अगर आपने खुछ से चेक करना हो कि आपने online कोई font उठाया है जैसे कि मैं इंशाला आपको next video में बताऊंगा कि हम कोई font जो हमें online available है जिसका हमारे पास proper license है use करने का या वो free font है उसको use करने का क्या तरीका है तो वहाँ पर वो clearly हमें बता देते हैं कि इस font के ये वाले weights available है लेकिन अगर आपको कोई font कोई web page है उसमें आपको idea नहीं है और आपने चेक करना है कि कौन-कौन सा weight available है तो आप simple 400 से start करेंगे क्योंकि 400 default है आप देख लेंगे कि ओके ये 400 है अगर मैं इसको 300 करता हूँ और hopefully ये भी आपको idea हो जाएगा कि अगर 400 से नीचे जा रहा हूँ तो ये थिन होता जाएगा पतला font होता जाएगा जो letter होंगे वो बारीक लिखे होंगे और अगर 400 से उपर जाँगा तो ये थिक होता जाएगा जो letters होंगे वो bold मोटे लिखे नज़र आएगे मैंने 300 की आज save करूँगा refresh करता हूँ कोई फरक नहीं आया इसका मतलब कि इस font का जो lighter version है वो available नहीं है मैं यहां पर अगर lighter keyword भी यूज़ करके करूँगा तो कोई change नहीं आएगा जो default होता है वो 400 है सारे fonts हर एक font का 400 जो normal weight है वो available होता ही है until unless के किसी designer ने उसका जो default version है उसको lighter लगती है या bold लगती है जो के rare chances में होता है इसका lighter version अवेलिबर नहीं है मैं इसको 500 set करता हूँ refresh करता हूँ तो इसका 500 version अवेलिबल भी नहीं है 600 refresh और यहां पर आप देख सकते हैं कि इसका जो weight है वो set हो गया है 600 मैं 700 set करके देखता हूँ refresh करता हूँ और यहां पर इसने round की value में यह जा रहा है कि जो 500 था क्योंकि उसके ज्यादा पास 400 था इसलिए वो 400 की तरफ गया ना के 700 की तरफ लेकिन 600 के ज्यादा पास 700 है जो के bold के equal है तो वो 700 के पास गया ना के 400 के पास तो यह एक चोटा सा concept है कि यह किस पे round हो रहा है इसकी value जो इसके closest value थी वो उसकी तरफ चला गया कि मेरे पास वाला कौन सा font weight available है चाहे वो higher में हो या चाहे lower में हो यहाँ पर मैंने यह कर लिया इसी के साथ हमने देखा कि font weight CSS property के साथ हम अपने जो text है उसका weight किस तरहां control कर सकते हैं हम यहाँ पे इसे भी done mark कर देंगे और next हम study करेंगे text align text align के property के साथ start करने के लिए मैं यहाँ पर recorded reader में आ जाओगा और यहाँ पर hopefully आपने guess कर लिया होगा जो property का नाम है वो यही है यहाँ पर जो भी लिखे हो है वो exactly properties के नाम है जो हमने यहाँ पर लिखने हैं तो text align और जैसे ही मैंने enter की है और अगर आपके पास यहाँ पर ना आ रहा हो कि आपने पूरा यह type किया है जैसे कि अगर मैं यहाँ पर पूरा type कर देता हूँ इस तरह और आपको वो auto completion चाहिए तो जो macOS है उसमें shortcut की है option plus escape और windows में जो shortcut की है वो है control plus space macOS में option plus escape और window में control plus space इसके साथ यह जो auto completion होती है वो आ जाती है और इसमें main लिए जो हमारे पास जो properties इसकी use करने वाली है वो है center text को center align करने के लिए left, left align करने के लिए right, right align करने के लिए और justify basically जितनी उसके पास space available है उसमें उस text को mean जो पहला लफज होगा वो start पे होगा आफनी लफज end पे होगा और बीच में जो space होगी उसको adjust किया होगा जो default option होता है वो left होता है यहां पे मैं left करूंगा, save करूंगा और यहां पर आके browser में refresh करूंगा कोई change यहां पर नहीं आया क्योंकि यह default option है मैं इसको central align करता हूँ save करके यहां पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसका जो जो text है वो central align हो गया वो document के center में आ गया क्योंकि जो paragraph है वो block type element होता है में कि उसको जतनी space उसके parent को available होती है वो वो पूरी space लेता है और यहां पर हमारे पास जो paragraph है उसका जो parent है वो है body और body पूरे जो document होता है उसकी space को ले रहा होता है मतलब यह paragraph है यह अभी अपने पूरे document की space को ले रहा है width में height में नहीं इस वज़ा से इसको जब मैंने center किया तो यह window के center में आ गया और मैं अगर इसको यहां से थोड़ा सा ऐसे करूंगा तो आप देख सकते को अपने center में ही रह रहा है जैसे जितनी जितनी उसको space available होती है उस लिहाद से वो adjust होता जाता है next option इसका यहां पर save करूंगा और यहां पर आकर refresh करूंगा तो आपको visually यहां पर अभी कोई change नजर नहीं आएगा क्योंकि justify की जो property है वो इस तरहां काम करती है कि आपकी यह text की जो width है जो quantity है basically वो एक से ज्यादा line पर आ रही हो जैसे कि मैं यहां पर फोड़ा सा और text set करता हूं मैं इसी को copy कर लेता हूं पूरे text को space देखे paste करता हूं दो तफ़ा मैंने paste किया और refresh करता हूं तो justify यह करता है कि जतनी उसकी width होती है वो उसमें उसको adjust करता है justify mean पूरा लेकिया आता है मैं यहां पर अगर इसको comment करके refresh करता हूं तो आप यहां पर आपने गोड़ करना है refresh किया और यहां से आप देख सकते हैं कि यह content पसला पीछे को shift हो गया है मैं इसको दोबारा यहां पर करता हूं तो इसमें जो spacing पहले line में थी उसको थोड़ा increase करके इस तरह किया कि यह पूरी line को adjust कर रहा है पूरी line को fill up कर रहा है तो यह justify की property इस काम के लिए use होती है next property पे move करने से पहले मैं आपसे एक request करना चाहूंगा कि मैं आपको हर एक property basically मैं property use करके आपको दिखा रहा हूं और उसका कोई main जो most common और used जो तरीका होता है जैसे text line ज्यादा तर हम use करते है justify right या center करने के लिए उसके लावा font size जो हो गया अब मैं यहां पे आपको one से लेके और infinity तक हर एक value को लगा के नहीं दिखा सकता इसका तरीका का रही होता है कि मैंने आपको यह बता दिया font property क्या है उसकी value क्या क्या हो सकती है और हो सकता है कि मैं एक property की हर एक तरहां की value बता भी ना सकता हूँ तो आप kindly उसको खुछ से थोड़ा सा experiment करके देखे ओके यहां पे यह 40 pixel आ गया अगर मैं 0-04 करता हूँ तो यह basically simple matter जो first non zero डिजर होता है उससे पहले जो zero होते हैं वो neglect हो जाते हैं लेकिन इस तरह experiment करके देखा जा सकता है कि अच्छा अगर मैं यहां पे P हटा दूँगा तो क्या यह काम करेगा नहीं करेगा अगर मैं सिर्फ P लगा दूँगा नहीं करेगा X लगाता हूँ अब काम करता है इसके लवा हम और भी units जो जैसे मैंने आपको बताया था कि यह PX एक unit है CSS का इसके लवा भी और unit है जो हम study करेंगे और उसी तरह यह font style की अगर मैं बात करूँ यहां पर इसको मैं reverse कर देता हूँ font size का यहां पर आप auto complete करके देख सकते हैं कि अच्छा क्या क्या आ रहा है जैसे यह मैंने आपको use करके नहीं दिखाया आप इस पर click करें और refresh करके देखें कि क्या हो रहा है यह इसको करने से हुआ है और इसको अगर मैं यहां पर italic करता हूँ और साथ में italic करता हूँ यहां पर अब मैंने पहले इसको normal किया यह normal font fate है और sorry font style italic में इस तरह हुआ और अबर मैं इसको यह oblique ट्रॉला करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि दोनों का end result same है और इस तरह कि जब आपके पास कोई question होगा वो आप मैं से पूछ सकते हैं उसका मैं आपको answer कर दूँगा कि ओके यह चीज इस तरह क्यों हो रही है और इसको क्या चीज बेतर है mostly हम इसमें जो use करते हैं वो italic simply हम use कर लेते हैं italic styling करने के लिए तो आप kindly experiment करें ताकि आप ज्यादा से ज्यादा सीखें जो आपका फिर आपको experiment करेंगे तो फिर आपको question भी आएंगे कि इन दोनों में difference क्या है जैसे कि मैंने आपको बताया था कि i or er tag, b or strong tag उन में क्या difference है, क्या use करना चाहिए इस तरह जब आपको questions होंगे तो मैं आपको बताऊँगा कि इसमें ये चीज़ भी उसकरनी चाहिए इसे के साथ हमारी text align की property complete होगी, इसको मैं done mark कर दोगा यहाँ तर, next हमारी font family की property font family की property hopefully आपने guess कर लिया होगा कि font की family को control करने के लिए होता है कि किस तरहां की font family हमारे text का जो style ये style basically उसकी normal है यहाँ टैलिक है उस तरहां को control कर रहा है font family जो text लिखा गया है क्योंकि cartoonic font family होती है classic font family होती है इसी तरहां और बहुत ज्यादा font families होती है इसमें मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जिसको हम next video में इंचाला properly discuss करेंगे google fonts यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि font family basically क्या क्या होती है अब यहाँ पर हमारे पास ये इतनी ज्यादा font families अबेले बाले है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस font family में e इस तरह लिखा गया अगर मैं नीचे आता हूँ तो इसमें e इस तरह लिखा गया तो यह जो style है यह font family के through control होता है उसको control करने के लिए जो हमारे पास property है CSS में वो है font family और जैसे कि मैं आपको पहली वीडियो में इसी वीडियो में बता चुका हूँ कि browser में कुछ font families है जो by default installed होती है जिसको आप by default जैसे कि हमारे पास एक बड़ी common use font family है send serif यह हर एक browser में by default installed होती है मैं यहाँ पर आके अब refresh करता हूँ इसमें तो अभी सबसे पहले मैं इसको comment कर देता हूँ और इसके इसे भी comment कर देता हूँ refresh यह simple है यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी current जो family use हो रही है वो है serif यह और मैं यहाँ पर लगा के भी दिखा देता हूँ अगर मैं इसको serif रखता हूँ refresh करता हूँ तो कोई change नहीं आया एक और बड़ी common यह भी by default available होती है और यह default family है जो है send serif यह है और यह डो phone type है serif और send serif serif होते हैं जसके end पर यह edges आते है यह है na यह serif की एक sub type है और यह send serif की एक JOE के जिसके end पर edges नहीं आते है वो plane होते है उनका जो rectangle type इस तरह होती यह भी send serif है उसकी एक type है send serif नहीं है जैसे open send यह इसकी टाइब है उन्होंने थोरवा सा सिसमे स्थाइल चेंज किया हुए लेकिन जो जिसके एंडप एज़े ह Lakeham जरूंगे सेरिफ फैमिली में से आ यहांपर मैं इसको एजिएकर ऊकुछेज़ करुण का तौँए लीन हर न कि यह कोई वेबसाइट एडूकेशन रिलेटिड वेबसाइट जैसे कि अगर मैं जायोंस की बात करूँ तो मैंने सेरिफ सोरी सेन सेरिफ को यूज की है ना के सेरिफ जो एजिस वाली फॉंट है वो ज्यादा प्रफेशनल जो इंवार्मेंट होता है उसमें ज्यादा यूज नहीं होते क्योंके वो एजिस जो है इतने प्लेन और क्लियर फॉंट ज्यादा यूज किया जाता है ज्यादा तर आप यूज वेबसाइट कोई भी देखेंगे तो सेन सेरिक फैमली में से कुछ यूज वाला होगा सेरिक फैमली में से कम जूज होता है तो इस तरह हमने ये देखा कि हम अपनी फैमली को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं नेक्स वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो हमारे पास बाई डिवोल जैसे कि यहाँ पर मैंने देखा ये ओपन सेंट ये काफी पॉपलर और अच्छा फोट है इसको यूज करने का तरीका ये इसका नाम है अगर मैं ऐस इट इसका नाम यहाँ पर लिख दूगा ना और यहाँ पर अगर तो बीच में स्पेस नहीं है तो फिर तो उसका नाम वैसे ही लिखा जा सकता है लेकिन अगर स्पेस है तो मैं ऐसे नहीं लिख सकता फिर मुझे उसे सिंगल कोट या डबल कोट में रैप करना बरेगा मैं इसको ऐसे लिखके सेफ करता हूँ और यहाँ पर आकर रिफ्लेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि क्योंकि यह फॉंट इस ब्राउजर में बाइडिफोल्ट अवेलेबल नहीं है यह एक फ्री फॉंट है इसको हम यूज भी करेंगे नेक्स वीडियो में लेकिन यह बाइडिफोल्ट अवेलेबल नहीं होता है इसको हमें पहले इंस्टॉल करवाना पड़ता है और वेबसाइट के साथ बंडल करवाके शिफ्ट करना पड़ता है में कि वेबसाइट के साथ हमें इसे प्रवाइड करना पड़ता है कि यह फॉंट है इसको इस तरह यूज करना है बाईगोड उवेलेबल नहीं था और जो डिफॉल्टफा आख मेंने आउomi पताया था कि Citiesॉ हमारी जो डिफॉल्टफा भाएक फैमिली है वो है शैरिफॉ तो इस वज़ासे से वो सैरिफ फैमिला पे शिफ्ट हो गया और यहां पर मैंने एक और शी briefly किया मैंने कॉमा लगाके मैंने कह दिया ओके पहले ट्राइ करो यह font मिलता है तो यह यूज कर लो नहीं मिलता तो फिर इस font पे और मैं यहां पर जितनी मर्ची fonts लगा सकता हूँ जो font वो पहले सबसे पहले वाली को देखेगा फिर दूसरी font को देखेगा तीसरी चोथी जो font उसको मिल जाएगी उसको यूज कर लेगा यहां पर मैं आपको इसे यूज करके दिखाता हूँ क्योंकि मैं send serif चाता हूँ तो मैं send serif यहां पर लग लिए और फिर मैंने end पर serif लिए अब क्योंकि browser के पास send serif available है तो वो serif पे fallback नहीं करेगा यहां पर मैं आया browser में आगया refresh करता हूँ तो अब आप देख सकते हैं कि यह send serif set हो गया क्योंकि उसने सबसे पहले try किया कि मुझे open send मिल जाए उसे नहीं मिला तो वो next पे move किया जो कि send serif था उसके पास रहती है यह font installed ब्राउजर में available थी उसने उसको यूज कर लिया मैं यहां से अगर online कोई और font लिखता हूँ पीछे आ जाता हूँ और यह एक और font है send serif family में से इसको यूज करता हूँ मैंने third number पे इसको कह दिया अगर यह font हो तो इसको यूज कर सकता हूँ save यहां पे आकर refresh करता हूँ तो वो font भी इसे नहीं मिला क्योंकि यहां से मैं कोई और font यूज करता हूँ और कोई भी अभी मैं यूज कर लो क्योंकि वो font installed नहीं है तो फरक नहीं पढ़ने वाला यहां पर मैं इसे भी add कर देता हूँ मैं जितनी fonts नहीं हो basically पिर जितनी मैंने mention कियोंगी best practice यह होती है कि वो font फिर आप पर provide करें अगर वो by default आपको पता है कि यह by default अवेलिबल क्योंकि एक और by default font है aerial यह by default अवेलिबल होती है और save किया यहां पर आके refresh किया तो इतना visual change नहीं आया मैं इसको थोड़ा सा बना करता हूँ आप यहां पर इस P या L पे focus करिएगा मैं यहां से aerial हटा देता हूँ या sense एरिफ को पहले मोग कर देता हूँ दोनों काम से ही है मैंने इसको पहले कह रही है पहले sense एरिफ आपके पास वो तो उसको यूज कर लेना ना हो तो next smoke करना है sense एरिफ क्योंके available है तो यहां पर आप P पे जरा focus करिएगा मैं refresh करूँगा यह थोड़ा ज्यादा bold हो जाएगा ओके उसका जो basically इतना bold हो नहीं हुआ लेकिन थोड़ा सा length wise height wise यह बड़ा हो गया मैं इसका font size जो है उसको जरा बड़ा कर देता हूँ refresh करता हूँ और अब hopefully जरा काफी clear होना चाहिए यह property पे हम focus करते हैं ओके यह about मैंने इसको shift किया aerial को पहले और यहां पर about पे focus रखे यह refresh और उसका जो style font family change होई क्योंकि real by default available है तो इस तरह यह काम करता है इसको मैं अब एक तो इसका font size भी चोटा कर दोगा और मैंने उसको भी कर दी है यह basically मैं two fingers से zoom in और zoom out करता हूँ यह macOS का feature है यह browser का by default feature नहीं है ओके? यह macOS में feature है ओके? यहां से मैंने अब इसको एक सिर्फ और सिर्फ लास्ट रफ़ा मैं इसको repeat कर देता हूँ जिसमें space थी उनको मुझे wrap करना परा single quotes के साथ मैं double quotes के साथ भी wrap कर सकता हूँ उसमें कोई issue नहीं है जो single words हैं वो वैसे ही मैं use कर सकता हूँ और जिन वर्सक्रिय में हाइफन या अंडर्सकोर आ रहा होगा मैं उनको भी without single quote या double quote यूज़ कर सकता हूँ आप चाहें तो आप उनको भी wrap कर सकते हैं कोई फरक नहीं परेगा लेकिन बहतर है कि जिन में space नहीं है आप उनको as वैसे ही use करें without single या double quote और अभी के लिए जो points अवेलेबल नहीं है मैं उनको भी remove कर दोगा और मैं sense ए refuse करोगा यहाँ पर आखे refresh करता हूँ और इसे के साथ यह adjust हो लेगा इसको हम done mark कर देंगे next हमारे पास है width की property basically width की property और height की property को explain करने के लिए पहले मैं आपको explain करूंगा background color की property ताके मैं आपको visually इन दोनों properties को अच्छे से explain कर रहाँ तो हम सबसे पहले study करेंगे इन दोनों properties से पहले background color background color की property hopefully आपने guess कर लिया होगा यह किसी भी चीज़ के background color को control करने के लिए use होती है मैं यहाँ पर आऊँगा और हम क्योंके अभी तक सरफ यह paragraph text से ही खेर रहे हैं इसका मैं background color यहाँ पर set कर दोगा यहाँ पर मैंने सरफ और से बी ए लिखा उसने मुझे कह दिया कि अच्छा आप शायद background color की background की कोई property चाह रहे हैं उसमें यह सारी properties और हम इंशाला इन सब को almost cover करेंगे at least जो most important है उनको तो cover करेंगे करेंगे जो थोड़ी कम important है उनको शाह स्किप करते हैं उनको आप खुद experiment करके study कर सकते हैं कोई issue आया तो वो आप मुझे सकते हैं अभी हम study कर दें background color मैं इसके click करता हूँ तो आप देख सकते हैं जैसे के color की property जो color के नाम है जो keywords है उनको भी accept करती है और hex code को भी accept करती है same background color भी वही करता है मैं यहाँ पर इसका background color रख देपा हूँ green save करूँगा यहाँ पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसका background color जो है वो green set हो गया और mainly background color का यही काम है कि आप उसका जो भी element है उसका background color set कर सके इसको मैं done mark कर दोँगा और अब हम study करेंगे width और height की property इसको मैं done mark कर दोँगा और next अब हम study करेंगे width and height property CSS width और height की property को CSS में study करने के लिए मैं आपको सबसे पहले उसको इस element पर implement करके दिखाऊँगा और बाद में उसका जो most common use case है उसको करके दिखाऊँगा यहाँ पर मैं आजाऊँगा और सबसे पहले अभी के लिए आप देख सकते हैं कि यह जैसे कि मैं आपको भी explain भी कर चुका हूँ यह क्योंकि p tag block type block type element है दो तरह के tag होते हैं जो कि हमने html fundamental में detail से study किया था block type और inline type जो block type elements होते हैं वो जितनी उनके parent में space available होती है वो सारी space को occupy करते हैं उनके left और right में कोई element नहीं आ सकता वो पूरी space को occupy करते हैं हम CSS के साथ इसको control कर सकते हैं लेकिन हम वाग में study करें और दूसरे element होते है inline type basically वो सिर्फ उतनी ही space को occupy करते है जितना के उनके content होता है या tags होता है जितना उनके child space को लेते हैं वो उतनी ही space लेते हैं p tag हमारा block type element है यहां पर हमारे पास जो inline tag हमने study किया था वो है span इसके लावा भी काफी ज्यादा है यहां पर मैं same text को यहां पर लिख दूँगा यहां कम text को लिखूँगा और refresh करूँगा तो यहां पर आप देख सकते हैं यह सरफ यहां पर लेकिन visually show करवाने के लिए मैं इसका background जो color है यहां पर span को select करूँगा और background color इसका let set करूँगा और आप देख सकते हैं यह सरफ यहां पर आ रहा है इसका text में मैं उतना ही set करूँगा और अभी के लिए मैं इसके font size को खतम रचूँगा font weight इन चीज़ों को मैं comment out कर दोगा सिर्फ और सिर्फ background color को मैं देख लिए और यहां से इसका text भी कम कर दी है जितना मैंने text उसमें रखाया उतना ही text इसमें रखाया refresh करता हूँ आप यहां पर देख सकते हैं कि text यहां तक ही है लेकिन यह जो width है वो पूरी ले रहा है इसका font size मैं दोनों का set कर दूँगा 40 pixel font और सोरी वो हमारे पास पहले ही है इसको मैं सिर्फ अन कमेंट करता हूँ 30 pixel करके ताकि मुझे थोड़ा बहुत visually आपको देखने में असानी देख refresh और यहां पर जो p tag है क्योंकि वो block type है तो उसने पूरी width ली है जो यहां पर है span tag यह क्योंकि inline था type element type इसकी inline है उसने सर्फ उतनी space ली है जितना उसमें text था इस चीज़ को हम अगर हम चाहते हैं कि यह भी पूरी width ले तो इसको हम control कर सकते हैं width के property के साथ मैंने WI लिखा उसने मुझे कहा दिया width की property यूज़ करना चाते हैं मैंने enter किया yes और यहां पर यह auto यह default है fit content जतना content है उतना max content जतना content है उतना main content यह भी यहां पर मैंने width को set किया 100% और यहां पर आकर refresh करता हूँ तो अभी यह चीज़ यहां पर change नहीं होगी उसकी वज़ा क्या है क्योंकि इसकी जो display की property है जैसे कि मैं बता चुका यह display inline के set है उसके लिए हमें इसका जो display है उसको change करना परेगा inline से कुछ और जब display inline हो तो हम उसकी width को control नहीं कर सकते तो CSS में display को control करने के लिए property है display और इसकी जो by default value spam को लगी हुई है वो है inline यह change होती है जो by default value p को लगी हुई है वो block है और जो by default value spam को लगी हुई है वो inline है मैंने यहां पर inline नहीं नहीं दिया refresh किया कोई change नहीं आया मैं यहां पर इसको inline होगा तो यह property neglect हो जागी मैं आपको यह दिखा सकता हूँ यहां पर आके आप browser में यहां पर यह सही है यहां पर refresh करें और write क्लिक करके inspect करें inspect रहने के बाद आप यह arrow इसके क्लिक करें और जो element जिसकी आप styling को देखना चाते है किस तरह style implement हो रहे है उसके click करें मैंने पहले इसके click किया यह selector यह blue हो गया मतलब यह on है और फिर मैंने जिस element के style को देखना था मैं अगर इसके hover भी करता हूँ तो यह देखें मुझे पूरी इसकी details जो इसके पास है वो बता रहा है मैं इसके click करता हूँ तो यहाँ पर उसके style मुझे यह नजर आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं कि यह property सही है मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ा इसका font size कर लेता हूँ ताकि आपके देखने में असानी हो ओके यहाँ पर यह जो property है इसका जो color है वो सही है यह property वो भी active लग रही है यह disable लग रही है और इसके आगे यह जो है info icon है मैं अगर उसके hover करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसने लिखा हुआ है इसके display inline जो property है वो width को effect नहीं होने देती means width की property को neglect कर देती है try setting display to something other than inline तो यह हमें यहाँ पर भी browser भी बता रहा है कि अगर आप display को inline कर देगे मैं इसको अगर cut भी कर देता हूँ तो क्योंके by default भी इनको properties लग रही होती है और by default property क्या लग रही होती है वो आप check कर सकते हैं computed में जाके यह जो भी final property इस element को लग रही है वो यहाँ पर computed style के tag में जितनी properties इसको लग रही है वो सारी शो होती है computed के tag में जो final property effect कर रही होती है वो शो होती है मैं यहाँ पर अगर display सर्च करता हूँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर by default इसको display लग रहा है नेक्स्ट अब हम इसको set करेंगे display को कुछ और और क्योंकि यहाँ पर मैंने बताया कि इसको block लगा हुआ है और यहाँ पर मैं देखना चाहूँ कि क्या-क्या मेरे पास available कौन-कौन सी property है तो मैं option plus escape press करूँगा और मेरे पास यह सारी जो property इसकी value है वो available है मैं यहाँ पर most simple जो type है उसको use कर लूँगा block जिसका के मतलब है कि जितनी space आपके parent को available है आपके parent के space लिए है आप उस सब space को occupy कर लो width wise height wise नहीं और यहाँ पर अगर मैं इसको uncomment भी करते ताओ मैंने display को block कर दिया refresh करूंगा तो क्योंके display block हुआ है तो वो automatically सारी space में में लग पर है PE को by default जो display होता है वो block होता है यहाँ पर PE को select करता हूँ और computed property में display यहाँ पर देखें automatically इसको block में रहा होता है और यहाँ पर आप क्योंकि span को अब मैंने change किया है तो इसको भी अब computed property के tab में block ही मिल रहा है by default अगर मैं इसको यहाँ से खतम करता हूँ तो अब आप देखेंगे कि इसको क्या मिल रहा है inline by default इसको inline होता है मैंने इसको change कर दिया कि block कर लो लेकिन अगर आप अब अगर मैं इसकी फिर width करूंगा विर्थ को अगर मैं कहा देता हूँ के 50% हो जाओ तो अब आप देख सकते हैं कि इसकी width को मैं properly control कर सकता हूँ ओके inline जो होता है inline अगर होगा तो उस पे width की property काम नहीं करती और यहाँ पर जैसे कि आपने अब भी मुझे देखा कि मैं यहाँ पर चेंज कर लाँ यहाँ पर चेंज करके play around करके देख तो सकते हैं जैसे मैं इसका color जो है वो white कर दूँँगा यहाँ पर effect तो हो जाएगा लेकिन यहाँ पर जैसे हम refresh करेंगे वो चीज यहाँ पर style file में save नहीं हो रही मैं refresh करूंगा सारी चीज़ें गाय हो जाएगा जो भी मैंने style यहाँ पर लगाया होगा यहाँ पर प्लेगरांट तो हो सकता है play area आप यहाँ पर आराम से चेक करने हो कि यह property अगर मैं white करता हूं तो फिर क्या effect आता है इसका font weight मैं bold करता हूं तो फिर क्या आता है effect यह सारी चीज़ें आप यहाँ पर करके देख सकते हैं यह 100% valid है लेकिन यह persistent नहीं रहेगा persistent यह English का word है grammar प्रोग्रामिंग में use होता है इसका मतलब होता है बाकी रहना मतलब वो चीज़ जो हमने changes की है वो अपनी state को maintain रखे है जब refresh करें तो वो गायब ना हो जाए जब मैं refresh कर रहा हूँ वो changes गायब हो जाते हैं मतलब यह persistent चीज़ नहीं है persistent और permanent change के लिए मुझे वो चीज़ यहाँ पर add करने परेगी हमने यहाँ पर एक extra property study कर ली जिसको मैं यहाँ पर mention यह दोंगा display और हमने देखा कि इसके थूँच जो हमारी display के behavior होता है उसको हम control करते है दो properties हमने study की inline और block इसके इलावा एक और बहुत important जो हम काफी commonly use करते हैं वो है inline block inline block मैंने किया है तो अब यह space अभी के लिए तो उतनी ही ले रहा है जितनी basically किता tax है लेकिन अब अगर मैं इसको width को 100% set करता हूँ तो अब भी यह set हो जाएगा अब भी यह एक valid use case है तो यह तीन important है इसके लावा बाकी जो है जो इसके लावा most important एक है flex or grid flex को हम इस course में अच्छे से study करेंगे grid को हम इस course में study नहीं करेंगे उसके लिए एक separate course होगा ओके next अब हमने यहां से width को भी study कर लिया last हमारा रह गया height का height hopefully आपने guess कर लिया होगा element की height को control करता है यहां पे मैं spam पर ही दाऊंगा और यहां पे मैं अगर save करके refresh करता हूँ क्योंकि अभी block है यहां पे मैं inline block इसको कर देता हूँ mostly हम inline block इसको slack करते है ताके width inline block का फाइदा यह है कि अगर हम width को specify नहीं करते है 100% तो इसके आगे अगर मैं कोई और spell लगा दूँगा तो वो इसके सामने आ जाएगा ओके लेकिन अगर मैं इसके ब्लोक इसको specify कर दूँगा कि आपकी जो display type है वो block है behavior block है तो इसके सामने नहीं आ सकेगा और फुल width लेगा तो यह difference है बस inline block को इसके ज्यादा prefer किया जाता क्योंकि इसके तो हम इसकी width को भी काफी असानी से manage कर सकते मैं इसको कह सकता हूँ कि width आपकी जो है वो 30% होने चालिए refresh और वो manage होगी यहाँ पिर मैं यह डूब्लिकेशन को कर दूँगा last time study करेंगे height को hopefully आपने guess कर लिया होगा यह सिर्फ और सिर्फ height को control करेगा height किया और यहाँ पर जितने भी पिक्जल आपको चाहिए मैं कहा देता हूँ मुझे 300 पिक्जल चाहिए save किया refresh किया और यहाँ पर आपने 300 पिक्जल जितने बन दे थे उतनी इसको height check दे आपने यहाँ पर hopefully note किया होगा कि मैंने एक और unit यहाँ पर यूद किया है css का percentage ओके यह अपने parent पर dependent होता है अगर parent की जो width है वो 100 पिक्जल है और उसमें एक child है यहाँ पर मैं आपको यह explain करता हूँ detail में यहाँ पर मैं एक div add करता हूँ और यहाँ पर basically यह जो example है यह हम next video में करेंगे क्योंकि इसके लिए मुझे class और id को use करना परेगा और यह वीडियो और यह वीडियो काफी लंबी हो गई है तो वो हम next video में करेंगे next video में मैं आपको बताऊँगा कि जो percentage है वो अपने parent पे किस तरह dependent होड़ा है यहाँ पर सिर्फ मैं आप theoretically उसको explain कर देता हूँ कि अगर parent जो है उसकी width जो है 100 pixel है और मैं child उसमें एक और child element आड़ करके उसको कह देता हूँ कि तुमने 30% लेना है तो वो उसकी जो width सैट हो जाएगी वो 30 pixel हो जाएगी क्योंकि 100 pixel का जो 30% बनेगा वो 30 pixel बनेगा यह हम next video में properly करेंगे उसके बाद उससे next video में हम font जो external font families होती है जो हमारे पास Google font में से जैसे वहां से use करना सीखे मैं इसे भी चेक कर दूँगा यहां पर कि हमने width height को भी select कर लिया और साथ पर हमने display को भी study कर लिया ओके यहां पर मैं description एड़ कर दूँगा यह जो sheet का link है view only इस sheet का link आपको description में मिल जाएगा ताकि आप go through कर सके कि जो जो properties हम cover करते जाएंगे वो वो मैं यहां पर add करता जाऊँगा यह थी आज की वीडियो आज की वीडियो में हमने font family, weight, style, background color, text align, width, height और display की CSS properties को study किया वीडियो के related कोई भी question हो तो please comment section में उसको mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करें इस तरह की और बहुत सी वीडियो आने वाली हैं मैं आप से मिलूँगा next वीडियो में तब तक के लिए लाव असलाम अलेकुम मैं हो एसन वहमूद and welcome to Zions लास्ट वीडियो में हमने CSS की कुछ basic starting properties को study किया जिसमें कि हम अभी तक total जो है यहां तक 10 properties को study कर चुके हैं अभी तक जो हमने CSS selector में देखा है वो सिरफ और सिरफ element या tag name selector को देखा है जो के इतना ज्यादा practical नहीं है और maintainable नहीं है अगर आप चाहते हैं कि यहां पर दो spam हैं और दोनों को different style करना चाहते हैं तो इस approach के साथ आप उसको achieve नहीं कर से तो आज की वीडियो में हम CSS selector पे further discussion करेंगे और मैं आपको जो simple common CSS selector होते हैं जिसमें कि ID और class most commonly used with दो CSS selector हैं उनते हम discuss करेंगे चलते हैं वीडियो की तरफ continue करने से पहले मैं यहां पर अपने code को जरा format करनूँगा और clean करनूँगा right click करेंगे और format document करेंगे यहां पर यह first time जो होता है यहां पर यह configure का option पुछता है मैं इस पर configure पर click करूँगा और prettier को select कर लोगा अब next time जब हम इसे save करेंगे यो automatically उसको format कर दिया करेंगा हमारे लिए अगर आप का कोई old formatter set हो जोगा है और आप उसको change करते है prettier को default formatter set करना चाहते है तो आप right click करें और format document with पर click करके configure default formatter और अब जिस पर आप click करेंगे वो आपका default formatter set हो जाएगा यहां पर मैं इस commented code को remove कर दूँगा और यह redundant space को यहां से remove कर दूँगा हमारा जो CSS का code है वो कुछ इस तरह नजर आता है जिसमें के selector होता है property box होता है block होता है properties होती है और simple यह pattern हमारा जाएगा अभी तक हमने यह देखा कि यह span हम सिर्फ और सिर्फ tag name के साथ properties को add कर देए लेकिन यह क्योंकि इतना practical नहीं है अगर यहां पर एक और span है और मैं यहां पर इसको add कर देता हूँ and other span element यहां पर मैं इसे save करूँगा और यहां पर आकर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इसने exact same जो CSS थी जो मैंने इस पहले span element को attach की थी वो इसने इस पर भी apply कर दी है जो कि एक proper thing है क्योंकि मैंने यहां पर select इसके साथ किया है कि जो भी span element है तो यह भी span element है और यह भी है लेकिन मैं जाता हूँ कि इसको color red हो जाए इसका color green हो जाए और इसको इसको बैगराउन color red मिला हुआ है वो मिले और width और height नहीं हो इसको बाकी कुछ भी ना मिले ना इसका display हम unset करें दूसरा जो set की है inline glow और कुछ भी इसके ना हो इसका सरव और सरफ font color में red करना चाता हूँ तो हमारी यह current approach के साथ यह achievable नहीं है आप यहां पर basically अगर नीचे एक और span अगर कहरें कि मैं यहां पर पहला span करूंगा और यह सारा कुछ यहां से cut करके इसमें कर देता हूँ क्योंकि यह बाद में आ रहा है सरफ इस logic की base पे मैं इसको अगर color यह कर देता हूँ red और इसको बाकी सारा कुछ इसका background color red कर देता हूँ और color green कर देता हूँ तो basically CSS इस तरह behavior करती है कि अगर same selector होगा तो यह बाद में आने वाले selector को ज्यादा importance देगा मतलब यहां पे भी यही नाम है यहां पे भी यही नाम है तो यह देखेगा कि अगर तो यहां पे कोई ऐसी property है जो यहां पर नहीं दी तो वो तो implement हो जएगी लेकिन कोई ऐसी property जैसे color यहां पर भी है इस तरह चलती है यह basically थोड़ा सा advanced concept है क्योंकि इस में CSS का जो नेचर है जो कास के लिग की नेचर है CSS स्टैंड इस में तो इस में यह होता है कि यह आपर से अगर हम एक पेरेंट को प्रोप्री लगाते हैं तो उसका चाइल्ड वह प्रोप्रेटी अगर उसके इम्विलीमेंट होती हुए जैसे के फॉन फैमिली की बात करता हूँ, तो मैं अगर पेरेंट को एक फॉन फैमिली लगा दूगा और चाइल्ड को नहीं लगाँगा, तो चाइल्ड अपने पेरेंट से इन्हेरिट कर लेगा उस चीज को, अभी के लिए आप सरफ इसको इतना याद रखते हैं कि चाइल्ड जो हो वो प्रोप्री नहीं मिली होगी, तो वो इन्हेरिट कर लेगा जो पेरेंट में उसकी वैली सेट होगी, और दूसरा, अगर सेम सेलेक्टर को मैं दो दफ़ा लिख दूँगा, ऐसे बेसिकल होना नहीं चाहिए, यह इन्वैलिड यूस केस है, सिर्फ समझाने के लिए यह नीचे भी सेम सेलेक्टर को लगा दिया है, तो जो डिफरेंट प्रोप्रीज होगी, जो एक सेलेक्टर में आए और दूसरे में नहीं है, वो तो इंप्लिमेंट हो जाएगी, लेकिन जो सेम प्रोप्री होगी, वो बाद में आने वाले की इंप्लिमेंट हो जाएगी, इसके इलावा भी कुछ criteria होता है selection का जो के हम properly in depth जब हमारी थोड़ी basics clear हो जाएंगी properties को हमने काफी थोड़ी बहुत study कर ली होगी तब मैं आप उस पे properly discuss करूँगा कि कौन कौन सा criteria होता है जिससे के ये सारी चीजे change होती है end पे जो final property जो computed property लगेगी वो कौन सी होगी ये चला हम properly study करेंगे कि सरफ और सरफ court देखे हम fully surely ये कहा देंगे कि ये property की value ये लगेगी यहाँ पे भी है हम 10 जगा पे भी इसको लगा देंगे तो हमें full short होगी कि इसकी यही value इसको लगेगी क्योंकि उसका ये reason है इसको हम properly study करेंगे अभी क्योंकि वो basic से थोड़ा advance है तो अभी इसके लिए हम उसको touch नहीं करेंगे यहाँ पर सिर्फ और सब इतना मैंने आपको बता दिया क्योंकि color की property यहाँ पे भी लगी है सेम अगर selector हुआ है और कुछ change नहीं हुआ तो बाद में जो आएगी वो वाली property उसको लगेगी मैं इसको save करता हूँ तो अगर तो आप यह guess कर रहे हैं तो पहले वाला पहले span को लग जाएगा और दूसरे वाला दूसरे span को लग जाएगा तो आपका guess गलता है बेसिकली यह इसमें इसने कहलें कि एक किसम का union ले लिया है दोनों की जो different properties उनको merge कर दिया और जो same property थी उसमें बहाद मने आने वाली को लगा दिया इसके लिए हमारे पास एक specific type of selector होना चाहिए जो इसके लिए different हो और इसके लिए different हो हमने HTML के fundamental जब कहँए थे तो हमने दो attributes इस तरह के study किये थे उसके इलावा भी selectors पे हम और भी काफी बात करेंगे अभी के लिए सर्फ इन दो को study करेंगे जिन में सबसे पहले आता है ID और इसको बहुत ही ज्यादा असान अलफाज में बताऊं तो जैसे आपका CNIC या तो CNIC एक बंदे का एक होता है वो repeat नहीं हो सकता मतलब मैं ID जो इस element को दूँगा मैं वो इस पूरे HTML document में repeat नहीं कर सकता और यही बात हमने HTML fundamental में भी study दी थी य जैसे हमने वहां पर भी study किया था ID की value मैं कुछ भी दे सकता हूं सिर्थ और सिर्थ उसका कोई मतलब बन रहा हो मैंने span 1 इसकी ID का value दे दी और same मैंने इसको copy करके यहां पर paste कर दिया और इसको मैंने true कह दिया हम इसकी value को same नहीं रख सकते invalid HTML हो जाएगी इसकी value change होनी चाह क्योंकि जो style apply हो रहे है वो element के थ्रू हो रहे है tag name के थ्रू हो रहे है वो ID की base के नहीं हो रहे है जो ID selector है मैं इन दोनों को अब यहां से comment कर टूँगा ID selector css में hash के साथ start होता है और बाद में जो हमने ID का नाम दिया हो यहां पर मैंने यह ID का नाम दिया था इसको मैं जो और सिर्फ उस element को sign होगी जिसको यह आईडी होगी इसको कोई फरक नहीं पर था कि वह element किया है इसको यहां पर पहले तो specific थाना कि वह spam tag होना चाहिए अब इसको कोई फरक नहीं परता मैंने इसको spam 1 कह दिया लेकिन यहां पर इसको change करके पी कहा देता हूं इसको literally कोई फरक नहीं परता कि इसको मिली हुई है इसने सरफ और सब यह देखना कि अच्छा यह आईडी इस चीज़ को मिली हुई है यह जो style है उसको apply कर देना है आप सोच रहे होंगे यह भागी style जहां से आ रहा है वो हमारी यहां से आ रहा है यह जो हम हमने उपर लगा है इसको भी मैं कमेंट कर दूंगा हम moving forward कोई भी काम जो specific styling होंगे जो reset CSS में reset करने के लिए कोई style यूइक प्रिये जते हैं यह concept भी हम in future परेंगे वह हम tag पे ही करते हैं लेकिन बाकी जितने styling होते हैं वह हम tag पे नहीं करते क्योंकि वह जैसे आपने अभी देख लिया कि मैंने लगाना सिर्फ font का color था लेकिन उसका background color भी लगया क्योंकि उपर लगाया हुआ था तो यह काम हम नहीं करते हैं जो specific styling होती है वह हम ID और class के थ्रू करते हैं और यह भी मैं अभी explain करूंगा कि कौन सा हम ज्यादा use करते हैं किसको हम avoid करते हैं या specific use cases में यूज करते हैं अभी के लिए हमने दो चीजों को देखा हमने tag name को use नहीं करना ज्यादा specific use cases होंगे वो CSS reset के लिए ओके तब हम सिर्फ यूज करेंगे mostly tag name को otherwise tag name को use करते होंगे हम CSS की property apply नहीं करेंगे वो हर एक उस tag type के apply होजेगा next अभी के लिए हमने study किया है कि यह जो इसको कमेंट कर जाता हो ताकि नीचे घार कि जो id होती है यहां पर id जो implement की है यह इसका नाम एक proper होना चाहिए क्योंकि यह सिर्फ और सिर्फ एक attribute है इस attribute को select एने का तरीका का यह है हैश लगाते हैं यह css का keyword है हैश लगाने के बाद जो भी नाम लिखेंगे css इस html के document में जिसके साथ वो attach है इस id का element डून लेगा कि उस element को देखेगा जिसमें id का attribute लगा हुआ है और उसकी value exact यह same है अब भी मैं save करके यहां पर refresh करता हूँ तो styling खतम होगी क्योंकि मैंने यह p को भी खतम कर दिया और यह id अभी किसी को नहीं है यहां पर मैं इसको id को यहां पर लगा देता हूँ refresh करता हूँ तो वह apply होगी है और इसको मैं ज़रा सही कर देता हूँ P1 कहा रहता हूँ और P1 एक proper नाम नहीं है क्योंकि यहां पर हमारे पास कोई element कोई header section में नहीं है अबाउट section में नहीं है तो इस वजह से मेरे पास कोई proper नाम नहीं है जब हमारे पास proper HTML होगी तो proper नाम भी होगे आईडी और classes के यहां पर अब भी मैं P1 कहा रहता हूँ at least पहले वाले से बेटर रिफ्रेश करते हैं end result same same काम अब यहां पर मैंने कहा था कि इसकी background color red होनी चाहिए color green होना चाहिए और virtual height होई होनी चाहिए और hopefully आपने guess कर लिया होगा यह आप पर short challenge है इसको complete करें इसका background color आपने red करने है यहां पर मैं लिखते था हूँ यह वाली properties उसको same apply करने है as it is वीडियो को post करें और इसे complete करें hopefully आपने इसे try किया होगा अब हम इसे मिलकर complete करें मैं क्यूंकि यह same properties apply होनी है मैं इसे copy करूंगा और यहां पर block start करके paste कर दोगा अब यहां पर सिर्फ और सिर्फ मुझे selector एक्टर ने है selector क्या है यह id selector है यहां पर मैं इसे hash और id का नाम यहां पर आके मैंने refresh किया है तो आप देख सकते हैं कि यह style यहां पर implement हो चुका है ओके next अब हम css में classes को study करेंगे कि हम class के साथ किसी element को कैसे select कर सके जैसे के हमने html fundamental में study किया था कि class भी एक attribute का नाम है और इसमें भी हम जो basically class का नाम add करना चाहिए वो कर सकते हैं यहां पर मैं कह सकता हूं tax1 यहां फिर random tax कुछ भी मैं नाम दे सकता हूं और class का नाम देने का जो pattern होता है वो होता है section और basically यह एक proper standard है इसका जो standard का नाम है वो है block underscore underscore element हाइफन हाइफन modify block element and modify यह basically अभी के लिए थोड़ा advance है यह जब हम html और css के basic सारे clear कर लेंगे और html में proper html के साथ उसको classes देने लगेंगे तब हम इसको properly implement करेंगे अभी के लिए मैं इसको रहने देता हूं और सिर्फ और सिर्फ लोग तो जो span one class class को select करने का CSS में तरीका यह है कि dot यह keyword है dot लगाने के पाद जो भी आप लिखेंगे css उसको class name समझेगा mean के यह dot specify करता है css को मैं इसके बाद class का नाम लिखने लगा और जो भी मैं यहां पर नाम लिखंगा जैसे span one तो css html document सारे को study करेगा और देखेगा कि कौन सैसे element है जिसके class के attribute में यह जो मुझे class का नाम दिया गया है वो लिखा हुआ है यहां पर यह element को select कर लेगा यहां पर मैं इसको देने दूँगा और block element को start करूँगा और मैं color को change करके white कर दूँगा क्योंकि यहां पर इसकी visibility बिल्कुल भी नहीं है यहां पर मैंने color कहा sorry color white refresh और यहां पर अब यह color implement नहीं हुआ यहां पर basically यह थोड़ा सा एक advanced concept है जो मैं आपको बाद में भी repeat करूँगा और in-depth repeat करूँगा कि कोन सी CSS apply होती है उसकी वज़ा क्या है यह हम properly in detail study करेंगे अब ही के लिए सिर्फ मैं आपको यह पता जिता हूँ कि जो id-based selector होता है id-based selector उसकी जो purity होती है वो greater than होती है class place selector से okay mean कि मैंने एक element है same element है उसको id के साथ भी select किया और class के साथ क्योंकि last जो मैंने आपको बात बताई थी वो यह थी कि अगर मैं tag name के लेकिन यहां पर selector same था tag यहां पर भी tag name था और यहां पर भी tag name था तो मैंने आपको बताया था कि अगर selector बिल्कुल same हो और एक property पहले selector में भी आ रही है और दूसरे selector में भी आ रही होगी वो value assign होगी इसके और थोड़े से use cases है लेकिन जो हमने अभी तक currently study गिया है उसमें सिर्फ यही आता है मैं repeat कर देता हूँ एक दफा selector 100% same होना चाहिए change नहीं होना चाहिए और एक property पहले selector में भी उसके property block में भी आई दूसरे में भी आई और property के साथ अभी और कोई चीज़ नहीं लग रहा है और उसकी value आ रही है तो जो उसकी value हम दूसरे block में लखेंगे वो वाली implement होगी ID और class की base में यह different है अगर तो यहां पर दूसरा selector भी ID वाला होता जो के नहीं हो सकता एक element को दो ID के attribute नहीं लग सकते ओके एक ही लगना है तो वो चीज़ implement नहीं हो सकती class हो सकती है कि दो classes लग सकती है मैं यहां पर class जैसे मैंने दो दी है tax यहां पर देती है तो वो लग सकता है वो मैं आपको case अभी करके दिखा दूँगा लेकिन जो अभी current case है वो यहां पर पहले मैंने same element को इस span को मैंने ID के साथ भी select की है और class के साथ भी select की है तो जो property मैं ID के selector में चाहिए वो पहले आ रहा है या बाद में आ रहा है उसमें जो add करूंगा उसकी importance ज्यादा है में कि वो लग जाएगी बाद में class काले में अगर मैं उसको overwrite करने की कोशिश करूँगा तो वो overwrite नहीं कर सकता यहां पिर जैसे के मैं inspector के right click करके अब हमारा CSS और JavaScript में यह inspect का tab बहुत ज्यादा हम यूज़ करेंगे यहां पर मैं थोड़ा सा इसको काम करता हूँ और यहां पर आप देख सकते हैं कि ID में जो color की property है वो properly active है नीचे same class का selector यह देखें जो हमारी यहां पर property है वो भी क्योंकि इस element को मैं element यहां से change करता हूँ तो वो वाली property यहां के style tab में मुझे दिखाता है जो इस element को लग रही है मैं यहां पर span पर आता हूँ तो वो properties मुझे दिखा रहा है जो span element को लग रही है और computed में जैसे मैंने आपको बताया था कि यहां पर आप सर्च कर सकते हैं कि final कौन सी property लग रही है यहां पर यह बता रहा है कि यह एक ID selector से इसको property यह लग रही है और class selector से यह लग रही है लेकिन similar property ज्यादा importance के साथ लगी हुए है कहीं और इस वज़ा से यह override हो गई है तो यह इसका मत्सद है यहां पर मैं वाफिज आके basically इसमें से color यहां से disable कर दूँगा ताके white color यहां पर लग सके और अभी आप देख सके यह अब यहां पर जो strike का मतलब यह नहीं है कि यह property किसी और की वज़ा से override होगी है इसका मतलब यह है कि यह disabled property यह commented property है यहां पर जैसे कि आप देख सके यह commented है यहां जो मैं remove कर दूँगा तो फिर यहां से remove हो जागी लेकिन अगर commented है तो फिर वो मुझे यहां पर unchecked और इस तरह ओपर strike आ रही होगी मैं उसको check करूँगा तो वो basically देखेगा कि क्या यह property मै मैं लगा सकता हूँ इसकी importance इतनी है अगर importance इतनी होगी तो वो इसको लगा देगा और strike खतम होजेगी और किसी दूसरी property जो पहले लग रही थी उसके वो strike आ जाएगी अभी के लिए मैं इसको comment कर देता हूँ यहां पर इसको uncomment किया comment किया refresh किया और यह यहां पर सेट होग अब जो main बात है कि कौन सा selector हमने use करना है class base या ID base Basically हम through of the course prefer करेंगे कि हम class base selector पे जाएगे उसकी सबसे बरी वज़ा क्योंकि हम ID score repeat नहीं कर सकते पर्स करें कि हमारे पास ये same element हमारे पास ये है और हम ने जो सारे styling थे वो ID base लगाए हुए थे यहां पर मेरे पास एक कोई और element आ गया कोई भी element आ गया और मुझे वो exact same styling इस पे भी चाहिए मैं classes को भी खतम कर देता हूं और सरफ ID की बात करता हूं यहां पर इसको भी खतम पर देता हूं और color यहां पर यह दिया हुआ है इसको अन कमेंट करके रिफ्रेश करता हूं यहां पर यह काव हो गया लेकि लिए invalid HTML है यह जो span है ID repeat नहीं हो सकती यह invalid HTML है जब कोई भी आपके HTML को validate करेगा तो यह एक error आ जाएगा और यह HTML developers के लिए काफी बुरी चीज़ मानी जाती है कि आप ID को repeat रहते हैं यह बहुत simple concept है कि ID repeat नहीं हो सकती इ exact same style चाहिए और मुझे क्या करना पढ़ेगा सबसे पहले तो मुझे इसकी ID चेंज करनी पढ़ेगी जैसे ID चेंज करूंगा style सारे गाइब हो जाएंगे उसके बाद मुझे यह पूरे exact style copy करने पढ़ेगे यहां पर paste करने पढ़ेंगे to करने पढ़ेंगे ओके refresh आप में से और मैं कोमा लगाके एक और सेलेक्टर लगा सकता हूं कि यहां पर मैं जो style लिक रहा हूं वो इन दोनों selectors को apply हो जाए ओके यह काम आपकी यहां तक बार ठीक है कि ऐसे मुझे repeat नहीं करना परा लेकिन यह maintainable नहीं है maintainable किस वजह से नहीं है क्योंकि अगर मुझे एक और element ह है उसको भी same style चाहिए मीन के मुझे एक और id पर नहीं परेगी उसको यहां पर जाकर आड़ करना परेगा इसलिए हम class बेस रहते हैं क्योंकि class हम यहां पर मैंने यही class एड़ कि होती span 1 यह text 1 क्या देते हैं क्योंकि span element को heading element को भी add कर रहा हूं तो text 1 क्या देते हैं अब इस यहां पर मैंने इस तरह किया होता अभी मैं refresh करूंगा style गाए हो जाएंगे लेकिन यहां पर जाके आप मुझे सिर्फ और सिर्फ इतना कहना परेगा कि जो text 1 की class जिसको भी लगई हो उसको यह style apply कर दो और वो style apply हो और इसका फाइरा क्या है एक तो मैं जितने मर्जी element इस document में add कर दूं मुझे यह restriction नहीं है कि मैंने basically इसको कोई नई class अटनी क्लास क्लास हम चाहें repeat कर सकते हैं हमारा code future point of view से भी secure है और highly maintainable है क्योंकि हम classes के तरू जहां पर हम चाहें तो इसको एक और class भी add कर सकते हैं जैसे कि मैं इसको कहा सकता हूं display block मैंने बीच वाले को कह दिया d block इतनी असानी से मैंने यहां पर अगर मैंने id के तरू किया होता तो मैं एक और id नहीं था add कर सकता है यहां class में ने एक और add कर दिया जितनी मर्ज़ी classes हम add कर सके हैं और यहां पर सिर्फ वर सिर्फ मैं कहा दूँगा कि जिसको d block add है यह generic CSS हमारी होगी उसको display block कर दो बाकी सारे styles उसको लगे हुएं सिर्फ वर सिर्फ जो यह element है उसको उस तरहां यहां पर आप देख सकते हैं कि यह पहले इनको क्योंकि in line block है वो आपस में आ रहे हैं यह block है वो अपनी जगा पर आ गया और बाकी सारे exactly सेम आ रहे हैं तो हम moving forward throughout the course classes को prefer करेंगे ओके classes future आपका code जो होगा वो maintainable होगा और properly structure होगा दो चीज़े हमने अभी तक finalize करनी जो हम follow करेंगे external CSS और classes यह थी आज की वीडियो इस वीडियो में आपने देखा कि हम अपने custom selectors कैसे बना सकते हैं जिसमें कि हमने ID और class selectors को use कि आप next वीडियो में अभी हम selectors से ही continue करेंगे और मैं आपको कुछ और type of selectors को explain करूँगा जिसमें कि हम next वीडियो में mainly attribute selectors को study करेंगे hopefully आपको वीडियो के संदा ही होगी वीडियो के related कोई भी question हो तो please उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like share and comment करें चैनल पो subscribe करें मैं आप से मिलूँगा next video में तब तक के लिए अला आपिस don't forget to like this video and also subscribe to my channel assalamualaikum मैं हुआ आप मोद and welcome to xynons last video में हमने देखा था कि हम css में अपने custom selectors कैसे बना सकते हैं जिसमें के हमने mainly id और class based selectors को study किया था आज की वीडियो में हम attribute based selectors को study करेंगे चलते हैं वीडियो की तरफ CSS में attribute selectors एक बहुत ही important concept है class based selectors और id based के साथ बाद ये second most important way है अपने elements को css में select करने का क्योंकि css का अभी तक hopefully आपको काफी अच्छे से clear हो गया होगा css में हमने properties को assign करना है जैसे कि मैं यहां पर अपना document open कर लेता हूं और इसे open कर लेता हूं ये एक web page है css का सिर्फ ये काम है कि इसको style करें और जिस तरह हम चाहते हैं वैसे style करें तो वो काम most efficient कैसे हो सकता है कि हम जो element हम चाहते हैं उसको हमारे पास ज्यादा से ज्यादा और efficient से efficient तरीका होना चाहिए उसको select करनेगा class-based selector और ID-based selector okay हैं लेकिन उनसे काफी ज्यादा powerful selectors भी available हैं class-based selector और ID-based selector से हमें काफी ज्यादा काम नहीं कर सकते मैं यह काम नहीं कर सकता कि इस पे जब mouse इसके ओपर आए तो इसका color change हो जाए अब यह class-based selector से नहीं हो सकता उसके लिए हमें CSS में specific type of selector है जिसको study करना परेगा आज की वीडियो में हम अपने CSS में selectors हैं उसको बहतर बनाएंगे और उसमें एक शीज हम add करेंगे attribute selector text one का एक element यहां पे आके refresh करूंगा यह अभी तक हमारे पास end result है अब मैं यह same काम मैंने अभी कैसे apply किया है चीजों को मैंने सबसे पहले tag name से start किया था वो मैंने बता दिया मैंने कहा कि हम classes को ज्यादा use करेंगे क्योंके code maintainable रहता है और future में अगर changes करने हो तो वो easily adjustable रहते हैं यह चीज़ हमारी होगी next अभी मैंने बताया कि अब सिर्फ इन दो type of selector से हम अपनी जो styling है उसको completely कर सकते हमारे पास और भी तरीके होने चाहिए जैसे के कोई element है जिसके हम किसी भी reason की वज़ा से class यह यह ID नहीं लगा सकते यह नहीं लगाना चाहते तो उसको हम किस तरह select करेंगे उसका तरीका कार हमारे पास एक बहुत ही जो generic और efficient तरीका है वो यह है कि हम attribute selectors को use करें कि attribute selector जैसे कि attribute के नाम से अपको समख लग लग रही होगी कि यह जो भी हम attribute जैसे कि आगर यहां पर एक input add कर देथा हूँ यहां पर यह type एक attribute है यहाँ पर place holder एक attribute है यहाँ पर ID एक attribute है यहाँ पर value एक attribute है यह सारे attributes है तो हमें पता होना चाहिए कि हम इन में से किसी भी एक्टिविट को यूज करते होगे एक specific element को या ज्यादा elements को select कैसे कर सकते हैं जैसे कि मैं उन सारे input elements को select करना चाहता हूँ जिसमें type text हो अब ये एक redundancy चीज है कर हम सकते हैं कि हम सब को एक दे रहें input text ये सब को दे रहें ये इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है लेकिन जब हमारे पास already एक specific selector है जिसको हम use कर सकते हैं और जो भी text based हमारा use case बदा specific है कि हमने सारी selective वो करने हैं जिसमें एक तो होनी input चाहिए उपर से type उसकी text होनी चाहिए ये बड़ा specific use case है हम email की बात नहीं कर रहें type की हम किसी text area की बात नहीं कर रहें हम input field की बात कर लें input tag की और उसमें type का attribute होना चाहिए और वो text होना चाहिए एक specific selector हमारा पहले से ही रही है हमें एक new specific selector एक्रेने की जोड़त नहीं है no doubt ये कर सकते हैं कोई reason, objection नहीं है लेकिन attribute selector को यूज करना आना चाहिए हम इसको कैसे select करेंगे कि वो सारी input select हो जाए जिसमें के जो type है वो text है उसका तरीका कार ये है CSS में जो attribute selector है वो इस तरह होते हैं आप चाहे हैं तो साथ में tag का नाम लिखते हैं अगर नहीं चाहते हैं तो direct attribute selector से start कर दे इसके लिए हम square brackets use करते हैं attribute का नाम लिखते हैं और फिर उसकी value single quote या double quote इससे फरक नहीं पड़ता लेकिन single quote start करके double quote से under नहीं कर सकते हैं तो प्लीज हो common sense है मैंने single quote यूज किया और मैंने कहा दिया सारे वो यूज कर दो जिसमें text value ये selector हो गया हद एक अब ये कोई जरूरी नहीं है कि ये सरफ और सरफ input को select करेगा क्योंकि मैंने tag यहां पर specify नहीं किया अगर मैं यहां पर क्या दिता ना कि input वो input select करो ये basically एक compound selector हो गया यहां पर हमने पहले एक last video में study किया था कि जहां पर मैंने text 1 कहा था और comma देके text 2 या span कुछ था ये basically multi selector था ये एक से ज्यादा element को select कर रहा था ये single selector ही है select एक ही element को कर रहा है लेकिन ये compound selector है इसमें जो चीजें हम check करण वो ज्यादा है इसमें सरफ class चेक कर रहे हैं इसमें सरफ ID चेक कर रहे इसको compound selector में कैसे बना सक्ता हूं ये टी 1 किसको लगा हुँ है paragraph को लगा हुँ है मैं इसके साथ कह सक्ता हूं इमेज हो, कोई फर्ग नहीं पड़ता, लेकिन अब क्राइटेरिया स्ट्रिक्ट हो गया है, कि अब एक तो वो पराग्राफ टैब होना चाहिए, और उपर से उस पे आईटी भी लगी होनी चाहिए, मैं इसको और स्ट्रिक कर सकता हूँ, मैं इसके कह सकता हूं कि इस पर इत्रिब्यूट भी होना चाहिए टाइब टैक्स का इस चीज तो मुझे एट्रिब्यूट अपनी मर्जी से लगा सकते हैं यहां पे वो बेसिकली उस पर हो सकता कि हम कह सकते हैं कि मैंने इसको टाइप नॉन सेलेक्टेबल किया था क्योंकि मैंने जावास्क्रिप के थ्रू एक कंडिशन लगा दी अब यह आपका यूज के वैलिड है और यह आपकी एच्टी एमल भी इन्वैलिडेट नहीं होने देरा क्योंकि एट्रिब्यूट्स आप अपने कस्टम अपनी मर्जी स्के लगा सकते हैं लेकिन उसका एक स्पेस्पिक टाइप है जो हम यूज करते हैं क्योंकि वह पिर हमें एक्स्प्लेन नहीं करना परता है यह तो आपको अपने सीनियर को एक्स्प्लेनेशन देनी परेगी कि क्यों ही और वह सीनियर रिजेक्ट भी करतेगा मैं आपको वीडियो केंड में वह बताऊंगा कि हम अगर पी को एक टाइप का अट्रिब्यूट देना चाहिए तो उसकी प्रोपर फॉर्मेट क्या होती है अभी कलिए म मैच करेगा तो फिर मैं उसको कह देता हूं कि जो इसका बैगरोंट कलर है ना वो गरीन कर जोर यहां पर आया रिफ्रेश करते हैं यहां पर आप दो इ्पुट आगें उतलब गर जो और ऑरेंगो है यहांपर अगर मैं कह देता हूं कि इसका इ-मेल हो क्योंके वा यहां पर यह चीज तो समझ लगी लेकिन अगर इसको भी कह दिया और प्लेस ओल्डर इसमें इसमें मैंने कह दिया एंटर यूजर नेम और इसमें मैंने कह दिया एंटर यूजर इमेल अब प्लेस ओल्डर का ओविएसली जो स्टेट फॉर्वर बनता है वो तो यही है ना जो आपको आपने अभी तक गैस कर लिया होगा यहां पर मैं यह कर दो और कर दो यह काम ठीक है लेकिन यह इतना अप्रोचेबल नहीं है क्योंकि यहां पर मैंने गल होना चाहिए उसमें एक SPACE ज्यादा नहीं हो सकती यूजर ईमेल से नहीं हो सकता Uistar के पहले नहीं आ सकती इसन के सारे चेक होते हैं और TEXT BASE में इस तरह के चेक आप्यों मसले वाले होते हैं तो उसका तरीका कर यह किये आप यहां पर यह जो साइन है मद्दा वाला साइन अलिफ मद्दा वाला साइन ये बिसिकली मैक ओएस में शिफ्ट दबा के जी के साथ जो की है उसको करेंगे तो ये आ जाएगा ये साइन आप ने लेक्ट आ रहा है मैं इसको थोड़ा सा जोम इन करके दिखा देता हूँ और यहां से इसको फ्लोस ये साइन इसका मतलब है कि ये अप्रॉक्सिमेट चेक कर रहा है कि ये इस से टैक्स में पूरा होना चाहिए ये साइन और इस साइन के बाद आप बेसिकली सिरफ और सिरफ एक वर्ड डिफाइन करते हैं कि जो ये word उसमें होना चाहिए, यहां पे दो word नहीं हो सकते, यहां पे मैं यह नहीं कह सकता कि user email हो, space आएगी, तो वो acceptable नहींगा, यहां पर वो नहीं चलेगा, यहां पर सरफ और शरफ आप यह कह सकते हैं कि अच्छा, यह user का word ना, place order का कोई भी text हो, उसमें user का word कहीं ना कहीं पे होना चाहिए, save करता हूँ, refresh करता हूँ, तो apply हो जाता है, मैं यहां पर आके, अगर इसको user को बिला देता हूँ, refresh करता हूँ, तो यह यहां पर अनाइड हो गया, क्योंकि user का word, अकेला word होना चाहिए, उससे पहले भी एक space होनी चाहिए, और उसके बाद भी एक space होनी चाहिए, यह criteria इसमें match कर लगा, ओके, यह मद्दा के sign के साथ, यहां पर आप देख सिकते हैं कि यह अब सिर्फ और सिर्फ इसको apply हो रहा है, क्योंकि यहां पर मैंने space खतम कर दीए, मैं space वाकिस लाँगा, यह दोनों पर apply होने लग परेगा, mean, यह जो selector है, मद्दा वाला, इसका mean है कि यह specific word exist करना चाहिए, उस पूरे text में, next, यह हमने देख लिया कि, यहां पर मैं comment कर देता हूँ, यह जो selector है, attribute selector, जिसमें अलिव मत्दा का sign, और फिर equal की symbol यूज़ करके, उसके बाद जो value, यह word selector है, ओके, attribute की value में, वो लफ्स जो आपने एक word होना चाहिए, वो उस पूरी value में, कहीं ना कहीं होना चाहिए, वो start में हो सकता है, जैसे कि, यहां पर start में मैं लगा आके, अगर इसको यहां पर करूँगा, यह भी value use case है, उसके इलावा, अगर मैं इसको end पर लगा देता हूँ, space होनी चाहिए, वो word standalone होना चाहिए, वो किसी के साथ मिला हुआ नहीं होना चाहिए, यह भी एक value use case है, मैं अगर यहां से space खतम करूँगा, invalid use case है, इस तरह word selector, मैं इसको वाफिस ले आँँगा, ताकि यह जो disturbance है, यह ok हो जाए, refresh, यह set होगए, next, अगर आप चाहते हैं कि, यह हमने word selector, कि as it is, वो word होना चाहिए, आपके पास यह use case हो सकता है, कि आपका वो word, यह तो, सिलफल से वो अकेला word हो, यह फिर उस word के साथ, हाइफन लगा के कुछ लिखा हो, अगर आप इस तहां के attribute value है, और उसको भी select करना चाहते हैं, तो pipeline, pipe symbol, फिर equal symbol, और फिर user, अब यह इन दोनों को select कर लेगा, मैं save करता हूँ, और उपर वाले code move कर देता हूँ, यहाँ पर blue कर देता हूँ, ताकि में change नजला है, refresh करता हूँ, अभी दोनों पे नहीं लग रहा, यहाँ पर मैं इसके use cases बताता हूँ, कैसे लगेगा यह, एक use case कि सिर्फ यह word हो, एक यह valid use case है, एक इसके बाद कुछ भी हो, लेकिन hyphen के साथ, space के साथ नहीं, space valid use case नहीं है, not valid use case नहीं है, क्या valid case है, कि हाईपन के साथ हो, यह, और hyphen के बाद, अब आप चाहें तो कुछ basically और use कर सकते है, okay, इसके بعد में कुछ आ सकता है, इसके पहले आपकुछ नहीं लिख सकते हैं यहां पे अगर आप कोई word लिखे उसको करेंगे तो वो valid use case नहीं है इसके तीन valid use case है एक valid use case है के exact value जो आपने यहां पे लिखी है वो हो as equal check एक और valid use case है हाइफर लगा के आपकुछ लिखते हैं जैसे info लिख लिख लिखता हूँ एक valid use case है और इसके बाद space लेके आप जो मरसी लिखते हैं इस से पहले space लेके नहीं कुछ लिख सकते हैं वो invalid use case हो जाए रहा यह हमने कर लिया next आपकी चाह सकते हैं यहां पे मैं लिख लिखता हूँ यह दो valid use case है यहां पे साथ यहां पर उसके बिना और something यहां पर आप मैं इसको भी खड़ देता हूँ comment next आप कह सकते हैं कि मुझे वो वाले element सेलेक्ट करने है जिसमें जो user है वो कहीं पे भी आजए और किसी तरह भी आजए किसी word के साथ मिला हुआ आजए हाइफवान ये उसके लिए हमारे पास है static equal कि कहीं पे भी आ रहा हो वो उसको manage कर देगा क्या हमारे पास value क्या बनेगी इसकी जगा आजएगा static और अब ये सिर्फ और सिर्फ ये देखेगा कि क्या user इसकी पूरी value में कहीं ना कहीं आ रहा है के नहीं आ रहा रिफरेश करता हूँ यूजर और इसके लिए अल्मूस्स सारी use case वैलिज़ है मैं इसके पहले कुछ लिखता हूँ यूजर के सारी यांप आद देख से थी यह मिला हुआ है यहां पर मैं इसके यूजर पर लिखा पुला हो सारे use case वैलिज़ है इसको सिर्फ और सिर्फ यह चाहिए कि यूजर का word कहीं ना कहीं available हो चाहिए वो start भी हो word के साथ मिला हुआ हो जैसे मर्जी मिला हो उसको कोई मस्दान नहीं तो यह वैसे काफी universal है लेकिं CSS जब भी हम apply करते हैं कोशिश करते हैं specific हो इस तरह के जो universal है ना वो in future कुछ ना कुछ bug create कर सकता है कि किसी यूजर ने यूजर नेम लिखा और उस विचारे को ये यूजर की style अपला ही हो रहे है तो वो खाफी annoying काम होता है इस वाजा से इसको कम यूजर करते हैं until unless क्या आपके पास specific reason refresh यह हो गया next आप हम देखेंगे कि कोई आप चाहते हैं कि अगर सिर्फ और सिर्फ लफ इससे start हो रहा है जैसे कि exponent symbol and equal यह क्या select है यहां पर word available anywhere in all text and इसमें आ जाएगा यह था word selector specific exact word selector और यह वाला था यह तीन values case अब इसकी use यह जो है word at the start यहां पर इसका जो use case बनेगा यहां पर मैं आपको दिखा देता हूँ और exponent symbol refresh करते हैं अभी किसी को apply नहीं हो रहा है यहां पर आके basically यह start में आना चाहिए refresh हो गया इसको अब मैं बाद में जो मर्जी हो उससे उससे कोई फरक नहीं परता इसके साथ मिला हुआ है नहीं मिला हुआ हुआ उससे नहीं है लेकिन इससे पहले start जो होनी चाहिए value वो इससे होनी चाहिए यह एक specific और last take रहा गया है उसको study कर लेते हैं hopefully आपने guess कर लिया और यह start है तो वो end पे value at end और उसके लिए dollar यह कहा रहा है कि end पे होना चाहिए start पे नहीं होना चाहिए जो मर्जी शुरू में और फरक नहीं बढ़ता एंड जो है वो इससे होना चाहिए और इस पर अपलाई हो जाए चार केसे हमने study किये चार ने पांग टोटर एक equality check exact value वही होनी चाहिए कुछ ज्यादा नहीं हो सकता कुछ कम नहीं हो सकता नहीं यहाँ पर मैं equality check में एक आपको जड़ा थोड़ी मज़े की चीज़ दिखाता हूँ equality check क्योंकि वह most strict है वह कीज़ादा यूजरी करे, क्या नहीं होना चाहिए ना बहुत ज्यादा लूस होना चाहिए और ना ही बहुत ज्यादा strict होना चाहिए दोनों cases में जो पर ब्रेक हो जाता है यहाँ तो раб हो जाता है, strict होगा तो direct होगा ब्रेक हो जाएगा है यूजर ही क्योंके capital R और small R different value है string में इस वज़ा से वो नहीं माना उसमें से तो बहुत ज्यादा strict नहीं होना चाहिए बहुत ज्यादा lose नहीं होना चाहिए CSS selector जो है वो specific होना चाहिए ताके जो आपका code हो वो maintainable हो और efficient हो अभी के लिए उसको comment करता हूँ refresh करता हूँ और next हम और एक दफ़ा review कर लेते हैं equality check हमने देखा उसके बाद exact word check हमने देखा wild एक किसम का wild card check हमने देखा start में होना चाहिए वो check हमने देखा और इससे पहले ये जो pipeline वाला check जिसमें वो word एक तो start में text start उसके साथ होना चाहिए और उसके बाद यहां तो hyphen के साथ आ रहा हो यहां फिर hyphen के साथ अगर ना भी आ रहा हो तो space देके बाद में कुछ आ सकता है text start इससे होना चाहिए और अगर इसको किसी के साथ मिलाना भी है तो hyphen के साथ मिलेगा फैसे नहीं मिल सकता है यह वाइल कार्ट इसको बस यह टैक्स कokhini ना Kmart सबूत इसको को माना होना कर भाधियर और बाद में अखिसी और टेक्स के सारी क्यारिक के साथ मिला हुआ है या धार नों आसाक्षा उत मिला हुआ हुppy प्रिफ्रेश किया यहां पे इसको और किया डॉत लगाया रफ्रेश किया नहीं लगएगा एंड इससे होना चाहिए एक सिर्फ ओर चीज रहागी जो कि मैंने आपको स्टार्ड में काता कि ताइप अपको लगाने को यहां पे भी लगा सकते हैं इक वर टुक टू कस्टाब यह एक अफिशल नहीं है अट्रिब्यूट इसका लेकिन मैं इसके जरीए CSS में स्ट्रेक्ट कर सकता हूँ मैं सबसे पहले देख लेता हूँ कि इसको प्रोपर्टी क्या साइन हो रही है यहां पर लर्निंग विद्ध यह है मैं इसको चेंज करता हूँ अब मैं चाहता हूँ कि इस टाइप के साथ इसको मैं चेंज करता हूँ और आपको रिक्मेंट करता हूँ कि आप टैग को स्पेसिटाइब करते हैं जस्ट इन केस के अगर बेसिकली क्योंकि अगर आप थोड़ी सी नॉर्मल वे में सिंपल रखे सोचें तो आईडी भी तो एक अट्रिब्यूट है अगर आप सिर्फ वैसे स्लेक्ट करने लगेंगे तो थोड़े बहुत इश्यूस के चांसे हैं आप पहले टगने सेलेक्ट करें उसके बाद आप आट्रिब्यूट करें । अटाइब और यहां पर नहीं तोlog कोई यूज कीवे जर्फेता हैं और वाइस वर्श तबार के इसको क्यारत यह नहीं है है और मैं इसे कह रहेता हूं कि इसका फॉंट साइज जो या सेवन्टी पिसल सेफ किया रिफ्रेश्ट किया स्टाइल्स अप्लाई हो रहे हैं लेकिन ये तरीका रिकुमेंड़िट नहीं है जो रिकुमेंड़िट तरीका है वो यह है कि आप डेटा एट्रिब्यूट्स वो ये वैलिड वे नहीं है आप इस तरह कर सकते हैं लेकिन और एच्टीमल भी इन्वैलिट नहीं होती है लेकिन जो सीनियर आपका होगा वो आपसे इस चीज़ का क्वेस्टन करेगा कि आप क्योंकि ये एक प्रॉपर एट्रिब्यूट है टाइप का तो आपने इसको इस तर करते हैं डेटा और हाइफन लगाके अब आप जो मर्जी नाम लिए जैसे के डेटा नहीं और यहां पर आप कह सकते हैं ऐसा कुछ भी कर दें जब आप डेटा इस पैटरन के साथ चलेंगे डेटा हाइफन और बाद में जो भी इस पे आपको क्वेस्टन नहीं होगा क्यों तो यहां पर जायोंस नेम भी कह सकता हूँ मुझे अगेर रोकने वाला कोई नहीं है लेकिन क्योंकि यह सी एसस का स्टेंडर नहीं है लेकिन हम अपने परजेक्ट में इसको स्टेंडर बना सकते हैं इस चीज़ से हमें कोई नहीं रोक रहा मतलब कि हम अपने सारे ऑफ स्क्यूर्टी ओर एड हो जाए आपकी कोड में आपका कंपनी का बार बार नाम यूज़ हो रहा है इसको मैं यूज़ करके कोई भी यहां पर मैं नाम और कर सकता था मैंने इससे किया इस तरह और अभी अगर मैं से यहां पर रिफ्रेश कर ओंगा तो वह स्टाइल गा अपलाई हो, मैं पहले इसको खराब करता हूँ, ऐसे डालके, रिफ्रेश करता हूँ, नहीं, सिर्फ ये किया, मैंने इसे वो का वो सारे पी टैक स्टेक्ट करेंड हो, जिसके ये एट्रिब्यूट अवेलेबल है, वैल्यू किया है, उससे मुझे फरक नहीं करता हूँ, ये थे attribute selection के कुछ तरीके, जो हमने आज की वीडियो में study की, आज की वीडियो में आपने elements को attributes के साथ select करने के different तरीके study की है, और last में आपने देखा कि अगर आप अपना custom attribute बनाना जाती हैं, तो आप किस तरह उसे बना सकते हैं, और आप अपने project में किस तरह custom standards को implement कर सकते वीडियो के रेलेटिट कोई भी question हो तो please comment section में उसे mention करें, मैं उसका जवाब दूँगा, वीडियो को like, share and comment करें, चैनल को subscribe करें, मैं आप से मिलूँगा next video में, तब तक के लिए नामस। असलामों अलेकुम, मैं हूँ एसर महमूद and welcome to Zions, लास्ट वीडियो में हमने attribute selectors के मतलिक देखा था, उससे पहली वीडियो में हमने ID और class selector को study गया था, आज की वीडियो में हम CSS selectors पर ही continue करेंगे और आने वाली वीडियो में भी CSS selector की ही बात होगी, आज की वीडियो में जो selectors हम study करेंगे वो हैं combinator selectors, अभी तक हमने ये देखा कि किसी specific element को हम किस तरह select कर सके हैं, लेकिन CSS में styling करते वक्त अक्सर अवकाद हमको ये ज़रूरत होती है, कि हम किसी combination या relation की base पे elements को select कर सके हैं, जैसे कि मैं एक div create करूं और उस div के अंदर जितने भी paragraph tags हैं मैं हम चलते हैं वीडियो की तरह, स्टार्ट करने के लिए मैं यहां पर chrome browser open कर लूँगा और last time हम यहां तक पहुंचे थे, और इसी के साथ मैं core editor को भी open कर लूँगा और last time हम इस file पर काम कर रहे थे, जिसमें के हमने attribute selectors को अच्छी तरह अंस्टर्दी कर लिया था, आज की वीडियो में हम combinator selectors से काम स्टार्ट करेंगे, यहां पर मैंने यह google sheet का link आपको description में available होगा last video की तरह, यहां पर last time हम इस tab में थे, css properties, यहां से मैंने एक column अभी के लिए remove कर दिया है, और यहां पर video का link आपको जैसे जैसे यह sheet मिलती जाएगी, और जो जो video release होती जाएगी, उसका link यहां पर add होता चला जाएगा, अभी के लिए मैंने एक और नीचे sub sheet create की है, css selectors, और यहां पर अभी तक जो हम study कर चुके हैं, वो है id selector, class selector, और attribute selector, और attribute selector में हम यह 5 type study कर चुके हैं, आज की video हम start करेंगे combinator selector से, जैसे के मैं already बता चुका कि combinator selector का मतलब यह है, कि मैं यहां पर एक div create करूँ, और उसके अंदर जितने भी paragraph tag हैं, p1, p2, p3, मैं इनको duplicate कर लेता हूँ यहां पर, यह 5 paragraph tags, मैं इनको select करना चाता हूँ, मैं इनको कोई class assign नहीं करना चाता हूँ, मैं इनको कोई id assign नहीं करना चाता हूँ, ना ही किसी attribute की base पर select करना चाता हूँ, और हमने class और id की video में यह सेख लिया था, कि हम सिर्फ tag name से select नहीं किया करेंगे elements को, क्योंकि वो हमारा code scalable नहीं होगा, मैं चाता हूँ कि इस div के अंदर, मैं इस div को कोई class assign कर दोंगा, ताकि मैं इस div को specifically select कर सकूँ, और इस div के अंदर जितने भी paragraph tags हैं, मैं उन सब को select करना जाता हूँ, हम start करेंगे descendants selector से, descendants selector को आपको explain तरने के लिए मैं यहां पर आऊँगा, और सबसे पहले इसको एक class assign कर दोंगा, ताकि मैं इस div को individually select कर सको, मैं इसे कह दोंगा div 1 अभी के लिए, क्योंकि हमारे पास अभी कोई proper html का structure, हम header tag नहीं बना रहे, about us section नहीं बना रहे, कोई services का section नहीं बना रहे, इस वज़ा से मेरे पास इसके लिए, कोई specific एक clear नाम नहीं है, हम इस तरह के नाम देने से, CSS classes के कोशिश करते हैं, कि हम उससे बचें, जो नाम आपी CSS class का हो, जड़ा clear होना चाहिए, जै एक proper नाम है, कि ये services section का container element है, container div है, लेकिन क्योंकि ये अभी नहीं है, तो मैं इसको, अभी के लिए dummy नाम यूज़ कर लूँगा, div1, ताकि अगर मैं all divs को भी classes assign करूँ, तो two, three, इस तरह कर दीने कर सके, अब मैं इस element को यहां पर select कर लूँगा, CSS में, यहां से मैं ये empty जो block है CSS, उसको remove कर दोंगा, CSS में आपकी पास empty blocks नहीं होने चाहिए, यहां पर अगर hover करेंगे, तो यह बता भी राए, do not use empty rule sets, यह basically bad practice है, तो इसको हम remove कर देंगे, और यहां पर format कर देंगे, मैं नीचे आकर, यहां पर add कर दोंगा, कि हम study कर रहे हैं, descendant selector को, और मैं D को capital कर दो, यहां पर मैं उसको select करूंगा, हमने last video में study किया था, उससे पहली वीडियो में, क्लास को select करने के लिए हम dot लगाते हैं, और उसके बाद, जो हमने class का नाम select करना हो, उस नाम को यहां पर paste कर देते हैं, यह आ गया, और फिर property block को start करेंगे, और यहां पर अभी सिरोफर सिरोफर verify करने के लिए कि यह मैंने select कर लिया है, मैं इसको background color assign कर दूँगा, blue, और save करूंगा, यहां पर आके refresh करूंगा, और आप देख सकते हैं कि यहां पर यह चीज़ select हो चुती है, मैं इसके color को revert कर दूँगा, और अब हम continue करेंगे, descendants selector से, descendants selector basically, उसक syntax यह है कि आप parent, जो भी parent element होता है, उसका selector add करते हैं, यहां पर मैं parent को class से select कर रहा हूं, और उसके बाद space add करके, जो उसमें descendant, जो भी element आप उसके further direct child, यहां फिर उसका further down descendant है, child का जो child है, child का मीन, यह parent है div, जो wrap कर रहा है, और यह इसका child है, पीड जो tag है, यह इस parent के अंदर क्योंकि रैप हो रहा है, इसलिए HTML में हम friends यूज़ करते हैं, HTML और CSS में, कि यह parent element है, और यह जो इसके opening और closing tag के अंदर element आ रहा है, वो इसका child element है, ओके, यह simple सी term है, यहां पर मैंने parent element का selector add कर दिया, मैं space add करूंगा, और child element का selector add कर दू होगा, मैं इसको काफी specific कर सकता हूँ कि मैं यहां पर सारे piece को एक class assign कर दूँ, लेकिन यह already काफी specific है, क्योंकि हम सब piece को selecting कर रहे हैं, जैसे कि मैं अगर इसके नीचे यह इसके नीचे एक और paragraph tag को add कर लेता हूँ, outside div one, div, okay, मैंने बस उसको div one यह कर दिया, parent कर दिता हूँ और यहां पर मैं इन सब को कह देता हूँ, अब मैं जो styles यहां पर implement करूँगा, वो paragraph tag को implement होँगे, basically CSS selectors इस तरह काम पर दें कि जो end पर चीज, last चीज होगी, यह पहले जितने होँगे, उसको parent select करेगा, और space देके, यह जो space मैंने यूज़ किया, यह descendant selector के लिए इसके अंदर child आ रही हो, उन सब को, जो specific paragraph child है, उन सब को select कर लेना, p tag को, मैं इसको कह देता हूँ, कि यह color, यहां इसका font size, जो है, वो 30 pixel कर दे, और font weight, बॉल्ट कर दे, मैंने यह किया, save करूँगा, यहां पे आके refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं, मैंने color remote पर दिया था भी, यह सिरफ in पे apply हुआ है, नीचे वाले outside div, यहां पहली जो paragraph tags है, उनके apply नहीं हुआ, तो यह selector already काफी specific है, एक तो इसने अपने अंदर जो direct, यह इसके direct child है, क्य इसके अंदर आ गया, तो यह paragraph इस div का direct child है, लेकिन जो descendant selector है, यह ना सिरफ direct child को select करता है, बलकि अगर इसका descendant का मतलब ही यह होता है, कि child, child भी उसमें आ जाते है, child के child, grand child और grand grand child सारे उसमें शामिल हो जाते हैं, जैसे मैं यहां पर कोई एक और div add कर लो, उसके अंदर एक और div add कर लो, उसके अंदर एक और div add कर लो, और further down जितना मरसी deep level चला जाओ, उसमें अगर एक paragraph tag add करके, यहां पर लिक देता हूँ, three level, deep child, descendant, ओके, और इसे save करता हूँ, तो यह इसको भी select कर लेगा, descendant selector, यह basically काफी एक generic selector है, क्योंकि यह इस div के अंदर, जो यह class div को available है, उसमें जहां पर भी paragraph tag आएगा, यह style यहां पर जो मैं उसको mention करूंगा, उसको apply हो जाएगे, यह था descendant selector, next, अब हम study करेंगे, child selector, child selector, basically, यह almost similar है, जैसे के descendant selector काम करता है, यहां पर मैं एक comment एड कर लेता हूँ, child selector, और यह almost इसी तरह काम करता है, जैसे descendant selector, सिरफ एक फरक के साथ, descendant selector, basically, सारे जो childs इसमें होते हैं, direct child, यहां सब-सब child, उनको select कर लेता है, जब किस, जो simple child selector, जिसका किस syntax है, div and greater than symbol, और उसके बाद, जो child का जो भी selector है, उसको मैं कोई class देता हूँ, जैसे यहां पर मैं class से specify कर देता हूँ, यहां पर मैं कहा देता हूँ, h2 tag add करता हूँ, और दो h2 tag add कर देता हूँ, h2 tag 1, और h2 tag 2, और सिरफ पहले वाले को मैं class assign करता हूँ, h2 tag 1, और मैं यहां पर आके basically कह देता हूँ, कि सिर्फ वो वाला element select करो, direct child, यह जो है child select करो है, और child का मतलब है कि वो सब grand child नहीं हो सकता, grand grand child नहीं हो सकता, यह इस parent के direct, mean के वो direct child इसका होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ जो इस parent के opening और closing ब्रेक्ट में direct वो आता है, उसके बाद कोई और element स्टार्ट होके उसके अधर आएगा तो वो उसका descendant बन जाता है, वो उसका direct child नहीं रहता, यहां पर मैंने dot लगा दिया class selector के लिए, और यहां पर यह जो है था class selector मैंने यहां पर actor दिया, यहां पर यह मैंने class इसको दिये हैं, और यह एजटू इस div का direct child है, यहां पर वाफिस आके मैं अब इसे style apply करूंगा, color मैं इसको दे दूँँगा, red font size मैं इसे apply कर दूँगा 35 pixel, यहां पर मैं save करूंगा, और यहां पर आके refresh करूंगा, तो यहां पर यह style apply नहीं होगा, मतलब हमने कोई गलती कर दी है code में, मैं वाफिस code में आऊंगा, और यहां पर basically मैंने सरफ div add किया है, जबकि यहां पर मैंने class इसकी रखी थी div 1, तो इस तरह की mistakes से बचना है, और classes जब भी लिखनी हैं, उनको please double confirm करना है, कि आपकी classes exactly same हैं जो यहां पर आपने spelling लिखे हैं, मैं यहां से copy करके इस तरह की mistakes से बचने के लिए, यहां पर paste कर दूँगा, save करूँगा, और अब यहां पर आके refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं कि वह style apply हो गया है, और यह style सिरफ और सिरफ एक तो direct child को apply हुआ है, और दूसरा उस direct child को apply हुआ है, जिसके पास यह class थी, मिन अगर मैं यहां पर h2 कह देता, यहां मैं इसी को divert करके, मैं पहले direct child को एक दफाँ clear कर देता हूं, मैं इसको copy करता हूं, और इस के अंदर इस div के अंदर रख देता हूं, format करता हूं, और यहां पर मैं कह देता हूं h2 tag 1, class बिल्कुल same रहने देता हूं, यहां पर सिरफ कह देता हूं, deep level 1, ओके, इस सिरफ और सिरफ यह एक level down आ गया, अब इसका जो direct parent है वो यह div है, और इस div का direct parent यह div, actual div है, इसलिए अब यह rule इसके apply नहीं होगा, जबके इसकी class बिल्कुल same है, लेकिन यह जो greater than symbol है, यह direct child को ही selected है, मैं यहां पर आकर refresh करूंगा, तो आप देख सकते हैं कि यह style नहीं होगा, और next जो मैंने दिखाना था वो भी same ही है, यगर मैं इस पर h2 कह देता हूँ, अब क्योंकि यह हर एक h2 को select कर लेगा जो इसका direct child है, इसलिए अब यह भी select हो जाएगा और यह भी select हो जाएगा, refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यहां पर दोनों select होगे, इस वज़ा से मैंने यहां पर class यूज़ कर ली क्योंकि मैं सरफ एक ही div को, oh sorry, एक ही h2 को select होगे ना चाहता था, save यह fresh और यहां पर यह complete हो गया, इसी के साथ हमारा child selector भी complete हो गया है, next अब हम study करेंगे adjacent sublink selector, adjacent sublink selector यह भी basically बहुत ही ज्यादा important type है और हम काफी इसको use करते हैं CSS में, यहां पर मैं इसकी adding add कर दूँगा एक comment में और इसको capitalize कर दूँगा, यहां पर selector और यहां से मैं थोड़ा सा इसे clean कर लूँगा ताकि हमारे पास जगा available हो, मैं इस code को यहां तक comment कर दूँगा, comment किया और basically मैंने ending div को भी comment कर दिया, यहां पर जैसे ही आपको prettier में कोई error आए, इसका मतलब है कि आपने कोई गलत HTML format में आपकी कोई गलती हो गई है, आपकी HTML valid नहीं दी, मैंने यहां पर div को start किया लेकिन ending tag को भी comment कर दिया, तो मैं यहां पर control Z करूँगा, command Z Mac पे और इस div को निकाल लूँगा, यहां तक सिर्व फिर सिर्व इन चीज़ों को comment कर दूँगा, और save करूँगा तो आप देख सकते हैं, तो यहां पर प्रिटियर जब भी आपको एरज दे, इसका मतलब है कि आपकी HTML invalid है, यहां पर आके refresh करूँगा, और यहां से उपर से भी मैं यह चुट कोड है, उसको comment कर लूँगा ताकि हमारे पास जगा available है, कमेंट किया मैंने, और यहां पर क्योंकि पहले ही एक comment available था, यहां से comment start हुआ, और यह comment यहां पर खतम हो गया, और यह invalid हो गया, इसको मैं यहां पर space दे दूँगा, तो यह comment start हो गया, लेकिन यह end अभी भी यहां पर हो रहा है, तो यहां पर भी मैं एक space add कर दूँगा, जिसकी वज़ा से यह comment यहां पर जाके end हो, space save करूँगा यहां पर, और यहां पर आके refresh करूँगा, अब हमारे पास काफी space है, अब continue करेंगे adjacent selector से, ओके, adjacent sibling selector basically, यह आपके sibling जैसे के English में sibling लफ्स का मतलब है, यह आपके जो next in line होता है, मेंकि एक parent के दो child, ओके, यहां पर मैं इस paragraph tag को, यहां से copy करके इसको यहां पर comment कर दूँगा, और इसको यहां पर paste कर दूँगा, P1, P2, P3, P4, इनको change भी कर दूँगा यहां पर, ओके, और अब मैं चाहता हूँ कि मैं वो सारे paragraph tag select कर लूँ, जो के P2 के बाद आते हैं, सबसे पहले मुझे P2 को select करने के लिए, इसको specific कोई class assign करनी परेगी, P2, यह मैंने इसको class assign कर दी, अब मैं चाहता हूँ, कि P2 के बाद, जो direct इसका sibling है, एडजिसंस sibling का मतलब है, कि एक तो वो next होना चाहिए, और सिर्फ और सिर्फ इसके next जो direct sibling हो, यह नहीं कि इसके बाद यह भी select होगा, सिर्फ जो next direct sibling है, यह previous को भी select नहीं करेगा, और नहीं max से अगर, एक से ज्यादा next sibling को select करेगा, यह सिर्फ और सिर्फ P3 को select करेगा, यहां पे मैं save कर लेता हूँ, और यहां पे आके जैसे कि अभी तक हमने देखा कि relation, जो combinator selector हैं वो इस तरह काम कर रहे हैं, जिनके हम relational selectors भी कह सकते हैं, कि उन में सबसे पहले हम parent या main selector या एक किसम का relationship selector पहले एक करते हैं, ज्यादा तर हम parent को select करते हैं, और उसके बाद उसका जो child selector या direct child selector या descendant selector उसको add कर दिया, sublink selector में अब क्या होगा, जो main sublink है हम उसको select करेंगे, P2 हमारे case में यह main sublink है, हम इसके थूरू जो next P3 है उसको select करना चाहरे हैं, और यहां पर sublink selector को select करने का तरीका कार है plus symbol, यह basically direct जो next sublink है सिर्फ direct one next जो sublink है उसको select करेंगा, यह उसके बाद वाले siblings को select नहीं करेंगा, और space देके P, यहां पर basically मैंने कहा कि यह main sublink है और यह जो plus symbol है यह adjacent sublink selector है, और उसके बाद जिस sibling को मैंने select करना था, क्योंकि मैंने code लिखा है इसलिए मुझे पता है कि P2 के बाद यह एक और paragraph है जिसको मैं select करना चाहता हूं, और सिर्फ मैं इसी paragraph को select करना चाहता हूं, basically हमारे पास बहुत से तीन करी के और भी थे हम attribute लगाके select कर सकते थे लेकिन यह आपको सिखाने के लिए हमारे पास यह भी एक selector available है, यह इतना ज्यादा commonly use नहीं होता, यह काफी commonly use होता है और यह हम बहुत ही ज्यादा use करते हैं, यहाँ पर अब मैं इसको color दे दूँगा, green और font size में इसे दे दूँगा 25 pixels, save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं कि यह जो P है सबसे पहले में उपर आके basically क्योंकि यहाँ पर div 1 में पहले ही वो लगी हुई है जो property है, वो पहले से यहाँ पर लगी हुई है कि div tag में जतने भी paragraph tag हैं उनका font size 30 pixels हो, क्योंकि यह भी यह सारे div paragraph tags हैं और यह सारे div 1 में रैप हैं इस वजह से इन पे वो font size लग चुका है, और इसके बाद मैंने कहा दिया कि paragraph 2 के बाद जो P direct sublink है, उसका जो font size है वो 25 पर दे, इस वजह से इसका font size थोड़ा चोटा हो गया है और उसका color green हो चुका है, और आप इसमें सरफ next को select किया है, उसके बाद वाले paragraph को select नहीं किया, इसी के साथ हमारा adjacent sublink selector complete हो गया, next हम study करेंगे general sibling selector, general sibling selector, hopefully आपने guess कर लिया होगा, ये भी siblings को select करने के लिए use होता है, लेकिन ये adjacent sublink selector से ज्यादा powerful होता है, यहाँ पर मैं comment add कर लूँगा, और यहाँ से इसे copy करके वहाँ पर paste कर लूँगा, और इसे update कर लूँगा, यहाँ पर, okay, जो general sibling selector का syntax है, वो है, main sibling, मैं यहाँ पर फिर P2 को ही select कर रहा हूँ, और उसके बाद alif madda sign, और उसके बाद जो further जो भी sibling, mean के tag आप select करना चाहते हैं, वो, यहाँ पर मैं फिर से paragraph tag को ही select करता हूँ, और blow को start कर देता हूँ, उसे पहले मैं इसे comment कर देता हूँ, इस code को और यहाँ पर आके refresh करता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से styling remove हो चुकी है, रवाफिस code में आता हूँ, और यहाँ पर आके, अब color apply करता हूँ, red, save करता हूँ, यहाँ पर आके refresh करता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि इसने दोनो selectors को select कर लिया, main, general sibling selector और adjacent sibling selector मे ये difference है कि general sublink selector main selector जो actual sublink है उसके बाद आने वाले सारे tags को select कर लेगा यहाँ पर अगर मैं बीच में कोई और tag भी आ जाएगा और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ as to tag in between उसके बाद भी अगर एक paragraph tag आएगा जो कि इस tag का होना sibling की चाहिए mean के एक in इसका parent और इसका parent दोनों ये same parent में होने चाहिए ये sibling की condition होती है यहाँ पर P5 कहता हूँ और यहाँ पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये भी select हो चुका है ये है general sibling selector इसी के साथ हमारे जो combinator selector हैं वो चारो complete हो चुके हैं मैं एक दफार repeat कर देता हूँ सबसे पहले हमने study किया descendant selector को इसका syntax है space mean हम parent का selector add करते हैं और space लगा के child selector add कर देते हैं next हाँ child selector इसके लिए भी parent का पहले selector लगता है उसके बाद greater than symbol और उसके बाद child selector जो भी selector हमने child को दिया होता है वो tag के साथ हम select कर सकते हैं ID के साथ, class के साथ, attribute के साथ इन तीनों चारों में से किसी के साथ भी हम उसे select कर सकते हैं लेकिन जैसे मैंने बताया कि हम mostly कोशिश करेंगे कि class selectors यूज़ करेंगे एक तो वो specific रहेंगे और दूसरा हमारा code future ready देगा ताकि अगर हमें changes करने परें तो हमें issue ना है फिर हमने study किया था adjacent sibling selector जिसका syntax है plus symbol हम main sibling को लगाते हैं और उसके बाद further जिस sibling को select करना होता है इसका condition यह है कि यह main sibling के direct बाद होना चाहिए इनके दर्मियान कोई और element नहीं आ सकता mean यहाँ पर अगर मैं h2 इनके दर्मियान दूँगा h2 in between 1 and h2 in between 2 और इधर से इसे uncomment करता हूँ और font size मैंने सरफ इसको दिया हुआ है और यहाँ पर मैं इसको comment कर देता हूँ सरफ आपकी इस आनी के लिए यहाँ पर आकर refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इस पर style apply नहीं हुआ क्योंकि हमारी जो condition है वो यह है जो adjacent sibling है वो directly main sibling के बाद में होना चाहिए उसके दर्मियान कुछ नहीं हो सकता है इसे मैंने यहाँ पर move किया refresh करूंगा तो अब यह style apply हो रहा है siblings को वो सबको select कर लेता है यह थी आज की वीडियो hopefully आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो के related कोई भी question हो तो उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करें मैं आप से मिलूगा next video में तब तक के लिए Allah असलाम अलेकूम मैं है हैसन महमोद and welcome to Zyron's लास्ट वीडियो में हमने combinator selectors को study किया था जिसमें हमने descendant, child sublink, adjacent sublink और general sublink यह चार combinator selectors को study किया था आज की वीडियो में हम selectors को और ज्यादा advanced state पे लेके जाएंगे और mainly हम state selectors को study करेंगे जिनका के proper term है pseudo class selectors जिनको असान अलफाज में अगर मैं समझाओ तो उनको element को specific state से select करेंगे यह पिर specific type of elements को select करेंगे चलते हैं वीडियो की तरफ pseudo class selectors को समझाने के लिए यहाँ पे मैं अपना ब्रॉजर ओपन कर लोगा और साथ ही कोडिटीटर भी ओपन कर लोगा लास्ट टाइम हम यहाँ तक पहुंचे थे और हमने combinator selectors को study कर लिया था pseudo class selector को explain करने के लिए basically मैं most simple use case से start करोगा pseudo class selector यह state selectors होते हैं और specific element selector होते हैं जैसे कि हम एक state define कर सकते हैं कि जब मेरा mouse यह जो cursor है इस paragraph tag के ऊपर आजाए इस पे hover कर रहा हो तो इसका जो font size है यह color है वो change होके green हो जाए यह कोई भी एक इस पे CSS property अपलाई हो जाए तो यह चीज एक specific state को represent कर रही है जैसे कि अगर यहाँ पर हम मैं यहाँ पर आके यहाँ से इस HTML code को यहाँ से remove कर देता हूँ ताके हमारे पास space create हो जाए और यहाँ से इसे भी remove कर देता हूँ save यहाँ पर सबसे पहले मैं anchor tag create कर लेता हूँ और उसका URL मैं zions.com slash bio इस website पर ले जाता हूँ यहाँ पर यह missing है और इसका जो target है वो मैं blank set कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ इसका text zions website save करता हूँ यहाँ पर आके refresh करता हूँ तो यह यहाँ पर set हो चुका है वाफिज आकर यहाँ से पहले continue करते हैं सबसे पहले अब मैं चाहता हूँ कि जब मैं इस पर hover करूँ तो इसका जो color है वो इस blue की जगा यहाँ पर इसका color yellow हो जाए तो उसके लिए जो हमारे पास pseudo class selector है यहाँ पर मैं heading दे देता हूँ pseudo class selectors यह state and specific element selectors है अब मैं चाहता हूँ इसको सबसे पहले मैं एक यहाँ पर class भी assign कर देता हूँ इसको select करने के लिए zions website link इसे और अब मैं चाहता हूँ जब इस पर मेरा mouse cursor hover आए तो इसका color change होके yellow हो जाए यहाँ पर मैंने इसे add कर दिया और अगर मैं simple बस इसका color yellow कर दूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यह पहले yellow हो गया जबके मैं चाहता था कि यह blue ही रहे और जब मैं इस पर hover करूँ तब यह yellow हो और yellow यहाँ पर study नहीं किया जा सकता यहाँ पर right click करके inspect करता हूँ इसे और color इसका change कर देते हैं ताके जो असानी से हमें नजर आए परपल पिंक यह पर इस color को मैंने यहाँ से copy कर लिया और यहाँ पर paste कर दिया save करता हूँ refresh यह by default यह color नहीं होना चाहिए उसके लिए जो हमारे पास sudo selector है वो है hover मैं यहाँ पर code में आऊँगा और यहाँ पर इस case को achieve करने के लिए कि जब user इस पर hover करे तब इसका color change हो हमारे पास जो sudo selector है वो है hover का और sudo class selector के add करने का जो syntax है वो है colon और उसके बाद hover यह as it is spelling लिखने है और यहाँ पर save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा तो अब आप देख सकते हैं कि by default इसका color blue है और जब मैं इस पर hover करता हूँ मेरा mouse इसके उपर आता है तो इसका color change हो जाता है यह हमने सबसे पहला sudo selector study किया hover state का यह क्या करता है mouse over पे properties implement करता है ओके जब user का mouse over हो रहाता है जिस state को हम hover की state कहते हैं तब इसकी यह properties जो भी यहाँ पे मैंने लिखा होगा कुछ भी property जो supported है css की वो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ और यह इसको apply कर देगा यहाँ पे आप देख सकते हैं next अब हम study करेंगे focus यह भी हमारे पास एक pseudo class selector है इसको अब हम next study करेंगे focus pseudo class selector basically यह जो hover का pseudo class selector है यह almost हर एक HTML element पे available है ओके लेकिन यह जो focus का pseudo class selector है यह सिरफ और सिरफ input type के elements पे available है जैसे के text area और input जिसमें के user कुछ data enter कर सकता है क्योंकि जब user कुछ data enter कर रहा होता है उस पे cursor click करके type कर रहा होता है तब उस पे एक specific state active होती है जिसको के हम focus की states कहते है कि यह element currently focus है इस पे user काम कर रहा है यहाँ पे मैंने input element create किया और इसको मैंने class दे दी user name यह मैंने इसको class दे दी और अब मैं चाहता हूँ कि user name की जो class है सबसे पहले मैं उसको थोड़ी सी default styling दे दूँगा font size 20 pixel और यहाँ पर आकर refresh करते हैं यहाँ पर यह ऐस तरह आ गया और basically यहाँ पर मैं produce करवाद होँगा HR tag को जो horizontal line break tag है refresh करूँगा और यहाँ पर यह फर्दर line ले आकर यहाँ पर अब जब मैं इस पर click करता हूँ और कुछ type करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसके जो text का color है वो black आ रहा है जबके मैं चाहता हूँ कि जब मैं इस पर focus जब मेरा इस पर click हो तो तब इसके text का color जो है वो green आना चाहिए तो उसके लिए जो मेरे पास एक pseudo class selector वो है focus का मैं यहाँ पर सबसे पहले यह मैंने general styling की मैं इसको उपर कर दोंगा और इसी को copy करके यहाँ पर colon यह pseudo class selector का syntax है और उसके बाद आप यहाँ से basically double colon को छोड़के वो pseudo element selector है वो हम next video में study करेंगे यह जो single colon के साथ जितने हैं यह सारे pseudo class selector हैं यहाँ से आप कोई भी use करके देख सकते हैं अगर आपको किसी की समझ ना आए यहाँ किसी में कोई issue आए तो आप मुझे comment section में उसको mention करेंगे और मैं उसको explain कर दोगा क्योंकि यहाँ पर मेरे लिए हर एक pseudo class selector को use करके दिखाना possible नहीं होगा इसलिए मैं most जो common pseudo class selector हैं उनको use करके यहाँ पर दिखा दोगा और आपको by the end of this video इस document पर भी आपको redirect कर दोगा ताके आप यहाँ पर pseudo class selector और इदर यह basically w3 school यहाँ पर हम पहले भी आ चुके हैं और अब हम hover को already study कर चुके हैं next हम focus को study कर रहे हैं जैसे कि यह इनोंने color change किया है हम font का color change करेंगे यहाँ पर आके आप यहाँ पर भी देख सकते हैं एक list जो most common pseudo class selector हैं वो यहाँ पर available है आप इन में से कोई भी एक use करें जैसे कि यहाँ पर अगर आप इसको use करना चाहते हैं इसको new tab में open कर लें और यहाँ से study करके किसी भी pseudo class selector में आपको कोई issue आए तो आप इस video के comment section में उसको mention करें मैं उसको explain करूंगा हम focus के pseudo class selector को study करें ते यहाँ पर आप मैं focus इसको enter करूंगा यह exact same होना चाहिए और मैंने कह दिया कि मैं चाहता हूँ कि जब यह focus हो तो इसका color green होना चाहिए save और यहाँ पर आके refresh करूंगा अब आप देख सकते हैं कि जब मैं इसमें focus हूँ और लिक रहा हूँ तो इसका color green है जब मैं बाहर क्लिक कर दोंगा तो उसका color black में shift हो जाएगा यहाँ पर मैंने क्लिक किया element focus में आया उसका color जो है वो green हो चुका है यहाँ पर मैं type कर रहा हूँ जब मैंने इसके click किया तब यह focus में है जब बाहर क्लिक कर दूँगा यह unfocus हो जाएगा और उसका text black में convert हो गया next मैं आपको दो से तीन और जो pseudo class selectors है उनको study कर वाँगा और फिर हम इस वीडियो को लैप अप करेंगे जो next pseudo selectors हम study करेंगे वो है link, visited, active और इसके इलावा यहाँ से मैं इस documentation में से देख लेता हूँ जो most common pseudo selectors है first child यह काफी commonly use होता है first child और disabled और lastly एक काफी important यहाँ से यह दोनों हम study कर लेंगे not यह बहुत important है and and child इसके इलावा और भी बहुत ज़्यादा है यह basically हम throughout the course almost सारे ही हम use कर लेंगे कोई एक आदा होगा हम शायद use ना कर सकें लेकिन वो आप पुद यूज करके अगर उसमें आपको कोई issue है तो आप मुझ से पूछ सकते हैं वीडियो के comment में बाकि जितने भी pseudo class selector और elements selector होंगे वो almost हम हर एक को throughout the course use कर लेंगे किसी ना किसी यूज केस में अभी next अब हम इस वीडियो में यह सारे जो class pseudo class selector हैं इनको study करेंगे continue करेंगे link pseudo class selector से link pseudo class selector यह basically बहुत ही common और simple pseudo class selector है यह hopefully आपने guess कर लिया होगा कि यह links पे implement होता है यहाँ पर मैं इसे select कर लूँगा इस element की class को और यहाँ पर paste कर दूँगा और इसमें link add कर दूँगा basically link visited active और hover क्योंकि मैंने बताया यह almost हर एक जो element है उस पे available होता है यह तीन जो है यह anchor tag पे available है यह जो focus है यह input और text area पे available है disable यह भी input और text area पे available है यह select और बाकी जो data input के लिए use होते हैं उन सब पे available है not यह भी almost हर एक element पे available है क्योंकि इसके मैं आपको भी तरीका बता दूगा nth child यह भी common है और first child यह भी common है यहाँ पर एक और हम study कर लेंगे last child क्योंकि हम first child को study कर रहे हैं तो हम last child को भी study कर लेंगे यह link visited और active यह basically तीनों available है anchor tag और इनका order matter करता है basically हम सबसे पहले link में styles apply करते हैं उसके बाद हम visited का style चो CSS style rule है उसको लिखते हैं उसके बाद हम hover का style rule लिखते हैं और active का style rule लिखते हैं अगर आप इनका order change करेंगे कि visited का पहले लिखते हैं और link का बाद में तो आपके जो CSS है उसमें issues आ सकते हैं मिन के end result different हो सकता है इसका order matter करता है पहले link आएगा उसकी styling उसके बाद visited और मैं इसकी states को आपको fully define करूंगा कि क्या state में different क्या है hover और lastly active होवर हमने study कर लिया जब mouse उसके open element के link से start करते हैं य basically इसकी default state होती है कि अभी तक user का mouse उसके उपर नहीं है user ने उसको click करके visit नहीं किया और नहीं user ने उसको click करके press रखा है जो कि उसकी active state पहलाती है यहाँ पर मैं इसको define कर दूँँगा कि जो इसका color है वो by default मैं चाहता हूँ कि black हो जाएना मैंने save किया और यहां पर आके refresh ふ्रेश करता हूं तो आप देख सकते हैं कि इसका color change हो चुक आप लैक हो चुका है आक एक और फिर करके दिखा देता हूं कि यहाँ पर मैं इसका color जो है यहां से कुछ random सा color प्रिक लेता हूं जैसे यह सैयान額 कलर है इसको प्रेश कर लेता हूं save करता हूँ, यहां पर आके refresh करता हूँ, यह by default कि यह सिरफ अभी link है, ना मैंने इस पर click करके इसको visit किया है, मैं उसका criteria भी आपको बताऊंगा कि वो कैसे verify होता है, और ना ही मैंने इस पर click करके press किया हुआ है, प्रेस जब हम करते हैं, वो active state इसकी होती है, यह था link pseudo selector, यहां पर आप जो भी properties implement करेंगे, वो यहां पर implement हो जाएंगी, जैसे कि मैं इधर font weight इसका implement करतेता हूँ, font हमने size उपर implement किया हूँ, मैं इसको 900 दे देता हूँ, और यहां पर refresh करता हूँ, आप देखतें कि वो bold हो चुका है, next अब हम study करेंगे, visited pseudo class selector, visited pseudo class selector, यह basically काफी important state है, यहां पर link की जगा सरफ आजेगा visited, और बाकी मैं इसका color कह देता हूँ, कि मुझे इसका color जो है, वो almost orange में चाहिए, और फॉन्ट weight, वो मैं खतम कर देता हूँ, और यहां पर font style में italic add कर देता हूँ, save, और refresh करता हूँ, अभी आप देख सकते हैं कि यह style यहां पर implement नहीं हुआ, यहां पर अभी सरफ link का style implement हुआ है, और जब मैं hover करता हूँ, तो hover का style implement होता है, visited का style, hopefully आपने guess कर लिया होगा, जब मैं इस पर click करूँगा, और यहां पर आप देख सकते हैं कि अब वो style है, वो implement हो चुका है, यहां पर मैं वाफिज आता हूँ, और यहां पर मैंने कहा था कि इसका जो color है, वो यह orange color होना चाहिए, जब यह visited हो चुका हो, और font style इसका italic हो जाना चाहिए, और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो state है, यहां पर implement हो चुकी है, basically, यह visited की state इस तरह डिफाइन होती है, कि यह जो link आपने click करके जो open किया है, यह आपकी history में add हो जाता है, यहां से अगर मैं browser की history open करता हूँ, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह यहां पर history में available है, और html css automatically इस चीज़ को detect करती है, क्योंकि यह link क्लिक करके इस history में आया है, तो इस वज़ा से यह link user ने visit किया हुआ है, और यहां पर इस visited की pseudo class लग रही है, यहां से अगर मैं सरफ इसका यह history remove कर दूँगा, यहां पर आप देख सकते हैं क्योंकि मैंने यहां से link को remove कर दिया है, इस वज़ा से अब यह visited की state में नहीं है, और यहां पर एक चीज़ note करने होगा, exact same link होना चाहिए जो यहां पर है, यहां पर, क्योंकि slash नहीं है, अगर यहां पर end पे URL में slash आजएगी, जैसे यहां पर यह browser का by default behavior होता है, कि यह end पे slash add कर देता है, मैं इसके साथ slash के साथ अगर इसको visit करता, तो यहां पर यह visit की class नहीं थी आ रही है, क्योंकि मैं है, यहां पर implement होगी है, मैं यहां से एक दफा फिर history से remove करता हूँ, और अगर मैं इस forward slash के साथ visit करूँगा, enter मैंने किया और यह refresh हुआ है, यहां पर आकर refresh करूँगा, तो यहां पर आप देख सकते हैं, यह यहां पर add हो चुका है, लेकिन क्योंकि इस दफा मैंने forward slash के add कर दूँगा, save करूँगा, तो यहां पर आकर refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं, को वो visited state में चला गया, तो यह चोटा सा concept है, प्लीज इसको तसली से समझ लें, यहां पर जो exact same URL होगा, अगर मैंने वो exact same URL अपने इस browser में visit किया होगा, तो तब जाके यह visited की, जो pseudo class है वो लगेगी, hopefully आपको इसकी समझ आगे ही होगी, अगर इसमें कोई भी confusion हो, तो please comment section में mention करके मुझसे clear कर लिजेगा, hover की state हम already study कर चुके हैं, मैं यहां पर hover की state को नीचे shift कर दूँगा, यहां पर, जैसे के मैंने आपको बताया, पहले हम link की state लिखते हैं, बाद में visited, फ आपने follow करना है, otherwise आपको issues face होने, next जब हम study करेंगे active pseudo class, active pseudo class, यह बहुत ही simple concept है, यहां पर मैंने इसको paste किया, और यहां पर लिख दिया, active pseudo class, और यहां इसकी जगा सिरफ और सिरफ एक्टिव आजएगा, और मैं चाहता हूँ कि इसका जो color है, वो यह परपल शे, shade में आजाए, उपर वाला भी, hover वाला भी purple में है, तो इसको मैं change करके, किसी और shade में ले जाओगा, green shade, green shade अभी तक यूस किया हमने, green shade अभी तक यूस नहीं किया, मैंने जब active हो, तो तब green shade में चला जाए, और italic को मैंने यहां से भी remote कर दिया, और यहां से भी remote कर दिया okay, यहां पर आके refresh करता हूँ, यह अभी current visited state में, hover करता हूँ, तो यह hover की state में आ जाता है, और जब आप इस पे click करते हैं, तो तब यह active की state में चला जाता है, hover की state भी अभी इस पे implement हो रही है, क्योंकि hover की state में इस पे font size implement हो रहा है, और अब यहां पे देखें, अगर मैं hover का जो style है, वो बाद में implement करता, तो active का जो style है, वो implement नहीं था होना, क्योंकि hover की style ने उसको override कर देना था, यहां पे, अब मैंने इस पे click तो किया है, लेकिन वो style implement नहीं होआ, क्योंकि वो override हो गया, इस वज़ा से यह order matter करता है, तो यहां पर यह होगा, save करूँगा, और य यह है, click करके छोड़ना नहीं है, click करके प्रेस करके रखना है, तो यह इसकी active की state होती है, कि यह currently active है, active in focus है, ओके, user ने इस पे click करके रखा होगा, यह हमारी pseudo class, यहां पर यह भी complete होगी, इसी के साथ यह हमारी 3 यहां से complete होगी है, next अब हम study करेंगे, first child, first child, pseudo class selector, यह बहुत ही important pseudo class selector है, यहां पर मैं इसको add कर दूँगा, और इसके लिए basically, जैसे कि hopefully आपने guess कर लिया, child, mean कि हमें थोड़ा सा structure चेंज करके, एक parent child का structure यहां पर आड़ करना पड़ेगा, मैं एक div add करूँगा, उसको class दे दूँगा, last time पी तरह div 1, और इसमें paragraph tag add कर दूँगा, पी 1, और इसको duplicate कर दूँगा, तेन चाल दफा, यहां पर आके refresh करूँगा, यह यहां पर add हो चुका है, यहां पर आके सबसे पहले मैं descendant selector को use करके दिखा दूँगा, dot, div 1, और space दे के p, और इन सब को मैं color दे देता हूँ, green, refresh, आप देख सेके हैं सारे descendant selector होगे, लेकिन मैं चाहता हूँ, सिर्फ जो first child है वो selector हो, hopefully आपने guess कर लिया होगा, सिर्फ और सिर्फ यहां पर first child selector लगेगा, save, refresh, और आप सिर्फ first को implement हो रहा है, बाकी तीनों को implement नहीं हो रहा है, तो यही इसका काम है, यह बहुत simple है, इसी तरह बाकी almost जितने भी solo class selector है, उनको जो उनका नाम है, वो ही उनका काम भी है, यह note वाला, यह थोरा सा complex है, तो यह मैं आपको डिटेल में समझा दूगा, next अब हम study करेंगे disabled, disabled pseudo class selector को study करने के लिए, जैसे कि मैं पैच्छे वीडियो में बता चुका हूँ, कि यह input पे apply होगा, तो उसके लिए हमें अपनी HTML में एक input introduce करवानी परेगी, यहाँ पर एक और horizontal line introduce करवाँगा, और input introduce करवाँगा, यहाँ पर हम पहले ही एक input है, मारे पास तो उसी को use कर ल disabled, मैं लिख देता हूँ disabled, और मैं चाता हूँ dot username colon disabled, इसका जो background color है, वो red हो जाए, यहाँ पर आके refresh करूँगा, अभी कुछ नहीं हुआ, मैं फोकस करता हूँ, फिर भी कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि यह जो input है, अभी enabled है, जैसे कि हमने एक attribute study किया था, जब हम HTML fundamentals को कर देत है, कि यहाँ पर input की field पे और बाकी भी जो भी input select हो गया, check हो गया, text area, उन सब पे हमारे पास एक attribute होता है, disabled का, यह add करेंगे, तब हमारे पास यह जो pseudo class है, यह implement, यह होगी, एक्टिव होगी, refresh करता हूँ, और अब आप देख सकते हैं, कि यह disabled हो चका है, और अब user इसको select क case में कुछ भी नहीं लिख सकता, तो यह हमारा disabled की जो pseudo class है, वो cover होगी, यहाँ पर next हमारे पास है, इन दोनों को मैं यहाँ से कट कर देता हूँ, और next हमारे पास एक बहुत ही important pseudo class selector है, not, not pseudo class selector, यह बहुत ही important और एक किसम का advanced pseudo class selector है, क्योंकि इसके थुरू हम बहुत ही ज्यादा fine-tune अपने CSS selector को कर सकते हैं, यहाँ पर मैं थोड़ा से complex structure बनाऊंगा, मैं एक div create करूंगा, div, इसको मैंने class देदी, div2, उसमें मैं एक paragraph add करूंगा, div2p1, उसी में मैं एक h1 add करूंगा, div2h1, और इसको repeat करता जाऊंगा, h2, h3, और इनको remove करके, यहाँ पर मैं पहला graph को दो तीन दफार duplicate कर लूँगा, 2, 3, 4, और यहाँ पर एक को मैं सिर्फ class दे दूँगा, कुछ भी क्योंके class का नाम हो सकता है, तो मैं इसको सिर्फ और सिर्फ p2 कहता हूँगा, यहाँ पर मैं इसको कह देता हूँ, कि ignore text, अब यहाँ पर आके सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ मैं जितने p हैं, इस div के अंदर, उनका font size जो है, वो increase कर दूँगा, मैंने descendants selector, यहाँ पर मैं direct child selector भी यूज कर सकता हूँ, क्योंके जो भी paragraph tag है, वो इसके direct child है, इस मज़ा से मैं यहाँ पर direct child selector भी यूज कर सकता हूँ, मैंने font size इसको यूज किया कि font size इसका कर दो 30 pixels यहां पर आके मैं refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यह जो सारे paragraph tags है इनका font size 30 pixels सेट हो गया मैं अभी के लिए जो heading जे उनको comment कर दूँगा क्योंकि अभी उनका काम नहीं है यह मैं उनको comment कर दिया save, refresh और यहां पर यह सेट हो गया अब मैं चाहता हूँ कि सारे paragraph tag का जो font size है वो 30 pixels हो जाए लेकिन उस paragraph tag का font size जो है वो 30 pixels ना हो जिस पे मैंने यह class दी हुई है यह class हो जाए यह कोई भी और selector हो सकता है जैसे कि लेकिन कोई specific selector हो सकता है जैसे attribute मैं यहां पर zions selector कुछ भी नाम दे सकता हूँ और उसमें मैं कहा देता हूँ अब मैं चाहता हूँ कि सारे इस div 2 के अंदर जितने paragraph tags है सब को font size 30 pixels मिल जाए लेकिन उस paragraph tag को font size 32 pixels ना मिले जिसके ओपर यह ignore test के class रगी हुई तो इसके लिए हमारे पास pseudo selector है mode यह basically conditional selector है यह जिसके अंदर यह parentheses आजेंगी यह basically condition को represent करते हैं यह dynamically elements को select करेंगे और इसके अंदर अगर आप power भी करते हैं तो यह आपको बता देता है कि इस पे कोई condition मैट होनी चाहीए अब यहां पे मैं वो selected add कर दूँगा कि जो इस paragraph पे नहीं होना चाहिए और मैं चाहता हूँ कि वो वाला paragraph select ना हो जिस पे class हो ignore text की जिसके उपर ignore text की class लगी हुई है उस paragraph को select नहीं करना not सारे paragraph को select कर दो लेकिन उसको not select करो जिस पे यह class लगी हो यह simple सा criteria है save किया यहां पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं बागी तीनों select हो चुके है और सिर्फ वो select नहीं हुआ जिस पे ignore class लगी हुई थी यह बहुत ही ज्यादा powerful selector है और हम इसको काफी ज्यादा use करते हैं जरूरी नहीं है कि यहां के सिर्फ class यूज करनी है मैं यहां पर कोई भी कस्टम एक अट्रिब्यूट जाइओंस selector कोई भी एक कस्टम एट्रिब्यूट बनाके उसको भी यूज कर सकता हूँ और उसकी कुछ भी value हो सकती है यहां पर जैसे कि मैं लिख देता हूँ अपना नाम यहां पर लिख देता हूँ और इसको मैं सिर्फ कह देता हूँ कि वो वाला paragraph tag select नहीं करना जिसके यह वाला attribute होगा तो यह भी 100% value है पहले मैं इसको comment करता हूँ uncomment करता हूँ इसके बिना दिखा देता हूँ कि अभी सारे select है सारे select है इसको comment करता हूँ वो वाला paragraph नहीं select करना जिसके ओपर यह selector लगा हुआ है मैं उसकी value पे नहीं अभी जा रहा कि value कुछ भी हो मुझे फरक नहीं पड़ता सिर्फ और सिर्फ अगर यह selector लगा हुआ है तो उस paragraph तो select नहीं करना save करता हूँ refresh करूँगा तो वो हो गया यहाँ पर मैं इसको value specific भी कर सकता हूँ कि जिसपे सिर्फ ascent value है उसको select नहीं कर पा अभी result show करवाने के लिए मैं यहाँ पर dot add करता हूँ ताकि सब पर implement हो refresh करूँगा सब पर implement होगा यह क्योंकि मैंने यहाँ पर ascent इसकी value add की थी यहाँ पर refresh करूँगा तो वो select हो गया यह हमारे पास है note selector जो के elements को exclude करने के लिए use होता है इसी के साथ हमारा note selector भी complete हो गया और इस line को मैं यहाँ से cut करके नीचे यहाँ पर paste कर लूँगा और इस line को यहाँ से ओपर shift कर दूँगा next अब हम study करेंगे nth child nth child यह note की तरह ही conditional selector है और यह बहुत ही important pseudo selector है कुछ pseudo selectors हैं जो काफी important हैं जैसे यह note, nth child उसके इलावा हम hover यह बहुत ही ज्यादा commonly use होते हैं हम इसको throughout the course बार बार यूज़ करते होंगे अब मैं चाहता हूँ कि बाकी सारे element इस div में से select हो जाए लेकिन जो third element है वो select ना हो सबसे पहले मैं ओपर वाले role को disable कर दूँगा comment out कर दूँगा और यहाँ पर इस comment को भी remove कर दूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा यहाँ पर तो कि font size भी खतम हो गया तो इसको basically यहाँ पर basic मैं simple जो font है उसको add कर दूँगा descendant के साथ 30 pixel refresh यह set हो गया अब मैं चाहता हूँ कि यह third वाला element है third जो child है उसका color जो है कोई भी specific CSS mouse को implement करना चाहता हूँ तरीका कार्ड यही सबसे पहले general selector और फिर pseudo selector and child और मैंने अभी बताया है जिसके ओपर यह parentheses आजए वो dynamic conditional selector होता है यहाँ पर मैंने कहा दिया third आप third कह सकते हैं आप इसमें keyword यूज़ कर सकते हैं इवन आता है इवन एक keyword है old एक keyword है मैं यहाँ पर three लगा देता हूँ यह करेगा कि जो जो तीसरा child है उसको select कर लेगा यहाँ पर मैं color लगा के उसको red कर देता हूँ save refresh और आप देख सकते हैं जो third child था उसका color इसने red कर दिया है यहाँ पर जो मैंने even की बात की अगर मैं even लगाता हूँ यह keyword है यह even इस तरह ही लिखना है save करता हूँ तो जो भी जुफ्त two पे जो divide हो सकते हैं जो even factors होते हैं नमबर होते हैं उस पे जो element आ गये हैं उनको यह style करता जा रहा है लास्ट एक रहा गया था old अगर मैं वो लगाता हूँ तो hopefully आपने guess कर ली आओगा one, three, five जो old numbers होते हैं उन elements को यह select करेगा तो यह है हमारा nth child conditional pseudo class selector लास्ट हमारा सरफ एक pseudo class selector इस वीडियो के लिए रहा गया इसके इलावा मैंने यह dogs आपको दिखा दी है यहाँ पे बहुत ज़्यादा pseudo class selector available है उसके इलावा अगर आपने सारे pseudo class selector available देखने हो तो सिर्फ single colon वाले यहाँ पे single colon लगाके window में control plus space और macOS में option plus escape दबाएंगे तो यह auto complete देदेगा और जितने भी यह कोई issue हो तो आप comment section में मुझसे पूछ सकते हैं next अब हम continue करेंगे last child selector से last child selector hopefully आपने खुदी guess कर लिया होगा यह बिल्कुल जैसे हमारा first child selector पहले child को select करता है last child आखरी child को select करेगा यहाँ पर मैं इसी element पे आऊँगा और कह दूँगा last child उसका color green कर दो और यहाँ पर मैं और को खतम कर दूँगा और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ first element फर्स नहीं थर्ड element को कह दूँगा कि उसको red कर दो और यहाँ पर आखर रिफ्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं कि जो last element है उसका color green हो चुका है और यहाँ पर अगर मैं एक और element एड़ करता हूँ तो जो last होगा उसी पर यह color implement होगा आप देख सकते हैं four से वो color हट चुका है और fifth पर लग चुका है यह automatically चेक करता है और जो last इस पर paragraph tag होगा यह h1, h2 पर implement नहीं करेगा सिर्फ पर paragraph tag पर implement करेगा क्योंकि यहाँ पर मैंने p tag के तो इसको select किया अगर मैं किसी class के तो select करता और उस class को इस पर भी add कर देता तो फिर last जिस पर वो class लगी होती उस पर वो style implement होता यह थी आज की वीडियो इस वीडियो में हमने pseudo class selectors को study किया जिसमें के हमने state specific states के जरीए elements को select किया और specific element types को select किया जैसे first child, second child andth child, last child इस तरह हमने उनको select किया उसके इलावा जो states हमने study की उनमें hover की state focused, disabled, active और visited इसके इलावा और बहुत से pseudo class selectors available हैं आप खुद हाद एक pseudo class selectors को try करें किसी भी pseudo class selectors में आपको कोई issue आता है तो please comment section में उसको mention करें मैं उसका जवाब दूँगा, उसको explain करूँगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करें मैं आप से मिलूँगा next video में तब तक के लिए अलावाद आपिस अलावालेकूम, मैं हो आप से महमूद and welcome to Zyans लास्ट वीडियो में हमने pseudo class selectors को study किया था जिसमें हमने hover, active, focus, visited, disabled, old, not, and child और भी काफी pseudo class selectors को study किया था आज की वीडियो में हम selectors के topic को continue करेंगे और study करेंगे pseudo element selectors जिनमें के हम study करेंगे first letter, first line, marker, selection, before and after इन pseudo element selectors को हम आज की वीडियो में study करेंगे चलते हैं वीडियो की तरफ मैं यहां तर ब्राउजर को open कर लूँगा और यहां तर लास्ट वीडियो में complete कर चुके हैं रहेंगे आज की वीडियो में हम इन छे pseudo element selectors को study करेंगे सबसे पहले मैं यहां पर code editor को open कर लूँगा और इसको यहां पर browser में भी open कर लूँगा यहां पर इसे close कर लूँगा और refresh कर लूँगा यहां तक हम काम Last Time को अर्षिके हैं यहां पिर option प्लस Z इसको wrap करने के लिए और यहां पर यह हमारे पास tax आ गया ऐसे save करूँगा और यहां से styling में से भी जो all चमारे style है यह सारा code आपको basically last video की description में GitHub का link मिल जाएगा वहां पर available है तो यहां पर मैं basically इसे remove कर दोगा और सिर्फ और सिर्फ paragraph tag select करके और क्योंकि हमने यह decide किया हुआ कि हम सिर्फ tag selectors को use नहीं करेंगे और यहां पर यहां पर P1 class में ने add की और यहां पर P1 से select करके इसका font size में ने 22 pixel कर दिया save और यहां पर आके refresh करूँगा तो यह हमारे पास send result है सबसे पहले हम और यह pseudo element selector है हमने last pseudo class selector किये थे जिसका syntax था single colon pseudo element selector में difference यह है कि इसमें double colon आता है first letter उसके बाद first line उसके बाद marker उसके बाद selection फिर before और लास्टली after यह pseudo element selector हम आज की वीडियो में cover करें ले start करते हैं first letter से यहां पर hopefully आपने guess कर लिया होगा इसको मैं as it is रहने दोँगा और एक और style एड़ कर लोँगा क्योंकि यह default मैं चाहता हूँ कि by default इस paragraph को font size इतना है अब मैं इसमें first letter उसको select करता हूँ और इसका font size मैं double कर देता हूँ 44 पिक्जल और color मैं कर देता हूँ red यह basically आपने काफी भी जो websites हैं उन पे यह effect देखा होगा कि हमारा जो letter स्टार्ट होता है उसमें first word का जो font size होता है वो ज्यादा होता है और कुछ styling की होती है जैसे कि मैं यहाँ पर obviously font family यूज़ करके इसको वो भी change कर सकता हूँ sensitive लगा के उसे change कर सकता हूँ तो यह काम इस तरह होता है यहाँ पर हमने इसको study किया first letter यह जो selector जिस element को हमने select किया हुआ है उसमें जो first letter होगा उसको select करेगा इसलिए इसको element selector कहते है part of element यह complete element next अब हम study करेंगे first line pseudo element selector first line pseudo element selector hopefully आपने इसको guess कर लिया होगा यहाँ पर मैं आता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं इससे कह देता हूँ first line और बाकी सारी चीज़े मैं वैसे ही देने देता हूँ सिर्फ और सिर्फ इसका color जो है वो green पर देता हूँ यहाँ पर मैंने element same select किया और first line उसकी select कर ली और यहाँ पर मैंने उसको color कह दिया कि green हो जाए रहा है मैंने इसको save किया यहाँ पर आके refresh किया तो जो first letter था वो इस selector की वज़ा से उसका जो color है वो red ही दा क्योंकि इसकी जो purity है वो ज्यादा है CSS में इसकी importance ज्यादा है और इस पे हम आने वाले lectures में detail में study करेंगे कि CSS में जो priority होती है जो importance है किस selector को ज्यादा मिलती है यहाँ पर first जो letter है इस selector की purity first line से ज्यादा होती है यहाँ पर मैंने first line के बाकी सारे text को green कह दिया और first letter के color को red कह दिया यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो color है वो accordingly है और अगर मैं इसे थोड़ा सा कम करता हूँ जैसे जैसे वो initially line के जाता है text आप देख सकते हैं कि उसका जो color है वो black में shift हो जाता है ओके इसे मैं वाफिस ले आऊँगा और इसी के साथ हमारा first line pseudo element selector complete हो गया next हम study करेंगे pseudo element marker selector pseudo element marker selector basically जो हमारे पास list elements होते है ul या ol उसके जो markers होते है उसकी styling को control करने के लिए यूस होता है मैं यहाँ पर html में आकर एक unwater list को यहाँ पर create करूँगा ul और इसमे li create करूँगा li one और इसको repeat कर दूँगा दो तिन दफ़ा save करूँगा यहाँ पर आकर refresh करूँगा तो यह यहाँ पर आपके सामने show हो गया सबसे पहले मैं इस ul को एक class assign कर दूँगा ul one और यहाँ पर आके dot ul one उसमें l i को font size दे दूँगा 20 pixel refresh करूँगा अब यह coffee visible है थोड़ा सा font size increase कर लेंगे 30 pixel refresh और अब यह काफी easily visible है यहाँ पर यह जो markers है basically इनकी styling को control करने के लिए हमारे पास CSS में property है marker और यह basically marker जो है यह individual li element का है तो हमें सबसे पहले li element तक अपना selector create करना परेगा और फिर यहाँ पर li और यहाँ पर हम यह pseudo element selector लगाएंगे marker जो के इस li के इस marker को select करेगा और hopefully आपने guess कर लिया होगा कि हम इस से पहले कुछ criteria भी define कर सकते हैं वो मैं आपको next करके दिखाँगा अभी मैंने सब marker select किया और मैं चाहता हूँ कि इस circle है इसका color जो है वो green हो जाएं तो मुझे सिर्फ यहाँ पर color की property यूज करके कहता हूँ कि 40 pixel हो जाए से रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ इन pointers का color जो font size है वो increase हुआ है li हमारे अभी भी 30 pixel ही है यहाँ पर मैं इनको 20 pixel करके दिखा देता हूँ refresh तो आप देख सकते हैं कि li ता जो font size है वो अतना ही है जो pointers हैं उनका font size increase हो चुका है इस तरह आप pointers की जो styling है उसको control कर सकते हैं और इसको further control करने के लिए आप इसके साथ sudo class selector भी लगा सकते हैं जैसे first child save और इसमें basically यह एक और colon आएगा save refresh तो अब सिर्फ और सिर्फ वो first जो child है उसके marker को select करके यह element implement कर रहा है यह था हमारा marker sudo element selector next हम study करेंगे selection sudo element selector selection sudo element selector यह basically बड़ा ही interesting सा sudo element selector है आपने Excel websites पे देखा होगा कि जब आप वहाँ पर किसी यहाँ पर जैसे मैंने यह text select किया तो यह by default Chrome browser का behavior है कि जो background है वो light blue हो गई है और color का जो font color वगएरा size वो change नहीं होगा अगर आप इस चीज़ को control करना चाहते हैं कि user जिस area को select करें उसका color वगएरा change हो जाए font size, etc तो इस चीज़ को control करने के लिए CSS में हमारे पास है selection का pseudo element selector मैं सबसे पहले इसे select करूँगा यहाँ पर और colon colon selection और यहाँ पर मैं कह दूँगा कि जब select हो तो इसका background color purple हो जाए और color इसका white हो जाए save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा और अब जब मैं इसको select करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो इसका color है background color वो change होके purple हो चुका है और text का color white हो चुका है selection के pseudo element selector पे आप background color color, cursor और outline की CSS properties अपलाई कर सकते हैं यहाँ पे आप बेसिकली font size यहाँ इस तरह की चीज़ों को control नहीं कर सकते हैं अगर आप इसको लगाएंगे तो इसका कोई असर आपको नजर नहीं आया यहाँ पे आप देख सकते हैं यह कोई असर नहीं आजासका इस पे जो valid properties हैं वो है background color, color उसके लावा cursor और outline यह चार properties इस selection पे वर्ड करती हैं इसी तरह बाकी जो selectors हैं उन पे भी कुछ limitation है mean अगर आप पर कोई property लगा रहे हो और वो काम ना कर लियो तो आप simple यहाँ पर browser में आखकर उसको search कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पे मैं इस selection को search करूँ और CSS pseudo element इसको ऐसे लिखके search करूँ और यहाँ पे इन में से किसी पे भी आप जा सकते हैं जैसे mozilla developer dogs यह भी मैंने आपको बताया हुआ पहले और w3 school यह दो documentation मैंने recommend की है यहाँ पर आप देख सकें कि यहाँ पर भी इन्होंने यही पताया हुआ color background color text declaration text shadow और इसी तरह यह बाकी जो properties इन्होंने बताई हुई है यह इसकी valid properties है ओके इसी के साथ हमारा जो यह selection का pseudo selector है वो complete हो गया next अब हम study करेंगे before और after pseudo selector before और after pseudo element selector यह काफी important pseudo element selector है और यह बहुत ज्यादा यूज होते हैं basically जो हम font awesome जिसकों के इंचला future में यूज करेंगे icons के लिए वो इसी को यूज करते हुए हमारे document में icons पर गयादा insert करते हैं इसके लिए मैं यहां पर एक div insert करूँगा और यहां पर अभी तक मैंने div insert नहीं की तो इसको class दे दूँगा div 1 इसमें मैंने कोई content pass नहीं किया यहां पर आके मैं इससे div को select करूँगा width इसकी 200 pixel रख दूँगा और height 200 pixel यहां पर इसकी set कर दूँगा और background color set कर दूँगा ताके मैं इसको देख सको यहां पर मैं इसका background color purple set कर दूँगा और यहां पर आके इसको close करके refresh करूँगा तो यह हमारे पास box आ गए अब before or after का जो concept है यह basically हम detail में study करेंगे जब मैं आपको position css में जो position की property है और display की property है उसको detail में बता रहा हूँगा अभी के लिए मैं सिर्फ और सिर्फ क्योंकि यह pseudo element selector का पाथ है इनको basic सिर्फ यूज़ करके दिखा दूँगा इनको detail में explain नहीं करूँगा अभी सिर्फ और सिर्फ यह as a pseudo element selector में आपको इनको show कर रहा हूँ जब मैं आपको position की property css में उसको explain कर चुका हूँगा तो हम वाफिस आएंगे before और after pseudo element selector के के हम इनके साथ किस किस तरह की UI को create कर सकते हैं यहाँ पर मैं इस element को फिर select करता हूँ और before का pseudo element selector लगाने के लिए double color before और parenthesis start करके यहाँ पर एक property required है अगर वो property होगी तो ही आपको result शोगा वो है content और यहाँ पर आप कुछ भी अब सकते हैं अभी के लिए sir for sure मैं एसन लिख देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर आप इसे safe करें और यहाँ पर आकर refresh करें तो आप देख सकते हैं कि एसन यहाँ पर आ गया है मैंने basically इसमें कोई content नहीं लिखा यह इसके before की वज़ा से आया है मैं इसको यहाँ से comment करता किया और मैं चाहता हूँ कि इसका जो color है sorry color वो white हो जाए safe refresh color white हो गया और मैं बागी सारी चीजें भी इसके set कर सकता हूँ font size इसका 30 pixel हो जाए refresh font size इसी तरह after का है मैं इसे after पे भी लगा के लिखा देता हूँ after और यहाँ पर महमूद save और इसका color मैं red कर देता हूँ यहाँ पर मैं ऐसे save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर महमूद भी add हो चुका है basically बाकी जो भी इसकी जो styling वेरा और positioning वेरा जब हम position की property को study कर चुके होंगे तब हम उस पे बाकी बात करेंगे अभी इस के सरफ और सरफ आप इतना इनको समझ लें कि यह भी pseudo element selectors हैं और इनको हम future की वीडियो में detail में study करेंगे आज की वीडियो में जो हमने properly study किया वो है first letter यह first जो paragraph होता है या कोई भी text element उसके जो first letter होगा उसको select करेगा first line कोई भी text element उसमें जो first line होगी उसको select करेगा Marker ये basically UL या OL में जो Li होती हैं उनमें जो pointer हैं उनको select करता है selection जो user text को select करता है हमारे document में उसकी styling को control करने के लिए और before और after हमने सिर्फ और सिर्फ अभी इतना study किया कि ये भी दो pseudo element selectors हैं जिनकी most basic form ये है कि content की property और उस पे हम बाकी styling कर सकते हैं इनको बाकी इंचाला in-depth come बाद में study करेंगे जब हम position की property को study कर जो ये थी आज की video, hopefully आपको video कसंदा ही होगी, video के related कोई भी question हो तो please comment section में उसको mention करें मैं उसका जवाब दूँगा, video को like, share and comment करें, channel को subscribe करें, मैं आप से मिलूँगा next video में, तब तक के लिए Allah आपिस Assalamualaikum, मैं हूँ Aysan Mehmood and welcome to Zions, last video में हमने selectors के topic को conclude किया था, जिसमें के हमने IT selector, class selector, attribute selector, pseudo class selector और pseudo element selectors को study किया था, आज की वीडियो में मैं आपको एक final selector के मतलिक बताऊंगा, और उसके बाद हम CSS में एक custom font कैसे add करते हैं, उसको देखेंगे, चलते हैं वीडियो की तरफ, मैं यहां पर अपना Chrome open कर लूँगा, यहां पर मैं साथ ही code editor को भी open कर लूँगा, और यहां तक हमने last time code में काम किया है, सबसे पहले जो selector आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, वो है wild card selector, और इसको जो represent करते हैं, वो हम represent करते हैं, इसको steric के साथ, बेसिकली अभी तक हमने जो भी selector को study किया, वो किसी specific element को select करते थे, इवन के जब हमने tag name के साथ, जैसे यहां पर अगर मैं h1 लिख देता हूं, इस tag name selector को भी जब study किया था, तो यह h1 tag के elements को ही select करता था, यह h2 tag के element को select नहीं करता था, और अगर हम चाहते हैं कि basically h1, h2, h3 और बाकी जितने भी elements हम html में add करते हैं, वो सभी select all, तो हमारे पास एक non achievable जो basically काफी difficult way है, वो यह है कि हम एक class add कर दे, select all की, और यह class हर एक element को assign करें, जो कि काफी ज्यादा difficult भी होगा और non achievable एक पिसम का होगा, क्योंकि आपको हर एक element, जब भी आप नया element add करेंगे, तब उसे यह class देनी परेंगे, तो इस problem को result करने के लिए CSS हमें जो selector provide करता है, वो है wide card selector, जैसे कि इसके नाम से जाहर होता है, कि यह हर एक element को select करने के लिए काम आता है, इसका जो syntax है वो static, और उसके बाद space दे कर, जो भी आप CSS यहाँ पर लिखना चाहिए, जैसे कि मैं सब यहाँ पर लिख देता हूँ background color, और यहाँ पर मैं एक different color यूज़ करता हूँ, यह blue violet, इसको मैंने use किया, और यहाँ पर आके मैं refresh करता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि हर एक element select हुआ है, और उस पर यह CSS का color अपलाई हो गया, यहाँ पर यह div थे, क्योंकि हमने इस specific selector के साथ select करके apply किया था, जो कि class पर इस selector है, जिसकी के priority CSS में ज्यादा होती है, इस इस वज़ा से उसको यही जो background color है, वो ही assign होगा है, और CSS में जो priorities है कि कौन सी CSS कब apply होती है, किसको ज्यादा importance दी जाती है, यह हम इंचालला आने वाली वीडियो में details study करेंगे, अभी के लिए यह हमारा wild card selector, और जैसे कि आपने देखा कि इसने हर एक element को select किया, और उस प क्योंकि वो element उस property को sport नहीं करता, तो वो property उस element के लिए ignore कर दी जाएगी, और बाकि जो properties उस element पे apply हो सकती है, उसकी styling उस element पर apply कर दी जाएगी, यह दूसरे selectors के साथ combination में भी इस्तमाल हो सकता है, जैसे कि मैं यहाँ पर कह सकता हूँ, dot div1 space static, अब इस selector का मतलब है कि div1 के अंदर जितने भी elements हैं, जो के उसके descendants हैं, वो चाहिए h1 है, p tag है, div tag है, section tag है, या कोई भी tag है, जो के div1 tag के अंदर है, उन सब पे यह CSS apply कर दो, इसका मतलब यह है, तो हम इसको दूसरे selectors के combination के साथ भी इस्तमाल कर सकते हैं, और अगर हम चाहें तो इसको stand alone भी इस्तमाल क कर सकते हैं, जिसका के नतीजा यह होगा कि यह हर एक element पे अपने styling apply करने की कोशिश करेगा, मैं यहां से इसको comment कर देता हूँ, और save करके यहां पे refresh करता हूँ, यहां पर यह fallback हो चुका है भी, next अब हम study करेंगे font face in CSS, जिसको use करते हुए हम अपनी custom font को इस HTML document में introduce जैसे के मैं आपको लास्ट एक वीडियो में बता चुका हूँ, कि हम जो font family, जैसे के यहां पर मैं font family use कर रहा हूँ, send service, basically यह font family हर एक browser में by default available होती है, लेकिन ऐसी बहुत सी font families होती है, जैसे के मैं अगर यहां पर zions की website open कर लेता हूँ, और यहां पर वाफिस आजाता हू जैसे के लिए, ऐसी बहुत सी font families होती हैं, जो कि browsers में by default available नहीं होती है, और वो काफी ज्यादा popular fonts भी होती हैं, जिनको यूज करने से आप अपनी website को एक बहुत ही अच्छी look present कर सकते हैं, उन fonts को अपनी website में यूज करने का तरीका का यह होता है, कि आप उनको manually अपनी website के स पास करते हैं, ताकि यूजर जब आपकी website को विजिट करें, तो वो font आपकी website के साथ load हो जाए, और यूजर को जो text है, वो सही form के साथ show हो सके, मैं यहाँ पर inspect करता हूँ, और यहाँ पर computed में आकर, यहाँ पर search करता हूँ font family, तो आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर जो main font family यूजर हो रही है, वो है source sense pro, यहाँ पर आके मैं अगर इसकी font family change करता हूँ, font family, sense harif, तो आप देख सकते हैं, कि यह किस कदर different है, यहाँ पर मैं इसको remove करता हूँ, तो यह text किस कदर professional feel हो रहा है, और अगर मैं इसको सिर्फ sense harif करते हूँ, तो एक तो इसकी format हो गई है, द उसी तरह और भी बहुत सी website, अपनी custom fonts यूज करती हैं, अपनी websites को custom look देने के लिए, fonts की further दो categories है, free fonts और paid fonts, जो paid fonts होंगी, वो basically आपको किसी ना किसी website से buy करनी पड़ेगी, जो free fonts हैं, उनकी एक बहुत बड़ी collection, font, google, यह लिखकर आप search करेंगे, तो first website आएगी, google fonts, यह बहुत बड़ी free collection है, fonts की, जो के हर एके लिए available है, कोई भी इसको अपनी website में use कर सकता है, जैसे के मैं यहाँ पर यह दो बोटो font है, मैं चाहता हूँ कि मैं यह font अपनी website में इस्तमाल करूँ, इस HTML पेज में, अगर मैं यहाँ पर right click करके inspect करता हूँ, और इस paragraph pack की, जो font family है, यहाँ से font family पर जाके, इसका नाम मैं यहाँ से copy कर लेता हूँ, मैंने इस पर click किया, और यह इस font का नाम आ रहा है, मैंने इसे copy किया, और यहाँ पर वाफिज आके font family दोबारा add किया, और उसमें उसका नाम add कर दिया है, रोबोटो, और आप देख सकते हैं, कि मैं यहाँ से, इसको on off क कर रहा हूँ, तो यहाँ पर text पर कोई फरक नहीं पर रहा, क्योंकि यह font अभी इस page में available नहीं है, इसको include करवाने के लिए, जो CSS में हमारे पास तरीका है, वो यह है कि आप यहाँ पर आए, और जो fonts आपको चाहिए, by default जो आपको चीज शो होगी, वो एक कुछ इस तरह हो font है, जिसका weight 100 है, मुझे अभी normal font weight चाहिए, तो यह regular font weight है, जो कि 400 होता है, और यह उसका normal font style है, मैं इसको select करूँगा, और यहाँ से basically मैं thin को भी select कर लोगा, normal अभी सरफ मैं select कर रहा हूँ, यहाँ से मैं italic regular को भी select कर लोगा, और यहाँ तर मैं जो bold है 700 इसको भी select कर और bold italic को भी select कर लोगा, मैंने अभी 1, 2, 3, 4 और यह, thin का italic और normal style font select किया, regular font weight का italic और normal font style select किया, और bold font weight का regular और italic font style select किया, इसी के साथ आप देख सकते हैं कि यह sidebar में, मुझे यहाँ पे मेरी selection दिखा रहा है, मैं अगर इसको close करता हूँ, तो मैं यहाँ पे click करके वाफिस इसको open कर सकता हूँ, यहाँ पर यह मुझे दिखा रहा है कि मैंने कौन सी fonts को select किया है, और उनका कौन कौन सा style मैंने select किया है, यहाँ पे आपके पास यह download का button आ रहा है, मैं इसके click करूँगा, तो यह इन fonts को download कर देगा मेरे लिए, यहाँ पर मैंने इसके click किया, और यह इसके click करके इसको open कर लोगा यहाँ पर, और इसके double click करके इसको open कर लोगा, unzip कर लोगा, मैंने यहाँ पर इसको double click करके open किया, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह fonts मुझे यहाँ पर available है, font file की different types होती है, ये जो font file है इसकी type .ttf है जिसका मतलब है true type font जो font file की types online available और spotted हैं वो आप simply css font face ये लिखके search करें और यहाँ पर आके basically scroll down करें यहाँ पर यह आपको browser sport के section में यह मिल जाएगा कि ttf जो के हमने अभी google से हमें available हुई है इसकी जो sport है यह सबसे ज्यादा है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो oldest browsers हैं उनको sport कर रहा है बाकी जतनी भी आगे font file की types आ रही है वो यहाँ तो non-spotted है यहाँ फिल उनको काफी higher version required है sport करने के लिए इस वज़ाद से हम कोशिश करते हैं as a developer के हमें ttf font file available हो अगर आपको कोई और font file available हो जाए जैसे कि अगर आपको यहाँ से woff यह font file available हो woff तो आप इसको to ttf लिख कर online converter के थूँ convert कर सकते हैं और convert करने के बाद आप ttf font file को use कर सकते हैं मैं अभी इसे close कर दोँगा क्योंकि हमारे पास यहाँ पर ttf font file है और यहाँ पर इस folder को copy करके मैं अपने course के project folder में आ जाँगा यहां पर मैं एक new folder मना लूँगा assets और इसको यहाँ पर sort करूँगा इसमें आ जाँगा और यहाँ पर एक और folder मना लूँगा fonts यहाँ पर मैं से paste कर दोँगा और वाफिस code में आ जाँगा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये assets का folder उसमें fonts का folder और उसमें रोबोटो का folder आ चुका है और ये license की file basically ये आपने include ही रहने देनी है ये बताती है कि ये font हमने कहां से download किया था इसको as it is रहने देना इसको मैंने close कर दिया और अब मैं आपको बताऊंगा कि आप font को अपने document में कैसे include कर सकते हैं उसके लिए जो CSS rule हमारे पास available है वो है add font face इसको use करने का तरीका का ये है कि आप add font face लिखें और curly brackets start कर लें ये block start हो गया और यहां पर मैं font family इस property को use करते होगे इस font को जो custom font मैं add करने लगा हूँ उसको एक नाम दोगा अगर तो आप अपने font के नाम में कोई space और hyphen include नहीं करना चाते सिर्फ एक word में उसका नाम complete करना चाते हैं तो आप straight forward उसका नाम लिख सकते हैं जैसे मैं इस font का नाम लखना चाता हूँ जी रोबोटो तो मैं इसका नाम as it is लिख सकता हूँ लेकिन अगर मैं चाहता कि इसका नाम z space रोबोटो हो तो फिर मुझे इसको single quotes या double quotes में रेक करना जरूरी है next मुझे इसका weight define करना परेगा कि इसका weight क्या है font weight की property के साथ मैं इसको बता दूँगा कि ये जो font मैं add करने लगा हूँ इसका weight 400 है जो के normal font weight है next मुझे इसका font style बताना पड़ेगा कि इसका font style क्या है तो मैं उसको font style की property के साथ बता दूँगा कि ये normal font style है इसका lastly मैंने तीनो चारों चीजे बता दी कि font family का नाम मैं क्या यूज करूँगा अपनी website में उसका weight ये कौन सा मैं add कर रहा हूँ और उसका style ये मैं कौन सा add कर रहा हूँ और next अब मुझे यहां पर इस font का source file provide करनी है जिसका कि मुझे यहां पर URL provide करना है यहां पर मैं dot forward slash लगा के इस directory तक आ जाँगा जहां पर ये style dot css की file पर ही हुई है उसके बाद मुझे next assets के folder में जाना है तो मैं यहां पर लिखूँगा assets और मैंने enter press किया है तो उसे automatically forward slash लगा दी है next मुझे fonts के folder में जाना है मैं fonts क्लिक करूँगा और next यहां पर रोबोटो लिखा आ रहा है मैं उसके क्लिक कर दूँगा तो मैं रोबोटो के style है वो normal है तो वो यह वाली फाइल है रोबोटो-regular.tf यहां से मैं इसे select कर लूँगा और यहां पर यह चीज़ complete हो चुकी है यह तरीका कार है एक custom font को अपने HTML document में add करने का CSS यूज़ करते हुए अब जहां पर भी मैं इस font को use करना चाहता हूँ मुझे सिर्फ और सिर्फ वहां पर जो font family नाम है यह assign करना परेगा z रोबोटो मैं इसे save करूँगा यहां पर और यहां पर आके browser में refresh करूँगा और अब की बार जब मैं इसे font family यहां पर अगर मैं सिर्फ इसे रोबोटो दूँगा रोबोटो तो फिर इसे कुछ फरक नहीं परेगा मुझे इसका नाम जो है इसे single coat में रहा करना परेगा क्योंकि मैंने space लगाई है नाम में और z space और आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने space add की है यहां पर यह font जो family है वो change हो चुकी है और actual font family मैं चाहता हूँ वो apply हो चुकी है इसी तरह मैं आपको एक से दो और font families एड़ करके दिखाऊंगा यहां पर अगर मैं इसका font weight अभी के लिए font weight यहां पर set करूं 700 तो आप देख सकते हैं कि इस से इस पूरे text पे कोई effect नहीं परा यहां पर मैंसे on off करता हूँ तो इस पे, इस text पे कोई effect नहीं पराँ मैं यहां पर वाफिज आँगा अपने code editor में और अब मैं यह जो bold font file है इसको भी इसी तरह एड़ करूँगा मैं इस roll को copy करूँगा और अब की बार name यह same रहेगा जो के मैंने यहां पर उपर use किया जो चीज चेंज होगी वो इसका wait चेंज होगा कि कौन से wait की file मैं add कर रहा हूँ कौन से font wait की file मैं add कर रहा हूँ और अगर उसका मैं style दूसरा add कर रहा हूँ तो वो change होगा और यहां पर font file का path change होगा जो कि अब हो जाएगा bold मैं इसे enter करूँगा save करूँगा और यहां पर आके refresh करूँगा सबसे पहले मैं जो font family है यहां पर set कर दोगा इसे p1 की class लगी हुई है यहां पर आके मैं p1 को search करूँगा और यह है इसको मैं font family यहां पर assign कर दोगा z तो botto यहां पर आके refresh करता हूँ तो वो आप by default set हो गई है और अब की बाहर जब मैं font weight 700 set करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये properly bold भी हो गया है मैंसे off करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये clearly यहाँ पर difference नजर आ रहा है ये 400 font weight के साथ है और जैसे ही मैं इसको enable करता हूँ तो ये 700 font weight के साथ है आप सारी जितनी भी font weights और style आपको चाही है जो कि यहाँ पर available हैं आप सब को यहाँ पर select करेंगे और फिर download करेंगे तो तब आपको उनकी files इस तरहां की TTF files available होगी और आप उनको इस CSS way के साथ add करके जैसे चाहें use कर सकते हैं next मैं आपको एक और तरीका पताऊंगा जिसको use करते हुए आप custom fonts को अपनी HTML फाइल में include करवा सकते हैं तो जो दूसरा तरीका हमारे पास available है custom fonts को अपनी HTML फाइल में include करवाने का वो है cdm मैं यहाँ से इसको comment कर दूँगा यहाँ पर इसे comment कर दूँगा यहाँ पर आके refresh करूँगा एक दफाँ और आप देख सकते हैं कि जो font family है वो remove हो चुकी है मैं यहाँ पर राफिज आँगा google fonts में और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि download alt के उपर यहाँ पर हमारे पास दो section है एक section में हमें बताया जा रहा है कि इस font family को apply किस तरह करना है और दूसरे section में हमें basically एक link tag provide किया जा रहा है in total तीन link tag provide किया जा रहे हैं लेकिन जो main है वो यह वाला है मैं यहाँ पर इसके copy के button पे click करता हूँ और वाफिज अपने code में आ जाता हूँ और यह चीज हमें basically अपने head section में आड़ करना होती है जो के हमारी जो custom CSS है उससे पहले आड़ होगी जो fonts होती हैं उनको हम सबसे पहले आड़ करते हैं उसके बाद जो packages जो third party packages हम use करते हैं उनकी CSS को आड़ करते हैं और lastly basically हम अपनी CSS को custom CSS को आड़ करते हैं ताकि जो हमारी CSS हो वो उसमें जो हमने rules define की हो वो अगर उपर वाली किसी CSS से override हो रही हो तो हमारे वाले rules apply हो ना कि किसी और की CSS के rule apply हो जाए हो यहाँ पर मैं fonts के section में इसको add कर दूँगा और option plus z की key दबा के इसको wrap कर लूँगा, save कर लूँगा और यहाँ पर यह एड हो गय define हो रही है, मैं इस URL को अगर as it is copy करके यहाँ पर open करता हूं तो यह exactly सेम काम हो रहा है जो हमने किया था, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो URL है, वो server पे place file का URL यहाँ पर provide किया जा रहा है, तो सिर्फ यह difference है, उसके इलावा बाकी जो काम है वो बिल्कुल सेम है, कि यहाँ पर भी जो font faces हैं, उन्हीं को define किया जा रहा है, फाइल को add करने के लिए, मैं यहाँ पर इसे close करूँगा, और यहाँ पर आके refresh करूँगा, अभी तक कोई change नहीं आया, लेकिन जब अब मैं यहाँ पर font family add करके, जो बोटो add करूँगा, तो आप देख सकते हैं, कि यह काम कर रहा है, तो यह काफी असा तरीका है, font families को add करने का, जो के हमारे पास Google fonts पर available है, इसके अलावा अगर आप किसी और website से font लेकर add करेंगे, तो वो आपको custom add font face के rule से ही add करना परेगा, यह थी आज की वीडियो, होफ़ली आपको वीडियो की संदा ही होगी, वीडियो के related कोई भी question हो, तो please उसे comment section mention करें, मैं उसका जवाब दूँगा, वीडियो को like, share and comment करें, चैनल को subscribe करें, मैं आप से मिलूगा next video में, तब तक के लिए Allah Hafiz Don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हूँ आसन महमूद and welcome to Zyons आज की वीडियो से हम CSS में box model को study करना start करेंगे, जिसमें के हम already content के part को study कर चुके हैं, मैं आज की वीडियो में उसको एक दफा फिर से explain करूँगा, कि content का part किन चीजों से मिलके बनता है और उसके अलावा जो main चीज़ आज की वीडियो में हम study करेंगे वो है padding, चलते हैं वीडियो के तरफ मैं यहां पर browser open कर लूँगा और last time हम यहां तक काम कर चुके हैं, जिसमें के हमने यह सिखा था कि हम custom font को अपनी HTML फाइल में कैसे introduce कर वाते हैं मैं यहां पर एक दफ़ा refresh करता हूँ और यह हमारा end result था, मैं यहां पर code editor को open कर लेता हूँ और इस file को यहां पर clean कर लेता हूँ मैं index.html की file open करूँगा और यहां से इस code को अभी के लिए remove कर दूँगा और सिर्फ और सिर्फ एक div add कर दूँगा, जिसमें के मैं class add करूँगा div1 और content add कर दूँगा safe, और यहां पर आके यहां से भी सब कुछ remove कर दूँगा और और सिर्फ और सिर्फ डॉट डिव वन और यहां पर मैं इसे बैग्राउंड कलर देता हूँगा ग्रीन सेफ यहां पर आके रिफ्रेश करूँगा तो यह हमारा फाइनल और पुट है CSS box model आपको अच्छे से समझाने के लिए मैं यहां पर right click करूँगा और inspect करूँगा और इस डिव को select करके मैं यहां पर scroll down करूँगा यह basically CSS box model है यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो center part है जिसमें कि width, multiply by height यह लिखा हुआ है यह basically इस डिव का content area है वो area जो इस div को actually content की वज़ा से require है content और इसकी nature की वज़ा से क्योंकि इसको जो actual width require है वो सिरफ और सिरफ अगर मैं इसकी जो display type है वो change करके inline block कर दो तो यह अब वो width ले रहा है जितना कि इसको content इसमें जो content लिखा हुआ था जो उस content को width require है उतनी ही ये width ले रहा है और उतनी ही height ले रहा है लेकिन क्योंकि हमें पता है कि जो div tag है उसकी by default nature display block होती है इस वज़ा से वो width जो है वो 100% ले रहा है और height सिरफ उतनी ही ले रहा है जितना कि उसके content को require है मैं अगर यहां पर आके इसके content को remove कर देता हूँ save करता हूँ यहां पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि वो यहां से remove हो चुका है basically div यहां से remove नहीं हुई वो वहीं पर है लेकिन क्योंकि इसमें कोई भी content नहीं है तो इस वजह से इस div की कोई height नहीं है जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं जब यहां पर hover करता हूँ तो उपर top left corner पे आप देख सकते हैं कि div.div1 लिखा हुआ है जिसमें कि width पहला जो number होता है वो width का होता है multiply by height और width यहां पर पूरे browser की almost width आ रही है जो के 1776 pixel है और height क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं है इस वजह से वो multiply by zero होके बिल्कुल ही null हो रहा है मैं यहां पर अगर इसे थोड़ी सी height allow कर देता हूँ one pixel तो आप देख सकते हैं कि यहां पर यह line available है और मैं जतना इसको increase करता जाओंगा उतना ही यह prominent यहां पर नज़र आएगा तो यहां से hopefully आपको यह part clear हो गया होगा कि जो content का CSS box model में जो content का part होता है वो actually dependent होता है main तीन चीज़ों पर जो content हो child content और जो के main add the end दो चीज़ों को define कर दा होता है width और height इन दो चीज़ों से मिलकर जो content का part है किसी भी element का वो बनता है CSS box model में कि इस element की width कितनी है और इसकी height कितनी है वो दोनों मिलकर इस element का जो content area है उसको define करते हैं next हम study करेंगे padding पैडिंग बेसिकली CSS box model में ये content का जो area होता है इसके गिर्द जो space होती है उसको कहते हैं यहां पर अभी आप देख सकते हैं कि मैं यहां पर padding लिखा भी हुआ है और उसके ओपर border और उसके ओपर margin लिखा हुआ है इन दोनों को हम next video में study करेंगे अभी के लिए ये जो padding है ये content के ऊपर इर्द गिर्द जो space होती है top, right, bottom, left जो space होती है जो border से पहले होती है उसको padding हम कहते हैं इस space को define करने के लिए CSS में एक property है जिसका नाम है padding और इसमें तीन से चार properties available है सबसे पहले top जैसे के इसके नाम से ही जाहिर है कि ये जो उपर वाली space content area के जो उपर space होती है उसको control करने के लिए use होती है मैं यहां पर आके यहां पर space एड़ कर देता हूँ 10 pixel और क्योंके मैंने यहां से content को remove किया हुआ है तो मैं इधर height भी एड़ कर दूँगा height 10 pixel and save करूँगा और यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि मैं जब इस पर hover कर रहा हूँ तो यहां पर इसकी जो actual height है जो के आप यहां से उपर top right corner से देख सकते हैं वो 1776 by 20 pixel mean के 1776 जो के पहले भी इसकी weight थी वही है लेकिन इसकी height जो है वो 20 pixel शो कर रहा है और अगर आप थोरा सा यहां पर मैं इसे zoom in कर देता हूँ मैंने इसे zoom in किया है और अब जब मैं इस पर hover कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसमें जो area है वो दो different color से mark है और यहां पर आके मैं इसका जो color है उसको change करके red में ले जाता हूँ ताके हमें देखने में सामय हूँ अब मैं जब इस पर hover करता हूँ तो आपको यह काफी clearly नजर आ रहा है कि जो नीचे वाला हिस्सा है जो purpley shade में है वो इसकी actual height है और जो उपर वाला हिस्सा है जो almost brown shade में है वो इसकी padding है और मैं यह चीज़ यहां से भी define कर सकता हूँ जब मैं padding के over करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि उपर वाला जो हिस्सा है जो 10 pixel हैं वो brown shade में highlight हो जाते हैं मैं यहां से remove करता हूँ cursor को तो वो highlight खतम हो जाता है इस पे वाफिज आता हूँ तो क्योंके मैंने सिर्फ उपर 10 pixel padding दिया है तो सिर्फ और सिर्फ उपर वाला 10 pixel highlight होता है मैं यहां पर आके इसकी height को 50 pixel कर देता हूँ ताके मैं clearly difference देख सकूँ यहां पर आके refresh करूँगा तो अब आप देख सकते हैं कि इस पे जब hover करता हूँ तो वहाँ पर 50 की जगा 60 लिखा हूँ है mean के इसकी जो height है वो जो मैंने height define की है plus जो इसकी width है उसको sum up करके जो final number बंदा है वो इसकी total height consider हो रही है हलाके जो इसके content की height है वो 50 pixel ही है इसका content इस padding area में नहीं आएगा वो 50 pixel में ही देएगा लेकिन जो यह height है वो actual इसकी final जो height हम consider कर रहे है box की उसमें add up हो रही है जो padding और border की जो भी हम width define करते हैं वो इसकी actual final height में add हो जाती है यह CSS का एक basic सा concept है यहाँ पर मैं आपको अब काफी clear नज़र आ रहा है कि जब इसके hover करता हूँ तो उपर जो highlight हो रहा है light green color में यह padding है और बाकी जितना भी इस है वो 50 pixel height है और इसको क्योंकर मैंने zoom in किया हूँ है मैं इसको zoom out कर देता हूँ तो यह actual इसकी look है मैं इसके फिर hover करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि उपर clearly आ रहा है next हमारे पास है padding right basically यह जो sequence है वो इस तरह चलता है कि पहले top फिर right फिर bottom और फिर left इस तरह यह sequence चलता है यहां पर right भी मैं 10 pixel add कर देता हूँ और अभी के लिए से comment करता हूँ यहां पर और save करता हूँ यहां पर आके refresh करता हूँ और यहां पर आप देख सकते हैं कि padding में सिर्फ उपर 10 लिखा हुआ है इधर कुछ भी नहीं लिखा हुआ यहां पर hash है जिसका मतलब है कि यह चीज़ भी define नहीं की unset है मैं इसे uncomment करके वाफिज आता हूँ refresh करता हूँ और आप देख सकते हैं कि यहां पर भी यह 10 add कर दिया है और अब की बार आप यहां पर अगर उपर goal करें तो आपको वहां पे clearly इस तरह भी right side पे highlight area नज़र आ रहा है इसी तरह next जो मारे पास property है वो bottom के लिए वो adding bottom और मैं इसे भी 10 pixel देता हूँ save यहां पर आके refresh और अब की बार आप देख सकते हैं कि यह जो highlighted area है वो top पे right पे और bottom पे नज़र आ रहा है सिरफ और सिरफ एक side रह गही है left side यह आपका short challenge है इसको complete करें और मुझे left side पर भी 10 pixel की padding एड़ करके दिखाएं वीडियो को post करें और इस short challenge को complete करें hopefully आपने इसे try किया होगा अब हम इसे मिलकर complete करेंगे मैं यहां पर वाफिज आऊंगा और यह बहुत ही simple challenge था padding left हमने top, right और bottom padding एड़ करनी है भी सर्फ left padding रह गई थी मैंने यहां पर भी 10 pixel एड़ गया save किया और यहां पर आकर refresh किया तो आप देख सकते हैं कि अब जब मैं इसके hover करता हूँ padding के tab पे तो उपर complete box जो है वो highlight हो जाता है जो के top पे 10 pixel right bottom और left पर 10 pixel की padding को show कर रहा है यह यह basically हमारे पास एक तरीका है css में padding एड़ करने का next अब मैं आपको इसका short hand way बताऊंगा जिसको use करते होए आप सिर्फ एक ही property के साथ इन चारो sides को control कर सकें padding property के लिए हमारे पास short hand available है मैं सबको comment out कर दूँगा यहां पर और save करूँगा यहां पर आके refresh करूँगा सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इसकी actual height है वो कम हो गई है तो यहां पर भी हमें यह concept एक दफा revise हो गया कि जो padding होती है वो actually इसकी height में add up हो जाती है उसमें basically content show नहीं होगा जैसे कि अगर मैं यहां पर एक image add कर देता हूँ आपको इसको clear करने के लिए इस concept को मैं यहां पर एक image add करता हूँ और इसमें इसका source attribute add कर देता हूँ online zions का हम logo ले ले लेते हैं मैं यहां से इसका logo बखा लेता हूँ और इसको copy image address यहां पर paste करता हूँ save करता हूँ यहां पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं basically क्योंकि मैंने height यहां पर define की हुई थी जो के css में एक अच्छा काम नहीं माना जाता क्योंकि जो child होंगे अगर तो हमने उनको height 100% नहीं होगी कि जितनी आपकी parent की height है सिर्फ उतनी height हो तो वह इस तरह overflow करेंगे यह concept हम future video में detail में study करेंगे अभी के लिए मैं इसकी height होगी उसको थोड़ा सा increase कर दूँँगा ताके मैं इसको properly show करा सको मैं इसको 100 pixel कर रहा हूँ save और यहां पर child css selector को करते होगे direct child css selector को use करते होगे image की height को define कर रहा हूँ 100% save किया और यहां पर आके refresh किया तो आप देख सकते हैं कि अब यह properly यहां पर adjust हो रहा है जितनी कि basically मैंने इसके parent को कह दिया 100 pixel height है तो यह image अपने parent का 100% height को cover कर रहा है जो 100 pixel है मैं यहां पर इन properties को uncomment करूंगा और save करूंगा और यहां पर आके refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि जो content है वो padding के section में नहीं आ रहा तो यहां से हमारी जो concept था वो revise हो गया कि जो padding है वो height में तो add up हो जाती है कि जो actual इसकी final height है इस div की उसमें padding add हो रही है लेकिन जो content है इस div का वो padding के section में नहीं आता ओके वो जो space है वो खाली रहती है लेकिन जो total height होती है इस element की उसमें वो add up हो जाती है अब continue करते हैं जो short hand property है उसकी तरफ जो हमारे पास css में short hand property है padding के लिए उसका नाम है padding सिर्फ और सिर्फ padding लिखकर मैं enter करूंगा और अब मैं यहां पर जो भी number लिखंगा जैसे मैं यहां पर 10th इक्जल लिख देता हूं यह basically चारों sides पर apply हो जाएगा यह most short hand form है इसकी मैं इसको save करूंगा और यहां पर आकर refresh करूंगा तो आप देख सकते है कि end result same मैं इसको comment करता हूं refresh करता हूं तो आप देख सकते हैं कि हर तरफ से padding removed हो गी है और यहांपर भी padding नहीं show रही कि पाइसीपी side पे padding नहीं लगी ही यहां पर आके uncomment करता हूँ, save, refresh, तो आप देख सकते हैं कि हर side पर 10-10 pixel है, अब इस चीज़ को control कैसे करना है, कि आप चाहते हैं कि top पे 10 pixel हो, right side पे 30 pixel हो, bottom पे 20 pixel हो, और left side पे 50 pixel हो, तो इस चीज़ को हम कैसे control करेंगे इस short hand property के साथ, उसका तरीका कार यह है, कि यह जो short hand property है यह इस तरह काम करती है, top, फिर right, फिर bottom, और फिर left, mean मैं अगर top को specific define करना जाता हूँ, तो पहले मैं top का जो भी मैं लिखना चाता हूँ, उसको लिखूँगा, space देकर, right side पे जितनी मैंने padding देनी है, उसको लिखूँगा, मैं 30 pixel लिख देता हूँ, bottom पे जितनी मैंने padding दे नहीं है, मैं उसको लिखूँगा, मैं 100 pixel लिख देता हूँ, save करूँगा, और यहां पर आके refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं कि यहां पर, जिस तरह मैं चाहता था, top पे 10, 30, 40 और 100, उसी तरह padding adjust हो गई है, इसके इलावा, इसकी एक और short hand form है, मैं इसे यहां पर copy paste करक ताके हमारे पास, last जो हमने study किया है, उसका record रहे, यह most short hand form थी, जो के 4 साइट पे अपलाई होती है, यह controlled short hand form है, top, right, bottom, left, और उसके लावा, अगर आप चाहते हैं कि top और bottom को एक लग जाए, जो आप define करें, और left और right पे एक style लग जाए, तो उसकी जो short hand form हमारे पास है, two digits के साथ, first जो होगा, वो vertical को assign हो जाएगा, जो के top और bottom में add हो जाएगा, और जो second होगा, वो horizontally apply हो जाएगा, left और right, मैं यहाँ पर 10 और 30 के साथ save करूँगा इसको, और यहाँ पर आके refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं कि top और bottom को 10 pixel लगी होई है, और left और right को 30 pixel लग Hopefully आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो के related कोई भी question हो तो उसे comment section में mention करें, मैं उसका जवाब दूँगा, वीडियो को like, share and comment करें, चैनल को subscribe करें, मैं आप से मिलूँगा next video में, तब तक के लिए Allahाफिस Don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हूँ Aisad Mahmoud and welcome to Zions Last video में हमने box model में padding के concept को study किया था, कि padding क्या होती है और हम इसको किस तरह कंट्रोल कर सकते हैं आज की वीडियो में हम box model में border की property को study करेंगे, कि border क्या होता है और इसको हम किस तरह कंट्रोल कर सकते हैं चलते हैं वीडियो की तरफ border की property को explain करने के लिए मैं यहाँ पर browser open कर लूँगा और साथ ही code editor open कर लूँगा और यहाँ पर browser में right click करके inspect कर लूँगा और div को यहाँ से select कर लूँगा अभी तक जो चीजें हम study कर चुके हैं वो यह है कि जो content area है वो किन चीजों पर मिलकर बनता है और उसके grid जो padding का area होता है वो किस लिए काम आता है next जो हमारे पास padding के बाद next जो चीज box model में है वो है border border का जो area होता है यह भी almost padding की तरह ही काम करता है mean यह भी जो element होता है उसकी width और height में add up हो जाता है मैं इस बात को explain करने के लिए यहाँ पर code editor में आऊँगा और यहाँ पर style में इस div को एक specific width पी assign कर दूँगा जो के मैं 400 pixel इसे अभी के लिए assign कर दूँगा save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा और अब जब मैं इसके hover करूँगा तो आप देख सकते हैं कि जो इसकी actual width है वो 460 pixel है जो के 30 plus 30 pixel जो left और right padding है वो भी इसकी width में add up हो रही है और इसी तरह इसकी height है वो 120 pixel है जो के 100 height मैं इसको दी हुई है और 20 pixel 10 और 10 pixel top और bottom padding वो add हो रही है नेक्स्ट अब हम देखेंगे कि जो border है वो इस जो element है उसकी width और height को किस तहां effect करता है CSS में border को control करने के लिए हमारे पास जो property available है वो है border हाइफन और इसके बाद आप direction बताते हैं टॉप और उसके बाद आप बताते हैं width यहां पर मैं लिखूंगा कि मुझे टॉप पे 4 pixel का border चाहिए मैं इसे save करूँगा और यहां पर आके refresh करूँगा तो अभी के लिए कोई change नहीं होगा क्योंके border को show होने के लिए दो चीज़े require होती है एक border की width और दूसरा border का style तो next जो property है उसका pattern भी almost same ही है border और यह basically short hand property है जो के हम end पे study करेंगे हाइफन टॉप जो के direction को define कर रहा है किस direction में और style जो के इसके actual style को define करेगा कि कौन सा border शो करना है जिसमें कि यह सारी option available है डैश डाटीड डबल और यहां पर जो most used border style है वो है solid मैं solid यहां पर लिखकर enter करूँगा safe और यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि border मैं इसकी जो width है वो थोड़ी increase कर दूँगा और उसको 15 पिक्जल एड़ कर दूँगा यहां पर आके refresh करूँगा तो अब यह काफी clear है एक जो चीज रह गई है वो है इसका color यह by default black color को use कर रहा है लेकिन मैं चाहता हूं कि यह red color का show हो तो उसके लिए मैं वाफिज और यहां पर hopefully आपने guess कर लिया होगा उसी तरहां border direction जो के top और लास्टली color यहां पर मैं red लगा दूँगा और save करके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यह इसी तरह का control हो गया है जिस तरह कि हमने padding top right bottom left किया था इसी तरह border में भी यह तीनो variation इन तीनो side के लिए भी available है तो यह आपका short challenge है short challenge को complete करें मुझे right side पर 20 pixel का border चाहिए bottom पर 15 pixel का border left side पर 20 pixel का border तो वीडियो को post करें और इस short challenge को complete करें hopefully आपने इसे try किया होगा अब हम इसे मिलकर complete करेंगे मैं यहाँ पर आ जाओंगा और इनको सिर्फ copy paste कर लोगा यहाँ पर तो तीन दफ़ा और यहाँ से top को select करूँगा और दो दफ़ा command plus d प्रेस करूँगा यहाँ पर मैं लिख दूँगा right उसके बाद next में hit दो दफ़ा command plus d bottom और lastly इनको select करके left यह मैंने यहाँ पर change कर दिया और जैसे के मैंने का था right भी मुझे 20 pixel चाहिए तो मैं सिर्फ इसे 20 pixel में change कर दूँगा और left को भी 20 pixel change कर दूँगा इसी के साथ यह challenge complete हो गया मैं save refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे जो desire result है वो मिल गया है और यहाँ से मैं confirm भी कर सकता हूं कि जो border है वो ओपर 15 है यहाँ पर 20 है right side पे bottom पे 15 है और left side पर भी 20 है और अब अगर मैं इस div पर hover करता हूं तो आप देख सकते हैं कि इसकी width और height increase हो चुकी है जो के इसकी actual height plus padding और प्लस border इन तीनों चीज़ों को मिला के इस div की final जो height और width है वो define हो रही है next अब मैं आपको बताऊंगा कि हमारे पास short hand way जिस तरह के हमारे पास एक short hand way था padding को define करने के लिए हमारे पास short hand way कौन सा है border को control करने के लिए border के लिए जो हमारे पास short hand properties available है वो है सबसे पहले top border के लिए border top ये basically short hand property है जिसको use करते होए मैं तीनों चीज़ों को एक साथ control कर सकता हूँ जो pattern है वो ये है कि सबसे पहले width आती है मैं यहाँ पर इसकी width increase कर रहा हूँ 20 pixel उसके बाद style आता है मैं यहाँ पर dash style को use कर रहा हूँ dashed और उसके बाद last में color आता है और मैं color यहाँ पर purple use कर रहा हूँ और क्योंकि यह property basically मैंने बाद में लिखी है तो यह इन तीनों properties को override कर देगी मैं यहाँ पर save करूँगा और refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि जो उपर वाला border है वो एक तो dash की format में show हो रहा है और दूसरा उसका color जो है वो purple हो चुका है बिल्कुल इसी तरह जैसे हमारे पास border top की short hand property available है हमारे पास border bottom हमारे पास border right border bottom और border left की short hand property भी available है मैं यहाँ से इस सब को comment कर दूँगा और save करूँगा यहाँ पर आकर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि border चारों side का जो border है वो up to date हो गया है मैं वाफिस आँगा और इन चारों का भी हमारे पास एक और short hand property available है जो के है border सिरफ border का लिखकर enter करूँगा और इसकी जो accepted value है वो भी same है इसी तरह मैं इसको copy करूँगा और यहाँ पर paste कर दूँगा तो यह चारों side ओपर एक साथ apply हो जाता है मैं यहाँ पर red कर दूँगा safe और यहाँ पर आकर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि चारों side ओपर एक साथ यह apply हो गया है तो हमारे पास most short hand property यह है border उसके बाद हमारे पास चार upper level short hand properties हैं जो के एक साथ को control करती हैं और उसके इलावा हमारे पास तीन total property हैं एक साथ के लिए जिसके through हम width, color और style को individually control कर सकते हैं और lastly मैं इस चीज़ को एक दफ़ा फिर repeat कर देता हूँ कि जो element होता है उसमें यह जो part है width और height यह basically इसका content area होता है जिसमें जो भी हम element इसमें add करें या content text लिखें, image add करें वो show होता है असके उपर हमारे पास सबसे पहले padding आती है जिसके अंदर content show नहीं होता वो space, खाली space होती है जो के content area और border के दरमियान खाली space होती है इसको उसके बाद हमारे पास border का area आता है जिसका हम color control कर सकते हैं हम padding के area का background color Border control नहीं कर सकते हम सिर्फ और सिरफ यह जो डिख है इसको background color दे सकते हैं जो के padding के area के नीचे भी show होगा हम border का जो color है उसको control कर सकते हैं उसका style भी control कर सकते हैं और lastly हमारे पास आता है margin जो के basically border के बाहर शो होता है ये हमारे पास जो है concept है next अब हम study करेंगे कि CSS में हम border में image कैसे लगा सकते हैं अगर हम कोई image यहां पर लगाना चाहें तो वो काम कैसे achieve कर सकते हैं मैंने यहां पर एक file download की है border.png जो के आपको इस video के git code में available होगी मैं यहां पर आता हूँ और downloads में जाता हूँ तो यह file मैंने download की है मैं इसे यहां से copy करता हूँ और code में जाकर paste कर देता हूँ यहां पर मैंने इसे paste कर दिया यहां पर मैं assets में एक निया folder बनाऊँगा images और fonts को close कर दूँगा और border.png को images में move कर दूँगा इसे चेक कर दूँगा don't I'll show me again और उसे मैंने वहां पर move कर दिया अब मैं चाहता हूँ कि मैं यह border की जगा जो solid color border है वहां पर यह image शो हो रही हो तो इसके लिए सबसे पहले एक चोटा सा concept है जो आपको समझना परेगा मैं assets में आता हूँ और इस image को open करता हूँ और इसे जरा zoom in कर देता हूँ यहां पर मैं इस image को zoom in करूँगा और मुझे basically इसके एक unit की width को समझना होगा कि इसके एक unit की width कितनी है वो हमें अभी जरूरत परेगी मैं इसको यहां से calculate कर लूँगा और थोड़ा सा और zoom in करके ताके मेरे लिए easy रहे यह उपर से exactly match हो रहा है नीचे से exactly match हो रहा है right से left से रहा गया left से मैं इसको match कर लूँगा यहां पर और इसकी जो width आ रही है 27 pixel by 27 pixel यह basically आपके पास भी कुछ इसी तरह की image आनी चाहिए जो के आप use कर सकें यहां पर यह corner पर हम show करवाएंगे और यह center में repeat करवाएंगे मैं अभी दिखाता हूँ किस तरह CSS में आगया मैं और यहां पर हमारे पास जो property है border image लगाने के लिए सबसे पहले मैं आपको long hand approach दिखाऊंगा जो individual properties है और फिर उसकी short hand approach भी दिखाऊंगा इसके लिए हमारे पास property है border image source यह hopefully आपने guess कर लिया होगा यह image यूरल बताने के लिए यूरल और यहां पर dot forward slash इस फाइल के पात तक आने के लिए और यहां से assets वहां पर images और border dot png यह image यहां पर select होगी है मैं से safe करूंगा यहां पर आकर refresh करूंगा और आप देख सकते हैं कि यहां पर सिरफ और सिरफ मुझे image लगाने से क्या change यहां पर show हो रहा है वो image जो है as it is चारों corners पर show हो रही है लेकिन मैं जो end result चाहता हूँ वो यह चाहता हूँ कि यह इस corner पे सिरफ और सिरफ मुझे यह शोर आओ यह जो element है और यह बीच वाल element जो shape है यह repeat हो रही हो throughout the shape इसके लिए मैंने यह calculate किया था कि यह एक shape कितने pixel किया इसको हम control कर सकते हैं border image slice कि यह border image को किस unit पे रखके slice करना है और यह unit exactly match करना चाहिए सबसे पहले आपका यह जो icon unit है यह square होना चाहिए और यहाँ पर जो उसकी pixel में height है वो आपने सिरफ लिखनी है without any unit यहाँ पर मैंसे save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करता हूँ तो आप देखें कि अभी क्या यहाँ पर change आ गया है एक चीज हमारी सिरफ remaining है उसके बार यह adjust हो जाएगा यह currently भी थोला सा effect अच्छा ही है लेकिन मुझे जो entry effect चाहिए वो यह effect नहीं है मैं वाफिज यहाँ पर आऊंगा और जो चीज हमारी रह गई है वो यह है कि हमने water को भी उस्ते ही पिक्जल सेट करना है जितना के हमारा यह unit है तो जो है 27 पिक्जल और पिक्जल पहली लगा हुआ है मैं इसे save करूँगा और यहाँ पर इसे solid में convert कर दूँगा बेसिकली और यहाँ पर मैंने color को remove कर दिया है यहाँ पर आके अब मैं refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यह जो है यहाँ पर जो उसका size है वो increase हो गया लास्ट हमारी सिर्फ एक चीज रह गई है बेसिकली अभी जो इसके बैगराउंड के प्रोपर्टी कहलें रपीट पर जो प्रोपर्टी लगी हुई है वो stretch पर लगी हुई है जैसे कि मैं आपको नेक्स्ट प्रोप्रोप्टी हमारी वो दिखाता हूं border image repeat यह प्रोपर्ट इस image को slice करेगा इस unit पे रखके जिससे कि यह पहला unit top left पे आजाएगा यह आखनी unit top right पे आजाएगा यह वाला unit जो third unit यह bottom light पे आजाएगा यह unit bottom left पे आजाएगा और यह जो बीच वाले units हैं यह basically repeat हो जाएंगे पूरी image के लिए और यह जो बीच वाले चार unit's हैं यह repeat हो जाएगे जो borders हैं उनको आपस में मिलाने के लिए यहाँ पर आके अब refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि जो मैं end result चाहता था वो end result यहाँ पर achieve हो चुका है अब मैं आपको इसका शोट हैंड वे बताऊंगा कि इसको शोट हैंड तरीके से कैसे करते हैं उससे पहले मैं बस आपको इसकी दो से तीन और प्रोप्रीज जो अवेलेबल है वो शो करवा रता हूँ बोर्डर इमेज और कॉलन हमारे पास repeat हमने देख लिया slice देख लिया source देख लिया इसके लावा हमारे पास अवेलेबल है width और यह बिसकली हमारे पास option अवेलेबल है कि यहाँ पर हम 27 पिक्जल यह अगें वही unit जो हमारा simple एक जो corner है जो एक icon है उसका unit है उसकी जो dimensions है यह यहां पर आकर refresh करता हूं तो यह end result आप देख सकते हैं सेम है यह basically chain पैसे होगा यहां से मैं इसको remove करता हूं save करूं refresh करूं तो अब आप देख सकते हैं कि basically जो image है वो उसी तरह शो हो रही है लेकिन जो content है अब वो overlap कर रहा है basically जो image है background border image वो content के पीछे आ रही है और यहां से अगर मैं इसको width को भी remove करता हूं save करूं refresh करूं तो अब वो बिल्कुल भी show नहीं होगी यह width मैं use करके इसको यहां पर show तो करवा सकता हूं लेकिन अगर मैं चाहता हूं कि जो content है वो basically overlap ना करे तो मुझे यहां पर border भी देना परेगा यह basically border actual जो हमारा border है यहां पर इस actual border कोई assign नहीं है यह सिर्फ और सिर्फ एक background image की तरह काम कर दी है जो सिर्फ border पे apply हो रही है यहां पर यह actually border को नहीं दे रही border को लाने के लिए हमें border की property ही यूज़ करनी परेगी और solid लगाना परेगा solid को remove करके border 27 pixel करता हूं save करता हूं refresh करूंगा तो हमें वो show नहीं होग हमें यहां पर बताना परेगा कि इस क्या style कौन सा है और यह हमने last अभी सीखा है save refresh करता हूं तो अब mainly यहां पर सिर्फ border एड हुआ है और यह क्यूंकि हमारी border की और border image की जो width है वो same है इस वज़ा से वो उसमें adjust हो गई है last बस हमारी एक property रह गई है border image outset hopefully आपने नाम से guess कर लिया होगा यह जो हमारी border image है उसको जो हमारा main div element है उससे outside पे push करने के लिए use होती है अगर मैं यहां पर 10 pixel add कर दूंगा और यह pixel में unit होना चाहिए save करता हूं यहां पर आकर refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि जो border image है वो बाहिर की तरफ move हो रही है मैं इसको अगर 27 pixel add कर देता हूं तो यह पूरी तरह बाहर शो होने लग परेगी और यह एक किसम का carpet like जो effect है वो आ रहा है मैं यहां पर सिरफ और सिरफ इसको थोरा साथ नीचे move करना चाहता हूं लेकिन उसके लिए हमें margin की property learn करनी परेगी जो कि हम next video में learn करेंगे और फि इसका short hand way बताऊंगा कि इस पूरी जो हमने यहां पर 5 properties यूज किया है इसका short hand way क्या है border image के लिए हमारे पास जो short hand property है उसका नाम है border image और basically इसमें जो चीजें हम जिस pattern में syntax में pass करते हैं वो है सबसे पहले हम source pass करते हैं image का फिर slice की value उसके बाद width की value उसके बाद outset की value और फिर repeat इसकी value यहां पर मैं आपको इसको use करके दिखाता हूँ मैं इस सब को यहां से remove करता हूँ और URL को यहां पर paste करता हूँ और उसके बाद मैं सिर्फ यहां पर slice की value पास करता हूँ यहां परикомने slice और lastly मैं इन दोनों को अभी कर लिए skip कर रहा हूँ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ repeats करते हैं दोनों चीजे और यहां पर repeat पास कर रहा हूँ जो कि मैं करना और चाल यहां से आप इसकी बाकी values दे सकते हैं कि इसको बाकी क्या क्या value हम पास कर सकते हैं option plus escape इसको repeat round space stretch यह चार values हम पास कर सकते हैं मैं इसको वाफिस comment out कर देता हूँ save करता हूँ यहां पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि end result same है और अब यह इसकी वज़ा से आ रहा है ना के उपर जो हमने code लिखा था उसकी वज़ा से यहां पर आके इसको on comment करता हूँ save करके refresh और यह आपके पास end results देंगे अभी के लिए मैं इसको comment करता हूँगा और इस चीज़ को वाफिस ले आऊँगा save, refresh और नेक्स वीडियो में आप हम study करेंगे कि हम margin को कैसे add कर सकते हैं और फिर हम इसको नीचे की तरफ push करेंगे ताके हम इसको clearly देख सकें कि इसकी final look किस तरह की आ रही है अभी तक हमने box model में जो चीज़े certainty कर लिए है वो है content box padding box और border box next हमारे पास है margin box इसको हम study करेंगे और उसी के साथ हमारा box model complete हो जाएगा ये थी आज की वीडियो hopefully आपको वीडियो किसंद आई होगी वीडियो के related कोई भी question हो तो उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करें मैं आप से मिलूँगा next वीडियो में अब तके लिए Allah आप देस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum मैं हूँ HSN महमूद and welcome to Zions last video में हमने border को study किया था और ये देखा था कि हम CSS में border image कैसे लगाते हैं उसी के साथ box model में हमने अभी तक content, padding और border इन तीन elements को study कर लिया है आज की video में हम box model के last element को study करेंगे जो है margin चलते हैं वीडियो के तरफ CSS में margin property को explain करने के लिए कि ये क्या होता है और किस तरह यूज होता है मैं browser को open करूँगा और यहां पर right click करके inspect करूँगा यहां पर box model में ये जो start में हमारे पास style का type होता है इसमें end पे हमारे पास ये box model होता है जिसको अभी तक हमने काफी detail में देख लिया होगा है इसमें सबसे पहले ये content होता है जो के actual जिसमें data show रहा होता है अगर कोई element इसके अंदर इस div में paste करूँगा तो वो यहां पर इस content section में show होगा फिर padding जो के content और border area के दर्मयान में space होती है जिसमें के content नहीं आ सकता until unless के हम किसी तरह उसको properties देखे वहां तक ले है by default ये अपने content section में ही रहता है उसके बाद border जो के padding के बाद आता है और ये padding और border ये दोनों जो element होता है उसकी width और height में add हो जाते है जिसकी वज़ा से जो element की final width और height होती है वो content की width और height प्लस padding प्लस border इन तीनों को मिला के जो final result बनता है वो इस element की width और height declare होती है margin बेसिकली CSS में हम use करते हैं ये जो HTML element होता है इसके outside space add करने के लिए padding इस element के inside space add करने के लिए और margin इस element के outside space add करने के लिए और बाकी जो margin की properties और short hand है वो बिलकुल same है जैसे के padding की property और उसके short hand था यहां पर मैं code editor को open कर लूँगा और index.html को open कर लूँगा यहां तक last time हमने अभी तक किया है का मैं यहां से style.css को open कर लूँगा और यहां पर यह जो properties हैं इनको as it is रहने दोँगा यहां पर मैं space देखके margin top से start करूँगा और hopefully आपने guess कर लिया होगा जैसे padding top थी यहां पर जितने pixel मैं add करूँगा unit उतने pixel यह उपर से क्योंकि जैसे मैंने भी बताया कि यह outside space है तो यह उपर उतनी space खाली छोड़ देगा और नीचे आजएगा मैं refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसने 30 pixel उपर space खाली छोड़ दी और नीचे आगए यहां पर आप देख सकते हैं मैं इसके hover करता हूँ तो उपर वो जो औरेंज एरिया है वो highlight हो रहा है मैं यहां से remove करता हूँ तो यह इसका margin area है मैं इसे 80 pixel सेट कर देखा हूँ save refresh और अब मैं चाहता हूँ कि इसके left side पर the 80 pixel का margin हो ताकि यह जो div है यह center में आ जाए और हम इसको properly देख सकें यह आपका short challenge है इसको complete करें इसके left side पर margin एट करना है 80 pixel hopefully आपने इसे try किया होगा अब हम इसे मिलकर complete करेंगे मैं यहां पर आऊंगा और यहां पर margin left 80 pixel save refresh और यहां पर यह complete हो चुका है और यहां पर मैं अगर margin right या bottom add करूंगा तो उससे visually हमें कोई चीज नजर नहीं आएगी हम सिर्फ और सिर्फ यहां पर hover करके देख सकेंगे लेकिन उसके अलावा visually हमें चीज नजर नहीं आएगी और जैसे के मैंने आपको बताया था कि यह जो पैडिंग होती है यह background color ले लेती है और फिर उस दिव को background color दे रहें जो कि एक वर्ड कराउंड एक किसम का है प्रोपर वे हैं लेकिन margin को आप background नहीं दे सकेंगे next मैं यहां पर सिर्फ दिखाने के लिए आपको कि margin right और margin bottom की property किस तरह काम करती है उसको यहां पर add करूंगा और उसे random value assign करूंगा refresh करूंगा यहां पर आप देख सकते हैं कि उपर 80, 70, 60 और 80 इस तरह यह pixel margin एट हुआ है और जब मैं इस पर hover करता हूं तो यह section को highlight करके भी दिखा देता है आपको यह जो Chrome browser का dev tool है इसके साथ अच्छे से familiarity होनी चाहिए क्योंके debugging में हम front end debugging में बार बार इसी क का काम होता है style में यहां पर हमारे पास CSS का का काम होता है और console में हमारे पास यहां पर Java script का का होता है यह हमने यहां पर margin की property को study किया next मैं आप आपको बताऊंगा कि margin की property का shorthand form क्या है margin की property के लिए जो shorthand हमारे पास available है वो बिलकुल similar है जो के हमारे पास padding के लिए available था यहां पर मैं सिर्फ margin दिखूँगा और यह भी same concept है top फिर right उसके बाद bottom फिर left और जो दूसरा shorthand इसका है वो है top यहां फिर इसको vertical and horizontal और last जो shorthand है इसका margin all ओके इसके इलावा भी कुछ shorthands हैं लेकिन यह most used shorthand हम use जो करते हैं यहां पर मैं तीनों एक दफा यूज करके दिखा दूँगा इसे remove करूँगा और यहां पर one by one 30 पिक्जल 40 पिक्जल 50 पिक्जल और 60 पिक्जल save यहां पर refresh किया और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह apply हो चुका है उसके बाल इसे comment इसे uncomment किया और इसे comment रहने दिया यहाँ पर मैंने 50 pixel and 100 pixel save, refresh यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आप लाई होगे और यहाँ पर भी 50 pixel 50 pixel, 100 और 100 lastly comment, uncomment और यहाँ पर मैंने कह दिया 100 pixel save, refresh और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चालों साइडों के 100 pixel का margin इसी के साथ हमने CSS का जो box model था उसको detail में in depth properly study कर लिया है कि यह हमारा content section होता है, यह padding section होता है यह border section होता है और यह margin section होता है content में जो actual text और elements होते हैं वो इसे होते हैं padding जो होता है यह content के grid space होती है और यह height और width में add up हो जाती है border यह padding के barge space होती है और यह border बेसीकली element का border इससे define होता है और इसकी जो width and height होती है वो element की width and height में add up हो जाती है margin, यह basically element के outside space होती है जो के दूसरे element से इसको अलादा करती है और यह इसकी width and height है, यह element width and height में add नहीं होती mean यहांप array element पे hover करूँगा तो इसकी width and height आप देख सकते हैं कि सिरफ 514 पिक्जल ही है इसकी width and height 174 पिक्जल है जो कि आप इन सब को add up करेंगे तो आपके पास final result आएगा ये थी आज की वीडियो, इस वीडियो में हमने study किया कि margin की property CSS में किस तरह काम करती है और उसी के साथ हमने box model को complete किया इस चीज़ को control करेंगे कि जब हम padding और border assign करें किसी element को तो उसकी width and height चेंज नहीं होने चाहिए ये चीज़ हम next video में study करेंगे इस वीडियो के related अगर आपका कोई भी question हो तो please comment section में उसको mention करें मैं उसका जवाब दूँगा, वीडियो को like share and comment करें चैनल को subscribe करें, मैं आपसे मिलूँगा next video में, तब तक के लिया लाव don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हो Aysan Mehmood and welcome to Zyons last video में हमने CSS box model को complete किया था जिसमें हमने content, padding, border और margin इन चीज़ों को cover किया था आज की वीडियो में मैं आपको CSS में box sizing property के मतलिक बताऊंगा कि ये property क्या काम करती है और इसको use करते होए है हम किस problem को result कर सकते हैं चलते हैं वीडियो की तरह box sizing की property CSS में बहुत ही important role play करती है मैं यहां पर chrome browser को open कर लूँगा और यहां पर right click करके inspect को open करूँगा और इस element को यहां से select कर लूँगा यहां पर देखें जब मैं यहां पर click करके इसको select करता हूँ तो यहां पर भी हमें box model पूरी तरह show होता है जिसमें के जो blue area है वो इस element का इस div tag का content area है उसके बाद जो dark green area है वो इस div element की padding area है और उसके बाद जो light green area है वो इस div element का border area है और लास्ट ली जो orange area है वो इस div element का margin area है और यह चीज़ मैं यहां से भी show करवा सकता हूँ यह इसका content है padding, border और लास्ट ली margin यह चारों चीज़ें मिलकर एक CSS box model complete करती है लास्ट वीडियो तक हमें इस चीज़ को पूरी तरह हमने अच्छे से study कर लिया है कि जो element होता है उसकी actual width और height होती है वो sum up होती है जो content area प्लस padding और प्लस border इन तीनों चीज़ों को मिला कर इनकी width और height को मिला के जो final result हमारे पास आता है वो इस element की width और height define करता है वो इस element का जो actual width और height होता है वो होती है लेकिन ये चीज़ हमारे लिए काफी ज्यादा problems create कर सकती है इसको explain करने के लिए मैं यहाँ पर code editor open करूँगा और यहाँ पर इस सारे content को यहाँ से remove कर दूँगा save करूँगा refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि सब कुछ यहाँ से remove हो गया styling next मैं HTML में आऊँगा और इस div element को मैं यहाँ पर दो दफार repeat करूँगा save करूँगा और इसकी जो class है वो change कर दूँगा div 2 और div 3 अब मैं इन सब तीनो div element को एक parent div tag में wrap करूँगा जिसका के short hand way हमारे पास है अगर मैं long hand way की बात करूँगा तो मुझे पहले div tag को create करना परेगा और उसके बाद class देकर यहाँ पर मुझे parent की class add करने परेगी यह long hand way है और हमारे पास vs code में एक automatic extension अवेलेबल होती है जिसका नाम है admit उसको यूज़ करते होगे अगर मैं सरफ dot parent लिखता हूँ और अगर आपके पास यह auto completion नहीं आरीगा आपके पास इस तरह शो हो रहा है तो macOS में आप यह इस तरह dot parent लिखने के बाद option प्लस escape दबाएंगे तो यह auto completion आपको दे देगा और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि यह बता रहा है emit अब निवेशन जो के final result होगा div और उसमें class यह parent की आ रही होगी और cursor आपका यह दर्मियान में यहाँ पर cursor आजाएगा और windows में shortcut की है control plus space मैं इस पर click करूंगा यह enter करूंगा तो आप देख सकते हैं कि इसने वही exact same काम कर दिया जो के मैंने मैंनोली तायप किया था next video में आपको मैं emit के कुछ और shorthand ways बताऊंगा जिसको यूज करते हुए आप काफी असानी से और काफी जल्दी अपनी html को लिख सकेंगे अभी के लिए continue करते हैं यहाँ पर मैं इसमें जो मैंने वहाँ से cut किया था तीनों divs को यहाँ पर paste कर देता हूँ और मैंने इसकी parent की जो class है सबसे पहले मैं इसके spelling से ही कर लिता हूँ और अब मैं continue करता हूँ इसको copy कर लिता हूँ और यहाँ पर आकर dot parent और यहाँ पर मैं कहते दा हूँ कि इसमें जो divs है उसको मैंने यह div tag के साथ select की है individual id के साथ select नहीं की यहाँ पर मैंने कह दिया कि सब की जो width है वो 33% यहां पर सब की width आदे और मैंने height सब को कह दिया कि जो actual height है वो सब की 100 pixel हो जाए और यहां पर आप background color में individually define तरूँगा div 1 class के साथ मैंने select किया है background color red और यहां पर parent को मैं background color देंगा sorry modern color नहीं background color पेरेंट को मैं background color black दे रहा हूं sorry black और इसको मैं duplicate करूँगा दो दफ़ा और यहां पर two और यहां पर three और इसे मैं green color assign कर दूँगा और इसको मैं purple color design कर दूँगा और यहां पर आकर basically यह यहां पर एक गलती मैंने कर दी कि पेरेंट को मैंने black color देना था यह मैंने div को दे दिया है तीनों div को तो यह मैं एक rule को और एट करूँगा और यहां पर यह जो color है यहां से parent में ले जाँगा अब यह हमारा end result है यहां पर आकर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहां पर जो end result आ रहा है वो कुछ इस तरह आ रहा है कि 33% इसको मिर रहा है क्योंकि अभी यह जो सारे elements हैं यह display block में लगे हुए हैं इस वज़ा से यह एक दू लिका कार यह है मैं चाहता हूं कि यह element जो दूसरी divs हैं वो इसके सामने आजए लेकिन उससे पहले एक और चीज़ मैं चाहता हूं कि यह जो image है यह इस तरह overflow ना हो बलकि यह जतने इनकी parent की weight है उतनी ही weight में आए तो यहां पर मैं आके एक और rule add करूंगा dot parent उसमें div और इसमें direct child है image मैं चाहूं तो यहां पर भी descendant css selector की बजाए direct child css selector यूज़ कर सकता हूं जो के proper css होगी और यहां पर मैं इसको कह रहता हूं कि जो height है वो 100% लेना है जो इसका parent है और क्योंकि parent की height 100 pixel है तो इस वज़ा से image भी 100 pixel में adjust होगी यहां पर आके refresh करता हूं तो आप देख सकते हैं कि वो यहां पर adjust हो चुका है next मैं यहां पर वाफिज आता हूं और अब मैं चाहता हूं कि यह जो div है display block की बजाए display inline block हो यहां पर मैं display की property ढूंगा और inline block इसको मैंने set कर दिया save यहां पर आके refresh करता हूं तो आप देख सकते हैं कि यह तीनों एक दूसरे के सामने आ गये हैं क्योंकि पहले जो इनको display लग रहा था मैं अगर इसको comment आप करता हूं save करता हूं यहां पर आके refresh करता हूं और computed में जाके check करता हूं कि यहां पर सामनी नजर आ रहा है कि इनको display block लग रहा है क्योंकि div जो होता है उसको by default display की property block की लग दिया इसलिए मैंने इसको display inline block कर दिया display inline block को यह हमने पहल इतनी ही space ले और आगे वाली space free छोड़ दे ताकि अगर कोई और element वहां पर adjust हो सकता है तो वहां पर आ जाए मैं यह refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं क्योंकि 33% की width लगी हुई थी इस वज़ा से वो एक ही line में adjust हो गए मैं चाहता हूं कि यह जो first wave है मैं इसको 40% set करता और इस selector को copy करता हूं और यहां पर paste करके div 1 अब मैं specifically div 1 को सिर्फ target कर रहा हूं और उसमें सिर्फ मैं width की property देना चाहता हूं 40% safe यहां पर आकर refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि 40% पहली div ने लिया उसके बाद बागी जो बचरा था वो almost 60% बचरा था उसमें से 33% इस div ने ले लिया बागी जो बचा 40 plus 33 equal to 73 तो पीछे जो बच रहा है roughly 27% बच रहा है जो के यह div cover up नहीं थी कर सकती इसको 33% चाहिए तो इस वज़ा से यह नीचे shift हो गी है तो display inline block इस तरह काम करता है कि अगर space साथ available हो तो वहां पर adjust हो जाता है otherwise नीचे shift हो जाता है और एक मैं चीज़ा आपको यहां पर दिखा देता हूं कि अगर मैं यह जो 40% है यहां पर directly अभी मैंने score remove कर दिया है तो सब को 33% मिलेगा यहां पर आकर refresh करता हूं यह result है अगर मैं 40% जो मैंने विड़ दी है यहां पर दूँगा और इसको लगाकर save करूंगा यहां पर आ जादा है और यह हम आने वाली वीडियो में detail में study करेंगे कि CSS के जो selectors होते हैं उनकी purity किस तरह काम करती है और कौन सा selector किसको ज्यादा importance दी जाती है यहां पर मैं इसको remove कर दूँगा यहां से comment आउट कर दूँगा और यहां पर आकर refresh करूँगा end result से नहीं है और इस तफ़ाँ यह disabled है मैं enable भी कर दूँगा तो कोई फरक नहीं परेगा क्योंकि ओपर को क्योंकि ओपर वाले जो selector है उसको importance ज्यादा मेरी अभी करी मैं इसको remote कर दूँगा यहां से completely ताके वहां पर show ना हो और अब यह ठीक है okay lastly अब मैं अगर यहां पर आके इन elements को padding assign करता हूँ basically मैं कहता हूँ कि padding और मैं short hand way यूज़ करूँगा मैं top और bottom पे 10 pixel देना चाहता हूँ और left और right 30 pixel देना चाहता हूँ तो आपको यहां पर क्या लगता है जब मैं refresh करूँगा तो end result हमारा क्या होगा क्या यह element इसी तरह show होंगे क्योंकि इनकी weight में 33% define की हूई है सबकी यहां पिर इनकी layout change हो जाएगी comment section में मुझे mention करके बताएं मैं यहां पर refresh करता हूँ और आप देख सकते हैं कि जो element है वो नीचे shift हो गया है क्यों क्योंकि यह basically यहां पर अब इसकी जो width है वो 33% नहीं दही उसमें यह 60 pixel padding के भी add हो चुकी है और इसी तरह आगर मैं यहां पर इनको border भी assign कर दूँगा border मै मैं वो भी कह देता हूँ कि 20 pixel, solid, white यहां पर आकर refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इन्होंने और ज्यादा space को occupy कर लिया है और यह चीज हमें end में issue कर सकती है क्योंकि अगर हमने padding और border एक element को दिया हुआ है तो normally हम यह नहीं चाहेंगे कि उसकी जो actual width है वो उससे disturb हो लेकिन जो by default CSS का behavior है CSS box model का वो यह है कि जब हम padding और border assign करते हैं तो वो उसकी width और height में add up हो जाता है और width और height change हो जाती है इस problem को resolve करने के लिए जो CSS में हमारे पास property है उसका नाम है box sizing box sizing property को हम इस तरह यूज़ करते हैं कि यहाँ पर मैं आऊंगा और मैं individually भी उसको यूज़ करके आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर property का नाम है हमारे पास box hyphen sizing enter करूंगा और इसमें जो value हम most commonly यूज़ करते हैं वो है bordered box मैं इसको enter कर दूँगा यहाँ पर save करूंगा मैंने अभी सिर्फ पहली डिव को यह assign की है यहाँ पर आके refresh करूंगा तो आपने first डिव कर फोकस रखना है और अब आप देख सकते हैं कि जो first डिव है उसकी यहां से अगर मैं विल्ट उस पे hover करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि उसकी जो actual width और height है वो exactly same है जो यहां पर मैं set करूँगा अगर मैं यहां पर exactly आपको show करवाने के लिए 300 pixel set कर देता हूँ और यहां पर hover करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि उसकी width और height exactly 300 pixel है अब इस चीज़ से कोई फरखनी पर रहा कि मैंने इसको padding और border डिया हुआ है जो padding और border है वो basically इसके content के area को reduce करके अपनी जो इनको space चाहिए है उसको cover up कर रहे है पहले यह था कि जो मैंने width assign की हुई थी वो सारी की सारी width इसके content area को मेरी थी और padding और border जो है वो बाहिर content area के बाहिर जो defined width है उसके gild अपनी space को cover up कर रहे थे जिसकी वज़ा से कि element की actual width में मसला आ रहा था लेकिन अब जो actual width है वो वही है जो मैंने यहाँ पर hard quality define कर दी है और padding और border उसी width में से अपनी space को लेके बाकि जो space बच रही है वो content area को provide कर ले यहाँ पर मैं वाफिज आँगा और इसको basically यहाँ पर refresh करूँगा तो यह रिवर्ट हो जाएगा और अब मैं सरफ यह box sizing के property यहाँ से remove करके यहाँ पर add कर दूँगा जो के तीनो डिफ्स को add हो जाएगी save करूँगा यहाँ पर आकर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास end result वो आगया है जो के हमें required था मैं यहाँ पर वाफिज आता हूँ और सिर्फ और सिर्फ पेरेंट को थोड़ी सी padding add कर देता हूँ ताकि हम easy उसको check कर सके यहाँ पर मैं से save करूँगा five pixel हर तरफ से मैंने padding दी है और यहाँ पर आकर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि अब यह जो layout है यह exactly same layout जो मुझे box sizing की property जिसको use करते होगे हम इस चीज़ को ensure कर सकते हैं कि एक element की width और height exactly वही रहेगी जो कि हमने उसको assign की है ओके तो यह है CSS में box sizing की property जो कि इस issue को resolve करती है कि जब हम किसी element को HTML element को width और height दें तो padding या bottle देने की वज़ा से उसकी actual width और height change ना होज़े बलकि वही रहे जो कि ह हमने उसको assign की है यह थी आज की video hopefully आपको video किसंदा ही होगी video को like share and comment करें video के related कोई भी question हो तो please उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दोगा channel को subscribe करना ना बूले इस तरह की और बहुत सी videos आने वाली हैं हम बहुत जल्दी अपने CSS fundamentals को भी complete करेंगे और उसके बाद आपके लि carrier है उसको complete करके इस चीज को सीख लेंगे कि हम HTML plus CSS plus JavaScript को use करते हुए एक professional website layout किस तरहां बना सकते हैं तो इस चीज को make sure करने के लिए कि आप कोई भी video skip ना करें और जैसे ही हम videos release करें आपको उसका notification मिलता रहे channel को subscribe करें और bell icon को press करते हैं मैं आप से मिलूँगा नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लाँ आफिस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हूँ Aysan Mehmoud and welcome to Zions Last video में हमने box sizing की property को study किया था और उसके तो हमने box model की जो width का issue होता है कि padding और border add करने से element की width और height increase हो जाती है उस issue को resolve किया था बहुत ही important concept को start करने वाली है CSS selectors specificity Basically इस topic को cover करने के बाद आप efficiency के साथ यह चीज़ calculate कर सकेंगे कि दो अगर CSS के rules लगाए हैं तो दोनों को क्या weight assign हो रहा है यह दो से तीन terms हैं जो interchange बोली जाती है CSS selectors specificity बोला जाता है CSS selectors weight बोला जाता है CSS selectors importance बोला जाता है और CSS selectors power बोला जाता है मैं इस lecture में ज्यादा तर weight का word use करूँगा कि इस CSS selector को क्या weight assign हो रहा है यह चीज़ मैं आपको इस वीडियो में properly explain करूँगा और इस वीडियो को complete करने के बाद आप बहुत ही असानी के साथ किसी भी CSS selector का जो weight है उसको calculate कर सकेंगे और confidence के साथ बता सकेंगे कि कौन सा CSS selector apply होगा इस element पर चलते हैं वीडियो की तरफ मैं यहां पर Chrome browser को open कर लूँगा और लास्ट वीडियो में हम यहां तर cover कर चुके हैं साथ ही मैं code editor भी open कर लूँगा और इस वीडियो में मैंने आपके लिए एक sheet create की है जो के हमारा reference sheet के तोर पर काम आई ही यह sheet आप इन दोनों URL में से किसी भी एक URL से access कर सकते हैं यह मैंने एक short URL बनाया हुआ CSS-SWS जो के stand करता है Selectors Weight Sheet यहां पर जो चीज़ें मैंने mention की है वो different CSS Selectors के weight mention की है इस sheet में अभी वाफिज हौँगा और जो चीज़ें हम आज की वीडियो में cover करेंगे वो है CSS Selectors Order यह इदर Selectors की जगा CSS Properties Order कि किस order में हम properties add करते हैं वो matter करता है matters उसके बाद इस चीज़ को explain करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि inline CSS versus internal CSS versus external CSS इन तीनों में से कौन सी CSS को ज्यादा importance मिलती है और कौन सी CSS दूसरी CSS को overwrite कर सकती है फिर हम study करेंगे one by one कि किस CSS selector को क्या wait assign होता है wait wait for different CSS selectors यह study करेंगे और lastly मैं आपको examples show करवाऊंगा जिसके तुरू हमने जो भी study किया होगा उसको properly cover करेंगे यह चीज़ें हम आज की वीडियो में cover करेंगे स्टार्ट करते हैं CSS selector slash properties order matters जैसे के यह चीज़ नाम से ही जाहिर हो रहा है कि जब हम CSS के कोई property लगाते है तो उसका order of occurrence matter करता है यहां पर मैं style.css को open कर लेता हूँ और यहां तक हमने last cover किया था यहां से अब मैं इसे remove कर दूँगा save करूँगा और यहां पर आके इसका code भी यहां से remove कर दूँगा यहां पर सिर्फ एक h1 एड़ करूँगा और उसमें zions एड़ करके save करूँगा यहां पर आके refresh करूँगा तो यह हमारे पास by default आरा है वाफिज आज़ोंगा code editor में और यहां पर मैं एक simple rule एड़ करूँगा tag name को use करते होगे h1 और मैं इसका color assign कर दूँगा red save करूँगा यहां पर आके refresh करूँगा तो इसका color change होगा अब मैं same rule को copy करूँगा और नीचे paste कर दूँगा और यहां पर इसका color change करके green कर दूँगा यहां पर जैसे के मैंने लिखा हुआ है कि CSS की properties जिस order में लिखी जाती है वो matter करता है क्योंकि CSS पहले इस rule को read करेगा और इसकी CSS जो apply करनी है styling गो apply करेगा और बाद में इस rule को read करेगा और इसमें जो style rule define है उनको apply करेगा क्योंकि यह selector बिलकुल same है और यह चीज matter करती है जो selector है उसका same होना उसके weight का main जो चीज़ है यहां पर वो weight है और यह चीज़ मैं आपको अब भी explain in depth में करूँगा कि हम weight कैसे calculate करते है उसका weight अगर equal हो दोनों selector's का तो बाद में आने वाले selector में जो property define की होती है वो apply हो जाती है अब यह असान अलफाज में क्योंकि यह selector और यह selector बिलकुल same है इस वज़ा से बाद में जो मैंने color की value define की है वो पहले वाली color की value को override करतेगी मैं save करता हूँ यहां पर आके refresh करता हूँ तो यह चीज़ यहां पर proof होगी इसी के साथ हमारा यह जो point है यह covered हो गया done next अब हम continue करेंगे inline CSS versus internal CSS versus external CSS के इन तीनों में क्या relation है और कौन सी CSS हम लिखी हो तो वो दूसरी CSS को override कर देती है और इनका order किस तरह matter करता है इस point को explain करने के लिए मैं यहां पर html की file में आऊंगा और h1 tag पे style का attribute दोंगा ताकि मैं inline CSS add कर सकूँ यहां पर मैं इसका font size control करूँगा और उसे set कर दोंगा 100 pixel save और यहां पर refresh करूँगा तो यहां पर आप देख सकते हैं apply हो गया क्योंकि अभी इसका और कोई भी rule इसके साथ conflict नहीं कर रहा अब मैं यहां पर internal CSS add करूँगा जो के मैं इस custom CSS के बाद एक tag add करूँगा style और इसमें मैं इस h1 tag को select करूँगा using tag selector मैंने h1 लिखा और parenthesis start किये और यहां पर basically मैंने इसका font size लिखा 200 pixel अब आपको क्या लगता है कि कौन सी जो CSS rule है वो apply होगा यह inline वाला या internal CSS rule यहां पर आकर refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि inline CSS rule apply हुआ है क्योंकि जो inline CSS rule होता है इसकी importance बाकी तमान rule से ज्यादा होती है mean जो मैंने यहां पर define किया है वो internal CSS और external CSS दोनों से ज्यादा importance रगता है मैं अगर external CSS की file में आके यहां पर इस rule में font size define करता हूँ 300 pixel के अभी भी inline CSS का rule ही apply हो रहा है इससे यह define हो गया यहां पर मैं comment add कर दूँगा कि inline CSS ज्यादा importance रगती है greater than internal CSS and external CSS यह define हो गया next अप continue करते हैं यह देखते हैं कि internal CSS ज्यादा matter करती है यह external CSS ज्यादा matter करती है उसके लिए मैं सबसे पहले इसको यहां से remove कर दूँगा क्योंकि यह चीज़ हमने पहले से cover कर लिया है यह हमारा extendर है कि don't use inline CSS और यहां पर आपने उसका reason भी देख लिया को इस point के बाद explain करूँगा यहां पर मैं add कर देखा हूँ special case to override inline CSS using internal और external CSS यह मैं आपको इसके बाद explain करूँगा मैं यहां पर वाफिज आ जाता हूँ और यहां से मैंने inline CSS अभी के लिए remove कर दी यहां पर आके मैं refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि अभी internal CSS का rule यहां पर apply हुआ है और क्योंके basically font size 200 pixel इस तरह मैं check नहीं कर सकता तो मैं यहां पर right click करूँगा और inspect करके यहां से आपको confirm करवा दूँगा कि यहां पर 200 pixel apply हुआ है ना कि 300 pixel और ताके हम visually easily इसको check कर सके मैं वाफिज आजूँगा color पे मैं यहां पर भी color set कर दूँगा ताके मैं easily check कर सको और यहां पर currently green apply है तो मैं यहां पर purple color apply कर दूँगा save करूँगा और यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि purple color apply हो गया और क्यूंके मैंने यहां से font size हटा दिया है तो यह वाला font size apply हो गया 300 pixel मैं इसको remove कर दूँगा और यह rule भी remove कर दूँगा यहां के सिर्फ एक rule है यहां पर h1 का जो के color green set करने की कोशिश कर रहा है और यहां पर एक rule है h1 का जो के color को purple set कर सेव करता हूँ refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि purple color set हो रहा है लेकिन यह basically इस वज़ा से नहीं है कि internal CSS external CSS पर ज्यादा important है नहीं यहां पर हमारा यह पहला rule apply कर रहा है कि order matters क्योंकि यह internal CSS external CSS की file के बाद मैंने लिखी है इस वज़ा से यह basically end चो result आ रहा है वो यह आ रहा है कि पहले यह rule study होता है apply होता है उसके बाद यह study होता है apply होता है और इस वज़ा से इसकी property assign हो रही है अगर मैं इसको यहां से cut करके उपर लिख दूँगा यहां पर यहां पर मैं लिख देता हूँ custom external CSS और यहां पर मैं लिख देता हूँ custom internal CSS यहां पर paste करता हूँ अब क्योंकि internal CSS पहले आ रही है और बाद में external CSS आ रही है इन दोनों की importance सेम ही है इन में जो importance matter करती है वो selector के weight पर depend करती है जो कि हमें अभी next study करेंगे मैं यहां पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि green हो चुका है यहां पर color mean सिर्फ और सिर्फ inline CSS है जो internal और external से ज्यादा importance रखती है internal और external CSS आपस में कोई importance नहीं रखते हैं उनकी importance equal है उनका order matter करता है और उनके selectors का weight matter करता है कि selector का weight क्या है और उनका order क्या है पहले internal CSS है यहां पहले external CSS है इसी के साथ हमारा यह point भी cover हो गया यहां पर मैं done लिख दूँगा next अब मैं आपको एक special case बताऊंगा जिसको use करते होवे मैं inline CSS को override कर सकता हूँ using internal यह external CSS basically CSS में हमारे पास एक important का keyword होता है यहां पर मैं लिख देता हूँ इसके आगे यहां पर लिख देता हूँ यह explanation mark और important यह special case है कि यह मैं जहां पर add करूंगा उस CSS को highest importance मिल जाएगी कुछ matter नहीं करेगा इस जब मैं यह keyword लिख दूँगा CSS किसी भी CSS के rule में चाहे वो inline हो चाहे वो internal हो चाहे वो external हो फिर यह चीज़ totally ignore हो जाएगी कि उसका weight क्या selector का weight विल्कुल matter नहीं करेगा और यह चीज़ हम अभी थोड़ी देर में study करेंगे यहां पर मैं inline CSS को वाफिज add करता हूँ style के साथ और मैं color पर ही काम करता हूँ अभी के लिए मैं इसका color यहां पर set कर देता हूँ orange और आपने guess कर लिया होगा कि अभी orange apply होगा क्योंकि यह importance रखता है internal और external दोनों टाइप की CSS पे inline की importance ज्यादा होती है मैं save करूँगा यहां पर आके refresh करूँगा तो यहां पर orange हो गया है लेकिन हम इसको override कर सकते हैं using important keyword यह basically जो भी value लिखनी होती है property की वो value लिखते है उसके बास space देखे explanation mark और important यह देखें auto complete view में जाना उसके click करूँगा तो यह CSS का special case है मैं इसको save करूँगा refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि वो override हो गया ओके यह basically important का keyword विल्कुल भी recommend नहीं किया जाता यह बहुत bad practice है और हम throughout the course इसको पूरी तरह avoid करने की कोशिश करेंगे कि हम अपनी पूरी CSS में कहीं पे भी important का keyword यूज़ ना करें यह सिरफ और सिरफ हम use करते हैं जब हम third party CSS packages को use कर रहे हो और उन्होंने कोई CSS add कर दी हो जो हम किसी selector के weight की बिना पर change नहीं कर सकते क्योंकि उन्होंने वो inline CSS के through add की हुई थी तो फिर हम important के keyword से उसको override करते हैं सिरफ वो एक valid use case है जब हम खुद अपनी CSS अपने web page के लिए लिए लिख रहे हो तो हम important का keyword विल्कुल use नहीं करते दो standard यहां पर define होगे एक inline CSS use नहीं करनी दूसरा important का keyword use नहीं करना और hopefully आपने guess कर लिया होगा मैं सिर्फ यहां पर दिखाने के लिए आपको कि अगर मैं refresh करता हूँ अभी inline CSS apply होई है अगर मैं यहां पर important का keyword लगा दूँगा तो यह apply हो जाएगी ओके लेकिन यह हम use नह write कर सकते हैं जब हम यह लगाएंगे तो फिर और कोई चीज matter नहीं करेगी कि CSS selector यह जो selector है इसका weight क्या है यह inline है यह all fine है कुछ matter नहीं करेगा एक मैं आपको यहां पर बहुत ही ज्यादा खराब use case बता देता हूँ कि अगर मैं inline CSS पे यहां पर important लगा दूँगा तो अ अब यह CSS किसी भी तरह override नहीं कर सकते हैं किसी और CSS rule को use करते होगे यह अब CSS override नहीं हो सकेगी हम को javascript के थूर CSS को remove करना पड़ेगा और फिर हम कुछ और CSS इसको लगा सकेंगे color की मैं save करता हूँ refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि अब यह मैंने यहां पर important लगाया इस वज़ा से inline CSS की importance पहले ही ज्यादा थी फिर उस पे important का tag भी लग गया keyword भी लग गया अब इसकी importance सबसे ज्यादा हो गई है इस वज़ा से यह चीज़ जो है काफी ज्यादा bad practice में आती है मैं इसको remove कर दूँगा save करूँगा और यहां से भी save remove कर दूँगा और अभी के लिए internal CSS supply होगी refresh और यहां पर आप देख सकते हैं कि external CSS supply होई है क्योंकि order भी matter करता है मैंने internal CSS कह रही है था लेकिन क्योंकि external CSS बाद में आ रही है इस वज़ा से internal CSS अगर इसके बाद लिखी होती जो कि normal use case होता है तो फिर internal CSS ही apply होनी थी यहां पर यहां पर यहां पर मैं done ल of different CSS selector, यह most important thing है आज की वीडियो में मैं यहां पर index.html में आ जाँगा और इस चीज़ को यहां से remove करता होगा क्योंकि जैसे हमने यह rule पहले ही define कि हुआ है कि हम अपने पूरे course में सिर्फ external CSS को ही use करेंगे, ना inline CSS use करेंगे, ना ही internal CSS use करेंगे, लेकिन अगर कोई specific use case होगा तब, mostly हम सिर्फ external CSS ही use करेंगे, मैं इसको save कर दूँगा यहां पर और यहां पर refresh करूँगा, तो यह default पर अब properly set होगे, अब हम continue करेंगे इस sheet से, और यह चीज़ हमने already cover कर दी, कि हमारी inline CSS को highest weight है, कि उसको सबसे ज्यादा importance बिलती है, important के keyword के बाद, next अब हम यहां से start करेंगे tag name, id, class और attribute, इन तीन को अब हम study करेंगे, उसके बाद हम यह बाकी जो तीन से चाल रहे गए हैं, उनको study करेंगे, सबसे पहले यहां पर मैंने लिखा हुआ है कि जो tag name के साथ हम selector बनाते हैं, उसको जो weight assign होता है, वो one weight, one का unit assign होता है, एक weight assign होता है, अगर मैं id का कोई selector बनाता हूँ किसी element के लिए, तो उसको 100 weight assign होता है, अगर class का selector बनाता हूं तो उसको 10 weight assign होता है अगर attribute का कोई selector बनाता हूं तो उसको 10 weight assign होता है और उसके बाद जो बाकी है वो हम बाद में अभी study करेंगे यहां पर आके मेरे पास यह है H1 selector मैं इसको एक ID देढ़ूंगा H1 की H1 ID उसके बाद मैं इसको एक class दे दूँगा, h1 class, उसे बाद मैं इसको एक attribute दे दूँगा, zions, custom, और इसकी value मैं set कर दूँगा, h1 attribute, ओके, यह मैंने चीज़ें यहां पर define कर दी, save करूँगा, और यहां पर आ जूँगा, css की file, सबसे पहले मैं id से start करूँगा, वो क्योंकि यहां पर mention है, tag name हम already देख सकती हैं कि tag name कैसे काम करता है, simple, tag name लिखा और css apply कर दी, next, यहां पर मैं id selector से start करूँगा, h1 id, और इसको मैं color दे दूँगा, red, save करूँगा, और यहां पर आप मैं weights mention करता जाँगा, आपकी असानी क और इसको जो weight assign हो रहा है, वो है 100 का, बहुत ही simple यह rule है, weight से css apply होती है, अगर कोई दो rule का weight same होगा, तो जो बाद में rule लिखा जाएगा, वो css apply होगी, और अगर दो rules का weight match नहीं करता, जैसे यह use case है, तो जिस css rule का weight ज्यादा होगा, इस चीसे matter नहीं करता कि वो पहले ल लेकिन जिसका weight से ज्यादा होगा, वो css supply हो जाएगी, यहाँ पर इस css selector का weight 100 है, और इस css selector का weight 1 है, यहाँ पर tag name लिखा है, यहाँ पर ID लिखा है, अगर मैं यहाँ पर tag name plus ID कर दूँगा, तो इसका weight क्या हो जाएगा, 100 ID का लगेगा, प्लस 1 इस tag name का लगेगा, तो total weight इसको assign होगा, 101 होगा, अभी के लिए सिंपल ID से continue करते हैं, तो इसका weight ज्यादा है, तो इसका css rule apply होगा, इसमें अब order matter नहीं करता है, इसमें पहले weight matter करता है, जब weight same हो जाए, दोनों selectors का, तब order matter करता है, यहाँ पर आकर refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह होगा है, और वो order वाली बात मैं फिर बता देता हूँ, यहाँ पर मैं same rule apply करता हूँ, और इसको मैं purple करतेता हूँ, क्योंकि अब weight दोनों को 100 मिल रहा है, और यहाँ पर purple है, यह बाद में आ रहा है, तो अब यह apply होगा, save, refresh, तो यह apply होगा, lastly वो जो मैंने, यहाँ पर compound selector बनाया था, h1 मैंने add कर दिया, तो इसमें id का 100 weight मिला, और plus 1 मुझे मिला tag name का weight, जो कि यहाँ पर मैंने define किया हुआ है, आपकी असानी के लिए tag name को 1 मिलता है, तो इसको total weight 101 मिल गया, अब यह वाला दूल apply होगा, save, refresh, तो आपके सामने है, next अब हम continue करेंगे, class के सा dot h1 class, और इसको मैं basically color assign कर दूँगा, यहाँ से मैं कोई एक color choose कर रूँगा, मैंने यहाँ से aqua color choose कर लिया, save करूँगा, और सबसे पहले मैं यहाँ पर weight लिख दूँगा, यहाँ से आप देख सकते हैं कि id को जो weight assign, sorry, class को जो weight assign होता है, वो है 10, यहाँ पर मैंने लिखती ह कि जो इसे weight assign हो रहा है, वो है 10, तो hopefully आपने guess कर लिया होगा कि अभी इस पूरे rules में सबसे ज्यादा weight किसका है, वो इस rule का है, 101, तो यह rule ही अभी apply होगा, यहाँ पर refresh करूँगा, अभी भी वो ही rule apply हो रहा है, मैं यहाँ से basically इसको comment कर दूँगा, ताकि मैं class का जो rule है उस explain कर सकूँगा ना यह, तो मैं अभी के लिए ID के जो rules है, उनको comment out कर रहा है, यहाँ पर यहाँ पर comment यहाँ पर बंद हो रहा है, इस वज़ा से यह error आ रहा है, मैं यहाँ पर space add कर दूँगा, ताकि यह simple collectors manage है, और यहाँ पर जाकर comment बंद हो, इसको भी comment कर दूँगा, और यहाँ पर space add कर दूँगा, sorry, यहाँ पर space add कर दूँगा, save करूँगा, और अब इसको weight assign हो रहा है, one, और class वाले selector को weight assign हो रहा है, ten, save करके यहाँ पर refresh करूँगा, तो अब आप देख सकते हैं, class वाला selector add हो रहा है, एक दफ़ा class के साथ भी मैं दूसरा tag name को add करके दिख basically आपका एक small test है, मैं यहाँ पर color add कर देता हूँ, color यहाँ पर basically मैं brown add कर देता हूँ, यह small आपका test है, यहाँ पर वीडियो को post करके यहाँ पर लिख के दिखाएं कि इसका total weight कितना हो जाएगा, hopefully आपने इसे try की आओगा, यहाँ पर basically class का जो weight assign इसे हो रहा है, वो 10 है, और tag name का 1 assign हो रहा है, plus 1 equal to 11, तो इसका weight अब क्योंकि ज्यादा हो गया है, अगर मैं इसको उपर भी shift कर देता हूँ, तो उससे फरक नहीं परेगा, क्योंकि इसका weight ज्यादा है, तो इस वज़ा से, मैं यहाँ पर आकर refresh अप करूंगा, तो यह दूल apply होगा, अगर मैं इसके साथ एक ID को add कर देता हूँ, यहाँ पर मैं एक ID add कर देता हूँ, जो हमारे पास है ID, तो अब इसका total weight कितना हो जाएगा, जी बिलकुल, 10 जो हमारा weight है, वो है class का, और plus 100, equal to 110, total जो इसको weight assign हो गय और 10 weight assign हो रहा है class का, दोनों को हम sum up कर देंगे, वो इस selector का total weight हो जाएगा, अब अगर मैं इस वाले selector को uncomment भी कर देता हूँ, यहाँ से, और इसे basically space को दोबारा add कर देता हूँ, ताकि वो correct हो जाए, save करूंगा, refresh करूंगा, तो आप देख सकते हैं कि यह assign हो रहा है, क्य comment आउट कर दूँगा, और इन्हें भी comment आउट कर दूँगा, यहाँ पर refresh करूंगा, और अभी जो हमारा rule सरफ apply हो रहा है, यह यह जारा weight वाला rule, next continue करेंगे, मारे पास है attribute selector, यहाँ पर मैं add कर दूँगा, simple attribute selector कैसे होता है, यहाँ पर आपके पास दो से तीन तरीक है, आप सिरफ और सिरफ attribute का नाम लिखते है, custom, और यहाँ से basically मैं h1 को खतम कर दूँगा, ताकि इसका जो weight है वो 10 के equal हो जाए, यहाँ से इसे remove कर दूँगा, और इसे भी remove कर दूँगा, यहाँ पर मैंने इसे color कह दिया, कि color जो है, वो red हो जाए, safe, यहाँ पर इसे थोड़ा change कर देते हैं, ताकि यह बाकियों के साथ conflict ना करें, okay, refresh, और अब आप देख सकते हैं कि यह assign हुआ है, और यहाँ पर सोरी मैं weight लिखना बोल गया, weight, क्योंकि इसका weight भी 10 है, इसका weight भी 10 है, और इसका weight भी 10 है, और यह क्योंकि बाद में आ रहा है, order matters, दोनों का weight equal था, इस इस वज़ा से यह assign हो गया, अगर मैं इसको उपर move कर दूँगा, यहाँ पर इससे पहले, तो आप दोनों का weight से मैं class वाला rule बाद में apply हुआ है, उसका weight उतना ही है, जितना attribute वाले का weight है, तो इस वज़ा से अब यह class वाला rule apply होगा, refresh और यहाँ पर आप देख सकते हैं, य सारा काम हम कर सकते हैं, यहाँ पर एच वन attribute लिख दूँगा, तो end result सेम ही रहेगा, क्योंकि अभी भी इसका weight सेम ही है, refresh, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि attribute वाला apply होगा, next रब हम study करेंगे, pseudo class selector, pseudo element selector, और combinator selector, और lastly हम study करेंगे, wild card selector, यहाँ पर basically इससे मैं remove कर से, और यह automatically add होड़ा, यहाँ पर मैं से totally remove कर दूँगा, continue करते हैं pseudo class selector से, मैं यहाँ पर वाफिज आओंगा, और hopefully आपको याद होगा कि pseudo class selector में हमने काफी pseudo class selector study किये थे, जिसमें hover आ जाता है, focus और इस तरह और भी बहुत से, basically अभी जो मैं use करूंगा, क्योंकि इसको जो weight assign हो रहा है, वो है 10 का, और आपको clearly show करवाने के लिए, यहाँ पर जो मैं pseudo class selector use करूंगा, वो है first child, यह pseudo class selector मैं use करूंगा, मैं यहाँ पर HTML में आऊँगा, और यहाँ पर सबसे पहले एक div introduce करूंगा, और उसमें दो P tag introduce करूंगा, दोनों को एक class assign करूंगा, P, पर भी मैं zions website url, मैंने यह एक add कर दिया, https zions.com slash my, यह मैंने add कर दिया, मैं copy paste कर देता हूं, इसे save करूंगा, यहाँ पर आके refresh करता हूं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह show हो रहा है, वाफिज आ जूँगा CSS में, क्योंकि यह मैंने यहीं पर छोड़ती थी, इस व tag name से select नहीं किया करेंगे, यह ओपर मैंने basically सिर्फ और सिर्फ आपको explain करने के लिए इसका wait इसलिए select किया है, यहाँ पर मैं div1 इसको class दे देता हूं, और वाफिज आके यहाँ पर इसे dot div1 कह देता हूं, और उसमें मैं descendant selector यूज करते होए, p को के साथ start करूंगा, और य यह basically हमारा filter down the line था लेकिन यह अभी आगया क्योंकि मझे first child को select करना था, तो उसके लिए मुझे यह setup चाहिए था, अभी मैं continue करूंगा first child selector से, उसके बाद मैं आपको यह भी explain करूंगा कि यह किस तरह काम कर रहा है, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर dot p class यह add करता हूं, class और इस पे color assign करता हूं, यहाँ पर red और यहाँ पर मैंने भी कुछ assign ने किया, save करता हूं, यहाँ पर रिफ्रेज्च करता हूं तो आप देख सक्ते हैं color assign होगा, लेकिन यहाँ पर वाफिच आकर एक color को green करता हूं, और यहाँ पर आप देख सिकते हैं, यह tag name है, यह class है लेकि क्योंकि यह parent का है यह इस selector का नहीं है यहां पर main जो हम चीज select कर रहें वो paragraph tag है ना के div tag तो इस वज़ा से यह count नहीं होता यह जो div है यह count नहीं होते div के बाद जो भी लिखा होता है जो final selector होता है वो count होता है वो मैं आपको भी बता देता हूँ कैसे count save करूँगा refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि उसका color green हो गया next अब हम study करेंगे यहां से हमारे यह attribute selector तक complete हो गया next अब हम study करेंगे pseudo class pseudo element और combinator selector और हम start करेंगे combinator selector से मैं इसको यहां से भी उपर shift कर देता हूँ ताकि यह easy हो अब हम combinator selector को पहले study करेंगे save और इसे मैं यहां पर मुफ़र देता हूँ और html में आ जोका combinator selector को study करने के लिए मुझे यहां पर basically parent-child relation के साथ html content चाहिए मैं यहां पर emit को यूज करते होवे थोड़ा सा html content लिखूँगा और मैं इन्छाला next आने वाली वीडियो में आपको emit को भी properly explain करना हूँगा जो हमारे पास short hand way है वो है dot जो भी class लिखने हैं और div one और उसके बाद इसमें child ले अड़ करना है तो greater than symbol और मैं paragraph tag अड़ करना चाहता हूँ जिनको मैं class assign करना चाहता हूँ तो उसके लिए dot class के लिए p class ये मैंने class का नाम अड़ करना था और मैंने ये तीन element अड़ करने है तो मैं multiply by कर दूँगा तीन और ये मेरी auto completion खतम होगी है यहां पर show नहीं कर रहा मैं enter करूँगा तो खुछ भी नहीं होगा तो auto completion को वाफिस लाने के लिए मैं option plus escape दुबाऊंगा तो ये आप देख सकते हैं कि option और यहां पर ये मुझे दिखा भी रहा है कि जो end result होगा वो किस तरह का होगा मुझे यहीं चाहिए मैं enter करूँगा और यहां पर ये मेरे पास end result आ गया मैं इन सब में content आड़ कर दूँगा simple zions website और उसका link आड़ कर दूँगा https colon colon slash zions.com slash bio और इसको basically मैं दो दफ़ा paste करके दोनों को remove कर दूँगा save करूँगा यहां पर आके refresh करूँगा यह हमारे पास आ गया अब यहां पर मैं सबसे पहले descendants selector को use करके इसको style कर दोगा जो के होगा dot div one यही मैंने class assign किया यहां पर j और space p और मैंने अभी सिर्फ यहां पर tag name यूज किया और मैं इसको color कर देता हूँ red save किया यहां पर refresh किया यह हो गया अब इसका weight किस तरह calculate हो रहा है basically यह जो class है यह calculate नहीं होती क्योंकि यह parent selector है इस child के selector में पहला graph हम select करें तो उसमें add up नहीं होता main जो चीज add होती है वो यह descendant selector जो space के साथ descendant selector है वो add होता है और वो क्या है वो एक combinator selector है उसका weight क्या है 10 mean कि जो सबसे पहली चीज यहां पर आगी weight में weight equal to 10 वो किसका आ रहा है यह descendant selector का आ रहा है space का और यहां पर मैं basically clear करने के लिए असान अन्फास में यहां पर direct child selector लगा दिका हूँ तो यह जो 10 लिखा है मैंने यह इस direct child selector का जो combinator selector जो भी यहां पर यूज किया उसका लिख रहा हूँ ना कि मैं यह जो पहला parent div है क्योंकि यह parent div को हम select नहीं कर दे हम parent div के थूँ इस p tag को select कर दे इस वज़ा से जो selector start होता है वो यहां से start होता है सबसे पहले child selector आ गया जो कि एक combinator selector है जिसको कि weight can assign होता है और उसके बाद 11 यह हो गया अब मैं कौन सा ऐसा selector लिख सकता हूँ जिसका weight exactly 11 होगा हमारे पास दो से तीन cases है एक तो हम इसी को repeat कर ले दूसरा हमने यह देखा था कि जब मैं class के साथ इसको लिखते हैं tag name को तो तब भी उसका weight 10 होता है और तीसरा हमारे पास जब हम attribute के साथ इस tag name को लिखते हैं तो उसका weight भी 11 होता है मैं यहाँ पर तीनो cases को show करवा देता हूँ जल्दी से मैं इसको copy paste करता हूँ और इसके साथ यहाँ पर मैं इसको remove करके t.t class यह case मैं show करवा देता हूँ और यहाँ पर फाइनल जो case है उसको भी मैं show करवा देता हूँ attribute वाला उसके लिए मुझे इसको कोई attribute देना पड़ेगा तीनों को यहाँ पर मैं attribute देता हूँ zions custom यह मैंने attribute दे दिया यहाँ पर आके मैंने attribute दे दिया zions custom और color मैंने change कर दिया green और यहाँ पर औरेंज और यहाँ पर फर्फल save किया और यह सोरी यहाँ पर डॉट नहीं आएगा वह class selector save किया और अब basically इसका weight भी 11 है इसका weight कैसे 11 है यह child selector जो के combinator selector है दस उसका weight है एक tag name का है उसके बाद यह exactly same है सिर्फ और सिर्फ मैंने दुबारा लिख दिया यह show करवाने के लिए कि यह बाद में आ रहा है तो इस वज़ा से यह apply होगा उसके बाद अब इसका weight भी बिल्कुल वही है मैं अभी के लिए यहाँ से P को हटा देता हूँ अब इनका weight जो है वो 10 हो गया अभी के लिए इनका weight 10 हो गया ताकि मैं उपर से नीचे show करवा सका और यह क्यूंके इसका weight 11 है यहाँ पर मैंने green का है तो अब यह green में हो जाएगी एक चीज़ next continue करते है यहाँ पर मैं पी लगाऊंगा एक weight इसको tag name को मिला दस उसको मिला टोटल इसका 11 हो गया यह एकवल हो गया अब यह अपलाई हो जाएगा और इंज हो गया अब मैं इसदर अगर पी आड़ कर देता हूँ एक उसको मिला दस attributes लेक्टर को मिला टोटल 11 हो गया अब यह अपलाई हो जाएगा इस तरह यह काम चल रहा है और इसी तरह मैं चाहूँ तो इसको और complex कर सकता हूँ कि मैं इसको duplicate करके कफ़ा और paste करता हूँ और save करता हूँ और यहाँ पर class भी add कर देता हूँ तो अब इसका total weight कितना हो गया है दस इसको मिल रहा है एक tag name को मिल रहा है और 10 ही फिर class को भी मिल रहा है तो मतलब 10 प्लस 1 प्लस 10 equal to 21 यह 21 weight हो गया इसलिए अब green apply होगा और यहाँ पर basically मैं इसको green की जगा कुछ और कर देता हूँ उपर वाले को मैं उससे aqua color दे देता हूँ safe यहाँ पर नीचे वाले को एकवा देते हैं ताके हमने यह color देख सके इसको मैंने एकवा दिया यहाँ पर safe और यहाँ पर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं क्योंकि उसका weight जयादा था वो apply हो गया तो यह combinator selector हमारा complete हो गया next हम जाते हैं pseudo class selector पे hopefully आपने से guess कर लिया होगा मैं यहाँ से इसको basically सारे को comment out कर लूँगा इनको सबसे पहले uncomment करूँगा ताके मैं एक साथ ही सबको comment कर सकूँ यहाँ तक मैंने uncomment किया और इन सबको एक साथ comment कर दिया save refresh और यह by default में आ लिए अब मैं सिरफ और सिरफ dot div 1 red और यहाँ पर basically मैं क्योंकि pseudo class selector को पिखाना चारा हूँ तो मैं use करूँगा colon first child sorry not first save किया refresh करूँगा तो no doubt ही हो गया लेकिन इसको properly show करवाने के लिए इसका weight कितना होगा है यहाँ से हम calculate कर लेंगे मैं weight वाली line को copy करूँगा यहाँ पर paste करूँगा इसे remove करूँगा comment करूँगा तो total weight combinator selector का 10 आ गया p tag का 1 आ गया और pseudo selector का यहाँ से देख लेंगे कि उसको भी 10 ही होता है mean case का total weight है वो 21 आ रहा है refresh करूँगा यह इसका total weight है तो अगर मैं एक और selector बना देता हूँ जिसका total weight 21 हो जो कि मैं बना सकता हूँ simple p एक weight होगा इसको class name में sign कर दिया total 11 हो गया और 7 ही मैंने attribute भी assign कर दिया total 21 हो गया यह इसको मैंने color दे दिया green okay save करूँगा refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि override हो गया अगर मैं इसको उपर कर दूँगा यहां पर paste कर दूँगा यहां पे और इसका यहां पे यह copy करके दिख दूँगा तो आप दोनों का क्योंकि weight same है तो यह वाला apply होगा refresh तो आप देख सकते हैं कि पहले पे वो apply हो रहा है क्योंकि दोनों का weight same था और यह बाद में लिखा गया है इस वज़ा से lastly pseudo element selector basically यह बिल्कुल सेम काम करता है जैसे tag name क्योंकि यह before after marker यह special elements है इस वज़ा से इनको एक weight assign होता है यहां पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं h1 को select करता हूँ और उसके before में यहां पर content add कर देता हूँ यहां पर edit by css यह मैं ने लिख दिया और इसको मैंने basically color assign कर दिया है aqua का save करूँगा refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं क्योंकि यह completely separate है इसका कोई तालुक नहीं है basically tag की properties के साथ जो tag को properties है वो before को apply नहीं होती वो before जो है वो अपनी properties यहां से css की लेके चलता है तो इस वजा से उसको जो purity assign होती है जो weight assign होता है वो one का है यहां से मैंने copy किया और यहां पर paste कर दिया यह इसको one का weight assign हो रहा है आप यह कह सकते हैं कि इसको one इसका भी मिल रहा है लेकिन before यही मैं समझाने के उचिश कर रहा हूं कि before यह separate element है ओके यह h1 का separate element introduce हो गया तो यह एक new html element की तरह काम कर रहा है इस वजा से इसका overall weight one है यह h1 consider नहीं होलगा उस पर हम वो element लगा रहें इस लिए लास्टली हम यह study कर लेते हैं wild card इसकी जो purity हो यह सबसे कम है zero पर मैं इसको अगर end भी लिख दूँगा यहां पर सबसे end पर wild card color black मैं reset करने कोशिश करता हूं तो यह किसी पर apply नहीं होगा क्योंकि सबका मैंने color जो है किसी ना किसी selector से दिया हुए जिसका weight zero से ज्यादा है क्योंकि minimum जो h1 tag name का भी जो weight है वो one है जो कि zero से ज्यादा होता है इस वजह से यह apply नहीं हुआ भी तक किसी पे लेकिन अगर मैं यहां पर black की जगह यहां पर पुछोड कर देता हूं बेसिकली purple कर देता हूं और यहां पर एक और एच्टू इंटर्ड्यूस करवा देता हूं जायांस अड्रेस लेक्टेते हैं यहां पर लेक्से और https colon colon zions.com slash address यह मैंने इसका address का URL दे दिया यहां पर save करूंगा इस वजह से यह जो wild card था वो अप्लाई होगा इसी के साथ हमारा यह वाला part भी done हो गया हमने weights को properly study किया हर एक weight यहां पर जो मैंने लिखा हुआ है उसको in depth detail में study किया calculate करके एक एक हो और साथ में हमने examples भी काफी ज्यादा examples की हैं जिससे के hopefully आपको clear हो गया होगा कि कौन सा weight कब apply होता है weight को calculate कैसे करना है और भी क्या क्या चीज़े हैं जो के matter हो सकी है और प्लीज एक चीज़ को याद रखिएगा कि important का keyword मैं किसी के साथ भी लगा दूँ तो फरक नहीं पड़ता कि बाकी जो selectors है उनकी specificity उनका weight क्या है फिर जहां पर important लगा होगा उसको कह लें कि आप इसको weight अगर mean कि आपने एक बात जो रह गई वो यह है कि before ये क्योंकि actual ये वाले elements नहीं थे यहां पर HTML में कोई element नहीं था ये CSS के true add हुआ है इस वजह से ये जो wildcard selector है इनको select नहीं करता wildcard pseudo elements को select नहीं करता और बाकी आप देख सकते हैं कि हाद ये को इसने overnight कर दिया इसलिए important को हम कहीं पर reuse नही नहीं करेंगे until unless कि हम किसी third party package के साथ काम कर रहे हैं और उन्होंने सही तरह CSS को add नहीं किया इस वजह से हमें important keyword शाइद यूज़ करना पर चाहिए refresh करूंगा और यहां पर यह set हो चुका है यह थी आज की वीडियो इस वीडियो में हमने बहुत ही important CSS का concept study गिया जिसमें कि हमने detail में देखा कि कौन से CSS के selector को क्या weight assign होता है और हमने proper understanding की कि कौन सा CSS का rule at the end apply होता है HTML elements टे वीडियो के related कोई भी question हो तो please उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा otherwise comment section में बताएं कि आपको कौन सा concept पहले से आता था और कौन सा concept आपने इस वीडियो में से सिखा वीडियो पसंद आई हो तो comment section में thanks लिखें वीडियो को like share and comment करें चैनल को subscribe करें मैं आप से मिलूँगा next video में तब तक के लिए Allah आपिस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum मैं हूँ Aysan Mehmoud and welcome to Zymos आज की वीडियो मैं आपको mint के मतलिक बताऊंगा जो के vs code में एक extension है by default available होती है जिसको use करते हुए आप अपना html का code बहुत ही जल्दी और असानी के साथ लिख सकते हैं चलते हैं वीडियो पी तरफ मैं यहां पर vs code को open कर लोंगा और यहां पर मैंने और एक folder open किया हो गया और मैं इस extension के मतलिक बात कर रहा हूँ यह basically extension एक है जो vs code में by default enable होती है यहां पर मैं index.html create कर लोंगा और यहां पर basic html को add कर लोंगा यहां पर basically यह जो shortcut हम अभी तक use करते हैं यह itself emit का shortcut है और आप यहां से इस चीज को verify कर सकते हैं यह लिखा हुआ है emit abbreviation और इसका जो skeleton यह add करता है वो यह वाला है enter करता हूँ और आप देख सकते हैं कि यह skeleton यहां पर add हो चुका है अब हमारे पास emit में काफी ज्यादा shortcuts available है जैसे कि एक बहुत ही basic shortcut है जिसमें हम tag का जो भी tag हमने लिखना होता है उसका नाम लिखते हैं और enter करते हैं enter करने से पहले basically यह auto complete में आप next देख सकते हैं कि इसका end result क्या होगा यह बता रहा है कि इसका end result होगा एक div का tag मैं start करूँगा और cursor को center में place करते हूँगा और div का tag end करते हूँगा enter करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यही end result है अब अगर आप चाहते हैं कि एक div का tag आप start करें जिसमें कि आप कोई class add कर सकें तो उसका तरीका का रहा है एक तो आप कोई भी जलूरी नहीं कि सिर्फ div का tag कोई भी tag add करना जाते हैं तो आप उस tag का नाम लिखें और फिर dot लगा के जैसे हम CSS में करते हैं dot for class और अब जो भी class का नाम आप लगाना चाहते हैं जैसे के class 1 और hopefully आपने इससे guess कर लिया होगा कि यहाँ पर एक तो इसका auto complete आ रहा है जो end result आएगा और क्यूंकि मैंने यहाँ पर class 1 लिखा है तो इसका मतलब है कि मैं एक दफ़ा old dot लगा के class 2 भी add कर सेका हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह दो classes add करेगा मैं इससे पर click करूंगा यह enter करूंगा तो यह end result आगा है उसके अलावा अगर मैं body के tag अंदर सिर्फ और सिर्फ dot class लिखूंगा तो यह by default div के tag को create करेगा यह इसका default है यह basically कुछ defined tag है जो कि body के tag के अंदर यह by default div के tag को create करता है अगर मैं सिर्फ और सिर्फ कोई और tag define ना करणूं सिर्फ dot लगाके class का नाम लिख दूँ यहां फिर hash लगाके id लिख दूँ जैसे हम CSS में लिखते हैं basically dot उसके लिए होता है class के लिए hash id के लिए और आपको पता है कि यह जो brackets होती है यह attribute के लिए होती है और enter करूंगा तो आप देख सकते हैं कि इसने मुझे end result प्रवाइट कर दिया यहां पर मैं कुछ use cases रिफाइन कर देता हूँ जो हम next cover करेंगे हमने अभी तक देखा कि tags कैसे create कर सकते हैं उसके बाद उसमें class कैसे add कर सकते हैं और फिर id कैसे add कर सकते हैं लास्टली attributes को कैसे add कर सकते हैं यहां पर मैं आपको input एक tag create करके दिखाता हूँ मैंने लिखा input और यह सारे image के abbreviations हैं यहां पर मैं किसी के ओपर भी आता हूँ तो आप देख सकते हैं कि image यहां पर end result क्या देगा लेकिन मैं server server यहां पर यही add करता हूँ और उसके बाद यह predefined है कि अगर मैं यहां पर predefined colon B पी आता हूँ तो यह मुझे एक button create करके देगा लेकिन यह मैं खुद भी बना सकता हूँ क्योंकि यह type का attribute है button उसकी value है तो मैंने जैसे अभी बताया attribute के लिए brackets आएगी type और उसकी value जो है वो button यह हो गया और उसके बाद यहां पर मैं पहले देख लेता हूँ sorry इसको एंटल नहीं था मैंने करना लेकिन कोई नहीं यहां पर B में उसने value भी आड़ की हुई है तो उसके लिए मैं इसको remote करूँगा और यहां पर पहले मैं input B को यहां पर create कर लूँगा था कि मैं देख सकूँ और आप मैं input इसको मैं customly create करके दिखाऊंगा मैंने input लिखा और brackets के साथ type equal to button और एक और मैंने जैसे कि मैंने class add करते वक्त मैंने क्या किया था div.class1 उसके बाद एक और class चाहिए थे bracket start होगी और उसमें मैं लिख दूँगा value और equal to this और यहां पर क्योंकि autocomplete खतम हो गया तो autocomplete को फिर से enable करने के लिए यह visible करने के लिए मैं end पे आ जोँगा यहां कहीं पे भी बीच में रहके बेहता रहके आप end पे आ जाएं और option plus escape यह मैंने दबाया तो यह मुझे बता रहा है कि ओके यह command मुझे पता है यह emit की command है तो आप इसको utilize कर सकते हैं मैंने click किया है और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह end result बिल्कुल सेम है जो कि predefined emit template के साथ हमें मिलना था next अब मैं आपको continue करके दिखाता हूँ कि आप इसमें childs कैसे create कर सकते हैं कि parent हमने यह तो देख लिया कि एक div कैसे बनती है यह इस तरह बनगी लेकिन इसके अंदर child मैं चाहता हूँ कि एक div बने और उसके अंदर एक h1 बन जाए तो उसका तरीका कर यह कि आप जो भी parent का tag है अगर उसको कोई class देनी है तो class दे लें अगर उसको कोई id देनी है तो वो दे लें कोई attribute देना है तो वो assign कर लें आपने attribute सारा कुछ कर लिया करूंगा तो यह end result आएगा और आपने उसमें child देना है तो div के अंदर भी by default अगर dot लगा के mean के मैं अगर कोई html tag specified नहीं करूंगा तो by default यह div को ही consider करेगा मैं class लगाता हूँ enter करूंगा तो आप देख सकते हैं by default इसने div का tag बनाया यह हर एक case में by default div नहीं बनाएगा जैसे कि मैं आपको बता रहता हूँ यहाँ पर अगर मैं ul बनाके अब जैसे कि html में standard है कि जब ul बनती है उसमें child li होना चाहिए तो अगर मैं यहाँ पर child selector लगा के dot कुछ भी random class दे रहता हूँ एंटर करूंगा तो इसने li बनाया div नहीं बनाया तो यह इसको basically इतना पता है कि किस html tag के अंदर कौन सा child हो सकता है अगर कोई भी child किसी html tag में जैसे कि यहाँ पर अगर मैं form करता हूँ उसमें child बनाने की कोशिश करता हूँ something तो यह div बनाएगा क्योंकि form के अंदर कुछ भी आ सकता है उसमें input भी आ सकता है उसमें text area select तो इसको नहीं पता अब आपको क्या चाहिए तो अगर आपको कोई specific चीज़ आए तो आप form child form greater than symbol और फिर tag का नाम लिखेंगे कि मुझे text area चाहिए sorry text area चाहिए और उस पे मुझे कोई id चाहिए या नहीं चाहिए और इस तरह एंटर करेंगे तो आपको यह basically वो complete add कर देगा और यह जो column और row है यह basically emit ने by default उसका standard है कि यह जो attributes है यह चाहिए add करने चाहिए एक test area पे उसने add कर दी इसको मैं यहाँ से close करता हूँ और यहाँ भी हमने देखा कि यह child कैसे add करता है greater than simple से लेकिन ज्यादा तर हमें सिरफ और सिरफ one child नहीं चाहिए होता जैसे कि अब मैं चाहता हूँ कि div का एक tag हो और उसमें 3 से 4 let's force 3 paragraph tag हो तो सबसे पहले मैं greater than simple add करूँँगा child element pass करने के लिए p tag add कर दूँगा कि मैंने p का tag read कराना है और अब क्यूंके मुझे 3 p के tag चाहिए तो मैं multiply कर दूँगा इसको 3 के साथ और मेरा auto complete कतम हो गया है option plus escape और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि end result वही है जो मुझे चाहिए अब एक और use case यहाँ पर मैं multiply के symbol भी add कर देता हूँ add multiple child और जलूरी दी है कि सिर्फ child हो यहाँ पर मैं by default dot div लगा के उसको भी multiply कर सकता हूँ चाहर के साथ और फिर auto complete enable करूँगा तो यह by default div से भी बना देगा तो यहाँ पर multiple nodes कह देते हैं child नहीं है इसको मैं format कर देता हूँ और next जो हम study करेंगे वो है कि आप किसी tag में text कैसे add कर सकते हैं कि मैं चाहता हूँ कि मैं paragraph tag ना हूँ जिसके अंदर text हो let's pause zions की उसका नाम हो तो उसका तरीका कार यह है सबसे पहले मैंने paragraph tag नाना है तो p मैंने लिख दिया कुछ id assign करनी है तो dot के साथ हो जाएगी कोई id assign करनी है तो hash के साथ हो जाएगी कोई class assign करनी है तो dot के साथ हो जाएगी कोई attribute assign करना है तो brackets के साथ हो जाएगा और अगर ज्यादा यह elements आई है तो multiply कर दिया लेकिन अगर इसमें आपने text add करना है तो उसके लिए curly brackets use करनी है और यहाँ पर जो भी tags आप इसके अंदर add करना चाते हैं वो add कर दें यह हो गया और यहाँ पर enter करूँगा तो आप देख सकते हैं कि end result same है मैंने एक main tag के अंदर एक sub tag add करना है तो वो मैंने यह greater than symbol के साथ करना है mean के p tag के अंदर मुझे div tag चाहिए तो मैंने p tag को लिखना और फिर greater than symbol और फिर div tag इस तरह add होगा और मुझे अगर p tag के अंदर text चाहिए तो मैं p tag और curly brackets लगाऊँगा और जो भी मुझे text चाहिए let's close as some मैं हो चाहिए और enter करूँगा तो यहाँ पर वो as a text value add हो जाएगा यह हमने cover कर लिया add text value ओके इसके लिए यह symbol है और इसके लिए यह symbol है attribute के लिए हमारे पास यह symbol है ideal के लिए हमारे पास hash की symbol है class के लिए dot की symbol है tag के लिए symbol tag name है ओके यह होगा next अब हम study करेंगे कि हम structure को जड़ा complex कैसे बना सकते हैं अभी तक हमने यह देख लिया कि मैं div कैसे बना सकता हूँ उस div के अंदर मैं को div कैसे बना सकता हूँ उस sub div को मैं multiply करके तीन के साथ तीन sub div कैसे बना सकता हूँ और जो sub divs हैं उनको मैं class कैसे को assign कर सकता हूँ यह सारा कुछ हमने देख लिया और यह देखें यहां पर यह सारा कुछ हमने देख लिया यहां तक हो गया एक केस आपके पास यह होगा कि आप चाहते हैं कि आपके पास कोई variable हो कि आपने यह तीन divs add कर दी है जिसका मैं use case आपको बता देता हूँ यहां पर मैंने यह div write की इसको मैं कह देता हूँ class देता हूँ products की और इसको अब मैं subclass देता हूँ इसको इस तरह select करता हूँ product यह एक generic class देना चाहता हूँ उसके बाद मैं एक subclass भी देना चाहता हूँ जो के product 1, 2, 3 इस तरह का structure मैं चाहता हूँ तो ये Amit के साथ किस तरह हम achieve करेंगे है बहुत simple है dot क्योंकि by default ये div पे जाएगा तो मैं products लिखूँँगा मुझे 3 sub child चाहिए तो greater than symbol और इसमें मैं सिधा dot से start करूँगा क्योंकि by default ये div लेगा तो dot product ये वो class आगी जो मुझे default चाहिए थी और फिर dot product लेकिन इस अब second class के साथ मुझे 1,2,3 चाहिए तो हमारे पास Amit के अंदर एक special variable है जिसका नाम है dollar symbol ये dollar symbol मैंने यहाँ पे लगा दिये ये basically कहले के इसका loop का variable होगा जो जिस time इस पे loop और obviously क्योंकि मैंने loop कहा दिया मतलब मुझे इसको multiply करना परेगा किसी भी number जितने दफ़ा मैं इस चीज को इस element को create करना जाता हूँ मैं यहाँ पर 3 कह देता हूँ और यहाँ पर option plus escape दुमाँगा enter करूँगा तो आप देख सकते हैं कि मैंने पास end result same आ गए अगर मैं यहाँ पर result reverse order में चारा होता कि यहाँ पर पहले 3 आए फिर 2 आए और फिर 1 आए तो यह भी achievable है simple same हम करेंगे पहले products उसके बाद greater than symbol dot product और मैं अभी के लिए यह product की class remove कर रहा हूँ ताकि मैं सिर्फ उससर्फ main पर focus कर सको यहाँ पर product और dollar symbol loop के variable के लिए multiply करना है तीन दफ़ा ताकि तीन create हो जाए और मुझे क्योंकि यह यहाँ पर reverse order में चाहिए था इस तरह तो उसके लिए जो हमारे पास तरीका है emit के अंदर वो है कि dollar symbol के बाद आप add की symbol लगाए और reverse order में करने के लिए आप negative minus की symbol या iPhone की symbol add कर दें और end पर आके मैं यहाँ पर escape दबा के autocomplete को मैंने खतम की है और option escape दबा के autocomplete को re-enable की है एंटर करूंगा तो आप देख सकते हैं के end result वो ही है जो के मुझे चाहिए 3, 2, 1, save करता हूँ यह उसके लावा अगर आप इस जो गिंती है इसको किसी special number से start करना चाहते हैं जैसे कि मैं चाहता हूँ कि 7, 8, 9 और 10 यह मेरे पास end result आए तो यह भी achievable है यहाँ पर dot और अभी के लिए मैं इन classes को भी small कर दूँँगा ताके मैं असानी से काम कर सको हूँ यहाँ पर मैंने p कह दिया okay ps उपर और नीचे मैंने यहाँ पर ps कह दिया greater than symbol dot p dollar symbol variable के count के लिए add symbol यह basically कोई condition apply करने के लिए कोई special logic apply करने के लिए last time हमने यहाँ पर negative का sign add किया था तो उसने reverse order में counting को start किया था अगर मैं किसी specific digit से start करना चाहता हूँ तो मैं सिर्फ और सिर्फ उस digit को यहाँ पर mention कर दूँगा कि इस digit से start करो और multiply by जितने भी element मुझे चाहिए क्योंकि मुझे 7 से लेके 10 तक element चाहिए तो मैं 4 element total 7, 1, 2, 3, 4 यह हुआ option plus escape enable करने के लिए amid की autocomplete को enter करूंगा तो आप देख सकते हैं can result same यह हमने study कर लिया कि हम यह content कैसे add कर सकते हैं और numbering कैसे add कर सकते हैं और यह number सिर्फ और सिर्फ और आगे move on करने से पहले यह सिर्फ और सिर्फ क्लास के साथ भी चलता है यह कहीं पर भी काम करेगा जैसे कि मैं इसको एक complex example दिखा देता हूँ ps और यहाँ पर मैं इसे कर देता हूँ हाइफन सम्थिंग और उसके साथ मैं dollar symbol लगा देता हूँ कि यहाँ पर इसको लगा देना उसके बात child greater than symbol dot p यहाँ पर मैं फिर यही dollar symbol लगा देता हूँ और इसको multiply कर देता हूँ तीन के साथ और इसमें मैं content add कर देता हूँ जिसमें के मैं कह रहाँ के zions link और space देके मैंने यहाँ पर भी फिर dollar symbol add कर दी है जो के loop के variable को define कर दी है और यहाँ पर मैं brackets में एक custom attribute भी दे देता हूँ zions index equal to dollar symbol मैं इसको auto complete करता हूँ enter करूँँगा तो आप देख सकते हैं कि यह हर जगा पे एक ही साथ properly काम कर रहा है यह मैं सिर्फ और सिर्फ class में नहीं बलके custom attributes में ाइडी में और content में भी use कर सकता हूँ यहाँ पर मैं इसको अब remove कर दूँगा और यहाँ से यह हमारा complete हो गया यहाँ पर dollar symbol मैंने add कर दी और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ numbers in reverse order उसके लिए add negative and numbers from specific digit उसके लिए specific digit यहाँ पर हम लिख देंगे nine left से ओके next अब मैं continue करूंगा हमने tag name class यह चीजें काफी अभी तक study कर ली है लेकिन complex structure को अभी इतना नहीं देखा मैं चाहता हूँ कि मेरे पास एक div हो ओके उसके अंदर paragraph टैग हो मैं यह करो और उसके बाद इस paragraph टैग के साथ मेरे पास h2 हो तो यह कैसे अचीव होगा यह basically बहुत ही simple है यहाँ पर मैं आता हूँ div उसमे child symbol मैंने add की greater than symbol के साथ p और क्यूंकि इसके sublink add करना है तो hopefully आपको याद होगा कि css में जो sublink selector था वो था plus और यहाँ पर h2 एंटर करूंगा और आप देख सकते हैं का end result same तो जो plus symbol है वो sublink add करने के लिए use होती है next इसको और complex मैं आते हैं यहाँ पर मैं इसको add कर देता हूँ add siblings ओके और plus symbol और मैं आप इसको और complex मैं आता हूँ वो इस तरहां से के यसे मैं यहाँ से remove कर देता हूँ और मैं चाहता हूँ पहले div add हो उसमें p tag add हो और उस p tag के अंदर span tag add हो जिस span tag को मैं class दूँ span 1 की यहाँ s1 की काम को छोटा रखने के लिए और एक custom attribute add कर दूँ zions और एहसन यह मैंने यहाँ पर add कर दिया यहाँ पर मैं custom attribute add कर दूँ यहाँ पर मैं title का attribute add कर देता हूँ main div ओके और उसके बाद यहाँ पर मैं साथ में इक और div add कर दूँ जिसमें मैं h2 add कर दूँ ओके और इस h2 में basically मैं content add कर दूँ zions website link और इसके साथ ही मैं एक anchor tag add कर दूँ जो के जिसका link हो https colon colon zions.com slash by यह इसका link हो और इसका text हो zions अब यह थोड़ा सा complex structure है इसको किस तरह अचीव करेंगे emit के साथ काफी simple है title से start करते हैं क्योंकि by default इसने div को लेना है तो मैं directly title attributes से start करूँगा title equal to main com space div उसके बाद अब मैंने next में आना है तो मैं यह add करूँगा child symbol जो greater than symbol है paragraph tag चाहिए मुझे और directly फिर उसके अंदर आ जाना है तो मैं paragraph tag के अंदर आ गया और यहां पर मुझे span चाहिए तो मैं यहां पर span add कर देता हूँ लेकिन वहां पर basically मुझे class भी चाहिए dot s1 में ने add कर दिया custom attribute चाहिए उसका वो add कर दिया उसकी value एसन होनी चाहिए वो मैंने add कर दी थी उसके बाद next अब basically मुझे यहां पर div p tag के साथ चाहिए अगर मैं यहां पर plus add करूंगा मैं आपको करके दिखा देता हूँ कि यहां पर अगर plus add करके बाकी पहले complete कर लेता हूँ div चाहिए था यह plus मतलब sublink selector जो sublink को add करने के लिए सिर्व और सिर्व मैं refer कर रहा हूँ कि यह CSS में sublink selector था लेकिन यहां पर sublink add करने के लिए तो next मुझे div चाहिए तो मैं यहां पर div लिखूँगा क्योंकि उसके साथ कोई class या कुछ भी नहीं तो इसमें जासे मुझे tag name लिखना परेगा अब उसमें मुझे एक h2 चाहिए वो मैंने child symbol के साथ greater than symbol के साथ h2 add कर दिया और उसमें मुझे text चाहिए यह वाला मैं copy करके यहां पर text add कर लेता हूँ इसके साथ और अब h2 के साथ मुझे sibling चाहिए a तो मैं plus add करके a sorry यहां पर नहीं यहां पर a add कर लेता हूँ और उसमें मुझे attribute चाहिए hr e app जिसकी value यह वनी चाहिए मैं इसको copy कर लेता हूँ value को और attribute add कर लेता हूँ hr e app और इसको escape कर आके यहां पर यह एड कर देता हूँ और उसमें मुझे text चाहिए जाया हूँ यहां पर यह कर दिया अब enter करने से पहले आप सिरफ और सिरफ option plus escape दबा के end पे लाइन के end पे आके option plus escape दबा है तो यह आपको यह structure दिखा रहा है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह पहली बाद ठीक है p tag ठीक है span tag तक ठीक है लेकिन बाद में यह काम खराब है क्योंकि बाद में इसने क्या किया है कि जो div tag था वो span के साथ add कर दी है और यही चीज़ मैं आपको बता रहा था क्योंकि आपने जो plus add किया वो span के element के साथ है लेकिन मैं चाहता हूँ क्योंकि यह जो plus है यह p के साथ हो मैं यह नहीं कर सकता कि मैं इसको यहां से उठाओ और यहां पर move करता हूँ यह काम नहीं करेगा मैं यहां पर कड़के निखा लेता हूँ structure जो है वो पूरा ही खराब हो गया क्योंकि अब जो span है वो यहां पर आ गया ए टैग के अंदर जो के बिल्कुल ही गल्ट structure है मैं इसको रिवर्ट करूँगा control जी अब मैं क्या चाहता हूँ क्योंकि यह plus मैंने इस P के साथ engage करवाना है तो मैं चाहता हूँ कि यह सारा हिस्सा एक block बन जाए और यह बाकी जो सारा हिस्सा है यह दूसरे block की तरह consider हो ताकि यह दोनों block एक दूसरे के sublink मानने जाए उसके लिए जो emitter ने हमें shortcut दिया है उसके लिए जो emitter ने हमें option दिया है वो है parentheses का mean के मैं यहां से select करूँगा जो element P से start हुई बात और जहां तक के P के childs खतम हो जाते हैं उन सब को मैं wrap कर दूँगा parentheses में और उसके बात यह basically block मानना जाएगा और plus लगाने का मतलब है कि यह जो next sibling आ रहा है यह इस block का sibling है इस block में जो भी काम हो रहा है वो valid है और इस सब को भी मैं अब चाहूं तो मैं इसको block में wrap करूँ या ना करूँ दोनों cases में okay है क्योंकि मुझे इसके बाद कोई और div के साथ sibling नहीं था चाहिए मैं यहाँ पर end पे आके option plus escape दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो end result है वो बिलकुल same है जो के मुझे ओपर चाहिए लेकिन मैं यहाँ पर good practice follow करते हुए emit के shortcut को फिर reenable करूँगा option plus escape और enter करूँगा तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो end result आया वो बिलकुल same है जो के मुझे ओपर चाहिए था यहाँ पर मैं इसको add कर दूँगा कि हमने क्या study किया lab logic in block और इसको हम क्या सकते है create block to add siblings at higher level जो के हमारा use case था उसके लिए हम parenthesis यूज करते हैं इसके बाद हमारे पास एक use case रह गया है हमें अभी तक यह पता है कि हमने downward कैसे move करना है मेन के यहाँ पर div लगा के अगर मैंने इसके अंदर एक child insert करना है तो वो हमारे पास option है कि child symbol जो direct child selector CSS में है जिसकी symbol है greater than symbol उसको यूज करते होए मैं एक step downward move कर सकता हूँ और मैं यहाँ पर कुछ भी जो भी tag insert करना चाहता हूँ वो काम कर लेगा लेकिन यह कैसे हो सकता है कि मैं एक div create करूँ और h2 create करूँ यह इसमें भी एक div create करूँ उसमें h2 create करूँ और अब मैं एक step upward move करूँ में के यहाँ पर है तो मैं बाहिर आके यहाँ पर मेरा करसर आजे यह मैं कैसे achieve कर सकता हूँ और फिर इसके साथ मैं यहाँ पर एक और div create करके उसमें h3 create करूँ no doubt हम इसे इस group tagging के साथ achieve कर सकते हैं लेकिन हमारे पास एक और option भी है तो मैं इस structure को अब दूसरी तरह करके आपको दिखाँगा यहाँ पर मैं से close करूँगा और मैं शुरू से start करूँगा सबसे पहले title का attribute आ जाएगा और उसकी जो value आ जाएगी main div आ जाएगी उसके बाद मैंने मुझे उसमें paragraph tag चाहिए उसमें मुझे span cut element चाहिए और उसकी जो class है वो है s1 और उसमें attribute लगा वह zions का जिसकी के value है s1 अब क्यूंके मैंने एक step upward move करना है तो उसका emit में तरीका है exponent symbol जो के आप insert कर सकते है shift plus 6 यह press करेंगे तो यह exponent symbol यहाँ पर insert हो जाएगी मैं यहाँ पर इसको zoom in कर लेता हूँ और इसे close कर लेता हूँ ताकि आप यह symbol easily देख सके यह exponent symbol यहाँ पर add कर लेता हूँ मैं zoom out कर लेता हूँ ताकि हमारा code हमें easily नज़र आए और उसे भी d enable कर लेता हूँ side bar को जो side bar मैं enable और disable कर रहा हूँ उसकी shortcut की है command plus d अभी मैं यहाँ पर continue करता हूँ मैंने यहाँ पर यह symbol यूज की है अभी मैं continue करता हूँ मैंने यहाँ पर यह symbol यूज की है exponent की तो इसे क्या होगा है कि यह एक step upward move हुआ है और p tag के साथ आके cursor को इसने छोड़ दी है यहाँ पर अगर मैं option plus escape दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि जो end result है वो कुछ इस तरह का है अब यहाँ पर magic क्योंकि एक div चाहिए p tag के साथ तो मैं यहाँ पर div लिखूँगा तो आप देख सकते हैं कि जो div insert हो रही है वो p tag के साथ insert हो रही है अगर मैं यहाँ से सिर्फ और सिर्फ यह hit आ देता हूँ और plus का symbol लगाता हूँ और यहाँ पर re-enable करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि जो div है वो span के साथ insert हो रही है मैंने यहाँ पर plus की जगा exponent की symbol लगाई कि एक step upward move करो और फिर मैंने इसको call किया re-enable किया तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास same result आ रहा है जो कि हमने पहले parenthesis को use करते होगे achieve किया था अब मैंने इसके अंदर एक h2 मुझे चाहिए तो मैं greater than symbol h2 और उसमें मुझे text यह चाहिए मैं curly brackets यूज़ करते होगे उसका जो text है वो add कर दूँगा और अब खुर मुझे इसके sublink में चाहिए एक anchor tag तो मैं plus की symbol add करूँगा a और उसका मुझे attribute चाहिए href जिसकी value यह होनी चाहिए मैं attribute add करूँगा href equal to this और lastly मुझे उसमें text चाहिए जाया है वो मैं curly brackets के साथ add कर दूआ यह हो गया अब इसको option plus escape दबाके दी enable करता हूँ तो आप देखते हैं कि end result हमारा बिल्कुल same है जैसे कि हमने ओपर achieve किया है यहाँ पर मैं इसको select करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो end result है वो बिल्कुल same है यहाँ पर basically मैंने एसन नहीं था add किया तो वो यहाँ पर add नहीं हुआ यह मैं यहाँ पर एसन add कर देता हूँ वो मैं वहाँ पर बूल गया और अब आप देख सकते हैं कि यह exactly same है और यहाँ पर मैं add कर देता हूँ move one step up उसके लिए हमारे पास symbol है exponent की यह हमारे पास कुछ shortcuts है emit के इसके अलावा भी हमारे पास emit के काफी और shortcuts है जो के आप command प्लस shift प्लस p दबा कर यहाँ पर यह आपके पास command palette open हो गया है इसका एक और तरीका open करने का यह है कि आप यहाँ पर view पे क्लिक करें और यहाँ पर यह command palette लिखा हुआ है यह आप यह इसका shortcut लिखा हुआ है इसके क्लिक करें यह फिर वही same चीज ओपन होई है और यहाँ पर emit लिखकर सर्च करें A, M, E, T यह सारी commands हमारे पास emits की available हैं मैंने आपको यहाँ पर जो most useful commands हैं वो यहाँ पर detail में show करती है होफुली आप इसको use करते होवे अपने HTML lighting की speed को काफी ज्यादा enhance कर सकते है यह थी आज की वीडियो इस वीडियो में हमने emit को detail में study किया और काफी complex structure को emit के साथ काफी easily बनाया वीडियो को ले टिप कोई भी question हो तो please comment section में उसको mention करें वीडियो को like share and comment करें चैनल को subscribe करें और bell icon को press करतें इस तरह की और बहुत सी वीडियो आने वाली हैं मैं आप से विलूँगा next वीडियो में तब तक के लिए लाँ पिस असलामा अलेकुम मैं है वैसन महमूद and welcome to Zyhons ये एक शोट वीडियो हने वाली है किसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी Gmail में जो Mails हैं उनको किस तहां Organize कर सकते हैं उसके इलावा मैं आपको बताऊंगा कि जो हम लोकली अपना कोई भी काम कर रहे होते हैं आपकी ड्राइव में जो डैटा है वो किस तरह Organize होना चाहिए और फॉल्डर में आपको फॉल्डर और फाइल के नेम स्ट्रक्ट्टर के मतलिक गाइड करूँगा चलते हैं वीडियो की तरह स्टार्ट करने के लिए मैं यहां पर Google Chrome को ओपन कर लूँगा और Gmail पर मॉव करूँगा मैं मेंली आपको Gmail के मतलिक बता रहा होगा लेकिन यह तरीका आप किसी भी email अकाउंट पर अपलाई कर सकते हैं आउट्लोग, mail, yahoo mail यहां किसी भी और iCloud email किसी पर भी यह तरीका अपलाई किया जा सकता है बेसिकली आपका जो भी professional data है वो sort होना चाहिए organized और group हुआ होना चाहिए ताकि आपको अगर कोई चीज सर्च करनी पड़ती है तो आपके लिए वह काम easy हो यहां पर सबसे पहले जो mails important है मैं उनको read कर लूँगा अगर कोई mail important होगी otherwise मैं सबको select करके mark as read कर लूँगा एक काम उसके बाद अब एक category की जो mails है उनस्ब को मैं select कर लूँगा जैसे यह सारी progresses कि teatrisk में से आई हो ही है, जो कि कि सिंपल टूल है, मैं औन सारी emails को select कर लूँगा जो कि यहां से हरे कि lot इस email को select कर लूँगा जो कि इस tool मेंail मैं से मुझे आई है तो मैं उसमें उसे move कर दूँ otherwise मेरे पास option है कि मैं new label create कर दूँ मैं यहां पर search करूँगा जो के app का नाम है मैं अपनी mercy से कोई भी नाम लिख सकता हूँ जैसे के अगर मुझे मेरी company का नाम है Zion's अगर वहां से मुझे mails आती है मैं अपने किसी Zion's के account से इस Gmail पर email send करता हूँ तो मैं उसे organize करने के लिए यहां पर एक नया option ला सकता हूँ Zion's mails और यहां पर जैसे के इसने search किया कि इस नाम का कोई भी label अभी create नहीं हुआ तो इसने मुझे option दे दिया आगे लिखा हुआ है create new मैं enter क्लिक करूँगा यह new model open हो जाएगा जिसमें के new label create मैं कर सकता हूँ और यहां पर मैं basically इसको click करके किसी all label में इसको nest कर सकता हूँ यह आप labels को folders समझ लें कि यह मेरी files हैं और मैं folders बना के अपनी files को organize कर रहा हूँ मैं यहां पर move to पर click करूँगा और क्योंकि मैंने तराक का पहले ही label बनाया हूँ मैं उसमें move कर दोँगा यह तराक की mail सारी वहां पर चलीगी अब मैं next github की mails को select कर दोँगा यहां से जितनी और यहां पर आप simple क्योंकि आप देखने हैं कि start में नाम github लिगा हूँ तो आप search कर सकते हैं यहां पर Github मैंने search किया और इसने मुझे बता दिया कि सर्फ एक ही mail है मैंने move to पर click किया औरreiben get hub पर click कर Bio next मैंने search किया google यहां से जितनी select होए Google की mails मैंने उन सब को यहां से select कर दिया और select करने के बाद मैं इनको move कर दोगा और ये Google Analytics है, ये Simple, ये एक different service है, तो मैं इसके लिए एक अलाइदा label बनाऊगा, और ये Google account, ये भी Google account के रिलेटी दी है, तो मैं इसको भी select कर लोगा, ये basically category खुद बनानी होती, कि अच्छा मैं ये mails इस label में move करना चाहरा हूँ, इस पे कोई hard and fast, कोई दूल नहीं है, कि जो मैं आपको एक rule बता दूँ, जो हर एक पर apply हो, main ये ही rule है, कि आपकी चीज़े और्गनाईज होनी चाहिए, अगर आपके inbox में 1000 याँ, 10,000 email हैं, तो obviously आप वो email find नहीं कर सकेंगे, जिसको कि आप तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं, वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल और almost impossible हो जाएगा, लेकिन अगर आपकी mails organize होंगी, और आपके ट्राक्ट फोर वोल्डर में या GitHub के वोल्डर में सिर्फ 200 email हैं, या 1.500 email हैं, तो आप उसमें से काफी easily search करके अपनी email को find कर सकते हैं, इन सब को मैं आप move करूँगा गूगल में, और गूगल का क्योंकि अब भी label नहीं था बनावा तो यहां पर मैंने Google लिखके search किया, कोई predefined label नहीं आया, मैंने Google पे click किया, इसने कहा कि new label बना लो, और यहां पर मैंने create पे click कर दिया, क्योंकि मैं एक main top level label यहां पे बनाना जाता हूँ, मैंने create किया और यहां पे top level label बन दिया, मैं Google Analytics का भी mainly top level label ही बनाता हूँ, लेकिन यहां पे आपको show करवाने के लिए, कि sub level label किस तरह का बनता है और कैसे show होता है, मैंने इसको select किया और यहां पर basically मैंने search करके, पहले analytics से confirm कर लिया किसे पे एक ही mail है, next, move to पे click किया icon पे और मैंने search किया Google Analytics, यह मैंने search किया, create पे click किया और nest label करके, यहां से मैंने google select कर लिया, कि यह google का sub product है, mainly जैसे मैंने बताया कि मैं mainly सिर्फ top level labels ही बनाता हूँ, लेकिन आप nested भी बना सकते हैं अगर आपको वो ज्यादा convenient लगे तो, मैं create पे click करूँगा, और आप देख सकते हैं कि इसने यहां पर हिदारगी को इस तरह अपडेट कर दिया, नेक्स यहां से मैं यह जायोंस कंपनी से मुझे मेल्स आई हुई हैं, यहां पर मैं जायोंस के नाम की एक label बनाऊंगा और उसमें move कर दोंगा, और इसी तरह मैं अपनी बाकी जो mails हैं उनको भी move कर दोंगा, उनके respective label में, ताके यहां पर जो मेरा inbox है वो clean दे और मुझे अगर कोई new mail आती है तो उसको find करना उसको read करना और उसको manage करना मेरे लिए easy दे, अगर आप इसको rose की basis पे manage रखेंगे अपने at least main जो आपका account है उसको तो आपके लिए यह काम काफी easy देगा और आपका जो inbox है वो भी clean देगा, otherwise जो आपका inbox होगा वो काफी ज्यादा clouded हो जाएगा और आपके लिए कोई भी चीज find करना almost impossible हो जाएगा, यहां पर मैं IP info और इसी तरह मैं बाकी भी जो लेबल्स हैं उनको create कर लूँगा तो यहां पर मैंने अपनी सारी मेल्स को organize कर लिया है और यहां पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास यहां पर कुछ new लेबल्स create हो गया है मेरा जो main account है उसमें मेरे पास more than 50 लेबल्स available है और मे मेरे लिए कोई भी चीज़ find करना काफी easy है मैं सिर्फ और उसके respective level में जाता हूं जैसे कि मैं यहां पर Firebase के level में जाता हूं यहां पर सर्फ एक mail है जो कि काफी ज्यादा easy है मुझे पता है कि Firebase की मुझे अभी तक सर्फ एक email आई है यहां पर दस पनना होती तो मैं यहां पर सिर्फ और सिर्फ सर्फ कर लेता कि मुझे वो मेल दिखाओ जिसमें के welcome का keyword available है और मुझे वो स्पेस्विक emails Firebase के folder में से सर्फ करके बता रहेता और मेरा जो inbox है वो भी clean है मुझे कोई नहीं mail आएगी तो उसको manage करना और उस पे engagement करना मेरे लिए काफी असान होगा यह था त designing का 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 कोई भी काम है आप उसको किस तरह organize करके रख सकते ताकि आपको कोई भी चीज जूनने में असानी रहे local system में अपनी files को organize करने का जो best तरीका है वो यह है कि आप अपने windows explorer में आजें या finder में आजें और drives से categorize करना start करें और folder और file तक काम को finalize कर दें मैंने ले पास क्योंकि यहां पर से दो ही partitions हैं तो मैंने एक को macOS इसमें के mac के related softwares etc वो सारा कुछ है और दूसरा personal जो के मेरी personal driver मैं इसको open करूंगा और इस पर बाकिया आप देख सकते हैं कि यहां पर जो मैं software's download करता हूं वो इस directory में है और यह तरीका बाकी सब के भी apply कर सकते हैं यहां पर मैं code work को open करूंगा और यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने हर एक category जिन पर मैं काम करता हूं मैंने उनके respective folder बनाए हूए अगर मैं कोई alpine.js पे काम करूं तो वो परजेक्ट इस alpine.js परजेक्स में जाता है अगर मैं कोई angular परजेक्ट पे काम करूं तो वो अपने respective folder में जाता है अगर मैं कोई irony का परजेक्ट, flutter का, type script का, cypress का कोई भी project में करता हूं तो वो respective folder में जाता है अब next मैं अगर यहां से किसी एक फॉल्डर में जाता हूं जैसे के लारावल पॉर्जेक्स में जाता हूं तो इसमें आगे फॉर्दर कैटेगरियराइस परस्नल जायों और अधर बेसिकली यह कंपनी डिलेटिट पर्जेक्स परस्नल अगर मैं कोई चीज सीक रहा काटेगरी में उसको शिफ्ट कर देता हूं यहां पर जब क्लाइंट्स का कौई काम आता जाएगा अगर मैं किसी कंपनी एबी सी पे काम करता हूं तो उसका यहां पर मैं मेन एक फॉल्डर बना दूँगा के कंपनी एबी सी और उस कंपनी के जो पर्जेक्स होंगे मैं उस तो वो यहां पर one by one show हो रहा है इस तरहां अपने काम को organize करने से मुझे ये benefit है कि अगर मुझे कोई भी प्रजेक्ट चाहिए जैसे कि मुझे अगर ironic का ट्रिजलिंग का प्रजेक्ट चाहिए तो मुझे मैं simple अपने code work में होगा यहां से मैं ironic लिक के search करूँगा और ironic के प experiment कर रहा हूं और zions company में जो zions company के projects है अब मुझे पता है कि जो प्रजेक्ट है जो ironic का प्रजेक्ट है मैं सीधा इसमें आ जाँगा और यहां पर आगे मेरे पास फुर्दर चार प्रजेक्ट हैं और यहां पर सामने है तो मैंने सिर्फ और सिर्फ तीन steps में अपना जो exact folder अपना जो exact project था वहां तक पहुंके हैं और मुझे नहीं है कि यह प्रजेक्ट पता नहीं एंगलर में पढ़ा है और कितने लेवल डी पर आगा है मुझे exactly पता है कि यह परजेक्ट कहां पर पर आगा है और इसी तरह बाकी सारे projects भी है क्योंकि अगर कोई react native के related project है तो मैं फोल्डर होगा कोई type script का होगा तो वह इस फोल्डर में होगा react का इस फोल्डर में होगा इस तरहां categorize और अगर आप यह designing work पे implement करना चाहें तो मैं designing work में आता हूँ यहां पर मैंने दो category main की हुई है personal और zions work यहां से मैं personal के folder में अगर आता हूँ तो यहां पर आगे मैंने further तीन folder बना है जो illustrator में मैं काम करता हूँ Photoshop में और जो मैंने assets यूज़ है यहां से अगर मैं Photoshop में आता हूँ तो आगे further up project wise category है कि zions के project पे, zions community के project पे, learn zions के project पे इसी तरह और इसी तरह अगर मैं zions के folder में आता हूँ तो यहां पर basically मुझे exactly अपने काम को इस तरह categorize करके रखने का benefit यह होता है कि आपके काम में मसले कम से कम आते हैं और आप उसको easily organize कर लेते हैं और accessibility increase होती है तो यह था तरीका अपने local system पे अपने projects को, अपने काम को organize करने का next अब मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने folder का और file का नाम किस तरह रखें ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा benefit हो मैं यहाँ पर फिर से finder को open कर लूँगा और personal drive में आ जाओंगा यहाँ पर basically जो structure मैं recommend करता हूँ folder naming के लिए वो यह है कि अगर आपने numbering add करनी है सिर्फ sort order को increase करने के लिए तो आप start में 0 1 basically अगर आप सिर्फ 1 लिखेंगे तो जब 11 आएगा तो 1 के बाद 11 पहले आएगा 2 से पहले तो अगर आपने numbering add करनी है sort order को control करने के लिए तो आप simply 01 से start करें और अगर आपको लगता है कि आपके folder 99 से ज्यादा होंगे तो फिर obviously आप 001 से start करें लेकिन मैं अगर personally कभी numbering के through sort order को control करना भी लगो तो मैं सिर्फ 01 क्योंकि मुझे पता है कि मैंने maximum एक folder में ज्यादा से ज्यादा 30 से 40 या 20 folder maximum add करने होते हैं यह add हो गया उसके बाद अपने folder या file के नाम में space enter ना करें यह आपको future में issue create कर सकता है basically आप इसको terminal में open करेंगे तब issue हो सकता है या फिर जब आप git में आपको इसकी वज़ा से issues आ सकते हैं तो कभी भी अपने folder या file के नाम में space use ना करें बलकि जहां पे आपको space use करनी हो वहां पे hyphen use करें या hyphen use करें या underscore use करें underscore most secure है लेकिन आप hyphen भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन flutter का जो project होता है उसमें आप basically hyphen यूज़ नहीं कर सकते हैं इसलिए यहां तो आप starting से अपनी convention बना लें कि मैंने underscore use करना है ताकि आपको एक चीज़ की आदत हो जाए और आप उसी में continue करें otherwise मैं normally hyphen यूज़ करता हूँ उसके बाद अब अपने folder के नाम में या folder और फाइल दोनों के नामों में एक तो हमने space यूज़ नहीं करनी दूसरा हमने कोई भी capital letter यूज़ नहीं करना हम lower class letters को use करेंगे जैसे कि मैं यहां पर लिख देता हूँ word projects यह मैंने लिख दिया और मैंने जहां जहां पर space आनी थी वहां वहां पर hyphen यूज़ किया hyphen और underscore यह दो कहलें के हमारे लिए allowed symbols हैं इनके अलावा हमने और कोई symbols भी अपने जो folder या file के नाम में यूज़ नहीं करनी हमने slash की symbol यूज़ नहीं करनी हमने कोई भी dot इस तरह की कोई symbol को यूज़ नहीं करना और lastly कोशिश करें कि आपका जो file और folder का नाम है वो brief होना चाहिए आप उसको बहुत ज्यादा लंबा नाम लिखने की कोशिश ना करें यह ना हो कि आपका जो नाम है वो 10 से 15 words के मुश्चिमिल है कि जिसकी total जो length है वो 100 से 1500 characters होगी है कोशिश करें कि अपना जो file जो folder है उस का नाम आपका maximum 10 character में finalize हो जाए 10 character better है क्योंकि जब आप 3-4 level deep चले जाएंगे और अगर आपका हर एक folder का नाम 30-40 character long होगा तो आपका जो structure है जो हजार की है वो खाफी ज्यादा लंबी हो जाएगी जो कि आपको git पे जब आप code push कर रहे होंगे या changes push कर रहे होंगे तब issue क कर सकता है उसके अलावा भी जब आप कहीं से एक जगा से दूसरी जगा पे usp drive में data copy कर रहे होते हैं तब भी ये issues आ जाते हैं कि अगर आपका जो folder का नाम है काफी ज्यादा बढ़ा हो और यहां file का नाम काफी ज्यादा बढ़ा हो और वो काफी ज्यादा overall जो file path है वो letters यूज नहीं करने कोई special symbol यूज नहीं करनी सिर्फ दो symbols यूज कर सकते हैं हाइफन और अंडर स्कोर ये कर दिया और इसमें अगर मैं कोई file बनाता हूँ मैं यहां पर terminal में इसको open कर लेता हूँ और यहां पर एक file बना लेता हूँ तो file में भी same ही criteria है कि आपने अगर उसको sort order दो उसका control करना है तो 01 numbering के साथ start कर लें हाइफन यूज करें space यूज बिलकुल नहीं करनी small letters यूज करें capital letters यूज नहीं करनी और कोई special symbol यूज करनी सिर्व और सिर्व दो loud symbol है हाइफन और underscore और इस file के नाम को आप 50 character तक maximum लिखें उससे ज्यादा ना लिखें कोशिश करें 20 से 30 factor में आपका file का नाम finalize हो जब आप file कहीं पे share कर रहे हों कहीं पे जैसे कि आपकी अगर कोई image file है तो मैं आपको recommend करूँ होगा कि आप उसमें कुछ ना कुछ keywords add कर लिया करें जैसे कि अगर मैं कोई एक zions company के project पर काम कर रहा हूँ और मैं ट्रिजलिंग क्या logo बना रहा हूं तो मैं जो लोगो का final नाम होगा उसको इस तरह रखना पसंद करूँगा त्रिजलिंग लोगो यह basically उस file की main description होगी सबसे पहले हम file से बात स्टार्ट करेंगे कि यह file किया है यह त्रिजलिंग का logo है अब त्रिजलिंग क्या है SAS एप यह SAS एप है त्रिजलिंग एक SAS एप है और यह किस का project है यह ZIONS का project है यह मैंने जाहिम्स लिख दिया उसके बार इस किस ने काम किया इस पे एसन महमूद में काम किया और उसके लावा एक से दो कीवर्ड आप और एड़ कर सकते हैं जो कि आप चाहते हैं कि कही ना कहीं सर्च रिजर्ट में आज़े जैसे कि अपना यूजर नेम अकसर फाइल में कर देता हूं ये मैं यूजर नेम हैं ये मैं अकसर फाइल में एड़ कर रहा हूं से रहां सिर्व प्रश के लिए और इसका कोई पर पर्स नहीं है अगर आपको रिकॉर्ड रखना है तो आप वी वी टू, वी मीन वर्जन के ये फाइल का कौन सा वर्जन है इस तरह कंट्रोल कर सकते हैं और फाइनली आप फाइल में डेट अड़ कर दें नो डाउट हम फाइल की डेट देख सकते हैं कि क्रिएट अड़ कब होई थी लेकिन अगर आप तें इसको थोड़ा सा एजी रखना हो दोस्तों के लिए तो आप सिंपल बस उसमें डेट हाइफन के थू एड़ कर सकते हैं जैसे के मैं यहाँ पर एक रैंडम डेट एड़ कर देता हूँ 30, 31, 30, 23 तो यह मैंने एक रैंडम इनवालिड डेट यहाँ पर एड़ करती है 35 तो यह मैंने एक यहाँ पर रैंडम इनवालिड डेट एड़ करती है आप एक वैलिड डेट एड़ करेंगे और मैंने सबसे पहले दे फिर मंत और फिर एड़ को एड़ किया ये पैटरन आप फॉलो करें ता एक सिंपल पैटरन बना लें जो भी आपने पैटरन फॉलो करना है फिर उस पे कंसिस्टेंट रहें ताकि आपको एक काम करते करते उसकी आदत हो जाए और आपके लिए फ्यूचर में वो चीज बेनिफिशल साबित हो यहां पर मैंने एक दफ़ा इसको रिपीट कर देता हूँ फाइल नाम सबसे पहले जो फाइल जिस चीज के मतलिक है उसको लिखें फाइल ये उसको थोड़ा सा और अब उसका कहलें के सिकेंटरी एक किसम की हैडरिंग ये किस कमपनी का काम है ये किस ने ये काम किया है उसके लावा एक से दो कीवर्ड जो आप एड़ करना चाहें ये इस फाइल का कौन सा वर्जन है और अगर आप डेट एड़ करना चाहें तो कर लें अदरवाइस इसको आप प्मिट कर सकते हैं क्योंकि हम वह फाइल डिटेल में देख सकते हैं और ये नाम आप देखेंगे कि काफी SEO POV से ETC काफी बहतर है क्योंकि इसमें प्रजेक्ट का मेंशन हो रहा है इसमें कंपनी मेंशन हो रहा है और एक आदा कीवर्ड भी इसमें मेंशन हो रहा है और मुझे ये भी पता चाल रहा है कि ये इस फाइल का कौन सा वर्जन है तो ये थी आज की वीडियो इस वीडियो में आपने इमेल अकाउंट को किस तरह और्गनाईज कर सकते हैं उसके बाद आपने सीखा कि आप अपने लोकल सिस्टम में फाइल और फॉल्डर को किस तरह और्गनाईज कर सकते हैं और लास्टली आपने सीखा कि आप के section में mention करें, मैं उसका जवाब दूगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करें बेल आइकन को press करना ना बूले मैं आपसे मिलोंगा next वीडियो में, तब तक के लिए Allah आफिस Don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हूँ Assam Mehmoud and welcome to Zyons आज की वीडियो में मैं आपको git में branches के concept को explain करूँगा जिसको सीखने के बाद आप git में different branches बना सकेंगे और एक feature का task एक branch में और दूसरी feature का task दूसरी branch में separately कर सकेंगे हमारी एक ही लैपोर रहेगी लेकिन उसमें हम different branches बना के या तो complete different code को different branches में रख सकेंगे या एक code base के different branches बना के different features पे उस पे काम कर सकेंगे चलते हैं वीडियो की तरफ सबसे पहले मैं यहाँ पर Google Chrome को open कर लूँगा और यहाँ पर GitHub लिखकर उसे website को open कर लूँगा GitHub में basically account कैसे बनाते हैं एक लैपो कैसे बनाते हैं और उस लैपो को local जो हमने code base या कोई भी काम हमने किया होता है उसके साथ sync कैसे करते हैं इस पर मैं एक वीडियो पहले ही बना चुका हूँ वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वो चीज़ आप वहां से सीख सकते हैं आज की वीडियो में मैं ये एस्वियूम करूंगा कि आपने और रेड़ी अपना एक गिट हब का अकाउंट बना लिया हुआ है आपके local सिस्टम पे गिट सैट अप है और आप काम करने के लिए बिलकुल रेड़ी हैं और आपको ये भी पता है कि आप एक गिट की लैपो क concept study ये मैंने इसका नाम दे दिया और यहां पर मैंने description एक कर दी प्राइवेट इसको बना दिया और create repo कर लिया जैसे ही ये repo create होगी आपके सामने ये page यो होने लग परा और यहां पर आपके पास दो option आ रहे हैं इस repo को basically clone करने के एक HTTPS के साथ और एक SSH के साथ तो मैं यहा connect कर सकते हैं ताकि आपको password-based authentication ना करने पड़े और SSH की के साथ automatically जब आप किसी तैपो clone करने लगे तो आपकी SSH की के थूप authentication complete हो SSH की authentication को setup करने के लिए आप basically यहां पर अपने profile icon पर क्लिक करें और यहां से settings पर क्लिक करें यह basically आपको आपके profile, public profile page के लिए आएगा यहां से आप scroll down करें और आपके साथ यह लिखा होगा है यहां पर SSH की and GPG Keys इस पर क्लिक कर दें और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह SSH की का section है यहां पर basically मैं क्लिक करूँगा new SSH की और अब एक SSH की यहां पर आपने SSH की की जो public की है उसको यहां पर एक्टर ना है और एक title इसको provide करना है उसके लिए आप terminal open कर लें macOS में terminal को open कर लें terminal को open करने के बाद आप यहां पर लिखें SSH की gen मैंने यह command लिखी है मैं इसको full screen में कर लूँगा और इस size को increase कर लूँगा ताकि आप इसको easily देख सकें यहां पर मैंने यह command लिखी है SSH की gen मैं यहां पर enter करूंगा तो यह एक private की बनाएगा और एक public की बनाएगा यहां पर यह मुझे सेव करने की location पूछ रहा है जो के default location ही रहनी चाहिए मैं enter कर दूँगा और यहां पर यह basically मुझे बता रहा है कि वहां पर already एक key इस नाम की available है क्या आप उसको override करना चाहते हैं तो मैं no कह दूँगा ताकि जो मेरी existing key है वो खराब ना हो जाए आप जब yes करेंगे और अगर वहां पर कोई key नहीं होगी तो यह उस key को create कर देगा यह आप से उसका एक password प्रेस कूछेगा आपने वहां पर भी एंटर कर देना है कोई password सेट करने की जोट नहीं है और फिर confirm पर कहेगा वहां पर भी एंटर कर देंगे तो वो एक ssh key create कर दे यहां पर अब क्योंकि मेरी default की पहले से ही creative है तो मैं यहां पर एक new create करूँगा मैं यहां पर फिर से वही प्मार्ट run करूँगा ssh keygen और अब की बार मैं basically इसको path खुद specify कर दूँगा मैं इसे copy करूँगा और paste करूँगा यहां पर एक random नाम मैं यहां पर add कर दूँगा जो step है जो next step आया है यह basically जिन यूजर्स ने अभी तक कोई भी ssh key create नहीं थी कियो ही उनका next step यह आएगा जब वो इस step पर enter करेंगे यहां पर जैसे कि मैंने का था हम सिर्फ enter कर देंगे यह एक दफ़ा फिल positive convert का करेगा यहां पर भी enter कर देंगे तो हमारे पास यह एक block show ह होगा आपने जो आपका शार 256 या इस परा की कोई भी detail किसी के साथ share नहीं करने है और इसी वज़ा से मैंने भी यह info blood की हुई है अब यहां से मुझे अपनी जो ssh key है उसको copy करना है उसकी जो public file है उसको copy करना है यहां पर अब newly created ssh key की public file को public key को copy करने का जो तरीका कार है वो है cat for copy command और यहां पर अलिफ मता का sign forward slash dot ssh forward slash और यहां पर दो दफार टैप प्रेस करेंगे तो यह आपको बता देगा कि यह आपका path correct है के नहीं और उस path में क्या क्या चीज़े यहां पर available है मुझे यहां से जो चीज़ copy करनी वो यह वाली चीज़ है id underscore z work one dot pub आपने ज जो जिसके साथ dot pub नहीं है वो आपकी private की है वो ना तो आपने किसी के साथ share करनी है जो आपकी private की है वो आपने किसी के साथ share नहीं करनी है जो public की होती है वो हम इस तरह servers में add करते हैं ताके हम ssh के साथ login कर सकें यहां पर मैं id underscore z work one dot pub इस तरह यह पूरा path लिकरे के बाद confirm क के बाद enter करूंगा और यहां पर यह मेरी public SSH की है यहां से मैं इसे copy करूंगा और वाफिज आके यहां पर इसे paste कर दूँगा यहां पर मैं इसका नाम लिख दूँगा basically यहां पर आपने नाम लिखना होता है कि यह SSH की किस सिस्टम की आप यहां पे कुछ भी लिख सकते हैं यह सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है कि इसका टाइटल क्या आप रखना चाते हैं मैं लिख देता हूँ एसन मैक ओएस पीसी जायाउंस अकाउंट यह मैंने इसका नाम दे दिया और एड SSH की कर दी यहां पर यह बिसिकली आपस्वर कुछेगा आप अपना पास्वर जो भी आपके अकाउंट का पास्वर है उसको एड कर दे और कंफर्म कर दे जैसे ही आप कंफर्म करेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर यह SSH की एड हो गई है SSH की एड होने के बाद अब मैं वाफिज आऊंगा यहां से क्लिक करूँगा और यूर रेपोजिटरिस में आ जाऊँगा यहां से मैं गिट बरांचिस जो अभी अभी हमने रेपोजिटरिस क्रेट की थी उस पर आ जाऊँगा और यहां पर एक दफ़ा SSH के टैब के यहां पर क्लिक कर लूँगा यहां पर यह URL इस तरह का होना चाहिए इस पर क्लिक करके से कॉपी कर लूँगा और अब लोकली आकर इसको मैं क्लोस कर दूँगा यहां से और यहां पर मैं finder को open करूंगा और git projects में यहां पर मैं एक terminal window को open कर लूँगा और इसमें वाफिज आ जागा यहां पर मैं से full screen के ले आँगा और इसमें इसे size को increase कर लोगा इस repo को मैं चाहता हूं कि मैं यहां पर इस folder में यहां पर एक folder बन जाए इस repo के नाम का और वहां पर इसका जो भी content है अभी clone हो जाए इसमें अभी कुछ भी नहीं है इसलिए empty repo clone होगी तो next मैं आपको git की repo को clone करने का तरीका का दिखाँगा git की repo को clone करने के लिए आप यहां पर इसको click करें यह copy हो गया और terminal में वाफिज आजए यहां पर मैं git clone यह command है clone करने की और आगे उसका URL पास कर दें मैं यहां पर ssh जो उसका path है वो add कर रहाँ और enter करूंगा तो यह automatically check करेगा मेरी ssh की को server के साथ और देखेगा के मुझे permission है के नहीं है यहां पर यह चीज फेल होगी है क्योंकि जब आप default के लावा जो हमारी default ssh की होती है जो के यहां पर ssh की जर्म मैं लिखकर जब actor करता हूं तो यह जो id underscore rsa यह default ssh की होती है यह by default ssh agent में active होती है लेकिन जब आप एक new ssh की generate करते हैं तो आपको उसको ssh agent में register करवाना पड़ता है उसको बताना पड़ता है कि मैंने new secondary ssh की create किया है उसको भी sync कर लो तो हमने यह जो newly ssh की create की है जो के default ssh की नहीं है default ssh की automatically add हो जाती है लेकिन जो हम new create करते हैं उसको हमें add करना पड़ता है उसका तरीका कर यह है ssh add space और उस ssh key का private path private key तरका path अलिख मता का sign forward slash dot ssh और forward slash double tap यहां पर यह सारा कुछ दिखा रहा है यहां से basically id underscore zy मैं enter करूंगा तो यह जो ssh की है वो add हो गी है यहां पर आप last time देख सकते हैं जब मैंने clone करने की कोशिश की थी तो मुझे error आ गया था अब मैं वो ही command फिर run करूंगा तो अब की बार क्योंके मेरी यह जो new created ssh की है वो add हो चुकी है ssh agent में तो आप देख सकते हैं कि यह command वो successfully perform हो गई है लेकिन यहां पर सब एक warning show कर रहा है कि you appear to have clone a empty repo जो कि बिल्कुल सही बात है कि इस repo में अभी कुछ भी नहीं है लेकिन यहां पर folder में आता हूं तो आप देख सकते हैं कि यह यहां पर clone हो चुकी है और यहां पर dot git का एक folder बनता है वो hidden folder होता है मैक वेस्ट में hidden files को show करने का तरीका कार है command प्लस shift प्लस dot यह दबाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह हो गया विंडोस में basically आपके पास जो tool बार उपर होती है उसमे view का tab होता है उसमें क्लिक करें और आपके पास यहां पर करकी option होगा hidden items का आप उसको check कर दे करेंगे तो आपको hidden items show ने लग परेंगे और यह हमने अभी के लिए इस जो branch थी इस जो रैपो है इसको clone कर लिया है locally यह तरीका था git hub की रैपो को clone करने का यह सेम तरीका आप big bucket की git lab की और भी किसी भी जो version control servers हैं उन मेंसे रैपो को clone करने के लिए use कर सकते हैं next अब हम continue कर करेंगे और अपनी पहली branch create करेंगे एक नई branch create करने के लिए मैं यहां पर टर्मिनल में आ जोंगा जो के यहां पर project के फोल्डर में open है सबसे पहले मैं जो मैंने अभी अभी क्लॉन किया project उसमें आ जोंगा cd की command मैं use करूंगा change directory और यहां पर उसका path लिकूंगा git मैंने स देखा है कि सरफ एक ही folder है जो के git के साथ start हो रहा है उसने उसको auto complete कर दिया एंटर करूंगा और मैं उस folder में आ गया हूँ और यहां पर जब मैं git status लिखकर enter करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यह मुझे बता रहा है कि मैं on branch main mean कि मैं main branch पर हूँ no commits yet अभी तक मैंने कोई की चीज कमिट नहीं की और nothing to commit और कोई भी चीज कमिट करने के लिए है भी नहीं लास्ट वीडियो में आपने hopefully इस concept को अच्छे से समझ लिया होगा कि जब हम कोई file create करते हैं तो वह untracked file होती है हमको पहले उसे changes को track करना परता है git add के साथ जब हम track कर चुके होते हैं तो त यहां पर यह जो git के related कोई भी कमांड है वो आप सिर्फ उसी directory में यूज कर सकते हैं जहां पर यह git का folder है जहां पर git initialized है मैं अगर एक folder पीछे आता हूँ जिसकी के मेरे पास command है cd change directory और double dot space देखे मैंने double dot की है जिसका मतलब है कि एक folder backward आ जो enter करता हूँ तो मैं git projects के folder में वाफिस आ गया हूँ अगर मैं यहां पर git status की command को enter करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यह मुझे error दे रहा है not a git repo means के यहां पर इस folder में कोई भी dot git का folder नहीं है इसमें कोई repo clone नहीं की गई किसी repo के साथ इसका link नहीं बनाया गया यह इसका मतलब है जो के बिलकुल सही बात है यहां पर मैं वाफिस इसी folder में आ जोंगा git branches concept study में और अब हम continue करेंगे यहां पर अब मैं इसे open कर लूँगा code editor में यह मैंने इसे code editor में open कर लिया और इस window को मैं maximize कर लूँगा और इसे trust करके yes कर लूँगा यहां पर अब मैं से पहले एक file create करूँगा readme.md markdown यह मैंने एक markdown की file create की और यहां पर basically मैं एक heading add कर दूँगा readme file created while I was on main branch ओके यह मैंने एक heading add कर दी कि यह मैंने फाइल create की है कब जब मैं main branch में था और यहां पर अब मैं git status की command दबारा दरन करता हूं तो आप देख सकते हैं कि इतने मुझे पता दी है कि untracked changes है और यह चीज़ क्योंकि हम पहले study कर चुके हैं तो आप मैं speed के साथ इन changes को track करूँ करूँगा फिर git commit करूँगा और git push कर दूँगा ताकि यह changes जो हैं वो मुझे यहां पर show हो जाएं कि आपका short challenge है वीडियो को post करें और यह जो changes है इनको git पर push करें main branch में hopefully आपने इसे try किया होगा अब मैं आपके सामने इसे करूँगा सबसे पहले मैं changes को track कर दूँगा git add और dot ताकि इस folder में जितने भी changes हैं वो सारे track हो जाएं उसके बाद अब मैं फिल git status की command run करूँगा तो यहां पर आप देख सकते हैं कि पहले यह untracked changes कहा रहा था अब यह कह रहा है कि changes to be committed मैं changes को commit करूँगा git commit dash m for message और message add कर दूँगा readme file created in main branch enter कर दिया यह इसने commit का message create कर दिया फिर से मैं git status की command run करूँगा और यह मुझे बता रहा है कि अब कोई changes नहीं है nothing to commit लेकिन और यहां पर अब मुझे यह बता रहा है कि nothing to commit और यहां पर यह जो मुझे बता रहा है your branch is based on origin main but the ups team is gone इसका मतलब है कि यह जो local changes है यह server के साथ अभी sync नहीं हुए यह branch पहली दफ़ा clone हुए और अभी तक जो changes है वो sync नहीं हुए उसका कोई record नहीं है तो changes मैंने commit कर ली हैं track कर ली है अब उनको push करना है उसका तरीका कर रहा है git push dash u for user जो current user है और यहां पर आप मुझे remote url लिखना है वो remote url यह है जो यहां पर लिखा वह आ रहा हो वो remote आपका url होता है यह आप पता कैसे कर सकते हैं मैं इस इसे cancel करता हूं और git remote dash v इस command के साथ आप confirm कर सकते हैं कि यहां पर जो नाम लिखा आ रहा हो यह आपका remote url server का नाम होता है अब मैं वाफिज वही command लिखना हूं git push dash u और यहां पर मैंने remote server का नाम लिखना है जिस पर मैं push करना चाहरा हूं वो है origin और अब मुझे space देके branch का नाम लिखना है जिस branch को मैं push करना चाहरा हूं और यह मैंने अभी तक दो तीन रखाप दाया कि हम main branch के हैं यहां पर मैं main लिख दूँगा enter करूंगा तो यह जो local changes जो readme की file बनाके मैंने track की थी और commit की थी उसको उपर push कर देगा server पर यहां पर रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि readme की file add हो गई है और readme की file यह ऐसी special file है कि git इसको automatically read करता है और यहां पर नीचे show करवा देता है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह heading यहां पर show हो रही है यह markdown में लिखी है इस वज़ा से इस तरह show हो रही है अब next मैं आपको बताऊंगा कि आप एक नई ब्रांच किस तरह create कर सकते हैं git में git में नई ब्रांच create करने के लिए हमारे पास जो command है वो है git check out dash b for new branch space और जो भी मैं ब्रांच का नाम देना चाहता हूँ जैसे कि मैं ब्रांच का नाम देता हूँ child one और obviously आपकी ब्रांच का नाम कोई specific होना चाहिए जैसे कि जो naming convention मैं काफी पसंद करता हूँ और use करता हूँ वो यह है कि html slash test project underscore v1 अब यह मैंने naming convention क्या use की मैंने सबसे पहले category का उस technology का नाम लिखा जो मैं use करना चाहता हूँ उसके बाद slash देके मैंने कह दिया कि मैंने technology का नाम लिख लिया next मैं project का नाम लिखना चाहता हूँ project मैंने कह दिया कि यह test project है और अब मैं lastly underscore देखे project का जो नाम था उसमें मैं हाइफन यूज करूंगा same इसी तरह जो technology का अगर नाम यहां पर मैंने framework लिखना होता यहां react native लिखना होता तो मैं react hyphen native लिखता इसी तरह जो नाम है उन में हाइफन यूज कर रहा हूँ space की जगा space यूज नहीं करनी और जब मैंने version को mention करना था कि कौन सा version है तो मैंने underscore यूज किया और v1 लिख दिया कि यह उसका version 1 है यह naming convention मैं काफी prefer करता हूँ क्योंकि यह बहुत ही ज्यादा explanatory है और fully detail में बता रहा है कि अच्छा यह किस का project है और उसका कौन सा version है और project का नाम किया है जब आप एक wrapper में एक से ज्यादा project सकता है अगर आपने एक wrapper में सिर्फ एक ही project रखना है और उसके different tasks पे काम करना है तो आप जो branch का नाम है वो task क नाम पे भी लग सकते हैं जैसे कि मैं एक task कर रहा हूं sso login तो मैं branch का नाम लगते हूंगा sso login underscore v1 या फिर मैं इसको t1 कहा देता हूं कि मैं sso login का test 1 कर दा हूं उस task पे test कर रहा हूं उसको complete करने के लिए और यह उसका t1 है test version 1 है ओके यह हो सकता है और अगर मैं actually implement कर रहा यह उसका version 1 है अगर मैं version 2 में कोई code changes कर देता हूं तो मैं उसको version 2 बना दूँगा एक नई branch बन जाएगी जिसकी वज़ा से मेरा एक तो code categorize रहेगा और मेरे लिए काम करना बना असान रहेगा अभी के लिए मैं यहां पर सिर्फ और सिर्फ child 1 enter कर रहा हूं enter करता हूं और यहां पर यह लिखती है इसने switch to a new branch child 1 यहां पर मैं इसको थोड़ा सा और capital कर लिता हूं zoom in कर लिया है मैंने और जब अब मैं यहां पर git status करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यह मुझे बता रहा है on branch child 1 nothing to commit working tree clean लेकिन अभी यह branch git पे push नहीं हुई जब भी आप नई branch create करे सबसे पहले उसको git पे push कर लिया करें ताके वह आपकी git पे deserve हो जाए यहां पर refresh करता हूं तो आप देख सकते हैं कि यहां पर अभी भी एकी branch है और यहां पर click भी करता हूं तो branch show नहीं हो रही है तो push करने का तरीका वही है जो मैंने यहां पर last किया था git push dash u origin और branch का नाम child one enter करता हूं और यहां पर यह जो branch के changes हैं वो git पे push हो गया है अभी मैंने change कुछ नहीं था किया सिर्फ branch create की थी आपको भी यही recommend है कि जैसे branch create करें उसको सबसे पहले git पे push कर यहां पर refresh करता हूं और आप देख सकते हैं कि आप यहां पर two branches लिका हुआ है और इस पर भी क्ल child one dot md और इसमें सिर्फ और सिर्फ यही heading add कर देता हूं child one file created when I was on child one branch ओके यह मैंने heading इसमें दे दी save करता हूं यहां पर आके git status की command दुबारा run करता हूं तो आप देख सकते हैं वही untracked changes आ रहें तो यह आपका short challenge है मैं इसको basically आप show नहीं करूँगा क्योंकि मैंने अभी आपको show करके दिखाया है मैं इसको जल्दी से track करूँगा commit करूँगा और push कर दूँगा आप इसको वीडियो को post करें और इस part को complete करें hopefully आपने इसे try दिया होगा अब मैं इसे quickly cover कर दूँगा यहां पर changes push हो चुके हैं और यहां पर आके मैं आप refresh करूँगा तो यहां पर यह देखें यह आपको बता रहा है child one had recent pushes less than a minute ago मैं इसमें अगर click करता हूँ तो यह automatically मेरे लिए branch को switch कर देगा और आप देख सकते हैं कि यह जो file है यह सिरफ और सिरफ branch two में sorry branch जो child one branch है उसमें available है अगर मैं main branch में जाता हूँ तो यह file वहां पर available नहीं है ओके और branches का git में जो branches का concept है वो कुछ इस तरह चलता है यहां से मैं image open कर लेता हूँ यह वाली यह एक काफी simple और अच्छी image है यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर भी main लिखा हुआ है और इस image को मैं new tab में open कर लेता हूँ ओके आप काफी बेतर हो गया यह जब हम project स्टार्ट करते हैं तो तब हमारी पास main branch होती है आप इसको master कह लें main कह लें version one कह लें या जो भी आप इसको नाम देना चाहें आप पे dependent है नेम एक common convention है name यूज़ किया जाता है जो main branch होती है production की यह production का word यूज़ कर लिया जाता है कि यह main जो production वेबसाइट है उसकी ब्रांच है वहां से बात स्टार्ट होती है हम वहां पर project को create करते हैं उसमें default setup करते हैं जो packages बगरा एड़ करने होते हैं वो कर लेते हैं उसके बाद जो feature one यहां पर यह लिखा भी होगा है कि जैसे कि SSO login इंप्लिमेंट करना है यह Google login इंप्लिमेंट करना है तो हम एक नई branch बना लेते हैं Google login की वो main branch से बनती है इसलिए इसको drive branch कहते हैं यह parent branch है और यह child branch है यहां यह main branch है और यह drive branch है यह सारी terms यूज़ होती है और main branch यहां पर चलती रहती है drive branch यह जो सब branch बनी थी उसमें क्या हो रहा है main branch को उसका कुछ नहीं पता main branch अराम से अपना काम आगे कर रही है यहां पर एक और फीचर आ गया जिसमें के Facebook को login करना था उसकी एक अलाइदा branch बन गी इस पर एक developer ने काम करना था इस पर दूसरे developer ने काम करना था उसने एक अपनी branch बना दी और इस ते एक अपनी branch बना दी यह दोनों अपना-पना काम कर रहे हैं इस ते उसमें changes किया करता यहां तक यह feature complete हो गया यहां पर आप देख सकते हैं कि जो एक feature a branch बनी थी उससे आगे second step पे जाके एक और branch drive होगी है mean यह branch इस main branch से drive होई है उस branch से आगे further एक और branch drive होगी और यह proper value structure है हम इसी तरह सब branches बनाते जाते हैं अगर एक task ज्यादा complex हो तो उसको further tasks में divide कर देते ह हैं और उसमें से branches create करके एक एक developer को ब्रांच assign कर देते हैं और जब developer काम कर लेते हैं जैसे कि यहां पर feature a1-1 यह branch का का काम दो commits में complete हो गया है यह dots जो है यह आप commits समझ लें इसने एक commit किया और फिर दूसा commit किया और जो task हो complete हो गया तो इस branch को हम वाफिस merge कर देते हैं जिस branch में से इसको drive किया था drive का मतलब जिस branch में रहते हुए जैसे के मैंने यहां पर main branch में रहते हुए यह command run की थी मैं इस command की बात कर रहा हूं हूँ यहां पर मैंने यह command run की थी get to checkout dash the child one तो यह command है जो कि एक new branch बनाने के लिए काम आती है जब यह feature complete हो जाता है हम उस branch को वाफिस जो main उसकी branch होती है जिसमें से वो drive हुई थी उसमें उसको merge कर देते हैं यहां पर जब इस branch को मैंने इसमें merge कर दिया वाफिस और यहां पर क्य तो next step मैं आपको बताऊंगा कि branch को जो drive branch होती है उसको main branch में वाफिस merge करने का तरीका कार क्या होता है सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप यह जो drive branch हमने यह child one जो branch नहाई है इसको github में रहते होगे main branch में किस तरह merge कर सकते हैं दो branches को आपस में merge करने का जो process है वो pull request का process कहलाता है मैंने यहां पर pull request पे click किया है और यहां पर यह UI मेरे सामने आगी है कि अभी कोई भी pull request create नहीं हुई मैं यहां पर new pull request पे click करता हूँ और यहां पर basically यह मुझे पूछ रहा है कि base branch कौन सी है base का समझ लें कि main branch parent branch कौन सी है और derived branch child branch कौन सी है और यहां पर arrow की समझ भी आ रही है कि यह branch इस branch में merge हो जाएगी तो base branch की जगा मैंने main को select कर लिया और drive branch की जगा मैंने child one को select कर लिया जैसे ही मैंने इन दोनों को select किया है क्योंकि यह child branch main branch से बनी थी इस वज़ा से उसने कह दिया कि able to merge अगर यह दो different branches होंगी तो यहां पर आपको यह merge करने का option नहीं देगा these branches can be automatically merge क्योंकि मैंने सिरोबर सेफ एक नई file add की है इसमें कोई भी conflicts नहीं है these branches can be merged automatically यहां पर अब मैंने main branch select कर ली drive branch select कर ली और मैं यहां पर click करूंगा create pull request मैंने उस पर click किया तो इसने मुझे यह option दिया है कि यहां पर मैं heading देदू title देदू कि मैं क्या कर रहा हूं यह basically वो commit है जो के last time मैंने child one branch में किया था अब यहां पर मुझे यह message का कह रहा है यहां पर मैं कह दूँगा merging child one branch in main branch और यहां पर मैं click कर दूँगा create pull request मैंने इसे click किया अब ही तक हमारे जो changes हैं वो merge नहीं हुए मतलब कि मैं अगर यह code को ने टैर में open करता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि main में अभी तक वो file नहीं आई मैं वाफिस यहां पर आता हूं और इसने चेक किया है कि यह branch merge हो सकती है यहां पर मारे पास बटन है merge pull request मैं इस पर click करता हूं और यह मुझे कह रहा है कि confirm merge मैं इस पर भी click करता हूं और अब यह जो branch हो चुकी है mean के मैं यहां पर वाफिस आके आप main की branch में रहते हुए refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि इसमें child1.md की file आ चुकी है और एक और जो चीज जो आपने hopefully पहले note की होगी कि पहले यहां पर जो commit थे सिरफ एक commit शो हो रहा था लेकिन अब यहां पर तीन commits है एक commit जो मैंने स की तरह commit जो मैंने अभी किया है merging के दर्मियां यहां पर यह आप देख सकते हैं कि यह commit मैंने अभी किया यहां पर एक commit हुआ है यह चीज और वो भी यहां पर add हो गया और यह verified है तो यह process है GitHub में दो branches को आपस में merge करने का next रब मैं आपको बताऊंगा कि आप यह same काम locally अप git CLI के साथ दो branches को merge करने के लिए सबसे पहले मैं आपको एक short test रोंगा यहां पर आप main branch में switch करें जिसका के तरीका कार है एक branch से दूसरी branch में switch करने का जो तरीका कार है वो है git checkout और उस branch का नाम जिसमें आप switch करना चाते हैं मैं main branch में switch करना चाहता हूं तो मैं यहां पर main ल लेनी है और यहां पर यहीं लिखा आ रहा होना चाहिए कि आपकी जो branch है वो up to date है और region branch के साथ और कोई changes कमिट करने के लिए नहीं है जब आपके पास यह लिखा आ रहा हो तब ही सिर्फ आप branch को change करें otherwise आपको unexpected errors fails होंगे कि यहां पर untracked changes थे आपने branch switch कर दी वो untracked changes हमेशा इस चीज़ को confirm करें कि आपके जो branch है वो up to date है server के साथ और कोई भी चीज़ कमिट करने के लिए नहीं है अब मैं वह command run करूंगा git checkout और dash b नहीं लगाना क्योंकि यह नई branch create करने के लिए अगर मैं इसको लगा कि main लिखकर enter करूंगा तो मुझे error आजएगा कि main branch already exist ह क्योंकि यह command एक branch create करने के लिए यूज़ करने के लिए चेंज करने के लिए dash b को नहीं लगाना get to checkout और सिर्फ branch का नाव जो कि already created है enter करता हूं तो आप देख सकते हैं स्विच to branch main और your branch is up to date with origin branch यह origin की branch को मेंशन चार रहा है यहां पर एक दफा मैं build status की command से इसको confirm कर लूँगा और यह सेम वही काम मुझे कह रहा है कि मेरी branch on main branch पे हो और यहां पर मेरी server के साथ branch up to date है और यहां पर कुछ भी चीज़ें commit करने के लिए नहीं है next अब यह आपका short test है यहां पर अपने जो काम अभी अभी किया है हमने एक new branch बनाई थी उस branch में एक नई फाइल बनाई थी child one dot md के साथ आप एक नई बनाच बनाए child two उस branch में एक नई फाइल बनाए child two dot md और same content जो मैंने child one dot md में लिखा था सिर्फ child one की जगा child two लिख हैं और फाइल का नाम भी child two लिखें child two dot md यह सारा काम करें changes को track करें commit करें server पे push करें और यहां पर server में get up पे आपने mainly मुझे यहां पर show करवाना है कि यहां पर आपकी दो की जगा तीन branches आ रही होनी चाहिए और main child one और child two यहां पर लिखा हुआ आना चाहिए वीडियो को post करें और इस short challenge को complete करें होफुली आपने इसे try किया होगा अब हम इसे मिलकर complete करें मैं यहां पर थोड़ा speed के साथ काम करूँगा मैं सबसे पहले एक new branch create कर लूँगा git checkout dash b child two और अब मैं इसमें जाकर एक file create कर लूँगा child two dot md इसमें मैं content add कर दूँगा जो मैंने इसमें एक किया हुआ था child two file when I was child two branch और इसको मैं add कर लूँगा commit कर लूँगा और push कर दूँगा यहां पर यह push हो रहा है और जैसे ही यह push complete हो जाएगा यहां पर आकर मैं refresh करूँगा और यहां पर आप देख सकते हैं उसने उसी वक्त मुझे दिखा दिया था यह ब्रांची यहां पर तीन हो गई है और यहां पर child two शो हो रहा है ओफुली आप में भी इसको complete कर लिया था अब मैं next continue करूगा last time देखा था कि हम यहां पर pull request बना के इसको कैसे merge कर सकते हैं main में क्योंकि आप देख सकते हैं कि मैं child two पर जब जाता हूं तो इसके यह child two की file है लेकिन जब मैं यहां पर main में आता हूं तो यहां पर यह child two की file नहीं है अब मैं merge करके उस file को यहां पर भी लाना चाता हूँ तो मैं ये काम अब locally करोगा locally ये काम करने के लिए सबसे पहले जिस branch में दूसरी branch का code pull करना है या merge करना है सबसे पहले आपको उस branch में switch करना होता है यहां पर मैं get status करके एक दफ़ा confirm कर लोगा कि यहां पर कुछ change कमिट करने के लिए नहीं है अब मैं get check out और dash b के बिना क्योंकि वो नहीं branch create करने के लिए यूज़ होता है main लिखोंगा main branch में आ जूँगा और अब मैंने basically branch 2 का जो जितने भी changes है उनकी pull लेनी है इस main branch में और अब मैं आपको बताऊँगा कि हम यह जो branch 2 है child 2 इस branch का code किस तरह pull करेंगे इस main branch में child 2 branch का code इस main branch में pull करने के लिए नहीं हमारे पास command है get pull और यहां पर अब मैंने origin का नाम लिखना है origin basically जो server का नाम है जो के हमें यहां पर हमने यह confirm किया था इस command के साथ get remote dash यहां पर यह जो नाम आ रहा हुता है यह लिखना हुता है यह server का नाम होता है remote server का नाम मैंने origin यह लिख दिया और अब जिस branch का code मैं इस branch में pull करना चाहता हूँ और वो branch है child 2 मैं इस branch का code पूल करना चाहता था मैंने यह command run की और यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने यह यह command run किया get pull server का नाम remote server का नाम और उस branch का नाम जो इस remote server पर available है जिसको मैं locally इस branch में pull करना चाहता हूँ child 2 मैंने इस command को enter किया और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह उसने उस code को pull कर लिया अब मैं वहां पर code editor में आता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहां पर child 2.mt create हो चुकी है child 2.mt यहां पर अभी तक यहां server में available नहीं है next इन changes को server पर push करने से पहले हमने एक और काम करना है हमने यहां पर यह जो merge किया था git hub में रहते हुए हमने उस changes को pull करना है क्योंकि वो changes git hub में की main branch में होए है वो हमारी इस local main branch को नहीं पता कि वो changes git hub में हो चुके है उन changes को locally pull करने के लिए बिलकुल सेम तरीका है git, pull, origin और branch का नाम इस तफ़ा branch का नाम है main मैंने enter करता हूँ तो यह जो server पे main branch है उसमें जो भी commits हैं जो भी changes हैं उसको locally pull कर लेगा यहां पर मैंने यह branch run की है और मुझे यह warning यहां पर error आ गया मेरी वो branch successfully run नहीं हो जब आप first time pull लेते हैं basically same branch की उसी branch में pull लेते हैं तो आप से यह पूछता है कि आपके जो changes जो server में changes है और जो local changes है आप उसको किस तरह manage करना चाहते हैं यहां पर मैं पहले git status करके देख लेता हूँ मेरा locally काम ठीक है तो यहां पर तीन हमारे पास option है जिसमें से मैं आपको पहला option recommend करूँगा merge वाला तो मैं इसको यहां से select करूँगा paste करूँगा और enter करूँगा यह इसने config में इसको set कर दी है अब मैं उस उपर वाली जो command है उसको फिल run करूँगा क्योंकि यह पिछली तफ़ा फिल होगी थी यहां पर enter करता हूँ तो अब की बार यह जो branch है जो वो successfully complete हो जाएगी आपके सामने इस तरह की window open हो तो आप एक new terminal open कर ले और उस old terminal को close कर देगे यहां पर इसको मैं close कर दूँगा अब मैं get status लिक कर enter करूँगा तो आप देख सकते हैं यहां पर जो child one branch जो कि यहां पर server में online server में available थी वो pull ले ली गई है उसकी क्योंकि यह changes अभी तक commit नहीं होगे यहां पर लिखा आ रहा है changes to be committed untracked changes नहीं है commit नहीं होगे मैं directly git add की command को skip कर देगे क्योंकि यह changes already tracked है सिर्फ इनको commit करना है commit की branch से स्टार्ट करेंगे dash m child main branch pulled from server enter करूंगा और status की command फिर रण करूंगा तो अब आपको यहां पर यह बता रहा है your branch is ahead of server branch by two commits यह इसका मनलब होता है कि यह server की branch को point कर रहा है और यहां पर यह मुझे बता रहा है कि मेरी local branch में दो commits ऐसे हैं जो कि server में available नहीं है और यह बिलकुल सही बात है क्योंकि मेरे पास locally यहां पर main branch में और यहां पर यह branch का नाम लिखा होता है जो VS code है उसमें यहां पर bottom में यह आपके पास branch का नाम लिखा होता है मैं इसको increase कर लेता हूं size को और यहां पर यह आपको exactly नजर आ रहा है यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो down arrow is का मतलब है कि server में changes है आपके पास नहीं है और अब paro का मतलब है कि आपके पास local changes है server पे नहीं है आपने push करने है यहां पर वाफिज आ जाता हूं यह command complete होगी, यहां पर वाफिस आऊँगा, तो अभी आप देख सकते हैं, यहां पर child 2 की जो फाइल हो नहीं है, main branch में हूँ मैं, refresh करूँगा, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि child 2 की फाइल आ गई है, तो यह सारा तरीका था, git में different branches बनाने का, उन branches को github पे push करने का, उन वीडियो के related आपका कोई भी question हो, तो please उसे comment section में mention करें, मैं उसका जवाब दूँगा, वीडियो को like, share and comment करें, channel को subscribe करें, bell icon को दुबाना ना भूलें, इस तरह की और बहुत सी videos आने वाली हैं, मैं आप से मिलूँगा next video में, तब तक के लिए, Allah आफिस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हूँ Aysal Mahmoud and welcome to Xions आज की वीडियो में मैं आपको HTML elements की background में image लिगाना सिखावना, चलते हैं वीडियो की तरफ अभी तक हमने बहुत सारी CSS properties cover कर ली हैं, जिसमें font, color, background color, border, padding, margin और भी काफी ज़्यादा properties शामिल हैं, आज की वीडियो में जो main CSS की properties हम cover करेंगे, वो मैं यहाँ पर mention कर देता हूँ हम start करेंगे, यहाँ पर मैंने उन्हें पहले ही mention किया हुआ है, और यह सारी properties हम already cover कर चुके हैं, जो जो properties हम further cover करते जाएंगे, इस list में add करता जाँगा, ताकि आपके पास यह complete reference sheet बनती जाए, उसके लावा मैं यहाँ पर और ज़्यादा columns भी add करता जाँगा, जैसे जैसे उनकी need होगी, आज की वीडियो में हम यह सारी properties study करेंगे, मैं इनको यहाँ पर ही हम mark करते जाएंगे, और हम start करेंगे background image के साथ, html में elements की background image सेट परने के लिए, यहाँ पर मैं सबसे पहले index.html में आ जाता हूँ, और यहाँ पर इसे open कर देता हूँ, last time हम यहाँ तक study कर चुके होए हैं, और यहाँ पर मैं इसे clear करके, brand new div यहाँ पर एक add कर लोगा, और उसको class assign कर दोंगा, div 1, यहाँ से मैं CSS भी remove कर दोंगा सारी, और .div 1, और इसे background color assign कर दोंगा, black, और इसे width assign कर दोंगा, 700 pixel, और height assign कर दोंगा, 500 pixel, इसकी box sizing मैं set कर दोंगा, bordered box, और margin मैं से set कर दोंगा, 0 auto, और 0 की जगा, यह मैं पहले आपको result दिखा देता हूँ, यह किस तरह शो होगा, यह तरह जो होगा, मैं सर्फ इसको ओपर से top से नीचे push करना चाता हूँ, तो मैं top पे 40 pixel का जो margin है वो एक्टर दोंगा, light पे मैं auto set करना चाता हूँ, उसके बाद bottom पे मैं 0 लखना चाता हूँ, और left पे auto, save और यहाँ पर यह तरह नीचे shift हो गया, अब मैं इस जो block है, इसमें एक background image set करना चाता हूँ, मैं यहाँ पर आँगा और zions लिखकर search करूँगा, zions की website पे चला जाँगा और इसकी image को एक new tab में open कर लोगा, यहां से मैं इसकी image को एक new tab में open करूँगा, और यह हमारे पास इसकी image है, इस image को मैं यहां पर save कर लोगा, control s कर लोगा और इस image को downloads के folder में save कर लोगा, मैं यहां से finder को open करूँगा और downloads के folder में जाओंगा, इस image को copy करूँगा यहां से और project के folder में आकर assets में images में इसको paste कर लोगा, और इसकी जो size है यहां पर मैं hover करूँगा तो यह मुझे इसका size बता देगा कि इसका जो size है वो है 203 pixel मैं यहां पर इसे rewrite कर डूँगा zions logo,203 ताकि मुझे पता हो कि यह pixel कि यह इतनी इसकी width और height है अब मैं यहां पर core editor में वाफिज आ जूँगा और इसकी background को set करूँगा हमारे पास property है CSS की background image और यह basically और भी काफी values accept करता है अब ही के लिए हम जो इसमें क्योंके image लगाना चाहरे है तो उसके लिए हमें image का URL पर रिवाइड करना होता है यह एक online URL भी हो सकता है जैसे कि मैं यहां से directly इस image का URL कोपी कर सकता हूँ और उसको paste करके save करूँगा और यहां पर आके refresh करूँगा इसे close कर दूँगा यहां पर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि वो image यहां पर थोड़ा time लगा है लेकिन वो image load हो गई है उस time को save करने के लिए जो थोड़ा सा time लगा है हम prefer करते हैं कि हम local image का URL प्रोवाइड करें यहां पर .forward slash इस folder तक आने के लिए जहां पर यह style.css की file है उसके बाद assets के folder में मैंने जाना है फिर images के folder में और यह image है save करूँगा अब की बार पहले मैं इसको close करता हूँ save करता हूँ refresh और uncomment करके अब save करके जब refresh करूँगा तो अब की बार यह time लेगा फोरण ही उसे show कर लेगा क्योंकि यह local image है साथ ही available है तो यह तरीका था CSS के through HTML के elements में background image लगाने का हम चाहें तो यहां पर एक से ज्यादा background image को भी लगा सकते हैं यहां पर मुझे उसका URL परवाइड करना परेगा एक new file का और मैं फिर local file को यूज़ करूँगा assets, images और border यह basically और एक file को दूसरी file से separate करने के लिए हम comma का इस्तमाल करते हैं save करूँगा और यह basically यह वाली file है जो हमारे पास पहले यहां पर available है जो के हम last video में border image के तोर पर use कर चुके हैं मैं यहां पर वाफिज आऊंगा और refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहां पर basically जो मैंने image पहले लगाई है वो उपर शो हो रही है और जो second image है वो नीचे शो हो रही है इसी तरह मैं जितनी चाहूँ यहां पर images लगा सकता हूँ और यह इसी pattern पे रहेगी जो सबसे पहला URL होगा वो सबसे उपर शो होगा और उसके बाद वाले URL उसके नीचे शो होते जाएंगे अभी के लिए मैंसे comment कर दूँँगा इसे भी और सिर्फ और सिर्फ एक background image यहां पर लगा दूँगा background image URL, colon assets, images और जाएंगे refresh करूँगा और save करूँगा यहां पर इस property को मैं check mark कर दूँगा कि यह हमने learn कर लिया next अब मैं आपको बताऊंगा background position की property जिसको use करते होवे हमने यह जो background image लगाई है यहां पर इसकी position को control कर सकते है CSS में जो background position की property है यह बहुत ही important property है इसको use करते होवे यह basically short hand way है इसकी next दो properties हम इसके बाद फॉरन स्टरी करेंगे अभी के लिए इसकी जो short hand यह way है यह first value में x की value accept करता है और second में y की value accept करता है और जो यह values accept करता है मैं इसको percentage में value send कर सकता हूँ यह percentage होगी इस element की यह जो element main है अगर इसकी width 100 pixel है यह thousand pixel है तो 10 pixel का अगर मैं कहता हूँ कि इसकी जो total width है वो thousand pixel है और total height 500 pixel है तो जो 10% होगा उसका मतलब है कि 100 pixel आगे x-axis में 100 pixel इदर को आजएगा और height में अगर 10 pixel रखूँगा तो y-axis पे वो 50 pixel नीचे आजएगा यहां से start होगा almost यहां पे क्योंकि मैं इसको 1000 pixel कर देता हूँ ताकि जो calculation है वो easy रहे refresh करता हूँ यह कुछ इस तरह शो हो रहा है अब मैं इसका क्योंकि यहां पर यह position मैं set कर चुका था last time मैं इसको set करूँगा अगर मैं basically तरफ एक value pass करूँ x की और y की value pass ना करूँ तो उसको by default 50% allow होता है मैं इसे save करूँगा refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि end result same है तो इसे यह साबित हो गया कि by default जो value pass होती है second हो 50% है मैं क्योंकि दोनों को 10% pass करना चाता हूँ तो मैं दोनों को 10% यहां पर allow करूँगा save करूँगा और refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इसमें 100 units यहां से move किया है और 50 units उपर से नीचे move किया है और क्योंकि यह अभी background repeat के लगा हुआ है इस वज़ा से यह बार बार यहां पर repeat हो रहा है उसको हम control करेंगे इस property पे जब हम इस property को study कर चुखे होंगे अभी के लिए हम continue करेंगे और मैं इस short hand way को long hand प्रेके से समझाँगा इन दो individual properties के दो मैं यहां पर वाफिज आऊंगा और इसे comment कर दूँगा save करूँगा refresh अब यह इस तरह हो गया और यहां पर सिर्फ और सिर्फ background position और इसे close करूँगा x और मैं 10% यहां पर add करूँगा और जैसे कि मैंने कहा कि यहां पर pixel की value भी दे सकता हूँ तो मैं 100 pixel भी यहां पर pass कर सकता हूँ save करूँगा refresh करूँगा तो same result है जो के पहले था लेकिन अभी मैंने क्योंके y axis के नहीं दिया इस वज़ा से थोरा सा difference नज़रा रहा है और इसको uncomment करूँगा और यहां पर change कर दूँगा 100 pixel जो के x को assign होगी और दूसरे को change करके 50 pixel कर दूँगा जो के y को assign होगी और यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहां पर end result हमारा बिलकुल same है तो यह हमारे पास background position की property थी हम इसको mark कर देंगे कि यह हमने cover कर ली इसके तो हम background की position को control कर सकते हैं next हमारे पास background size background size की property होफुली आपने नाम से guess कर ली होगा यह background image की size को control करने के लिए use होती है मैं यहां पर आउँगा और यहां पर मैं अभी के लिए इसको comment कर दूँगा position को save करूँगा refresh यह यहां पर आगया बाइडिफूल position पर और मैंने background size और हमारे पास तीन option है auto save करूँगा जो के currently लगा हुआ है auto का मतलब कि जितनी यह image की width और height है उतनी ही width और height यह ले और repeat horizontally और vertically repeat होकि यह पूरे background को cover कर ले जो next हमारे पास option है वो है cover अगर मैं इसको यह set करूँगा तो इसका मतलब है कि यह जो image है यह पूरे background को cover करेगी उस चीज़ को achieve करते वक यह हो सकता है कि edges को cut भी कर दे crop करके किसी तरह यह पूरे background को cover कर लेगी मैं refresh करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने जो edges हैं उनको नीचे से crop कर दिया है नीचे से काफी ज़्यादा image को इसने crop कर दिया है और background को cover कर दिया है यहाँ पर मैं background कलर को अब रड़ में shift कर दूँगा क्योंकि इसका जो border कर रहा है वो भी black है इस वज़ा से वो conflict कर रहा है refresh करूँगा तो अब आप देख सकते हैं कि यह इसका end result आया मैं आप वाफिज यहाँ पर आऊंगा और यहाँ पर तीसला जो हमारे पास option है वो है contain का इसको यहाँ पर contain करूँगा इसका मतलब है कि यह basically full image को यहाँ पर show करेगा और बाकी जो area होगा उसको खाली छोड़ देगा save किया refresh करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने पूरी image को जो area है उसको पूरी उसमें image को पूरी तरह show किया है और क्योंकि यहाँ पर बाकी इतना area बचा हुआ था कि यह एक तफ़ा और image को repeat कर सकता तो इसने एक दफ़ा और image को repeat करके show कर दी है मैं यहाँ पर अगर area को कम करूंगा 800 pixel करूंगा यहाँ पर आकर refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो इसकी height है वो फूरी cover हो रही है और यहाँ से जो बाकी image है वो यहाँ से cut out हो रही है मारे पास इसका एक option और भी है जो के है width और height mean के मैं इसकी width और height को pass कर सकता हूँ जिसमें दो option है मैं pixel के साथ pass कर सकता हूँ 100 by 100 pixel save करूंगा refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि उस तरह हो गया और मैं percentage में pass कर सकता हूँ 100% by 100% save करूंगा refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह fully cover हो गया लेकिन क्योंके मैंने यहाँ पर width और height को 100% कर दिया और यह एक square नहीं है लेकिन image एक square थी इस वज़ा से image जो है वो stretch होके खराब हो गयी है इसलिए जो normally जो हम यूज करते हैं तरीका वो है cover का background size हम cover कर देते हैं refresh करते हैं अभी के लिए यह image size से show नहीं हो ली उसके लिए background position में भी हमारे पास keywords available है एक तो हमने यह तरीका सेखा जो numbers था जिसमें pixel और percentage दूसर तरीका हमारे पास keywords है जिसमें जो default keyword होता है वो है top left या इसका मतलब है कि top left corner पे refresh करता हूँ तो यह default है जो normally हम use करते हैं वो है center center refresh और यह normally हम इस तरह use करते हैं क्योंकि images हमारे पास इस तरह होती हैं जिनको जब हम center center करते हैं तो उनकी end result आता है वो काफी बेतर होता है लेकिन hopefully आपने guess कर ली होगा बाकी जो हमारे पास option है top यहां पर top left right bottom और center और यही पांचो option यहां पर be available है हमारे पास इनको हम left right shuffle करके जो हमारे पास total end number of result बनते हैं उनको achieve कर सकते हैं जैसे मैं यहां पर bottom लिख सकता हूँ bottom center तो refresh करूंगा तो यह bottom और center में यहां पर इसको show कर रहा है अगर मैं इसको bottom bottom करता हूँ refresh करता हूँ तो आप देखने कि यह इस तरह show होता है किसी तरह आप बाकी सारी values के साथ play along करके देख सकते हैं कि क्या end result आपको show होता है इस property को हम यहां पर cover mark कर देंगे यह done हो गई है next अब हम study करेंगे background repeat मैं यहां पर background repeat की property को study करने के लिए background size को uncheck comment कर दूँगा और यहां पर आके refresh करूँगा यहां पर जब मैंने refresh किया तो आपके पास ये end result शो हो रहा है अब यह image यहां पर बार बार repeat हो रही है पूरी background को cover करने के लिए मैं यहां पर आऊंगा और यहां पर background repeat की property को none कर दूँगा को no repeat कर दूँगा कि यह repeat ना करें यहां पर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि सिरफ उसमेज को show किया है और उसके बाद उस image को repeat नहीं किया वाई default जो इसकी value होती है वो हमारे पास repeat होती है refresh करूँगा तो यह हमारी default value होती है हमारे पास repeat x available है जिसमें सिर्फ और सिर्फ horizontally repeat होगा और repeat y available है जिसमें कि यह vertically repeat होगा इस property को यहां पर check mark कर देते हैं और next हमारे पास property है background origin मैं यहां पर content में आता हूँ और background origin की property को explain करने के लिए मैं सबसे पहले यह चीज़ यहां पर repeat को not repeat को set कर दूँगा और refresh करूँगा यह आगया अब मैं यहां पर padding add कर दूँगा 40 pixel save करूँगा और यहां पर आकर refresh करूँगा तो यह अभी यहां पर show हो रहा है उसके बाद मैं next यहां पर add करूँगा border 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 भी मैं 40 pixel add कर दूँगा solid green यहां पर refresh करूँगा तो यह आपके पास end result आ रहा है मैं यहां पर inspect करूँगा इसको और इसको यहां पर फुरा सा नीचे move कर लूँगा यहां पर आपके पास यह इसका content area आ रहा है यह इसका padding area और यह इसका border area आ रहा है यहां पर आप देख सकते हैं कि जो image है वो क्योंकि हमने background image set किया और by default जो background होती है वो padding box पे apply होती है यह पूरा box यह padding box है और यह content box है हम इस चीज़ को control कर सकते हैं कि यह जो background image है यह basically content box में show हो और padding box में show ना हो यह फिर यह border box में show हो और padding box में इसका शुरू ना हो इसका जो starting pointer वो border box पे set हो जाए इन तीनों चीज़ों को control करने के लिए जो हमारे पास property है वो है background origin यहाँ पर मैं origin लेकर सर्च करता हूँ यह property है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास तीन values जो important है border box content box और padding box by default यह padding box पे set होता है यहाँ पर मैं इसको padding box enter करूंगा save करूंगा refresh तो same end result है क्योंकि यह हमारा padding box है और यहाँ पर यह implement है background image यहाँ से start हो रही है मैं इसको change करूंगा इसको comment करके background origin content box करूंगा तो अब यह इस area में से start होगा यह जो blue area top left corner है यहाँ से background image start होगी refresh करता हूँ तो आप देख लें कि यह अब content box के अंदर आ गया lastly इसकी जो आपनी property है उसको शोकर आने के लिए वो है मारे पास border box और hopefully आपने उसको guess कर लिया होगा कि वो फिर border box से start होगी जो background image है रिफ्रेश करूंगा और आप देख सकते हैं कि जो background image है वो border box से start हो रही है और क्योंकि मैंने border box को solid color दिया हुआ है green इस वज़ा से उसके नीचे जो image है वो नजर नहीं आ रही है अगर मैं border को यहां पर solid की बजाए dash कर दूँ तो आप देख सकेंगे कि नीचे मुझे image show हो रही है यह थी हमारी background origin की property मैं इसको done mark कर दूँगा और next अब हम study करेंगे background clip background clip की property इसकी जो value है वो almost same है background origin की तरह लेकिन इसका काम different है background clip basically यह करता है कि जो background हमारी जो paint हो रहा है उसको define करता है कि वो कहां तक paint होगा अगर मैं उसको content box set कर दूँगा तो वो सिरफ content box के पीछे paint होगा यहां पर padding box set कर दूँगा तो उसे padding box तक paint होगा और अगर border box set कर दूँगा तो border box जो के अभी default है उसके तक paint होता है यहां पर आके मैं code में आता हूँ और यहां पर background clip पैड करता हूँ सबसे पहले border box save refresh और यहां पर आप देख सकते हैं के end result same है क्योंकि यह default value थी इसको मैं दो दफ़ा पेस्ट कर देता हूँ और end वाले और शुरू वाले को comment out कर देता हूँ second मैं करता हूँ padding box इसका मतलब यह है कि जो border box वाला area है उसके पीछे border जो background color और image है वो शोर नहीं होगी रिफ्रेश करता हूँ और आप देख सकते हैं कि उतना जो area है वो white हो गया है लेकिन क्योंकि मैंने इसका origin background image का वो border box set किया हूँ है इस वज़ा से उपर से वो clip हो रह करूँगा और इसको set कर दूँगा content box hopefully आपने guess कर लिया होगा अब जो होगा padding area भी उसके नीचे से भी background जो है वो clear हो जाएगी और सिरफ और सिरफ content area के नीचे background show होगी और जितना area यहां पर image का show हो रहा है उतना show होगा बाकी सारा clip हो जाएगा refresh करता हूँ और आपके सामन end result आपके सामने हैं कि जो background का color और background image है वो सिरफ और सिरफ content box के अंदर show हो रही है ना padding box में कुछ show हो रहा है और ना ही border box में हो रहा है और यह आपके पास एक और तरीका आ गया है जिसके तो आप एक बहुत ही beautiful और interesting सा design pattern बना सकते हैं यह जो background image है इसको अब मैं position यूज कर करते हुए इस property को इसको मैं center center कर दूँगा जिससे के यह बिलकुल center में आ जाएगी और यह आपके सामने एक end result आ गया बैसिकली यह top center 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 बैसिकली फर्स सेंटर फर्स जो center value होती है यह जो मैंने फर्स सेंटर value लिखे यह horizontal line में define करता है कि कहां पर यान है और second जो center है यह vertical line में define करते हैं तो यह थी background clip की property जिसको use करते हुए हमने यह चीज़ control की कि जो background image और background color है वो किस area के नीचे draw होगा और कहां पिक draw नहीं होगा इसको मैं यहाँ पर done mark कर देता हूँ और next अब हम study करेंगे background attachment background attachment की property बहुत ही interesting property है क्योंकि हम इसको use करते हुए background parallax का effect create करते हैं मैं यहाँ पर एक demo website open करूँगा और आपको background parallax का effect show करूँगा यहाँ पर मैंने यह demo website open की है यहाँ पर आप इस image पर focus करें जब मैं scroll करता हूँ तो वो image scroll नहीं हो रही है जबकि अगर मैं यह simple website पर आता हूँ जहाँ पर parallax effect नहीं लगा हुआ तो यह image आप देख सकते हैं कि यह जब मैं scroll करता हूँ page को तो उसके साथ scroll होती है जबकि यहाँ पर यह जो background image है यह अपनी जगा पर fixed रह रही है और page scroll कर रहा है जिसकी वज़ा से यह हमें parallax effect मिर रहा है इस चीज़ को achieve करने के लिए हमारे पास जो CSS की property है उसका नाम है background attachment मैं यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर background attachment को set कर दूँगा जो by default इसकी value होती है वो है scroll मैं यहाँ पर scroll set करूँगा और यहाँ पर आकर refresh करूँगा अभी हमारे page में scroll available नहीं है मैं यहाँ पर वाफिज आऊँगा और यहाँ पर एक और div add कर दूँगा div class div 2 और इसको basically इसको div की class दे दूँगा 3-4 add कर दूँगा यहाँ पर काफी ज्यादा ताकि हमें scroll था effect मिल सके और 3-4 इससे पहले add कर दूँगा यहाँ पर आके अब मैं सिर्फ और सिर्फ जो div की class में ने add की है उसको width 100% दे दूँगा और height 400 pixel दे दूँगा background color मैं उसको black दे दूँगा ताकि easy old बाकी differentiate करना और मैं उसको border color दे दूँगा ताकि हम देख सकें कि जो difference आ रहा है एक दूसरे में border white 10 pixel solid green और margin मैं उसको दे दूँगा 20 pixel 0 safe यहाँ पर refresh करता हूँ तो यह हमारे पास end result आगे अब भी मैं scroll कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह image page के साथ scroll हो रही है जो कि इसका by default behavior है मैं यहाँ पर वाफिज आँगा और यहाँ पर scroll को background attachment को set कर दूँगा fixed पर save करूँगा refresh करूँगा और अब आप देखेंगे जब मैं scroll करता हूँ तो वो image अपनी जगा पर fix रहा रही है और एक किसम का parallax का effect हमें यहाँ पर मिरवाए है यह थी हमारे पास background attachment की property जिसके तुरू के हम parallax का effect अचीव करते हैं मैं इसको done mark कर दूँगा और अब मैं आपको इन सारी properties यह जो हमने इतनी properties study की हैं इनकी short hand form बताऊंगा जिसको use करते होवे हम यह सारा कुछ अचीव कर सकते हैं एक ही property के साथ हमारे पास यह एक background property का short hand है जिसको use करते होए हम यह सारी चीजें एक साथ implement कर सकते हैं मैं यह सारा कुछ यहाँ पर comment कर दूँगा इसे comment कर दूँगा और मैं पहले जो already commented area उसको यहाँ से remove कर दूँगा और यहाँ से इसको remove कर दूँगा जो चीजें हमारी commented हैं उनको मैं remove कर दूँगा यहाँ पर ताकि हमारे पास तरफ वही code बचे जो actual code है और यहाँ से मैं इसको भी remove कर दूँगा और एक दफा़ confirm कर दूँगा कि कोई चीज repeat नहीं हो रही है यहाँ पर border और पैडिंग को मैं उपर shift कर दूँगा और यहाँ पर इनको organize कर दूँगा image position repeat origin पोजीशन के बाद size यहाँ पर size नहीं mention size basically मैं mention कर दूँगा background size और उसको auto कर दूँगा जो by default होता है अभी के लिए क्योंकि मैं और कुछ नहीं सेक्टर नहीं जा रहा हूं repeat origin or clip repeat origin clip और last click attachment अब मैं इसका short hand way आपको बताँँगा यहाँ पर मैं इसको comment कर दूँगा और यहाँ पर background लिख दूँगा यह हमारे पास short hand property है background के लिए और जो यह accept करती है सबसे पहले color accept करती है जो background पर आपने color लगाना हो और इसको भी मैं नीचे shift कर दूँगा इनको on comment करूँगा एक दूँगा और इसके साथ इसको comment करूँगा सबसे फिर यह image accept करती है उसके बाद यह मैंने इनको इसी तरह order में किया जिस तरह यह accept करता है और फिर यह position और size इन दोनों में से एक चीज़ यह accept करता है उसके बाद repeat उसकी value accept करता है origin की value accept करता है clip और lastly attachment की value accept करता है यह pattern है मैं इसको यहां पर copy paste कर लूँगा और comment कर लूँगा और सबसे पहले वाले से start करेंगे background हमने set किया वा था red पे save करूँगा यहां पर आके refresh करूँगा तो यह हमारे पास end result आया next image वो मैं यहां से इसको copy कर लूँगा और यहां प हमारे पास position वो मैं center center यहां पर apply कर दूँगा safe refresh यह हमारे पास आ गया next size उसकी जगाए की आना था उसके बाद repeat वो मैं इसको no repeat कह दूँगा refresh और यह center में अप एक आ गया उसके बाद अभी यह scroll जो attachment है वो scroll है अभी पूरा complete नहीं हुआ यहां पर वाफिस आँगा next इसका origin मैं set करूँगा वो हमने set किया हूँ था border box यह मैं इधर set करूँगा safe refresh next हमने clipping set की वी थी contact box उसको set करूँगा safe refresh और lastly attachment अभी भी attachment set की वी बाकी सारा कुछ हमारा अचीव हो गया safe refresh और यहां पर आप देख सकते हैं कि जो हमने end result in art properties के साथ achieve किया था वो हमने एक ये short hand property के साथ same end result अचीव कर लिया है तो यह थी आज की वीडियो इस वीडियो में आपने सीखा कि हम CSS को use करते हुए एश्रिया मेले elements की background image कैसे set कर सकते हैं उसका background size, attachment, origin, clipping behavior और position को किस तरह set कर सकते हैं वीडियो के related कोई भी question हो तो please उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like share and comment करें, channel को subscribe करें, bell icon को दबाना ना बुलें, इस तरह की और बहुत सी वीडियो आने वाली हैं मैं आज से मिलूँगा next वीडियो में, तब तक के लिए, Allah आफिस Don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हूँ एसन महमूद and welcome to Zions लास्ट वीडियो में हमने CSS में background properties को study किया था आज की वीडियो में मैं आपको CSS में inherit, initial, unset और revert ये special values हैं जो के हम किसी भी CSS property को assign कर सकते हैं इसके मतलिक हम study करेंगे और इनके use case को समझेंगे किस value को हम किस property पे कब इस्तमाल कर सकते हैं चलते हैं वीडियो की तरफ हम start करेंगे inherit value से यहां पे सबसे पहले मैं Chrome browser को open कर लूँगा और अभी तक जो हम properties cover कर चुके हैं वो यह सारी properties हैं आज की वीडियो में हम यह special values हैं इनको cover करेंगे और हम start करेंगे inherit के साथ साथ ही मैं code editor को यहां पे open कर लूँगा और यहां पर last time जो हमने study किया था वो यह CSS background properties थी मैं यहां पर इस code को reset कर लूँगा और यहां पर एक h1 tag को insert कर लूँगा जिसमें के जो चार special values आज हम study करेंगे उनको मैं यहां पर mention कर लूँगा inherit, initial, unset, revert, यह चार property values को आज हम study करेंगे इसी के साथ मैं CSS भी यहां से remove कर दूँगा जो last CSS had थी और यहां पर आकर refresh करूँगा तो यह हमारा यहां पर final result शो हो रहा है मैं यहां पर code editor में वाफिस आ जूँगा और inherit property value को explain करने के लिए मैं यहां पर push elements को insert करूँगा T1 साथ में मैं एक div element को insert करूँगा उसको class दोँगा div 1 उसमें एक paragraph को insert करूँगा इसे class दोँगा T2 इसे मैं class दोँगा T1 और इसमें मैं text center कर दोँगा T2 inside div 1 और यहां पर मैं तोड़ा text दोँगा div 1 text इसी तरह मैं इसे एक दफा रपीट करूँगा और यहां पर यह div 2 हो जाएगा T3 div 2 P3 और यहां पर div 2 finally इसको मैं यहां पर आके refresh करूँगा तो यह मेरे पास end result आ रहा है Inherit की property value CSS में एक special value है जो हम किसी भी CSS property को assign कर सकते हैं इसका मकसद यह होता है कि जब मैं किसी भी property की value को Inherit पे set करूँगा तो वो उस property की value को अपने parent में से drive करने की कोशिश करेगा जैसे कि मैं यहां पर आके सरफ body element को select करता हूँ और उसको color की property दे रहता हूँ red और क्योंकि जो color की property CSS में जो color की property है वो by default inherited है में कि उसकी जो default value होती है वो Inherit होती है वो अपने parent का your 7 color setup होता है उसको Inherit करता है और यहां पर क्या काम होगा जो most nested level पे पी है यह अपने parent के color property को Inherit करेगा इसपे क्योंकि मैंने color set नहीं किया तो यह अपने parent की color property को Inherit करेगाехगा जो का body है mean body यहाँ पर जितने भी HTML elements है उन सत का parent element है और body का जो parent element है वो है HTML जो के हमारी यहाँ पर पूरी document head हर एक चीज़ को wrap कर रहा है यहाँ पर मैंने body को select किया और उसको color दे दिया red और जैसे कि मैंने आपको बताया कि color की property by default जो CSS में है वो inherit की value set होती है उसकी जो default value है वो inherit पर है बाकी इन सब को जो color की property लगी हुई है वो inherit की लगी हुई है तो मैं यहाँ पर आकर जैसी refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हर एक जो element है उसका color red पर set हो गया हलांकि मैंने यहाँ पर सिरफ और सिरफ body का जो color है उसको red set ही है क्योंकि बाकी सब की जो color की property है वो inherit पर set है तो वो अपने parent पर जो color set है उस पर fallback कर रहे हैं मैं यहाँ पर अगर body की जगा html लिख दूँगा जो के top most element है और यहाँ पर color को change कर दूँगा सरफ आपको दिखाने के लिए हमारी चीजें उस पर fallback होगी html की जगा हमारे पास एक और selector है जो के html को ही represent करता है वो है colon root basically यह special type of selector है जो के document में जो root element होता है उसको select करता है और क्योंकि हमारी html document में जो root element है वो html itself है इस वज़ा से इसको select करेगा यहाँ पर मैं इसकी color की property को फिर कोई और value देता हूँ ताकि आप change को देख सके refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यह value update यहाँ पर हो गई है mean यहाँ पर जो root है इसको मैं comment कर देता हूँ वो equal है html के मैं यहाँ पर html लिख दूँ यहाँ रूट लिख दो दोनों ही equal हैं यहाँ पर refresh करता हूँ तो आप देख सकते end result same यहाँ पर आके अगर मैं यह div 1 जो है इसको color assign करता हूँ मैंने यहाँ पर इसको select किया dot div 1 और मैंने इसको color assign कर दिया red save किया यहाँ पर जब मैं refresh करूंगा तो आप देखेंगे कि यह जो h1 element है और यह जो p1 tag element है इन दोनों का color orange ही रेगा और बाकी यह div 1 tag से लेके बाकी इसमें जो भी elements है क्योंके वो inherit पर उनका color set है उन सब का color change हो जाएगा जो के मैंने यहाँ पर set किया red पर मैं यहाँ पर आके इसको refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इन दोनों का color जो है वो अभी भी होनी जाए और बाकी सब का जो color है वो red पर set हो गया इसी तरह मैं अगर यहाँ पर वाफिज आकर इसको basically यहाँ पर div 2 को select करता हूँ और उसका जो color है उसे set कर देता हूँ blue पर save करता हूँ और यहाँ पर आकर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यह जो default element थे h1 और p1 उनका color अभी भी orange है यहाँ पर div 1 और जो p2 div 1 के अंदर था उसका color red है और lastly div 2 और जो p3 div 2 के अंदर है उसका color जो हो गया वो blue है तो hopefully इस से आपको जो css में inherit value है उसका concept समझ आ गया होगा और यहाँ पर basic अली मैं आपको दिखा देता हूँ कि जब मैं p3 को select रगता हूँ और इसकी color की value जैसे कि मैं लिखा कि by default इसकी value inherit पर set होती है इसको मैं इसी तरह रहने दोंगा save करूंगा और यहाँ पर आके refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि end result same है यहाँ पर मैं इसे थोड़ा zoom in कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको इसलिए नजर आ रहा है कि इसकी जो अभी भी color value है वो ही है जो कि इसके parent की color value set है यहाँ पे आके अगर मैं इसे कोई और color value set करता हूँ जैसे कि मैं इसे purple set करता हूँ save करता हूँ और यहाँ पर आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसकी value change हो चुगी है यहाँ पे आके इसको मैं वाफिस कर दूँगा inherit पे save और refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इसकी color value blue पे वाफिस set होगी है इसी तरह अगर मैं div की भी color value को inherit पे set कर दूँगा तो यह inherit करेगा अपनी parent color value को जो कि div 1 है इसका parent यहाँ से आप देख सकते हैं कि div 2 का जो parent है वो div 1 है और div 1 को मैंने color red दी है क्योंकि मैंने दोनों को inherit की value दे दी है save करूँगा, refresh करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन दोनों का color भी red हो चुका है मैं इसको omit भी कर सकता हूँ क्योंकि यह by default इनकी जो value होती है color की वो inherit ही होती है मैं save करूँगा और यहाँ पे refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यह अभी भी end result same है next मैं आपको यह बताऊंगा कि CSS में किस किस property की by default value inherit होती है और किस property की by default value inherit नही होती और आप यह चीज कहां से easily check कर सकते हैं हर एक property के लिए CSS में किस किस property की by default value inherit होती है इस चीज को find करने के लिए आप एक new chrome tab open करें और यहाँ पर w3 school लिखकर search करें मैंने इससे search किया और मैं इसकी website पर यहाँ पर आगे यहाँ से मैं CSS पर click करूँगा और यहाँ पर आ जाओँगा यहाँ से मैं scroll down करूँगा और यहाँ पर basically मैं click करूँगा CSS reference पर end पर इस पर जैसे ही मैं click करूँगा तो मैं एक और page पर deduct हो जहाँगा जहाँ पर मैं तमाम जो CSS properties हैं उनको यहाँ पर देख सकता हूँ left hand side पर यहाँ पर मैं किसी भी property पर click करूँगा और उस property की जो description है जो उसकी detail है वो right hand side पर open हो जाएगी मैं यहाँ पर scroll down करूँगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं definition and usage section में यहाँ पर लिखा हुआ है inherited yes mean यह जो cursor की property है इसकी by default value inherit होती है इसके parent से यहाँ से मैं कोई और एक CSS property open कर लूँगा जैसे के मैं यहाँ पर basically border की property को open कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं इसकी definition और usage के section में आया हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसकी जो inherited value है वो no पर set है mean border जो है children by default अपने parent से border की value को inherit नहीं करते हैं मैं यहाँ पर code editor में आऊँगा और div1 को border set करूँगा 4 pixel solid blue मैंने इसे यह set किया और यहाँ पर browser में आके मैं यहाँ पर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर basically सरफ div1 को जो border रखी value है वो assign होई गया और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि जो div1 में जो p2 का element है यह अपनी border की value inherit करें अपने parent से तो basically मैं यहाँ पर आऊंगा और p2 को select करूँगा और यहाँ पर इसकी border की value को set कर दूँगा inherit पर जैसे के आप ते देखा कि by default इसकी value inherit पर set नहीं होती बाइडिफोल्ट इसकी value basically unset होती है कि null होती है जो browser में define हो वो इसकी value होती है लेकिन हम उसे change कर सकते हैं हम CSS में किसी भी property की value को inherit के set कर सकते हैं जिसका के मकसद यह होगा कि उस value को वो अपने parent में देखेगा और अगर वो value को इस तरह की है जैसे के color यहाँ से अगर मैं color को open कर लेता हूँ जैसे CSS में color की property है जो के by default भी inherited है जिसका inherited यहाँ पर yes लिखा हो है तो अगर उसके parent में उसकी value set नहीं होगी तो वो अपने parent के parent में देखेगा फिर अपने parent उस parent के parent में देखेगा और तब तक देखा जाएगा जब तक कि वो html tag तक नहीं पहुंच जाता और इन में से किसी पे भी अगर उस property की value लगी होगी जिसमें inherited true है तो उसको वो use कर लेगा लेकिन जैसे कि यह border की value inherit नहीं होती by default तो अगर मैं इसको यहां पर inherit set कर दूँगा border को मैंने inherit set कर दिया P2 पे तो अगर तो यहां पर div1 को border की value लगी हूई या تو यह उसको inherit कर लेगा और अभी क्यूंकब div1 को लगी हूई और neighborhood की value तो यह इसको inherit लेकिन अगर यह byl-fard ना लगी होती तो फिर ये इस div 1 के parent को check ना करता इसने सिर्फ और सिर्फ इसको check करना था और बार में जो इसकी default value है उस पे fallback कर देना था जो के inherited by default नहीं है तो इसने सिर्फ ये देखना था कि ओके div 1 को कोई border की value नहीं लगी हुई तो इस element को भी कोई border की value नहीं assign होगी यहां पर div 1 को border की value 4 pixel assign है तो मैंने यहां पर p2 को border की value भी inherit set कर दी यहां पर आके मैं refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि p2 को same border लग गया है जो के मैंने div 1 को दिया था और यहां पर अगर मैं इसका color यहां पर change करता हूँ कोई भी color रख देता हूँ यहां पर मैंने इसको यह color set किया refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहां पर भी उसकी color की value चेंज होगी लेकिन यही काम मैं इस p3 के साथ अगर करूँगा कि मैंने p3 को set किया border inherit पे तो यह सिर्फ और सिर्फ चेक करेगा कि इसका जो parent जो के div 2 है यह div 1 पे नहीं जाएगा यह div 2 के parent को check नहीं करेगा यह सिर्फ और सिर्फ यह देखेगा क्या इसको value लगी वी है इसका reason यह है कि जो border की property है वो default inherited नहीं है इस वज़ा से उसने अपने parent की parent को नहीं देखा जो यहां पे default inherited होगा वो अपने parent को देखेगा फिर उसके parent को देखेगा और जब तक उसको value मिलना जाए यहां फिर पूरा वो html तक पहुंचना जाए तब तक वो parents को देखता जाएगा कि कहीं से मुझे इसकी value मिल जाए यहां पे मैंने इसको inherit preset किया p3 को और यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं यहां पे मैंने refresh किया है लेकिन p3 को कोई border assign नहीं हुआ क्योंकि div 2 को यहां पर कोई border assign नहीं है मैं यहां पर अगर div 2 को भी select करके उसको भी border inherit कर दूँगा तो अब यहां पर जो main समयने वाली बात है वो यह है कि मैंने main border दिया है div 1 को जो के यह element है उसके बाद मैंने का div 2 inherit कर ले div 2 child है div 1 का तो यह inherit करेगा border की value div 1 से lastly मैंने का div 3 जो p3 है वो भी border की value inherit कर ले इसने inherit करना है अपने parent से जो के div 2 है जो के already अपनी border की value inherited कर रहा है div 1 से इस वज़ा से अब div 2 पे भी border की value आजएगी और p3 पे भी आजएगी यहां पर आकर refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इन तोनों पे भी border की value आजएगी एक दफा मैं फिर इसको repeat कर देता हूँ ताकि आपको fully clear हो जाए यहां पर basically कोई भी CSS की property है और आपने यह देखना है कि क्या अगर मैं इसको inherited पे इसकी value set कर दूँगा यहां फिर अगर मैं इसकी value set नहीं करता हूँ और इसके parent को इस same property की value assign करता हूँ जैसे कि यह color की property थी तो क्या इस parent के जो जितने भी child और descendant है जो उसके अंदर html elements में लिखे है वो उस property को उस property की value को inherit करेंगे के नहीं करेंगे तो आप सिरफ और सिरफ यहां पे इस page पे आएंगे इसका link basically मैं आपको देदूगा मैं आपको यह start जो property है इसका starting property का link दे दूँगा ताकि आप बाकी किसी भी property को यहां से check कर सकें सिरफ और सिरफ आपने उस property को open करना है और यहां पे definition और usage के section में इस चीज़ को confirm कर लेना है कि क्या उसकी inheritance value yes है के नहीं अगर वो yes है तो इसका मतलब है कि आप parent को value assign करेंगे वो property और उसकी value assign करेंगे तो उसके सारे childs automatically उस property को inherit कर लेंगे और इसका दूसरा जो important concept है वो यह है कि अगर यह no होगी और आप किसी child को inherit की value set कर देते हैं उस case में जैसे के border यह by default inherited नहीं है लेकिन मैंने यहां पे P3 को inherit पे set किया था और इसके parent में वो border की कोई value नहीं थी तो यह अपने parent के parent में चेक नहीं करेगा क्योंकि by default उसने inherit नहीं करना इसने सब parent पे चेक किया border की value यहां पे कुछ assign ना की जाए तो उसकी by default जो value होगी basically इस पे dependent होगी कि अगर तो वो inherited true है तो by default उसकी value inherit होगी लेकिन क्योंकि यह by default inherit नहीं है border की value यहां पर false है, no है तो इसकी जो default value होती है border की वो unset होती है और unset का क्या मतलब होता है वो हम अभी कुछ देर में study करेंगे नहीं यहां पे save करता हूँ और यहां पे आके basically इसे refresh करता हूँ तो यह आपको यहां से भी confirm हो गया end results है तो अभी तक हमने दो चीज़ों को clear किया कि inherit की जो property value है उसका क्या मक्सद है और हम यह चीज़ कैसे check कर सकते हैं कि कोई CSS की property वो by default inherited है कि नहीं है यह दो चीज़े हमने clear कर लिए next अब मैं आपको बताऊंगा कि CSS में property की initial value जो special initial value है उसका क्या मत्ता रहा है initial value को explain करने के लिए मैं यहाँ पर dev tools को open कर लोगा right click करूँगा और inspect पे click करूँगा इसका macOS पे short hand way है command options आई यह मैं press करूँगा तो इससे dev tools open हो जाएगा और यहाँ पर मैं elements के tab में आ जाँगा इसको मैं scroll up करूँगा थोड़ा सा और यहाँ से मैं किसी भी एक element को select कर लोगा मैंने यहाँ से यह P3 को select कर लिया और इसके computed यह जो styles का tab है यहाँ से मैं इसकी computed value में आ जाँगा और यहाँ पर मैं search करूँगा color की property को और यह मुझे show कर देगा कि color की property को जो final value assign हो रही है इस P3 element को वो क्या है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो pure red color है अब मैं वाफिस coded detail में आऊँगा और यहाँ पर basically P3 हमारा पहले ही selected है यहाँ पर मैं इसकी जो color की value है उसको set कर दूँगा initial पर यह special keyword है inherit की तरह ही इसकी एक special value है और इसकी value को set कर दूँगा initial पर मैंने इसकी value को set किया यहाँ पर initial पर save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इसका जो color है वो जो इसका default color था starting color उस पे revert हो गया और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि इसको जो final color की value assign हो रही है वो basically जो default इसकी starting value थी वो assign हो रही है जो कि black होती है text को जो default color लगता है वो black है इससे ये clear हुआ कि जब हम किसी भी CSS की property को initial पे set करते हैं तो वो जो उसकी starting value होती है यहाँ पर basically मैं comment कर देता हूँ कि इसको initial पे set करने की वज़ासे जो इसकी starting value है वो इसको assign होगी है जो भी उस property की starting value होगी वो उसको assign हो जाएगी यह काफी straightforward है यह समझ ले कि आपने अगर उस CSS की property को एक किसम का reset करना हो कि जो इसकी starting default value थी उसके यह वाफिज आ जाए तो उसके लिए हम initial का keyword use करते हैं हम उसका property को mention करते हैं और initial as a value assign करते हैं इससे उस property की जो value है वो reset हो जाती है जो कि उसकी starting value हो उस पे और color की जो starting value है वो black होती है आप color की तरह बाकी किसी भी CSS property की value को initial पे set कर सकते हैं जैसे कि अगर मैं यहाँ पर background color को select करूँ और उसकी value को initial पे set कर दो तो यहाँ पर visually आपको कोई change नजर आएगा यहाँ पर इसको और explain करने के लिए मैं इसकी parent div को font size apply करूँगा जो कि मैं इसे 40 pixel पे set कर दोगा save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि जो font size है वो भी by default inherited होता है में कि वो अपने parent div font size को apply करता है children's होता है मैं यहाँ पर वाफिज आके font size को यहाँ पर set कर दूँगा initial पे तो आप देखेंगे कि इसकी जो value है वो reset होके जो default 16 pixel होता है यहाँ पर मैं अगर search करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि by default जो पहला graph track होता है उसको font size 16 pixel assign होता है तो यह अपनी default value पे reset होगे तो यह initial जो special keyword है initial का उसका यह मतलब होता है वो reset को करता है value को reset the value to its starting value ओके यह इसका मतलब होता है next अब हम study करेंगे unset unset की value को जब हम study कर रहे हो तो यह चीज़ बहुत importance रखती है कि यह किस property पर define की गई है क्योंकि अगर वो property by default inherit करती है मीनकि यहाँ पर उस property का जो value inherited की value है वो yes लिखी हुई है तो unset का मतलब होगा अगर मैं उस property को unset कर देता हूँ तो जो property inherit करती है उसके लिए unset का मतलब होता है कि inherit पे उसकी value को set कर दो और जो property inherit नहीं करती उसके लिए unset का मतलब होता है कि उसे set कर दो initial पे ओके यह थोड़ा सा difference है unset की property ज़रा special है यह जो तो properties जैसे font size है यह by default इसका inherited की जो value वो true है यहाँ पर मैं आपको search करके दिखा देता हूँ font size और इसको मैं open करता हूँ एक new tab में और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि by default यह inherited true है mean यहाँ पर अगर मैं इसको unset करूँगा तो यह बिल्कुल same है कि जैसे मैं इसको कर दो यहाँ पर इसे मैं inherit और by basically यह दोनों काम अगर मैं ना भी करूँ तो भी end result same ही होगा यहाँ पर मैं इन दोनों को सबसे पहले मैंने दोनों को comment कर दिया save किया यहाँ पर आके refresh किया इसके मैं थोड़ा सा नीचे ले होंगा refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं इसका font size 40 pixel हो गया और इस पर मैंने यहाँ पर three dots पर click किया है three dots पर और इस पर click किया है तो यह इसकी location change कर देगा यहाँ पर basically मैंने p3 को select कर लिया है और computed value वो अपर लिया है हो और यहाँ पर font size आप देख सकते हैं कि 40 pixel यहाँ पर assign है मैं यहाँ पर inherit font size को inherit कह देता हूँ save करता हूँ refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं अभी भी font size 40 pixel है और अगर मैं इसको unset कर देता हूँ तब भी आप देखेंगे और मैं ताकी एरन खतम हो इसको पल लाके ऐसे comment कर दोगा refresh करूँगा तो अभी भी यह 40 pixel पर ही set है mean कोई भी property जिसकी inherited value जो by default inherit करती है अपने parents से यहाँ पर जिसका inherited की value yes होगी उस पे अगर आप unset set कर देंगे तो वो बिलकुल सेम होगा जैसे कि आपने उसे set किया है inherited ये और अगर वो by default inherit नहीं करती जैसे कि यह border की property है यहाँ पे हमने open की हुई थी यह inherited इसका no है अगर border की property को मैं unset set करूँगा तो उसका मतलब होगा कि मैंने उसको initial पे set कर दिया है mean unset और initial ये दोनों same है border के लिए क्योंके वो by default inherit नहीं करती यहाँ पे मैं लिख देता हूँ for those properties which inherit by default और इसको मैं नीचे ले आऊँगा और इसको मैं लिख दोगा यहाँ पे line देख और यहाँ पे which do not okay for those properties which do not inherit by default unset is equal to initial और जो properties inherit करती है उनके लिए unset equal है inherit का तो ये difference आपको पतावना चाहिए अभी तक हमने 3 special values को study किया है inherit जिसका मतलब होता है कि जो भी इसके parent को इस property की value लगी हुई है वो ही value इस children को भी लग जाए initial जो के reset करता है basically यहाँ पे space आने चाहिए थी reset the value जो इसके starting value होती है वहाँ पी reset कर देता है unset ये special है basically जो values inherit करती है by default उनके लिए इसकी मतलब होता है inherit और जो by default inherit नहीं करती उनके लिए इसका मतलब होगा initial next हम last special value को study करेंगे revert और उसी के साथ आज का हमारा lecture कम्प्लीट हो जाए unset की value की तरह revert की value भी इस पे dependent है कि ये inherit उस property का by default true है के नहीं लेकिन एक जो difference है इन दोनों में वो ये है कि जो value by default inherit करती है अगर मैं उनको इसे मैं यहां तक basically comment कर दूँगा और इन comments को close कर दूँगा और इसे यहां पर paste कर दूँगा ताकि आपके record के लिए वो चीज़ वहां पर दे और यहां पर अब मैं इसे font size तक ले आऊँगा font size inherit और यहां पर इसको यहां पर आके refresh करूँगा यह आ गया और color क्योंके मैंने remove कर दिया है तो वो भी by default inhabit पर चला गया पहले मैंने initial किया हुआ था इस वज़ा से वो reset हो रहा था अगर मैं इसे reverse करूँगा यह special value है और इसके लिए मैं इसे basically copy कर लूँगा क्योंके यह almost same होने वाला है एक difference के चोड़ के जो properties by default inherit करती है उनके लिए reverse का मतलब inherit ही है तो यह बिलकुल same है जिस तरह की unset कर दी है लेकिन यह unset से different यहां पर होती है कि जो properties by default inherit नहीं करती जैसे कि border की value है यह बाकी जो भी property जो by default inherit नहीं करती वो उसको जब हम revert पे set करती है तो उसका मतलब initial नहीं होता बलकि उसका मतलब यह होता है कि जो browser ने जो current browser है उसने जो उसकी value set की हुई है उस value पे इसे set कर दो example के तोर पे अगर chrome browser ने सिर्फ example के तोर पे यह कह रहा हूँ border की default value को अपने अंदर set किया हुए कि जो default border है वो two pixels solid red है और जो firefox है उसने set किया हुए border की value को कि जो default browser ने border की property की value को set किया हुए वो यह है कि four pixel dashed blue है तो जब मैं किसी element पर border को set करूंगा reward पर और इसे मैं comment कर देता हूँ जो code है वो chrome पे open होगा तो उसका मतलब होगा कि उसका border जो है वो set हो जाएगा two pixel solid red पर और अगर वो firefox में open होगा तो उसके जो border की value हो जाएगी वो four pixel dash blue do set हो जाएगी और यह सिर्फ और सिर्फ मैंने example के तोड़ पर बताया है कि यह browser पर dependent होते हैं कि browser ने उस property की value को क्या set किया हुआ है क्या define किया हुआ है यह reward non inherited properties को initial पर set नहीं करता यह difference है unset और reward में मैं यहाँ पर इसे save करूँगा और यहाँ पर आके refresh करूँगा और क्योंके basically मैंने यहाँ पर border को revert किया है और font size को भी revert किया है और font size by default inherited है यहाँ पर yes लिखा हुआ है तो इसका मतलब exactly same हो गया है कि जैसे मैंने यहाँ पर inherit लिखा हूँ यह बिलकुल same है इस वज़ा से अभी भी इसका font size है वो 40 pixel की है यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इसी के साथ हमने आज की वीडियो में यह 4 special values को study किया जिसमें inherit, initial, unset और revert यह special CSS values हैं जो कि हम किसी भी properties को दे सकते हैं last वीडियो को finalize करने से पहले मैं आपको एक special CSS property दिखाऊंगा जिसको use करते होएं हम किसी भी HTML element की हर एक CSS property की value को इन चारों में से किसी एक value पर set कर सकते हैं अगर आप किसी HTML element की हर एक CSS property को inherit, initial, unset यां, leverage की value पर set करना जाते हैं और बाद में अपनी कोई styling उस पे apply करना चाते हैं तो इसके लिए हमारे पास CSS में एक special property है जिसका आपका नाम hopefully आपने guess कर लिया होगा all है, मैं यहां पर all लिखोगा और यहां पर basically मैं कुछ भी इसको set कर सकता हूँ जैसे कि initial पर मैंने set कर दिया और क्योंके मैं इसको बाद में लिख रहा हूँ और यहां पर font size को revert जिसका मतलब के inherited values के लिए inherit होता है, वो पहले लिखा हुआ है तो यह font size को भी revert कर देगा initial value पे यहां पर all हर एक CSS property को select करके उसकी value को set कर देगा initial के लिए, इसलिए by default और जब भी हम all को use करें तो यह पहली line होती है CSS code block में और उसके बाद हम जो specific basically property को value देदी हो वो बाद में assign पर यहां पर पहले मैं आपको end result दिखा देता हूँ कि अभी क्या end result है all के बिना और यहां पर जब मैंने all को initial पे set कर दिया और क्योंकि font size जो मैंने specific set किया था वो पहले आ रहा है यह override हो जाएगा इसकी वज़ा से यहां पर refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यहां पे हर एक चीज जो है वो initial पे set हो गई है और एक चीज आपने note की होगी जो मैं आपको clearly यहां पे दिखा देता हूँ यहां पे अगर मैं सिर्फ और सिर्फ font size को initial करता हूँ font size और border को initial पे set करता हूँ sorry, यहां पर initial करता हूँ save, refresh तो यह अभी भी इस नीचे वाली line पे है इसका मतलब कि जब मैंने यहां पर all को initial पे set किया तो इसने हर एक css की property को initial set कर दिया जिसमें के इसने display की value को भी initial पे set कर दिया और display की value की जो reset value है तो है inline इस वज़ा से आप देख सकती है कि जब मैंने all को initial पे set किया और उसने हर एक css की property को reset कर गिया जिसमें display की property भी सामिल थी तो उसकी value यहां पर मैं आपको search करते दिखा सकता हूँ और display inline हो गया तो इसी के साथ हमने all की जो special CSS की property है उसको भी study कर लिया जैसे के मैंने आपको बताया जब भी हम को CSS का block रिखें और इस property को use करना चाहें तो यह सबसे पहली property होनी चाहिए ताके हम जो भी style को revert, reset करना है वो सबसे पहले कर ले और उसके बाद जो specific styling हमने apply करनी है वो properly implement हो तो यह proper तरीका होता है ना कि अगर आप अपनी specific styling पहले implement करके end पे आके उसको revert, unset या initial कर देंगे तो वो साथ ही आपकी styling remove हो जाएगी यहाँ पे refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि display तो inline पे set हो गया यहाँ पर लेकिन क्योंकि font इसको मैंने revert किया था जो कि inherited values के लिए equal होता है inherited के तो उसने अपने parent का font site inherited कर दिया तो यह इसका final result है lastly मैं आपको यह बताऊँगा कि आप यह कैसे check कर सकते हैं कि कि CSS property की जो default value है जो कि जब हम initial पे set करें तो किस value पे वो set होगी यह आप कैसे check कर सकते हैं इस चीज़ को confirm करने के लिए कि जब आप basically किसी भी CSS property की value को initial पे set करते हैं तो कौन सी value assign होती है उसकी reset value क्या है यह बहुत ही असान है आप यहाँ पे basically एक simple सा document बना ले और उस में जो अपने custom styling है उनको बस remove कर ले यह तरीका होगा यहाँ पे basically मैंने सारे custom styling को remove कर लिया इसको भी मैंने यहाँ पे comment कर दिया हाद एक चीज़ को और आप select all करें और all properties को set कर दे initial पे यह किया और यहाँ पर आके browser में आके refresh कर दे और अब आप किसी भी element को जैसे के div को select कर ले और जिस भी property की आप value को check रिना चाहते हैं जैसे मैं check कर रिना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो background की property है क्योंकि यहाँ पे assign नहीं होई मैं show all पे click करूँगा इसका मतलब यह होगा कि वो property मैंने assign की है या नहीं की क्योंकि हर एक property by default हर एक element को assign हो रही होती है सिरफ और सिरफ computed by default हमें वो properties show कर वाता है जो हमने style के थरूँ उसको assign की हो आप computed में यहाँ पे show all कर लेंगे तो यह हर एक CSS property जो कि उस element को assign हो सकती है वो आपको show कर देगा और क्योंकि background एक div element को assign हो सकता है इस लिए हम उसकी value को यहाँ पे check कर सकते हैं और यहाँ पि बिसिकली मुझे से देखना परेगा यह basically उसकी जो default values है उनको show कर रहा है और short hand property इस वज़ा से show नहीं कर रहा क्योंकि short hand property हमारे styling के लिए है by default CSS जो है वो short hand property नहीं बलकि जो complete हमारे पास individual properties है उनको use करता है जैसे मैं यहाँ पर border को search करूँगा तो आप देख सकते हैं कि border की short hand property यूज नहीं हो बलकि left, right, top और bottom ये use हो गए है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो background अगर color की बात की जाए तो उसकी जो value है वो set हुई हुई है transparent पे ये basically एक special value है R, G, B, A और ये हम future video में study करेंगे properly CSS में ये CSS function है हम CSS functions की जब video आएगी तो इसको और बाकी भी जो CSS में functions available है उनको properly study करेंगे अभी के लिए आप इसको समझ रहें कि ये transparent के equal है और transparent क्या है ये हम next video में study करेंगे और यहाँ पर background color की जो value है वो transparent पर set है ये basically एक special CSS function है R, G, B, A ये हम properly study करेंगे जब हम CSS functions पर बात कर रहे होगे अभी के लिए आप इसको याद रख लें कि ये जो है equal है transparent के और यहाँ इसी लिए हमें कोई भी background color जो है नजल में ही आ रहा है ये थी आज की वीडियो इस वीडियो में आपने सीखा कि CSS में जो special chart property value types होती है inherited, initial, unset, on, reward उनका क्या काम है और उनको आप किस जगा यूज़ कर सकते हैं उसके लावा आपने CSS में all जो special property है जो कि हर एक CSS property को select करती है उसको study किया कि उसको use करते होए आप हर एक property की value को reset कैसे कर सकते हैं उसके लावा आपने ये देखा कि आप किसी भी CSS property को कैसे check कर सकते हैं कि वो by default inherited है या नहीं है और lastly मैंने आपको ये बताया कि आप जब किसी भी CSS property को initial पर set करते हैं तो उसकी जो unset, reset value होती है वो क्या होती है और आप उसको chrome dev tools use करते हो भी किस तरह identify करते हैं वीडियो के related कोई भी question हो तो please उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करना ना बुलें इस तरह की और बहुत सी videos आने वाली हैं हमने already HTML fundamentals के part को complete कर ली है और currently हमारा CSS fundamental का part भी almost complete होने पे आ गया है जब हम ये दोनों parts को complete कर लेंगे तो उसके बाद हम कुछ websites की layout को clone करेंगे जिसमें के मैं आपको जो best practices होती है responsive design ये सारी चीज़ों को clear करवाँगा और जब ये काम हम कर चुके होंगे तो उसके बाद फिर हम start करेंगे JavaScript के साथ तो इसलिए चैनल को ज़रूर subscribe करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो के notification मिलता रहे मैं आपसे मिलूँगा next video में सब तक के लिए यालना आफिस don't forget to like this video and also subscribe to my channel करें न सक्क अर्ड़क्ल थामा आफबस द चैनल करें पर आफिस असलाम अलेकुम मैं हो एसल महमूद और वेलकम टो जायॉंस लास्ट वीडियो में हमने चार स्पेशल CSS प्रोपर्टी वैलियूस को स्टेडी किया था जिसमें इनहेरिट, अनिशियल, अनसेट और रिवर्ट को हमने स्टेडी किया था आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा CSS में जो कलर रिलेटिट प्रोपर्टी होती है वो कौन कौन सी वैलियू एकसेट कर सकती है जिसमें के जो कलर वैलियूस हम स्टेडी करेंगे उसमें शामिल है यह सब हम आज की वीडियो में कवर करेंगे चलते हैं वीडियो किदा रहूंगा मैं यहाँ पर Chrome Browser को उपन कर लूँगा और साथ ही Code Editor को उपन कर लूँगा लास्ट टाइम हमने यहाँ तक स्टेडी किया था जिसमें के हमने यह चार Special Values को स्टेडी किया था अभी के लिए मैं इसको यहाँ पर रिसेट कर लूँगा और यहाँ पर लिख दूँगा CSS Color Properties Values ओके Save और यहाँ पर मैं इसको भी साथ ही सेट कर लूँगा रिफ्रेश करूँगा और यह हमारे पास Default यहाँ पर आ गया सबसे पहले मैं आपको Pre-Defined Color Values के उन्तलिक बताऊँगा जिसमें के मैं यहाँ पर H1 को स्लेक कर लूँगा और Color की Property पे उसको Assign करूँगा यह जो भी चीजे मैं आपको आज बताऊँगा यह Basically कोई भी Color Related Property पे Assign हो जाएगी जैसे के Background Color, Border Color और भी कोई भी ऐसी Property जो के Color Related Value को Accept रहती है उस सब पे यह Assign किया जा सकता है मैं अभी सिरफ Education Purpose के लिए Color की Property को यूज़ करूँगा और Pre-Defined Color Values Basically जो के Colors के नाम है जैसे Black और इसके अलावा आप यहां पर यह सारे देख सकते हैं जो मुझे यहां पर Pre-Defined Color Values में दी हैं यह Auto Complete अगर आपके पास ना आगा हो तो Windows User यहां पे Cursele लाके Basically Column के बाद और सेरनी Column से पहले इसके Center में Cursele को रखेंगे और Control प्लस Space दबाएंगे और उनके पास Auto Complete शोओने लग पड़ेगा Mac OS User Option प्लस Escape की दबाएंगे तो उनके पास Auto Complete शोओने लग पड़ेगा और यहां पर वो Pre-Defined जो Color Values हैं उनको मेंसे कुछ भी यूज़ कर सकते हैं जैसे कि यह जो भी Color Value है उसको यूज़ कर सकते हैं और यह इसका Special एक नाम है मैं इसको Save करूँगा, Refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि वो Color यहां पर Assign हो गया Next अब मैं आपको बताऊंगा कि Current Color Value और Transparent as a Color Value उसको कैसे यूज़ करते हैं Current Color, CSS Color Related Properties के लिए एक Special Value है जो के बेसिकली यहां पर मैंने यह Color की प्रोपर्टी को इसके एक्वल Assign किया है और मैं चाहता हूँ कि मैं इसको एक Border दो जिसे कि मैं 10 पिक्जर Solid Border यह मैंने ऐसे Border Assign किया अगर मैं इसको As It Is Refresh करूँगा तो आप यहां पर देख सकते हैं कि जो Border Color है वो By Default जो मैंने Color इस Element को Color की Property पे Value दी है उसको Accept कर रहा है यहां पर Basically मैं अगर इसे Red Set कर देता हूँ, Refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि वो Change हो गया तो By Default जो Border की Property को Value लग रही होती है वो लग रही होती है Current Color यह Basically एक Special Value है जो के इस Element को जो Color की Value Assign होती है वो यहां पर Output करता है, मैं इसको Save करूँगा और Refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं कि End Result हमारे पास फिर Same आगया जो के By Default हमारे पास आगया तो यह हमारे पास Current Color की Value है इसके अलावा हमारे पास जो एक और Keyword है, Color के लिए वो है Transparent मैंने इसको Set करूँगा और Save करूँगा तो Basically, Hopefully आपने Guess कर ली होगा, यहां पर Refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि मुझे Border पर नजर नहीं आ रहा Transparent का मतलब होता है कि Invisible Border ओके यह दो Keywords है Current Color और Transparent Current Color का मतलब होता है कि जो Color की Value Assign है, उसकी Value को Output कर दो यहां पर यह Basically आपके लिए Useful थाबित हो सकती है कि अगर आप यहां पर आपके पास एक Div हो मेरे पास एक Div है और उसके अंदर मेरे पास Paragraph टैग है जिसमें मैंने कुछ Text लिखा हुआ है Chlorum मैंने Text लिखा हुआ है और यहां पर Basically मैं इसको Class देता हूँ Div 1 इसको यहां पर आके . Div 1 और इसको Color Assign करता हूँ Green और थोड़ी Padding दे देता हूँ ताके बिसिकली जो टैग है और Div क्या जो बॉर्डर है उसमें थोड़ी स्पेस हो मैं इसको ज़रा Padding दे देता हूँ 30 पिक्जल Save यहां पर रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहां पर आ गया है और Paragraph Tag को जो Div 1 के अंदर Paragraph Tag है उसको Background Color मैं दे देता हूँ White इसका Reason मैं आपको अभी बता रहता हूँ यहां पर बिसिकली अभी रिफ्रेश करूँगा कोई चेंज नहीं होगा लेकिन यहां पर आके मैं बिसिकली इसका Background Color सेट करूँगा Front Color के यह बिसिकली आउटपुट करेगा यहां पर जो भी वैल्यू मैंने Color को सेट की हुई है इस Element पर Save, Refresh तो आप देख सकते हैं कि जो Div है उसका Background Color किया हो गया जो कि मैंने Color और मैं यहां पर सरफ एक जगा पर इसको चेंज करूँगा कुछ भी यहां पर मैं Color Value लिख सकता हूँ यहां पर मैं Hover करूँगा और कुछ भी इसकी Value यहां पर सेट कर दिखा हूँ Save, Refresh तो आप देख सकते हैं कि Automatically दोनों चीज़े जो हैं वो Update हो गई इस तरह कि Use Cases में यह जो Current Color है यह आपके काम आ सकता है यह Output करेगा जो भी Value आपके Color के Property को Assign होई होगी Next अब हम Study करेंगे Hex Code as a Color Value अभी तक जो Color Set करने का तरीका मैंने आपको बताया है वो यह Pre-Defined Color Values को Use करते होगे हैं अभी के लिए इसको Ignore कर देते हैं इसको हम अभी Study करेंगे कुछ देर तक यहाँ पर मैं Green इससे सेक्र देखाओ Save Refresh अभी तक हमने सिरब Pre-Defined Color Values को Use किया है लेकिन Pre-Defined Color Values में हमें हर एक किसम का Color नहीं मिल सकता उस Case को Fulfill करने के लिए हमारे पास Hex Code, RGBA और HSL ये तीन Methods हैं जिसके तरू हम जो भी Color Value चाहें जिस भी Opacity के साथ चाहें अपनी Color Value को Set कर सके हैं अभी मैं आपको सबसे पहले यहां पर बताऊंगा Hex Code के साथ Hex Code basically Hash के साथ स्टार्ट होता है और उसके बाद 6 डिजट का Code आपने लिखना होता है ये 6 डिजट का Code एक Special Color Value को Represent करता है जिसमें कि पहले 2 डिजट रेड कलर को Represent कर रहे होते हैं यहां पर मैं इसको Define कर देता हूँ पहले 2 डिजट हैं वो Red को Define कर रहे होते हैं बाद में 2 डिजट ग्रीन को Represent कर रहे होते हैं और फिर 2 डिजट ग्लू को Represent कर रहे होते हैं यहां पर Zero का मतलब होता है कि वो Color absence है पूरी तरह से अगर आप तीनों को Zero के Equal रख देंगे तो Black Color होगा और Full अगर वो Color आपको चाहिए तो आप F को Use करती है Small F या Capital F दोनों Equal है Save करूँगा अभी क्योंकि मैंने यहां पर पहले 2 डिजट को F के Equal रखा है इसको as such basically आपको understand करने की ज़रोत नहीं है क्योंकि हमें as a developer designers की तरफ से Color Quotes मिलते हैं जिनकों के हमने use करना होता है यहां पर जो चीज आपके समझने वाली है वो यह है कि हम hex quote के जरीए अपनी Color Value को assign कर सकते हैं यहां पर मैं इसको save करूंगा refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि वो set हो गया अगर आप इसकी opacity को भी control करना चाते हैं तो आप 6 की बजाए 8 digits को use करेंगे जिसमें के आखिर वाले 2 digits जो हैं वो opacity को represent करते हैं 00 अगर मैं end पर लिख दूँँगा तो उसका मतलब है कि zero opacity fully transparent color save, refresh तो आप देख सकते हैं कि यहां तो कुछ नजर नहीं आ रहा और अगर मैं यहां पर double F use करूंगा तो इसका मतलब है full opacity यहां पर आकर refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि वो fully visible है यह थी हमारे पास X code जिसमें first दो digits red को represent करते हैं फिर green को, फिर blue को और add वाले दो digits opacity को represent करते हैं मैं यहां पर पूरे spelling लिखते था हूँ red, green, blue और lastly opacity ओके next अब हम study करेंगे RGB और RGBA color value lastly hex color code value में आप double की बजाए single digit भी use कर सकते हैं में पहला जो digit होगा फिर वो red को represent करेगा फिर second digit green को और third digit जो होगा वो blue को represent करेगा और lastly fourth digit जो होगा वो represent कर रहा होगा इसकी opacity को यहां पर अगर मैं first वाले को F के equal कर देता हूँ और last वाले को F करता हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह full जो है red color बग लिए है ओके तो यह hex color code की short form है जिसमें हम double digits की बजाए single digit को use करते हैं basically double digits में हमारे पास control ज्यादा होता है और इसमें सिर्फ और सिर्फ हम यहां तो full जा सकते हैं यहां मैं जा सकते हैं बीच में भी जो values होती है लेकिन control ज़रा कम हो जाता है save करूँगा यहां पर refresh करूँगा तो आप देख सेकते हैं end result मैं यहां पर first F को zero कर दूँगा और last F को mean के full value set कर दूँगा तो आप देख सेकते हैं इसका जो color है यहां पर blue हो गया refresh करूँगा यहां पर भी blue हो गया next अब हम study करेंगे RGB और RGB A as color value RGB और RGB A color value भी hex code की तरह ही है almost तो CSS functions यह basically CSS functions में से हैं CSS functions जो specifically color functions हैं okay मैं इनके spelling बस से कर देता हूँ next जिसमें के हमारे पास RGB और RGB A है start करते हैं RGB से यहां पर मैंने color को set किया और RGB यह मैंने set किया R stand for red G for B और sorry G for green mean और B for blue mean यहां पर जो पहली इसमें जो चीज़ चेंज होती है hex color code से वो इसके unit है जो यह accept करता है यह basically alpha pets को accept नहीं करता है बलकि जीरो से लेके यहां पर मैं लिख देता हूँ जीरो से लेके 255 तक digit को जो number digit है उसको accept करता है जिसमें 255 का मतलब होता है full और zero का मतलब होता है कि complete access यहां पर अगर मैं 255 करूंगा और फिर मझे green को represent करना होगा उसको मैंने null कर दिया zero और साथ में blue को भी उसको मैंने zero कर दिया तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो color बना है यह red color बना है यहां पर मैं इसे save करूंगा और यहां पर आके refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं यहां पर यह value यहां पर इसे green में convert परने के लिए मैं पहले red की value को zero कर दूंगा और green की value को 255 कर दूंगा full value save करूंगा refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यह green होगे next RGBA ये बिलकुल सेम है RGB की तरह लेकिन इसमें end पे A आ जाता है जो के alpha या opacity को represent करता है जो के हम यहाँ पर एक और कॉमा लगाके zero से लेके one तक ये accept करता है zero का मतलब है complete transparent और one का मतलब है full करता हूँ refresh करता हूँ ये same result है यहाँ पे zero कर दूँगा तो ये basically fully transparent हो जाएगा और अगर मैं यहाँ पे 0.5 कर दूँगा तो ये semi 50% transparent हो जाएगा next अब हम study करेंगे HSL और HSLA color value यहाँ पे मैं इसे comment कर दूँगा और नीचे आके HSL और जो हम दूसर से study करेंगा HSLA ये दोनों भी CSS function ही है और color functions है इसको मैं as it is यहाँ पे लिख दूँगा और ये basically जो represent करते हैं वो ये है यहाँ पे मैं एक enter HSLA जहाँ पर कि H जो represent करता है वो represent करता है U को जो S है वो represent करता है saturation को और जो L है वो represent करता है lightness को lastly जो A है वो represent करता है alpha को यहाँ पिर opacity को ओके यहाँ पर मैं color define करूंगा और यहाँ पर इसकी value को set करूंगा HSL अभी के लिए और यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैं रहे एंटर किया वो कहरा है hue saturation or lightness hue basically color value को represent करती है जो के 0 से लेके 360 तक होती है जिसमें 0 और 360 equal होते हैं red के 0 या 360 value equal होती है complete red के 120 equal होता है complete green के और 240 equal होता है complete blue के और इसके दर्मियान जो भी value करेंगे वो फिर colors का mixture होगा उसके बाद जो saturation है वो basically 0 से लेके 100% तक हो सकती है जिसमें के 0 का मतलब है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जिसमें के 0 का मतलब है gray उसमें layer होगी complete gray scale हो जाएगा और 100% का मतलब है full color जो हमारा color होगा उसकी value as it is last में lightness वो हमारी 0 से लेके 100% हो सकती है जिसमें के 3 values most important है 0 का मतलब है full black 50% का मतलब है full color और 100% का मतलब है full white 50% को आप इस तरह consider कर सकते हैं कि ना वो black होगा और ना ही white होगा जिस तरह color की value शोनी चाहिए उस तरह होगी lastly यहां पर मैं उपर लिख भी देता हूँ कि यह किस-किस को explain कर रहा हूँ hue को saturation को lightness को और lastly alpha को लिख देता हूँ जब फिर उस पर हम जाएंगे उसको study दो यह basically zero से लेके one तक हो सकता है similar जिस तरह कि हमने last study किया था zero mean full transparent और one mean full color okay यहां पर मैं hue की value जैसे कि मैंने आपको बताया कि zero और 360 represent करते हैं red को तो मैं यहां पर 360 कर दूँगा red color के लिए और saturation यहां पर basically percentage का sign होना चाहिए आपने saturation की कोई भी value assign करनी है तो percentage का sign रिक्वाया same lightness के लिए भी यह sorry मैं सो गया था यहां पर saturation मैं कहा देता हूँ 0% और lastly lightness को भी मैं कहा देता हूँ 0% क्योंके color तो red मैंने define की है लेकिन saturation मैंने zero कर दी है तो मतलब gray scale हो जाएगा लेकिन उसके बाद मैंने lightness को zero कर दी है तो black color हो जाएगा refresh करूँगा तो यहां पर आप देख सकते हैं black color है मैं यहां पर basically इसको lightness को null करने के लिए या फुल color लाने के लिए मैं 50% यहां पर value दूँगा 50% भी यहां पर value save और यहां पर आके refresh करूँगा ब्राउजर में तो आप देख सकते हैं कि अब gray color आ रहा है क्योंकि अब यहां पर lightness की वज़ा से तो full color आ रहा है लेकिन gray scale यहां पर zero की वज़ा से gray scale आ रहा है इसको मैं अगर 100% कर दूँगा जिसका मतलब है saturation का full color save करूँगा refresh करूँगा तो अब red आएगा और यहां पर आप देख सकते हैं कि अब red आ और इसी तरह basically यहां पर अगर मैं 240 कर दूँगा तो वो blue के कर दूँगा इसके बाद next हमारे पास जो है SHLA जिसमें के last alpha को represent करता है यहां पर एक और comma डालके zero कर दूँगा तो यह fully transparent हो जाएगा one कर दूँगा तो यह full color हो जाएगा यह हमारे पास कुछ color values हैं जिनको हम use कर सकते हैं किसी भी तरह का color अपनी HTML elements को assign करने के लिए चाहे वो border color हो background color हो text color हो यह कोई भी all value हो जो के color value को as यह कोई भी all property हो जो के color value को accept कर सके यह थी आज की वीडियो hopefully आपको वीडियो पसंदा ही होगी वीडियो के related कोई भी question हो तो please उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like, share and comment करें channel को subscribe करें मैं आप से मिलूँगा next video में तब तके लिए Allah आपिस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum मैं हूँ Aysan Mahmoud and welcome to Zions last video में हमने study किया था कि हम CSS में जो color related properties है जो के color value को accept कर सकती है उन में हम क्या-क्या value पास कर सकती है जिसमें हमने RGVA, HSLA, current color, transparent, hexa color और भी काफी कुछ study किया था आज की वीडियो से हम एक बहुत ही important concept को start करने लगे है CSS units basically CSS में बहुत सी ऐसी properties है जो के length को as a value accept करती है जिसमें width, margin, font size, padding और भी बहुत ही जैसे के border width काफी ज्यादा properties इस तरह की है जो के length को जो के एक number और उसके साथ कोई unit होता है जो के pixel, em, ram, inch, centimeter या कोई भी और unit हो सकता है उसको as a value accept करती है आज की वीडियो में आपको एक basic सा overview दोगा के कौन-कौन से CSS units available है और उसके बाद next वीडियो से हम properly पहली type से start करेंगे चलते हैं वीडियो की तरह मैं यहां पर chrome browser को open कर लोगा और यह sheet जिसका link आपको description में भी available होगा उसमें अभी तक हम में almost 60 CSS properties को cover कर ली है काफी ज्यादा CSS selectors, almost जितने CSS selectors थे उनको cover कर ली है और कुछ special types को जो value हैं उनको study कर ली है आज की वीडियो में वैंने यह एक नई sheet इसमें sub sheet बनाई है जिसमें के CSS units में हमारे पास दो types के CSS units होते हैं absolute length और relative length absolute length units में हमारे पास cm, cm, mm, mm, in, inches, px, pixel, pt, point और pc, pka यह basically हमारे पास total 6 units हैं जो के absolute length में हमारे पास available होते हैं जिसमें बाकी जो units हैं pixel को चोड़के बाकी सारी units mainly हम print media में use करते हैं जब हमने कोई print के लिए document बनानी हों web design में mainly हम सिरफ और सिरफ pixel को use करते हैं next relative units relative length units में हमारे पास em जो के relative होता है current element के font size के ram जो के relative होता है root element के font size के vw जो के relative होता है viewport की width के vh जो के relative होता है viewport की height के vmin जो के relative होता है जो भी unit smaller हो जो भी dimension smaller हो mean एक screen पे अगर मैं इसको resize करता हूँ यहां पर इस तरह से अब इसकी जो height है वो कम है इसकी width से तो vmin इस case में मुझे इसकी height लाके देगा और vmax basically vmin के opposite है के जो dimension बड़ी होगी viewport में उसको लाके देगा इस case में width होगी क्योंके width height से ज्यादा है lastly हमारे पास है percentage जो के relative होता है parent element की property के जो भी property आप child element पर use कर रहे हो उसकी जो value same property की के basically आपने child को width देनी है और percentage में देंगे तो वो width relative होगी उसके parent के width के यह हमारे पास units ते इसको मैं full screen कर लेता हूँ यहां पर हमने इनका basic सा overview किया next video में हम start करेंगे absolute units में से जहां पर मैं आपको इन सबको एक दफा यूज करके दिखा दूँगा लेकिन क्योंके मैंने जैसे बताया कि absolute units में से website design में हम सिरफ और सिरफ pixel यूज करते हैं और relative units में से हम यूज करते हैं ज्यादा तर EM, RAM और percentage इन तिनों के अलावा कभी कबार हम VW और VH भी यूज करते हैं लेकिन mostly हमारे पास सब यह 4 units जो हैं वो web development में mostly यही यूज होते हैं pixel from absolute unit और M, RAM और percentage from relative units next video में हम start करेंगे absolute units से और मैं आपको सब units को use करके दिखाऊंगा कि उनका end result क्या होता है यह थी आज की वीडियो hopefully आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो के related कोई भी question हो तो please comment section में उसको mention करें मैं उसका जवाब दूँगा video को like share and comment करें इस तरह की और बहूसी videos आने वाली है हम बहुत डल जावस्किप का course भी तरौनी वाले है तो उस course से फाइदा उठाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना नह भूले ताके जैसे ही हिए worldly zeggen हो आपको उसका notification मिल जाय कि मैं आपसे मिलूँगा नेक्स वीडियो में, सब तक के लिए लावस्तु असलाम अलेकुम, मैं हूँ आसे महमूत, और वेलकम तु जायोज्स। लास वीडियो में हमने study किया था, कि css में length के कौन-कौन से units होते हैं, जिसमें के हमने absolute units और relative units को discuss किया था, सिर्फ के कौन-कौन से types हैं और कौन-कौन से units हमें available हैं आज की वीडियो में हम Absolute Units से स्टार्ट करेंगे और मैं आपको हर एक Absolute Units को यूज़ करके दिखाऊंगा और फाइनली हम इस चीज़ का decision करेंगे कि हम अपती वेब development में कौन सा यूज़ प्राइमरली यूज़ करेंगे चलते हैं वीडियो की तरह Absolute Units से स्टार्ट करने के लिए मैं यहां पर Chrome Browser को उपन कर लूँगा और साथ ही Code Editor को भी उपन कर लूँगा Last time हमने यहां पर Colors तक Study किया था जिसमें के हमने Colors की Different Values को Study किया मैं यहां से इसी डॉकुमेंट को Reset कर लूँगा और CSS Length Units Absolute ओके Save और यहां पर इसे भी Refresh कर लूँगा यहां पर मैं वाफिस होंगा और Refresh करूँगा तो यह हमारे पास End Result है इस पूरे सेक्शन में जब तक हम Units पे बात कर रहे होंगे एक चीज़ बहुत ही Important है कि आपको यह Dev Tools अच्छे से यूज़ करना आता हो आप Right Click करें और Inspect करें और यहां पर जिस भी Element को आपने देखना हो यहां से यह Element Selector है मैं आपको इसे दिखा दता हूँ यह Element Selector है इस पे आपने क्लिक करना है और जिस Element को आपके देखना है कि उस पे CSS की कौन सी प्रोपर्टी लग रही है उस प्रोपर्टी की क्या वैल्यू है आप उस Element पे होवर करेंगे और क्लिक करेंगे यह उस Element को स्लेक्ट कर लेगा स्लेक्ट करने के बाद यहां पर स्टाइल्स के टैब में जो राइट हैंस राइट पे आ रहा है वहां पर आप देख सकेंगे कि स्टाइल्स के टैब में जितनी भी CSS की प्रोपर्टी इस पे लग रही है और साथ में बॉक्स मोडल इस Element का हमें शोगा लेकिन जो फाइनल कंप्यूटिट प्रोपर्टी है जैसे कि यह फाइनल प्रोपर्टी नहीं है जो इसको लग रही है मैं यहां पर आऊंगा कंप्यूटिट प्रोपर्टी में और यहां पर जिस भी प्रोपर्टी की CSS प्रोपर्टी की मुझे final value देखनी है by default आपका ये show all uncheck होगा इस तरह से और आप अगर कोई property search करेंगे तो chances है कि वो property show ना हो तो आपने ये show all को check करेंगे है ये हर एक CSS property जो कि इस element पे लग सकती है और लगती है browser में उसकी final computed value जो लग रही है वो show करेंगी जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कि font size जब मैं search करता हूँ तो final जो value इसको लग रही है वो 32 pixel है जबके यहां पर styles में लिखा हुआ था 2 RAM मैं यहां पर आ जाँगा और इसको change कर लूँगा P में ताके मैं different units के साथ play कर सको मैं इसको class दे दूँगा इसको मैं h1 मी revert कर दूँगा और नीचे basically add कर दूँगा dot p1 और यहां पर lorem को add कर दूँगा इसको मैं copy paste करूँगा 3-4 दफ़ा कितने हमारे पास्ट units है 6 total units है तो मैं 6 दफ़ा इसको copy paste करूँगा 2 3 4 5 और 6 save करूँगा यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि अभी के लिए हर एक font size same आ रहा है और मैंने basically इसको zoom in किया हुआ यहां पर देख सकते हैं 200 pixel पे अगर मैं reset करूँगा तो यह 16 pixel पर ही है लेकिन वो zoom in इसलिए किया हुआ है आके आपको easily नज़र आए यहां पर मैं इसको थोड़ा सा zoom in कर लूँगा ताके आपके लिए easy हो और यहां पर किसी भी element को select करूँगा तो आप देख सकते हैं कि उसको 1m जो font size है वो assign है यहां पर basically मैं आऊँगा और font size आप देख सकते हैं कि 16 pixel assign है अब हम start करेंगे css से e1 font size और default के लिए मैं 16 pixels आपको देख सको ताके मैं easily देख सको यहां पर 2, 3, 4, 5, 6 यह वहाँ safe refresh अब सिर्फ इतना change हुआ है कि यहां पर styles में यह show हो रहा है otherwise इसके इलावा और कुछ change नहीं हुआ इसको मैं change करूँगा अब यहां पर मैं करूँगा 1 inch यह basically unit है जिसका मतलब है कि यहां पर basically मैं यहां पर कर ज़ता हूँ 1 inch इसकी value है यहां पर मैं basically next देख ज़ता हूँ next unit है millimeter 1 millimeter यहां पर basically मैं one और mm यहां पर मैं इसको यहां से निकाल लेता हूँ ताके तर्टीब हमारी सही रहे और इसको यहां से निकाल के यहां पर ले आता हूँ one centimeter यहां पर comment कर देता हूँ one centimeter next pixel point और टिका यहां पर basically अगर मैं one pixel होगा तो वह बहुत ही काम होगा देखें आपको दिखाने के लिए one point और one पी का सिर्फ और दिखाने के लिए कि यह किस तरह अपस में relative है absolute unit यह है absolute unit लेकिन इनकी value एक दूसरे के साथ compare करें तो क्या है और यहां पर basically इस element selector को select करके आप चेक कर सकते हैं कि थर एक को final जो computed value है font size की वो कितनी में रही है तो मैं यहां पर first को select करता हूँ जिसको को मैंने एक centimeter दिया था तो उसको जो final pixel में value में रही है वो यह में रही है 37.7 और something pixel और यहां पर भी मैंने लिखा होगा है यह चीज के 1 centimeter roughly equal है इसके जो के exactly सही है next move करते हैं यहां पर आ एक inch है वो 96 के equal होता है यहां पर भी लिखा होगा है next move करते है pixel यह basically एक pixel है और यह कहां पर है यह basically यहां पर नीचे करती है इसलिए जो default basically web का font size होता है default आपका webs का browser का paragraph का font size वो 16 pixel होता है next point एक point pt equal होता है 1.33 roughly 3 के pixel के और lastly एक p का वो equal होता है 16 pixel के exactly 16 pixel के इन 6 absolute units में से जो length का unit absolute length का unit हम अपने last of the course में use करेंगे वो pixel है मैं इन सब को comment कर देता हूँ कि इनको हमने use नहीं करना है और यहां पर basic अले comments को collect कर देता हूँ save और इसको 16 pixel कर देता हूँ मैं यहां पर browser में आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि सारे जो है वो by default हर एक को 16 pixel assign होता है और यह इसको मैंने खुद assign किया हूँ जो pixel वाला यह थे css के absolute length units और एक दफा फिर इसमें से हम सिरफ pixel को use किया करेंगे website design में मैं इनको done mark कर दूँगा next video में हम study करेंगे relative units को यह थी आज की video, hopefully आपको video कसंद आई होगी video के related कोई भी question हो तो please उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा, video को like, share and comment करें channel को subscribe करें, मैं आपसे मिलूँगा next video में तब तक के लिए Allah आपस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हूँ Aysan Mehmood and welcome to Zyons Last video में हमने CSS में absolute length units को study किया था आज की video में मैं आपको उताऊँगा कि CSS में relative length units कौन-कौन से है चलते हैं वीडियो के तरफ relative length units से स्टार्ट करने के लिए मैं यहां पर chrome browser को open कर लूँगा और लास्ट टाइम हमने यहां तक study किया है यह हमारे done होगे थे और इस video में हम इन 7 units को study करेंगे मैं यहां पर code editor को open कर लूँगा और यहां पर basically heading को change कर लूँगा relative length units और एक और paragraph tag को add कर लूँगा e7 क्योंकि हमारे पास 7 relative units है और यहां पर इनको uncomment कर दूँगा और यह basically correct कर दूँगा इसको भी uncomment कर दूँगा और यहां पर एक सिरफ और class add कर दूँगा 7 और सब को मैं font size दे दोगा 16 pixel save यहां पर आके refresh और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह सारा default state है साथ ही inspector को on कर लेंगे chrome depth tool inspector और यहां पर मैं code editor में आ जाओंगा यहां पर मैं comment set कर दूँगा कि सबसे पहले हम start करेंगे em, ram और बाकी units से basically इस वीडियो में मैं सर्फ आपको यह use करके दिखा दूँगा और next वीडियो में क्योंकि जैसे मैंने का कि हम pixel, m, ram और percentage इन चार यूनिट्स को थरू अधा course यूज़ करेंगे तो next वीडियो में आपको इनका detail में बताऊंगा क्योंकि यह आपस में किस तरह काम रहते हैं तो इस वीडियो में मैं सर्फ आपको इनको use करके दिखाऊंगा यहाँ पर मैं सर्फ को m और यहाँ पर 1 m, ram और यहाँ पर 1 ram, यहाँ पर 1 v w, यहाँ पर 1 v w, इसी तरह यहाँ पर 1 v h, इसी को कॉपी करके यहाँ पर पेस कर दूँगा, यहाँ पर 1 v min, इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस कर दूँगा, और यहाँ पर 1 v max, इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस कर दूँगा, यहाँ पर लास्ट ली percent, और basically 1 आए, पहले आए कमान, यहाँ पर 1 percent, save, और यहाँ पर आके refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं कि end result क्या हुआ है यहाँ पर ओ स्वरी यह 7 जो है 67 हो गया सेफ और कि यह result सही नहीं था अब सही है और यहाँ पर basically जो यह आ गया सबसे पहले m जो के basically 1m मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 1m by default 16px के equal होता है क्योंकि browser में by default जो font लगा होता है जो font setting होती है वो 16px की लगी होती है जो html को by default font में लगा होता है font size वो 16px है इस वज़ा से 1m 16px की है और यह जैसे कि मैं बता चुका हूँ यह relative होता है element के font size के यह हम next video में तसली से discuss करेंगे एक RAM यह भी equal होता है 16px के क्योंकि यह root element font size के equal होता है और root element को by default html जो के html की document में root element html होता है उसको by default 16px मिला होता है इस वज़ा से यह भी 16px के equal होता है by default और यहां पर मैं इसको लिख भी दोंगा relative to document root यहां फिर html tag next यह basically relative होता है viewport की width के यहां पर जो width है इसकी उसके relative है और यह relative है viewport की height के जितनी इसकी height हो और इसको basically यहां पर यह देखें इस पर ज़रा गोड़ करिएगा क्योंकि अभी जो height है वो कम है और यहां पर v min लगा हुआ है उसके फॉरण बाद यह दोनों जो हैं यह एक साथ move करेंगे और यह दोनों हैं यह एक साथ move करेंगे यहां से देखें इनकी जो size है वो कम नहीं हो रहा क्योंकि इनका जो size है वो width पर रिपाइनेट है यह देखें मैं इसको कम करूंगा तो उसका size भी कम हो रहा है व्यूपोर्ट की width पे यह दोनों क्योंकि यह max पे लगा हुआ है और अभी width ज्यादा है इस जासे max equal है almost v w के यहाँ पर मैं आपको finally show करवा दूगा कि हर एको क्या क्या final end computed result क्या लग रहा है मैंने यहाँ पे p1 को select किया और यहाँ पर मैंने filter किया font size को और आप देख सकते हैं कि 1 ram जो है वो equal है 16 pixel के जैसे कि मैं 2-3 दफ़ा भी आपको बता चुका हूँ next 1 ram भी equal है 16 pixel के उसके बाद vw equal है यह basically width के क्योंके तो इसका मतलब है कि यह 1% है तो मेरे जो पूरा viewport है उसकी जो width अभी होगी वो almost 1433 होगी है क्योंकि इसको 100 से multiply करना है तो यह viewport की width है height पे जाएं तो वो होगी 449 इसको 100 से multiply करना है यह फिर vmin height को ही दे रहा है same है vmax width को दे रहा है क्योंकि width अभी बरी है ok vmin जो भी dimension छोटी होगी उसको return करेगा vmax जो भी dimension बरी होगी उसको return करेगा lastly percentage यह अपने parent के font size को लगा होगा है तो इस वज़ा से यह 6 pixel के इकवर्ण है इसी के साथ हमारा यह part भी complete हो गया next video में अब मैं आपको तसली से इन चारों को use करके दिखाऊंगा इनका क्या क्या use case हो सकता है और इनको किस तरह आप control कर सकते हैं क्योंकि mainly responsive design में यह दोनों और यह बहुत ही ज्यादा control होते हैं और जो fix width के लिए हम फिर इसको use करते हैं pixel को यह हम detail में next video में इस तरही करेंगे यह थी आज की video hopefully आपको video पसंद आई होगी video के related कोई भी question हो तो please comment section में उसको mention करें मैं उसका जवाब दूँगा video को like share and comment करें channel को subscribe करें ताके आपको आने वाली videos का alert मिलता रहे मैं आपसे मिलूँगा next video में तब तके लिए Allah peace don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum मैं हूँ एसन महमूद and welcome to Zyos last video में हमने relative length units को study किया था आज की video में मैं आपको pixel, m, ram और percentage ये चार most important जो CSS length units हैं इनको briefly explain करूँगा examples के साथ और आइंदा course में throw of the course हम इन चार योनिट को ही mainly use कर रहे होगे तो please इस video को आपने पसल्ली से समझने ये responsive design में बार बार मैं इस video को point out कर रहा होगा कि ये चीज़ उस video में explain की गई थी तो kindly अगर आपको एक से ज्यादा दफ़ा ये video देखने पर है तो please ज्यादा दफ़ा देखें कोई भी आपका question हो तो please comment section में उसको mention करें मैं उसका जवाब दोगा चलते हैं video की तरह स्टार्ट करते हैं पिक्जल से यहाँ पर मैं code editor को open कर लूँगा और code को reset कर लूँगा एक रफाव यहाँ पर इसको भी reset कर लूँगा यहाँ पर मैं सर्फ mention कर दूँगा जो units नम आज की वीडियो में cover करेंगा पिक्जल, m, ram, and percent जिसमें से यह जो है यह absolute है और बाकी जो तीनों हैं वो relative है मैं लिखते था हूँ आपकी याद हाने के लिए यहाँ पर भी और यह देए starting with pixel basically pixel जो है यह एक इसम का magic unit है क्योंकि इसका मतलब यह नहीं है कि जो screen पे एक dot है उसको एक pixel नहीं कहते है यह थोड़ी सी एक misconception है कि screen पे जो एक dot होता है उसको एक pixel गयते है यह बात गलत है क्योंकि अगर उस बात को सही माना जाए तो मेरी यह screen high that screen है जिसके के 3000 और कुछ basically 4K यह display है तो अगर वह बात सच तो यह जो 32 pixel का h1 है यह बहुत ही चोटा यहां पे करके इतना सा कुछ होता है तो जो pixel है यह basically devices के साथ change होता है mean के एक pixel यह normally असान अलफाज में 16 pixel जो desktop machine है जो के 4K display है वहां पे किसी और तरह नज़र आएगा उसकी जो output value होगी वो किसी और तरह आएगी और जो एक simple mobile होगा अगर मैं अपने mobile में same page को open करूँगा तो उसमें जो इसकी output होगी वो different होगी तो यह device के viewport के हिसाब से अपने आपको change करता है है यह absolute unit लेकिन यह behind the scene device के viewport के हिसाब से relative होता है जो के हम calculate नहीं करते जो के हम calculate नहीं करते वो हमारे लिए automatic calculate किया जाता है लेकिन आपने यह जहने में रखना है कि यह basically absolute unit की तरह इसको delete किया जाता है हमारे पास एक term होती है dot per pixel यह basically actual term है जो के आपको बताएगी कि अच्छा आपकी screen पे एक pixel में कितने screen dots आ रहे है हमारे पास जो normal term यूज़ की जाती है वो dpi dot per inch यूज़ किया रहता है जो के resolution को show करता है लेकिन यह थोड़ा सा advanced concept है इसको ssh आपको याद करने की अभी जरूरत नहीं क्योंकि यह advanced जब CSS में चले जाएंगे तो मैं इसको detail में explain करूंगा और सारा इंशाला properly समझाओंगा अभी के लिए आप सिर्फ ये समझें कि हमारी website में जो एक pixel होता है वो screen पे जो एक dot होता है उसकी equal नहीं होता यह थोड़ी misconception है lastly यह हमारा absolute unit है mean अगर मैं आपको कहूं कि यहाँ पर एक div हो और इसमें आपने एक image शो करनी है जो कि मैं यहाँ पर assets में hopefully मेरे पास फ़ी image होगी यहाँ पर यह वाली use कर लगते है assets, images, zion's logo, save, refresh by default इसने इतनी जगा लिया लेकिन मैं चाहता हूँ कि यह जो image है यह fixed width और height में show हो उसके लिए मैं pixel को use करूंगा आज की वीडियो में क्योंके मुझे बार-बार यहाँ पर style चीप change करनी होगी तो मैं आपको ज्यादा style जो है वो inline लगाकर ही दिखाऊंगा लेकिन यह बिल्कुल भी good practice नहीं है हम बाकी throw out the course until unless कि मैं इस तरह कोई चीज explain कराना हूँ और सिर्फ फाइलें चेंज करने में जो time waste रोगा उसको बचाने के लिए मैं inline style को use करूंगा otherwise most of the time and all of the time हम course में जो external CSS है उसको use करेंगे अभी के लिए मैं यहां पे style एप करता हूँ और width set करता हूँ 200 pixels save refresh करता हूँ तो आप देखते हैं यह थोड़ी भी size हुई है मैं इसको जरा clear करने के लिए 100 pixels करता हूँ refresh और अब आप देख सकते हैं कि यह काफी clearly visibly हो गई है और यह basically जैसे के मैंने अभी का कि हमने इसको set to 200 pixels कर दी है और यह happy absolute unit लेकिन इस device पर यह जिस तरह show हो रही है जब मैं mobile device पर इसको open करूंगा तो इसका end result क्योंकि mobile की जो screen है वो चोटी है overall screen चोटी है इस तरह इतने बरे elements हमारे पास show नहीं हो सकते अगर मैं इसको open करूं तो mobile में हमें इस तरह अगर नज़र आएगा तो कुछ भी समय नहीं आएगी इस वजह से mobile में सिर्फ एक से दो columns हमें एक वक्त में नज़र आते हैं और बाकी जो operations होते हैं वो sideband यूज में होते हैं यह इस तरह दूसरे elements में adjust किये जाते हैं कर करके बना सीख जाते हैं इसको हम set करते हैं जब ही हमें कोई fix bit चाहिए हो हम उसको pixel में use करते हैं ताके वो device के लिहास से आपको adjust कर लें यह था pixel next अब हम start करेंगे most important responsive length unit से m em unit बहुत ही special सा unit है क्योंके basically इसकी जो value होती है वो equal होती है element के font size के मैं आपको बताता हूँ इसका मसलब यह है मैंने यहां पर एक div create की और इसको अभी के लिए मैं class दे देता हूँ div 1 और इसमें मैंने एक paragraph create किया उसको मैंने class दे दी t1 और इसमें lorem को add कर दिया अब कुछ भी करने से पहले मैं यहां पर browser में आऊँगा refresh करूँगा और इसको right click करके inspect करूँगा मैं इस जो paragraph है इसकी styling में computed के tab में होगा और search करूँगा font size और आप देख सकते हैं कि इसको by default जो font size paragraph को assign हो रहा है वो 16 pixel है अब मैं सबसे पहले मुझे बिस आदत है external CSS यूज़ करने की इस वज़ा से मैं यहां यूज़ करूँगा मैं background color assign करूँगा इसको orange div को मैंने assign किया save करूँगा refresh यह result आया और इसको मैं select करूँगा और इसको मैं कहा दूँगा margin one M okay यहने इसको save किया और यहां पर आके basically refresh किया और मैं अगर margin की property यहां पर देखंगा तो आप देखेंगे कि इसका जो margin है वो एक M लिखा हुआ है EM unit लेकिन यहां पर जब मैं computed property इसका font size 16 pixel है मैं margin को search करता हूँ आप देख सकते हैं कि margin जो है वो 16 pixel है और अगर मैं इस M का font size change करता हूँ 40 pixel refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि margin भी 40 pixel हो गया है mean कि जो इस element का font size होगा वो ही EM की value होगी वो चाहे 40 हो चाहे 2 हो कोई भी value जो इस element की font size की होगी वो इसको assign होगी यहां पर एक concept जड़ा समझने वाला है जो font size है वो by default inherited property है ओके mean अगर मैं इसको font size assign नहीं करता यह fallback कर लेगा 16 पर लेकिन क्योंके यह by default inherited property है और यह concept मैंने detail में पिछली वीडियो में explain किया हूँ उस video का link आपको description में मिल जाएगा और आप उसको playlist में से भी find कर सकते हैं यहां पर मैंने इसका font size इसको assign नहीं किया लेकिन font size क्योंके inherit करता है अपनी value जो है वो अपने parents से यह अपने parents से inherit करने की कोशिश करेगा यह अपने parents से अगर in between किसी parent को font size assign नहीं वा होगा तो यह सारे html पे आ जैंगे जिसको के by default 16 pixel लगा होता है font size okay font size 16 pixel लगा होता है HTML को by default refresh करूँगा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं इसको select करूँगा तो इसको 16 pixel लग रहा है अब अगर मैं इसको जो कि इस P1 का parent है इसको font size दे दूगा क्योंकि font size की property inherit करती है अपने parent से और करती ही जाती है जब तक कि वो HTML तक नहीं पहुंच जाती अगर मैं इसको 30 pixel दे दूगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 30 pixel हो गया और इससे फरक नहीं था पड़ता कि मैं इसको देता यहाँ body को यहाँ पर यह font size देता यहाँ पे पहले इसको कमेंट करता हूँ रिफ्रेश करता हूँ 16 पे वाफिस आ गया इसको करके 40 pixel दिया यहाँ पे आप देख सकते हैं यह वहाँ तक का आ गया उसके बाद अगर मैं इसको HTML को दे देता क्योंकि आज आके इन्होंने आना end पे HTML पे पास है वो इनका top most parent है और जो भी property यह मैंने उस वीडियो में पर बिताया था कि आप कोई भी यहाँ पे basically W3 school लिखें ओके W3 school और यहाँ पर CSS में आ जाए CSS में आने के बाद आप यहाँ पर reference में क्लिक करें मैंने scroll down किया है end पे आ गया हूँ और मैंने reference पे क्लिक किया और इसको new tab में open करता हूँ मैंने command दबा के macOS पे command plus क्लिक किया है तो new tab में open होगा है अगर आपके पास mouse है तो आप उसके mouse का wheel उसके उपर क्लिक करेंगे तब भी new tab में open होजएगा अगर आप windows में है तो आप control दबा के क्लिक करेंगे तो आप भी new tab में open होजएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह by default inherited yes है जिस भी property का by default inherited yes हो वो अपने parent को देखता रहता है until unless के वो top most parent तक पहन जाता है इसको मैं font size assign कर देता हूँ 10 और अब आप देखेंगे कि इसको जो assign होगी value वो 10 हो जाएगी ओके यह हमारा m का unit था एक दफा इसको फिर explain कर देता हूँ m का unit relative होता है इस element की font size के क्योंके font size inherit करता है इसको कोई font size ने दिया होगा तो इसको देखेगा इसको ने दिया होगा RAM का unit बहुत ज्यादा similar है EM के unit के सिरफ एक difference है कि EM का unit जो था यहाँ पर मैं एक दफा फिर comment कर देता हूँ EM का unit relative था element के font size के लेकिन जो RAM का unit है REM वो relative है यहाँ वो अपनी value लेता है HTML यहाँ फिर सही अलफाज होंगे root element root element जो है उसके font size के मैं इसको आपको explain कर देता हूँ यहाँ पर basically मैं इसको R कर देता हूँ और इसको comment कर देता हूँ save करूँगा मैंने इसको one RAM किया यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि 16 pixel आया margin अगर मैं इसको अब font size assign कर भी देता हूँ मैंने इसको font size assign कर दी है let's say 40 pixel save refresh करूँगा margin अभी भी 16 pixel ही है क्योंके margin की value है one RAM जो के देख रहा है कि HTML को क्या font size assign है और HTML को by default जो font size assign होता है वो 16 pixel होता है इस वज़ा से ये इसकी value 16 pixel है computed में final जो है ये अगर मैं HTML को यहां पे इसका font size अटा देता हूँ save करता हूँ refresh करता हूँ भी 16 पर ही है HTML को font size assign कर देता हूँ 30 pixel और यहां पे refresh करूँगा तो ये जो margin जो के one RAM के equal है वो equal हो जाएगा 30 pixel के क्योंकि HTML को जो font size है वो 30 pixel assign है अगर इन दोनों concept पे से कोई भी concept आपको unclear रहे है तो please comment section में mention करिएगा मैं एक दफा फिर explain कर दोगा next अब हम move करेंगे last अपने unit पे जो के बहुत important है percentage finally हमारे पास unit आता है percentage का जो के dependent अब ही तक हमने दो dependent unit देखे ram क्या था अपनी font size पे dependent था rem m अपने font size पे dependent था ram html या root element के font size पे dependent था last ली हमारे पास आ जाता है percent जो के dependent होता है same value के in parent तो के इसका मतलब क्या है कि अगर मैंने एक parent को विर्थ दी हुई है so pixel okay मैं सिर्फ और सिर्फ यहां पे specific unit इस वजा से use कर रहा हूँ ताके मैं आपको नीचे calculation करके बता सके और उसके अंदर मैं child को width दे देता हूँ 50 percent तो इसकी जो final value बनेगी वो 50 pixel बन जाएगी इसको मैं करके दिखा रहता हूँ यहां पे मैं आया सबसे पहले मैं इसको reset करूँगा इसको reset करूँगा refresh करूँगा यह reset कर आगी parent को मैं basically width देता हूँ width 1000 pixel ओके और यहां पर अब मैं जो यह orange का color है ना इसको सबसे पहले मैं comment करता हूँ इसको cut करके यहां पे ले आता हूँ save refresh अभी के लिए आप change नहीं देख ले क्योंकि जो paragraph tag होता है वो by default यहां पे मैं आपको दिखा देता हूँ उसका जो display होता है वो block होता है यह ले इस वजह से वो अपने पूर यह parent की जो भी width होती है उसको लिए occupy कर देता है अब मैं यहां पे आऊंगा इसके parent को यह width 1000 पिक्जल असाइन कर दोगा अभी मैंने आपको बताया था कि मेरा जो viewport है वो roughly यहां पे यह देखें मैं अगर इसको कम ज्यादा करता हूँ तो आप यह देख सकते हैं मैं आपको करके दिखाता हूँ sorry यह देखें यहां पे आ रहा होता है वो basically मेरे viewport का जो size है जो के 1400 पिक्जल के एक और यहां से मैं easily भी दिखा सकता हूँ इस पे अगर hover करूंगा तो आप basically यहां पे इसको मैं mark करने की कोशिश करता हूँ यह देखें यह जो width है यह इसकी और यह इसकी height है width इसकी क्या है 1416 पिक्जल और height कितनी है 36 पिक्जल height इसने अपनी लिए है जिसने किसके child को required थी और width इसने तो कि div का भी default display size जो type होती है वो block होती है तो उसने अपने parent की पूरी width ले लिए यहां पे मैं वाफिज आ जाता हूँ और अब मैंने इसको 1000 पिक्जल सेक्टर दिया refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि अभी पेराग्राफ टैग 100 पिक्जल जो भी है पूरी width ले रहा है यहां पे मैं बेसिकली आपको width दिखा रहा हूँ कि जो पेराग्राफ है उसको width कितने हसाइन हो रही है यह देखें इसको 1000 पिक्जल जो के अपने पेरेंट का 100% है डिस्प्ले ब्लोक्स की वज़ा से वो हसाइन हो रहा है मैं यहां पे आके इसको कहता हूँ कि आपकी जो width है वो 50% है और मैं इसको background color दे रहता हूँ red इसको पहले मैं comment करता हूँ अभी आप देखें background color नहीं देख सकते है उसका क्योंकि यह जो पहला graph है वो पूरा वो पूरी width ले रहा है मैं यहां पे आके इसको अनक्मेंट करता हूँ save refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं यह 50% div का background color है और यह जो orange है यह पहला graph का background color है और क्योंकि मैंने इस div को 1000 pixel विर्थ दी थी और इसको मैंने 50% काया तो इसकी final जो value इसको assign हो रही है वो 500 pixel है जो भी value हो उसका percentage ले जितना percent आपने का है यहां पे refresh करके यहां पे आप देख सकते हैं 500% यह चार most important units हैं CSS length units में जो कि हम अपने पूरे प्रोट बाकोर्स बार बार यूज़ करेंगे खास होटे जब responsive design भी बात की जाएगे तो प्लीज इस वीडियो को तसली से समझें कोई भी बात समझना है तो उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करें मैं आप से मिलूँगा next वीडियो में तब तके लिए Allah आफूस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हूँ Aysan Mehmood and welcome to Zyons last video में हमने CSS में length units के चार most important length units को cover किया था जिसमें के हमने study किया था pixel को EM, RDM और percentage ये चार units हमने study किये थे जो के हम throw out अपने course बार-बार यूज़ करेंगे बाकी units को भी हम जब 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 दो करेंगी तब यूज़ किया करेंगे लेकिन ये चार most commonly used units है आज की वीडियो में हम display की property को study करेंगे मैं यहाँ पर Google Chrome को open कर लेता हूँ और इसमें ये 6 जो इसकी values हैं इनको आज हम study करेंगे जिसमें block, inline block, inherit, initial और none ये display की values को आज की वीडियो में हम study करेंगे चलते हैं वीडियो की तरह हम स्टार्ट करते हैं display property के introduction से मैं यहाँ पर browser को open कर लोगा और last time हम यहाँ तक काम कर चुके थे साथ ही मैं code editor को भी open कर लोगा और इस code को reset कर लोगा ताके हम शुरू से start कर सके यहाँ तक मैं इसे ख़तम कर दूगा और यहाँ पर display property in CSS और उसी के साथ मैं इसे भी यहाँ से remote कर दूगा त्यूकिक़् हम use नहीं कर ले finally मैं यहाँ पर आखे इसे भी reset कर दूगा refresh और यहाँ पर यहाँ पर यह CSS में one of the most important property है क्योंकि इसी एक property के साथ हम almost अपने पूरे website की जो layout है उसको manage करते हैं इसमें बहुत ज्यादा values आ जाती हैं जैसे कि मैं अगर यहाँ पर आपको सिरफ इसमें display की property शो करके तो इसमें यह सारी values इसकी supported values हैं जिसमें most important flex आ जाता है और grid आ जाता है जो कि हम आने वाली videos में study करेंगे इनी को use करते हुए हम अपनी पूरी website की layout को define करते हैं जैसे कि अगर मैं यहाँ पर zions.com को open कर लेता हूँ तो इस website में जो भी element जहां पर भी place हुआ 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 है वो display दी आ गया है इसको उसके बाद इस element को display inline block दी आ गया है यहाँ पर इस image को display inline block दी आ गया है उसके बाद in elements को display inline block दी आ गया है इन sections को display block दी आ गया है उनमें elements को display inline block, flags, grid इस तरह यह सारी properties को use करते हुए यह पूरी website की layout को design किया गया है इसलिए display की property बहुत ही ज्यादा important है और हम उसे detail में study करेंगे ताकि आपको किसी भी किसम की layout बनाने में कोई भी issue ना हो यहाँ पर मैं एक comment कर दूँगा ताकि हमें पता हो कि हमने कौन कौन सी इसकी values को cover करना है हम सबसे पहले start करेंगे block से इसकी block value से फिर inline से फिर inline block इस हम आज की वीडियो में cover करेंगे start करते हैं display block से जैसे के हम already जानते हैं कि html में दो types के element होते है block type और उसके बाद inline type इन दोनों में फरक ही होता है कि जो block type elements होते हैं जैसे के paragraph tag मैं यहाँ पे p1 लिखता हूँ और साथ में एक और paragraph tag introduce करवाता हूँ p2 उसे save करता हूँ और यहाँ पे browser में आके refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि p1 एक line में आया है और p2 दूसरी line में आया है यह क्योंकि by default इनको जो display की property लग रही है वो block की लग रही है मैं यहाँ पे right click करूँगा inspect करूँगा और मैंने आपको बताया हूँ है कि आपने final value जो apply हो रही हो उसको check करना हूँ तो आप यहाँ पे computed के टायब में आजएं और जिस element पे check करना है उस element को select कर लें यहाँ से अगर आपका elements काम है otherwise इस element selector को यहाँ से select करें और उस element को उस पे hover करके click करेंगे तो वो element नीचे select हो जाएगा computed में जिस property को आपने check करना है कि उसकी final value क्या इसके apply हो रही है वो यहाँ पे search करें और आपको यहाँ पे final उसकी value मिल जाएगी इसको display block में रहा है और इसी की वज़ा से यह जो paragraph पी 1 वाला paragraph है वो एक line में आ रहा है और जो पी 2 है वो दूसरी line में आ रहा है हलांके यह दोनों एक line में आ सकते थे यह सिंपल टैक्स है लेकिन क्योंके इनकी display type block है इस वज़ा से यह दोनों separate line में आ रहे हम किसी भी html tag element की जो display property है उसको control कर सकते हैं और उसको यह वाला behavior दे सकते हैं कि वो एक separate line में आए और उसके left side पे और right side पे कोई भी दूसरा inline element ना आए मैं यहाँ पे रहाँगा और अभी तक हमें पता है कि जो span का tag है यह inline है मैं यहाँ पर इसे inline लिखता हूँ inline span 1 refresh करूँगा अभी यह second line पे आ रहा है लेकिन इसकी वज़ा सिर्फ और सिर्फ यह है क्योंके यह paragraph 2 जो p2 मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है paragraph tag वो block type का है और वो अपने आगे किसी और element को नहीं आने दे रहा इस वज़ा से यह span नीचे आ गया लेकिन अगर मैं यहाँ पर इसे duplicate करके 2 कर देता हूँ तो आप देखेंगे कि अब जब मैं refresh करूगा तो जो inline span 2 होगा वो इसके फॉरण बाद आएगा refresh और आप देख सकते हैं कि वो इस बाई डिफॉल्ट जो span element होता है जो span का html टैग होता है उसको display inline की property लगती है मैं इसको control कर सकता हूँ और इसको basically instruct कर सकता हूँ पीच कर सकता हूँ कि यह बिलकुल इसी तरह भी एव करें जैसे यह paragraph टैग रहा है मैं यहाँ पे वाफिज आओंगा code में और इसे class करूँ स्पैन 1 सेफ करूँगा और यहाँ पे आके basically span 1 जो मैंने class दी थी उसे select करूँगा और उसको display की property दे के उसे मैं कह दूँगा कि block आपने block की तरह behavior में अब जब मैं यहाँ पे आके refresh करूँगा तो सबसे पहले तो यहाँ पर इसकी जो property होगी वो block पे set हो जाएगी values की और यह जो inline span 2 है यह नीचे आ जाएगा क्योंकि यह जब block की तरह behavior करेगा तो यह अपने आगे किसी और inline element को नहीं आने देगा मैं refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यह नीचे आ गया और आप यह सोचे होंगे कि basically मैंने इसे block दी है तो यहाँ पे इन दोनों के दर्मया दोना सा margin है इन दोनों के दर्मयान क्यों नहीं है यह basically browser का behavior है कि browser जो paragraph tag होता है उसको by default margin top और margin bottom assign करता है जो कि 16 pixel होता है आप यहां से देख सकते हैं लेकिन span element त्यूंकि by default inline होता है इस वजह से उनको कोई margin assign नहीं होता margin padding या border नहीं assign होता और इसको मैंने सिरफ और सिरफ अभी display की properties की override ही है इस वजह से वो display block की तरह हम behave तो कर रहा है लेकिन margin क्योंकि उसको कोई नहीं assign होगा इस वजह से वो नीचे वाली element को नीचे देखेल नहीं रहा कोई margin apply नहीं कर रहा इस प्ले block के related आपका कोई भी question हो तो उसे comment section में mention करें नेक्स्ट अब हम study करेंगे display in display inline hopefully आपने already guess कर लिया होगा ये किसी भी element को force करेगा कि वो behave करें कि वो एक inline element है सबसे पहले मैं यहाँ पे आके इससे comment कर दूँगा और save करूँगा तो ये लिवर्ट हो जाएगा back अपनी जो इसकी initial state थी वहाँ पी कि अब इसकी display की जो property है वो inline पे वाफिज आगई है अब मैं चाहता हूँ कि ये जो p2 tag है ये paragraph tag जिसमें मैंने p2 लिखा हुआ है ये भी inline element की तरह behave करें मैं यहाँ पर code में वाफिज आऊँगा और इसको class assign करूँगा p2 क्योंकि इसका content यह है यहाँ पे styling में आ जाँग होगा और dot p2 इसको display की property दे दूगा inline save करूँगा और अब मैं जब यहाँ पर आके refresh करूँगा तो आप देखेंगे कि ये दोनों जो elements है ये इसके साथ आगे आ जाएगे लेकिन इसको जो margin लगा हुआ है वो already लगा रहेगा क्योंकि margin वो एक separate property है मेरे सिरफ इसे display inline करने से इसका margin खतम नहीं होने वाला एक CSS property की वजह से until unless के दूसरी CSS की property उसके dependent हो उस case में तो उसको फरक पढ़ता है लेकिन display और margin ये independent है इनको एक दूसरे से फरक नहीं पढ़ता इस वजह से जब मैं इसको inline करूँगा जब refresh होगा तो इसको display की property inline set हो जाएगी अधी मैं आ सिर्फ उतनी ही जगा लेगा जितना की इसका content है display inline का element उतनी ही जगा लेता है जितना के उसका content होता है उसकी width और height define होती है उसके content से आप display inline के element को manually width या height नहीं दे सकते हैं और यह मैं आपको भी करके भी दिखा दूगा यहाँ पर मैं refresh करूँगा तो आप देख सकते है कि यह उसके साथ shift हो गया यहाँ पर और यहाँ पर भी आप देख सकते हैंगे display inline पर shift हो गया और यह element एक दूसरे के बिलकुल साथ है lastly जो मैंने अभी बात की कि आप इसकी width और height को control नहीं कर सकते जब आपने display को inline पर set कर दिया हूँ मैं सबसे पहले आपको इसे एक specific width और height देके दिखाता हूँ क्योंकि इसका जो display है वो block पर set है यहाँ पर मैं आता हूँ इसे class देता हूँ P1 की save यहाँ पर आके P1 और अगर किसी के जहन में आ रहा है कि basically मैं P1 को उपर क्यों लिख रहा हूँ यह एक गुड़ प्रैक्टिस है कि आप CSS को अपनी HTML elements की hierarchy के साथ मैच करें ओके अगर आपके कोई CSS element एक component है obviously उसकी CSS separate होगी और यह सारी चीज़े हम next जो हमारे advanced lectures होंगे उस पर study करेंगे कि हम जो CSS है उसको separate फाइलों में अलग कैसे कर सकते हैं ताके अगर कोई component based है क्योंकि जो modern जितनी भी react अंगुलर सारे यह component based frameworks और libraries है तो हम उसी approach को follow करते होगे learn करेंगे अभी के लिए continue करते हैं यहां पर मैं display basically यह block यह रहेगा लेकिन मैं यहां पर mainly इसकी width और height को set करना चाहरा हूँ इससे यहां पर लगाने या ना लगाने से कोई फरक नहीं परदा क्योंकि पहला graph को by default display block assign होता है मैं इसे width दूँगा let's say 400 pixel और height दूँगा 300 pixel और सब देखने के लिए कि इसको width और height assign हो रही है मैं इसको background color देदूगा red का save करूँगा यहां पर आके refresh करूँगा तो यह जो t1 वाला paragraph tag है इसके width जो होगी वो 400 pixel तक हो जाएगी height 300 pixel तक हो जाएगी और background color red हो जाएगा refresh और आप देख सकते हैं कि वो implement होगे यहां पर मैं height को थोड़ा कम कर दूँगा ताके ज़रा easy हो next अब मैं यह same style apply करूँगा p2 को जो paragraph tag 2 है उसको क्योंकि मैंने display inline manually set किया हुआ है पे display की जो property है वो inline पे set हो जैसे कि आप display की property को inline पे set करते हैं तो उस element की जो manual width और height आपने set की होती है वो ignore हो जाती है और वो उतनी ही width और height लेता है जितना कि उसका content required करता है यहां पे आके अब मैं इसको same यही copy करता हूँ सिर्फ color को change कर दोगा ताकि जरा identify करना सानो save refresh तो आप देख सकते हैं कि यहां पे विर्ट और height ने बिल्कुल भी effect नहीं किया और यहां पर भी आके आप देख सकते हैं कि वो जो दो properties है आप इस dev tools में से बहुत कुछ easily identify कर सकते हैं यह दोनों property gray out हो गई है basically इनकी opacity इस तरह लग रही है जैसे apply नहीं हो रही है और आगे यह sign भी आ रहा है जो कि आपको exactly बता रहा है जो कि मैं बताने कोशिश कर रहा हूँ जब आप display inline property prevents width और height यह दोनों को prevent करती है अब इसका solution क्या है कि आपने किसी एक element को inline रखना है लेकिन उसकी width और height को भी control करना है वो हम अभी सीखेंगे next property के साथ अब हमें problem का तो पता चल गया कि जब हम display inline set करते हैं तो हम उसकी width और height को control नहीं कर सकते लेकिन ऐसे बहुत से cases आएंगे कि आपको display inline नहीं चाहिए होगा लेकिन उसकी width और height को control भी करना पड़ेगा इस थरह के cases के लिए hopefully आपने guess कर लिया होगा chapter intro से जब property हमारे काम आती है वो है inline block मैं इसे change करूँगा inline block में save करूँगा और refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि ये behave as inline element ही कर रहा है कि इसके आगे दूसरे elements आ सकते हैं लेकिन उसी के साथ इसने block type element की properties को भी कुछ inherit कर लिया कि ये अपने उपर width और height की जो properties हैं उनको implement कर रहे दे रहा है और यहां पर भी आप confirm कर सकते हैं कि ये दोनों properties active show रही हैं जैसे के normal property show रही है और lastly यहां पर computed के tab में आपको दिखा सकता हूँ कि अब इसकी जो display की property की value है वो inline block है इसी के साथ हमने display property की तीन values को अभी तक study कर लिया जो के बहुत important है next अब हम study करेंगे थोरी से tricky types को जिसमें के inherit और initial आता है display inherit से start करने से पहले अगर आपने अभी तक जो video मेंने inherit, initial और revert इन पे जो video बनाई थी इनको explain करने के लिए कि यह property values क्या होती है और इनका क्या effect होता है वो अभी तरफ नहीं देखी तो please पहले cover कर ले ता कि आपको इस video में इन values को समझ दे में आसानी हो क्योंकि यहां पे मैं शुरू से पूरा explain नहीं करूँगा वहां पे मैंने in depth detail में explain किया हुआ है यहां पे मैं quickly सिर्फ उसको implement करके उसकी basic सी जो introduction है वो करवा दो यहां पे मैं उनको mainly use करके उनके case को explain कर दूँगा क्योंकि हमने वहां पे properly study किया था इसका मतलब क्या है यहां पिर यह इसी तरह काम कर रहा है और inherit initial, revert, unset यह basically तमाम CSS की properties में as a value available होते हैं तो इसलिए मैं आपको strongly recommend करता हूँ कि आप उस वीडियो को जरूर देखने ताकि आपको यह concept clear हो जाए वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा अभी continue करते हैं यहां पे मैं इसकी जो display type inherit को explain करने के लिए सबसे पहले मैं इसको reset करूँगा क्योंकि मुझे थोड़ा सा structure change करना पड़ेगा और यहां पर इसे भी reset करूँगा यह basically मुझे तो paragraph packs चाहिए होंगे उने मैं रहने दूगा, expand pack इन चारों को रहने देए लेकिन इन सबको मैं wrap कर दूँगा div के अंदर मैं इन सबको wrap करता हूँ div के अंदर और इनको center for server मैंने t और span की tag जो class है वो assign करती है अब यहां पर मैं div को एक class assign करता हूँ div और यहां पर आके dot div करता हूँ यहां पर मैं इसे कह देता हूँ अभी कुछ भी CSS apply करने से पहले मैं आपको end result दिखा देता हूँ कि end result अभी क्या है refresh करता हूँ यह हमारा end result है जो अभी correct है और जो basically default है fully default इन दोनों को display block लग रहा है इन दोनों को display inline लग रहा है यहां पर मैं वाफिस आ जाता हूँ अब मैं जो div है इसको display inline set करता हूँ save करता हूँ और सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि by default display जो div है उसको display की क्या property लग दिया उसको by default block की property लग दिया और यहां पर अभी के लिए मैं इसे comment करता हूँ और background color पहले लगा के आपको इस चीज़ को फुली clear करवा देता हूँ let's save और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह हमारी अभी div है यह इसका आटर स्टॉक्चर ना यह इसका final structure शो हो रहा है यहां पर वाफिस आँगा इस property को uncomment करूँगा save और यहां पर आकर refresh करूँगा तो यहां पे आप देख सकते हैं कि basically मैं जब div पे hover करता हूँ तो वो elements तो सारे almost cover कर रहा है कि basically वो दिखा रहा है कि मेरा content यह सारा है लेकिन जो उसका background color है वो सिरफ इन दो inline elements को लग रहा है उसकी वज़ा बिलकुल सेम है जो अभी हमने study की कि जो display inline के element है वो width और height को consider नहीं करते उनकी width और height उनमें मजूद content ही define करता है लेकिन यह जो display block के element है यह कहते हैं कि हमें full width चाहिए और height जितनी यहां तो आपने specify की हो यहां इसके content की height उनको लगती है इस वज़ा से यह दो अगर आपका parent display inline होगा और उसमें childs होंगे वो display block होंगे अगर मैं इन दोनों को यहां से gripe कर दोगा तो आपको जो background color है div का वो बिल्कुल show नहीं होगा मैं यहां पे आता हूँ और इन दोनों को अभी के लिए comment करता हूँ यहां पे आके refresh करूँगा तो आपको background color बिल्कुल ही show नहीं हो रहा इस चीज़ का solution किया है कि आप यह जो हमारे पास div है इसको display inline की जगा inline block कर आपको basically किसी भी element पे inline block चाहिए ताके वो उत्ती space ले जितनी के require है और साथ में कुछ भी उसके अंदर block elements आ सकते है यहां पास की width और height control करना चाहते है तो आप display inline block यूज़ करेंगे ना के display inline अब मैं यहां पे आके जब refresh करूँगा तो अब आप देख सकते हैं कि यह properly काम कर रहा है और यहां पे मैं आगर उसे वाफिस भी ले आँगा इन दोनों को तो तब भी आप देखेंगे कि यह बिल्कुल proper काम कर रहा है जिस तरह के इससे करना चाहिए यह एक और case scenario था अब continue करते हैं जो हमारा actual case scenario है display inherit वाला और अगर आपने वो वीडियो जो मैंने recommend की है वो देख ली है तो आप already guess कर सकेंगे कि जब मैं paragraph tag को इस class के दूँ जो कि मैंने दोनों के दी रही है यहां पर आके display यहां पर अभी मैं इसको comment करता हूँ ताके मैं आपको पहले दिखा सकूँ कि इन दोनों को अभी final value क्या लग रही है block लग रही है लेकिन जैसे ही मैं यहां पर इनको display inherit set करूँगा save करूँगा refresh करूँगा तो अब आप देख सकते हैं कि इन जो paragraph tags है उनको जो property final property computed property लग रही है वो inline block है और यहां पर मैं briefly explain कर देखा हूँ कि जो inherit की value है वो अपनी basically इस property की value को देखेगा अपने parent में और इन दोनों paragraph का जो parent है वो यह div tag है div tag पर मैंने specify किया है कि आपकी जो display की property है वो inline block है उसकी वज़ा से यह दोनों भी inline block की तरह behave कर रहे हैं और इसी वज़ा से यह पहले इसने inline block की तरह भी behave किया P2 उसके साथ आगया P2 भी inline block की तरह भी behave कर रहा है तो नीचे जो inline elements है जो span 1 और span 2 यह सिरफ अभी inline element है वो भी उनके साथ आगे यह हमारा inherit की property थी next अब हम study करेंगे initial की property को की initial की property क्या करती है next display initial से start करने से पहले जैसे के मैंने उस दूसरी वीडियो में भी इस चीज़ को properly explain किया है कि जब हम किसी भी CSS property की value को initial पर set करते है तो उसकी value वो set हो जाती है जो default CSS specification जो W3 CSS specifications है वहाँ पर define की होती है जो main CSS की language के rules है यहाँ पर मैं आप एक URL visit करवा रहता हूँ यह URL है यह आपको basically वीडियो की description में मिल जाएगा और chapter animation के start में भी यह mention था वीडियो की description में भी इसका link होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं यह mainly जो W3 specifications है CSS specification यह define करता है कि अचा किसी भी property की जो initial default value वो क्या है और यहाँ पर define है कि जो display property है उसकी initial value वो inline है इसी से आपने hopefully guess कर लिया होगा यहाँ पर अब मैं जब इसे set करूँगा यहाँ पर basically मुझे सबसे पहले इस चीज को खतम करना परेगा मुझे इसे block पर लाना परेगा मैं जो चीज समझाना चाहता हूँ उसके लिए और p tag क्या कर रहे हैं अभी inherit कर रहे है मतलब वो अपनी display की value अपने parent से drive करेंगे और parent में वो value है block और वैसे भी p tag की by default value भी block होती है यहाँ पर आके refresh करूँगा तो अभी के लिए यह end result है मैंने इसको block यहाँ पर assign की इनकी वैसे by default ही block होती है लेकिन क्योंकि यहाँ तो मैंने inherit पर set किया हुआ था तो वो अपने parent से drive कर दे है जो के खुद block पर set है तो यहाँ पर block set होगी अब जब मैं किसी एक specific paragraph को let's say के T2 को select करता हूँ मैंने इसको specific class दी यहाँ पर आगया इसको select किया यह मैं cut कर देता हूँ और इसकी display की जो property है उसको initial पर set कर देता हूँ मैंने अभी आपको दिखाया उस specification के table में कि initial पर set करने का मतलब है जो W3 CSS specifications है उसमें जो इसकी value defined है default defined value वो यहाँ पर set होगी और वो display की property की जो value है वो है inline तो initial set करने का मतलब यही है कि जैसे आपने इसकी property की value को inline set कर दिया है लेकिन यह basically हर case में नहीं है जो दूसरी कोई CSS की कोई और property होगी जैसे कि अगर मैं position की property कहा देता हूँ उसके जो initial की value होगी again वो वो होगी जो इस documentation में defined है यह actual main documentation है CSS की मैं यहां पर रिवाफिज आ जाता हूँ और इसको यहां से cut कर देता हूँ save करता हूँ यह pretty egg मैंने जो के पहले ही install करवाया हूँ यह बहुत important है अगर HTML invalid हो यहां फिर CSS invalid हो जैसे कि यहां पर मैंने यह लिख दिया तो यह जब आप save करते हैं और वो auto formator जो हमने on किया हूँ है उसके थूरू यह आपको बता देता है अगर यह red हो जाए इसका मतलब है कि आपकी geofile में कोई invalid syntax है यहां पे तो यह बहुत clear था ना कि आपने basically यह property को start किया और उसकी ना कोई value sign किया और यह property भी invalid है लेकिन html में यह थोड़ा सा मुश्किल है जो के हम end पे discuss करेंगे अभी के लिए यहां पे मैंने इसको initial पे set करवाया है यहां पे आके अब जब मैंसे refresh करूँगा second जो paragraph tag है P2 जिसको मैंने class दी है अभी मैंने यहां पे assign की है refresh नहीं किया इस वज़ा से यहां पे आपको शोड़ी हो रही उसकी current display जो type है वो block है और यहां पे जो मैंने property sign की है वो inherit है inherit अपने parent से लेता है यहां पर अब जब मैं refresh करूँगा तो यहां पे इसकी set हो जाएगी initial लेकिन जो इसको final computed value लगेगी वो लगेगी inline क्योंकि वो यहां पे set है documentation में initial का मतलब जो main documentation में define है refresh करते हैं और आप देख सकते हैं कि यह आगे आगे हैं उसके साथ और यहां पे आप देख सकते हैं computed में inline है और यहां पर initial और यह inherited basically दूसरे CSS rule में से आरा है जो first one का hopefully आपको यह चीज clear होगी होगी इसमें अगर आपका कोई भी question हो तो please उसे comment section में ज़रूर mention करिएगा मैं उसे clear कर दोगा next अब हम final जो इसकी property value आज की वीडियो में हमने study करनी थी उसे study करेंगे जो है none और उसके बाद finally में जो बात start की थी invalidator html or css उसको finalize करके हम आज की वीडियो को finalize करेंगे अभी तक हमने display की यह पांच property values को study किया है जिसमें block, inline, inline block, inherit और initial को study किया है इनके इलावा भी बहुत ज्यादा display की जो values हैं वो हैं जो बहुत important है जो हम next वीडियो में cover करेंगे लेकिन उसके लावा एक बहुत ही common case scenario होता है जो के काफी हता कहलेंगे आप javas के पे भी dependent होता है जो हम जब javas के start करेंगे तब करेंगे लेकिन आप काफी दफ़ा websites में ऐसे होता है आप कोई चीज, कोई button click करते हैं और कोई mean के pop-up होके आजाता है आपके सामने कोई model आजाएगा कोई दूसरा element, आपने एक element को click किया और कोई दूसरा element visible हो गया आपके सामने आ लिए उसके लिए उस element का पहले invisible होना ज़रूरी है अभी के लिए हम सिरफ invisible वाला part clear करेंगे जो visible करना कि किसी action पे क्योंकि javascript actions को handle करती है तो visible करने वाला part वो हम जब javascript के section में पहुंच जाएगे तब हम करेंगे, अभी हम उसका जो 50% है उसको cover कर लेती है कि invisible कैसे करना है उसके लिए मैंसे यहाँ पे save करता हूँ यहाँ पे आके refresh करता हूँ अभी हमारा current जो structure है वो यह है और let's say कि मैं यह जो first जो span element है इसको यहाँ से hide करवाना चाथता हूँ remove करवाना चाथता हूँ यहाँ तर आता हूँगा code में और इसे एक specific class दे दूँगा span one save करूँगा और यहाँ पर आके इसे class selector से select करूँगा और इसे मैं display की property दूँगा और हमारे पास value है none और यहाँ पे भी लिखा आ रहा है कि the element and its descendants generate no boxes mean कि यह जो हमने यहाँ पे मैं इसे save कर देता हूँ यह जो हमारी html है यह यहाँ पर inspect में तो show होगी यहाँ पे show होगी लेकिन उपर यह कुछ display नहीं करवाएगी display none कि कुछ display नहीं करवाना आपने मैं यहाँ पे refresh करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि वो element यहाँ से गायब होगी है मैं इस पे click अगर hover करूँगा तो आप देख सकते हैं कि उपर कोई भी element highlight नहीं हो रहा मतलब वो dom में exist ही नहीं करता मैं दूसरे पे hover करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि उपर वो से point कर रहा है कि यह जो argument जिसके आप hover कर रहें यह वाला element है लेकिन इसको क्योंकि display none दिया हुआ है और final value भी यही है इसकी computed तो इस वज़ा से यह dom में यह जो document है dom कहते हैं उसमें यह show ही नहीं हो रहा इसी के साथ हमने यह 6 की 6 values को cover कर लिया है next अब मैं आपको final जो हम बात कर रहे थे invalid html और css उस पे बात करते हैं और फिर आज की वीडियो को हम finalize करें invalid html का क्या मतलब है invalid html का यह मतलब है कि basically जो w3 specifications है यह main website है मैं यहाँ पे आपको open करके दिखा रहता हूँ documentation के लिए last time मैंने आपको w3 school open करके दिखाया था और उसके अलावा mdn यह basically 3 से 4 जो main कहले documentation है w3 school सबसे ज़्यादा easy documentation है इसी लिए उसमें जो information है वो भी कार मैं mdn उससे ज़्यादा complex है उसमें information ज़्यादा है और w3 यह basically main documentation है यहाँ पे rules add होती है और बाद में यह दोनों copy करते हैं तो इसमें almost सारी information है यह जैसे ही open हो जाएगा हम तब तक यहाँ पे continue करते हैं invalid HTML HTML में कुछ rules हैं जिसको अगर आप break करें तो आपकी HTML को invalid consider किया जाता है कि यह सही HTML नहीं है जिसमें से कुछ एक दो rules पर आपको भी बता देता हूँ बाकी और ज्यादा rules जैसे जैसे आप course करते जाएंगे और वो आते जाएंगे course करते दुरान मैं उनको mention करता जाँगा और फिर जब हम कुछ 5-6 या 10 rules को define कर चुके होंगे study कर चुके होंगे तो मैं उनके एक वीडियो भी बना दूँगा ताकि आपको सारा content एक जगा पे भी मिल जाए अभी के लिए HTML का एक rule है कि आप एक paragraph tag में दूसरा paragraph tag use नहीं कर सकते और उसमें मैं एक और paragraph tag यूज नहीं कर सकता यह invalid HTML है यहां से बाकी सब को remove कर देता हूँ और यहां पर मैं इसको कहता हूँ P inner और इसे भी और आप यहां से देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने invalid HTML लिकी है सेफ की है यहां पर मुझे as such कोई error नी शो हो रहा में कि अगर मेरे पास यह प्रिटियर ना होता यह यहां पर red हो गया लेकिन अगर यह extension ना होती तो मेरे पास और जानने का तरीका नहीं था यह invalid HTML यह भी मैं reset कर देता हूँ यहां पर आके अब जब मैं refresh करूँगा तो आप देखेंगे कि output क्या आई है मेरी input क्या थी मैंने एक paragraph टैग लिखा था इसमें मैं लिख देता हूँ p outer save refresh मेरी input यह थी कि एक paragraph टैग था उसमें यह text था उसी के अंदर एक और paragraph टैग था जिसमें यह text था और यह उपर वाला जो paragraph टैग है वो यहां पर close हो रहा है लेकिन यहां पर जब मैंने refresh की है तो यहां पर final output क्या ही है कि एक paragraph टैग पन है जिसमें p outer लिखा हुआ है उसके बाद वो close हो गया दूसरा paragraph टैग start हुआ है जिसमें के p inner लिखा हुआ है वो close हो गया और यह तीसरा paragraph टैग automatically generate होगी यह invalid HTML गी वज़ा से होगा है और उसी वज़ा से बेसिकली अगर मैं यहां पर कुछ यह वाला काम करता हूँ और save करूंगा तो यह format भी नहीं होगा प्रिटियर आपके document को format नहीं करता अगर आपकी जो basically HTML यह CSS है वो invalid हो यहां तो मैं save करूंगा तो यह इसको format नहीं करेगा यह एक और तरीका जाबने का अगर आपकी formatting काम नहीं कर दिया आप save करते हैं यह red हो जाता है format नहीं होता इसका मतलब है कि आपकी जो HTML है वो invalid है वो गलत है उसको say करना परेगा और एक मैंने rule यहां पर बता दिया कि टेग्स not allowed in टेग itself इसका तरीका क्या है कि आप mainly div को use करेंगे या कोई और आप section को use कर ले डिफ को use कर ले आर्टिकल को use कर ले कर ले एडर को use कर ले किसी और element को use कर ले एवन कि आप span को use कर ले कोई मसला है लेकिन पहला graph tag के अंदर paragraph tag नहीं आएगा आप span के अंदर span लिख सकते हैं यह पर चेंज कर देता हूं और और इसके अंदर मैं span inner लिख रहता हूं यह allowed span inner सेफ किया यहां पर मैं refresh करता हूं यह allowed है और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह main के format ली हो जाए है यहां पर बेसिकली मैं कोर्ट करते जाएंगे मैं आपको define करता जाओंगा और finally जब हम काफी एक basically noticeable number को कर चुके होंगे तो मैं उन सब को combine करके एक video content बना दूँगा ताकि आपके सामिए अभी के लिए यह रूल हमने study किया कि paragraph tag दूसरे paragraph tags में allowed नहीं है एरर आ जाएगा यह थी आज की video, hopefully आपको video कसंद आई होगी, video के related कोई भी question हो तो please उससे comment section में mention करें, मैं उसका जवाब दूँगा, video को like, share and comment करें, channel को subscribe करें, और bell icon को और बाना ना भूलिएगा, इस तना की और बहुत सी videos आने वाली है, हम बहुत जल्द अपना CSS का जो module है उसको complete कर ले मैं आप से मिल होगा next video में, तब तक के लिए, Allah आपस। CSS में display property की in types को study किया था, उसकी जो values हैं, जिसमें के हमने block, inline, inline block, inherit, initial और none, in values को study किया था, display property थी, आज की वीडियो में हम display property से ही continue करेंगे, और उसकी फर्दर आगे ये no values, possible values को study करेंगे, जिसमें के हम ये देखेंगे के हम एक अपनी मर्जी का custom table किस तरहां बना सकते ह हमने HTML fundamentals के section में table को properly study किया था, उस video का link मैं description में दे दूँगा था कि आप उसको पहले vote को कर ले, अगर आपने online भी नहीं किया हुआ, जिसमें के हमने properly देखा था कि table क्या होता है, उसका table header क्या होता है, footer क्या होता है, body, row, column, इन सब चीजों को हमने अच्छे से study किया था, आज की वीडियो में हम ये study करेंगे कि HTML में वो जो table के tags हैं, उनको अगर हम खुद चाहें, तो manually कैसे बना सकते हैं CSS की मदद से, चलते हैं वीडियो की तरह, मैं यहां पर chrome browser को open कर लूँगा, और साथ ही, जो code हमने last time यहां पर चोड़ा था, उसको मैं code reader में open कर लूँगा, जिसमें के हम last time display properties को study करने के बाद मैंने आपको यह भी कुछ HTML invalidate HTML के मतलिक बताया था, कि paragraph tag के अंदर अगर आप एक और paragraph tag लेग देती हैं, तो वो invalid HTML होती है, मैं इसे यहां से clear कर लूँगा, और यहां पर एक comment दे दूँगा, table related css display properties, यह हम आज की वीडियो में cover करेंगे, जो properties हम in the end cover कर रहे होंगे, वो यहां पर मैं finalize कर लेता हूँ, display, और यहां पर आप table लिखेंगे, तो आपको यह सारी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, 9 table related properties और यह 10 नहीं दे, table related properties हैं, जिनको हम आज की वीडियो में study करेंगे, मैं इन सब को यहां पर mention कर देता हूँ, ताके हम बाद में उसे mark कर से, मैं इसे यहां पर जल्दी से complete कर लूँगा और फिर हम continue, यहां पर मैंने इन सब को mention कर दिया है, अब हम continue करेंगे और start करेंगे अपनी पहली property से table, यहां पर हम दो चीजों को side by side लेके जा रहे होंगे, मैं एक जो html में table tag है, उसके थूरू एक layout बना रहा होंगा, और दूसरा same layout को हम replicate कर दे होंगे, custom जो css है उसके थूरू, ताकि हम दोनों को side by side, दोनों के मकसद को देख सकेंगे, ओके html में ये वाला जो tag है, उसमें ये वाली css लग रही है, और इस वज़ा से ये output आ रही है, यहां पर मैं एक div ले लेता हूँ और उसमें basically, इसको मैं चाहता हूँ कि ये table की तरह बहें करेंगे, जैसे कि जब हम table tag को study भी कर दे थे, तब भी हमने देखा था कि ये सिर्फ और सिर्फ structure करने के लिए होता है, mean यहां पर मैं इसको एक class दे दूँगा, dot table, sorry, class के साथ dot में ही आएगा, वो css में आता है, जब हम css में उस class को access कर रहे होते हैं, next, अब मैं चाहता हूँ कि यहां पर सबसे पहले start करने के लिए, मैं एक basic structure यहां पर बना दूगा, ताके हम front end पे कुछ देख सकें browser में, तो मैं start करूँगा यहां पर t-head से, और उसमें एक row, और finally उसमें एक t-head, यहां पर मैं id, name, और email, यह तीन चीज़ें यहां पर mention करूँगा, अब इस चीज़ को, मैं यहां पर replicate करता हूँ, अभी के लिए मैं CSS कोई नहीं apply कर रहा, मैं सिर्फ और सिर्फ इतना structure दिखाना जा रहा हूँ कि front end पे, यहां पे, क्योंकि इनको automatic CSS apply हो रही है, और वो भी मैं आपको दिखा दूँगा, और यहां पर अभी सिर्फ मैंने classes दिए और कुछ CSS में कुछ भी mention नहीं किया, तो इस वज़ाद से, यह default जो HTML div tags होते हैं, उनकी तरह अभी behave करेगा, यहां पर मैं इसी को करता हूँ, एक और div tag ले ले लेता हूँ, और उसको class दूँगा, टी head, उसके बाद मैं एक और div tag ले लेता हूँ, और उसे class दूँगा, टी आर, फिर मैं एक और div ले ले लेता हूँ, और इसको class दूँगा, टी एच, और यहां पर मैं ID, और इसको दो दफ़ार रपीट करके, नेम, और email, इसे मैं save करूँगा, और यहां पर browser में आके, refresh करूँगा, तो आप देख सकते हैं कि जो उफर वाला section है, वो as a table, शो हो रहा है, और नीचे वाला simple, क्योंकि मैंने divs को यूज़ किया है, और div को by default display block लग रहा होता है, इस वज़ा से वो तीनो individual line में शो हो रहे हैं, continue करने से पहले मैं इनको border assign कर दूँगा, border, one, और यहां पर अब आप देख सकते हैं, कि basically जो table था, उसको जो border है, एक dash border वो assign हो चुका है, अब मैं continue करूँगा, और यहां पर CSS implement करूँगा, जो मैंने यहां पर mention किया है, phead, tr, और th, यहां तक हम CSS implement करेंगे, और हम अपना output result, same बनाएंगे, जिस तरहां के यहां पर show होगा है, continue करते हैं, मैं यहां पर code editor में आ जाओगा, और यहां से style में आ जाओगा, अब सबसे पहले मैं इन, चारों classes का अलाइदा CSS section डिफाइन कर दूगा, table, और इसी को मैं copy paste कर लोगा, और नाम चेंज कर दूगा, टी head, tr, और th, यहां पर अब table के अंदर, जो मुझे display property देनी है, वो है display table, इसे मैं save करूँगा, और साथ साथ हम देखते जाएंगे, कि क्या फरकार है, refresh, अभी आप देख सकते हैं, कि कुछ फरक नहीं है, यहां पर मैं inspect कर के, आपको दिखा दूगा, कि इस table को भी, यहां पर display table मेर रहा है, बाकी जो CSS की properties हैं, वो by default मेर रही हैं, उनको भी हम not नहीं करेंगे, और यहां पर इस table को भी, display table मेर रहा है, by default इस div को, display block मेर रहा था, जो कि हमने last study किया है, लेकिन आप क्योंकि हम ने इसे override कर दिया, तो अब इसे display table मेर रहा है, लेकिन इसके अंदर जो divs हैं, उनको अभी भी display block ही मेर रहा है, तो हम अब उन्हें बैतल करेंगे, continue करते हैं, thead पर मैं दे दूँगा, display table header group, यह basically equivalent है, thead के tag की तरह, save, refresh करते हैं, तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि इसको जो मैंने assign ही है, वो ही property मिर रही है, और मैं इसको यहाँ से confirm भी करवा दूगा, कि thead को भी यही css की property assign होती है, बाकी css की property इसको भी हम study रही करेंगे, वो जैसे जैसे आती जाएंगी, कि हमारे course में तब-तब हम इन study करते रहेंगे, continue करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि tr जो है, उसको table row की display property assign हो रही है, लेकिन हमारे पास जो tr है, क्योंकि वो एक div रहाँ को class दी है, ती रहाँ की, इस वजह से वो भी display block पर ही है, मैं यहाँ पर आऊँगा, और इसको गरटूँगा display table row, यह बहुत असान है, हमने जोट, जिस tag की तरह इसको behave करवाना चाहा रहे है, जो CSS की properties उस tag को assign हो रही है, mainly अभी सिर्फ display, और कोई CSS की property नहीं, क्योंकि उसको और भी CSS की properties लग रही है, लेकिन mainly अभी सिर्फ हम इसका display चेंज करना चाहा रहे है, कि जो इसकी layout है, वो इस तरह की show हो, तो इस वजा से सिर्फ display की property, जिस-जिस element को जो assign होई हुई है, हम उसी display की property को, उसके respective जो div class element है, उसको assign कर रहे हैं, उके इसमें अगर आपका कोई question होगा, या कोई चीज ना समझाया है, तो please comment section में जरूर mention करिएगा, मैं उसको दुबारा explain कर दूँगा, और अगर मैंने अभी तक उसको explain ना किया हुआ, तो उसको शुरू से explain कर दूँगा, यहाँ पे अब मैंने इसे table row कर दिया है, क्योंकि यहाँ पे मैंने confirm किया था, कि जो tr का tag था, उसको table row के display प्रोप्री साइड हो रही है, अभी आप देख सकते हैं, कि यह tr class के साथ जो div class को display block मिल रहा है, मैं refresh करूँगा, तो आप यह table row पे चला गया, अभी सिर्फ एक चीज रहा गई है, जो कि यह th है, उसको जैसे ही मैं, जो उसकी display property proper होनी चाहिए, वो assign करूँगा, तो इसकी काफी हद तक layout आप देखेंगे कि इस तरह आजाएगी, move forward करते हैं, मैं यहाँ से पहले confirm कर लोगा, कि इसको क्या assign हो रहा है, मैंने इसको select किया, यहाँ से मैंने देखा, कि display table cell assign हो रहा है, मैं यहाँ पर आ जाओगा, और इसको display table cell assign कर लोगा, अब save करूँगा, जैसे मैं refresh करूँगा, आप देख सकते हैं, कि यहां पर correct हो गया अब इसमें एक चीज की कमी है क्यूंकि जो टी एच है वो साथ में ना सरफ और सरफ display दे रहा है display तो obviously उसको लग रहा है मैंने का भी यह कि आप इसको ही study करना चाहरें लेकिन उसके इलावा जो टी एच है वो अपने font size को font weight को bold भी set करता है इसकी वज़ा से आप देख रहे हैं कि यहां पर यह थोरा सा bold है यहां पर भी आप इसको confirm कर सेथे हैं बाकियों को भी हम नहीं देख रहें यह दो प्रोप्रीज को भी हम नहीं देख रहें तो यहां पर मैं सिरफ इसको bold कर दूँगा ताकि वो जो हमारा result है वो correct हो जाए save refresh करते हैं तो अब आप देख सकते हैं कि यह काफी ज्यादा स्टेबिल रहा है अभी बाकी सारा कुछ same हो गया है यहां पर आप देख सकते हैं कि यह table cells की तरह behavior कर रहा है और table head जो टी एच का tag होता है उसकी तरह यह जो tax है वो bold भी है जो एक चीज रह कही है वो है border आप देख सकते हैं कि यहां पर एक border अगर मैं इसको थोड़ा सा zoom in कर लो ताकि आपके लिए ज़राईजी हो तो अब आप देख सकते हैं कि एक जो border है वो पूरे table की around है और एक secondary border है जो कि item जो एक cell है उसके around है तो इस जो behavior है उसके achieve करने के लिए मैं यहां पर आऊँगा सबसे बहले हम table को border देंगे तो उसके लिए border की जो property हम निस्टरी की थी वन पिक्जल solid और gray यहां पर मैं implement करूँगा refresh करते हैं तो अभी के लिए जो outer part है वो हमें achieve हो चुका है अब जो inner part है उसको पहले हम achieve करेंगे मैं इस same line को copy करूँगा और यहां पर paste करूँगा save और यहां पर आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यह यहां पर output आई है continue करने से पहले जब भी कभी आपके पास code repeat हो रहा हो तो उसका कुछ better तरीका हो सकता है coding में programming में एक principle है die do not repeat yourself ओके कि जो आपने code लिखाया वो repeat नहीं होना चाहिए कम असकम इतनी छोटी सी जगा में तो नहीं होना चाहिए वैसे overall नहां हो तो best case होता है अब इसका क्या तरीका क्या रो सकता है हमें ये property same इस element को भी चाहिए और इस element को भी तो simple सी बात है कि हम दोनों के selector को एक निया selector बनाएंगे जो कि दोनों को select कर रहा होगा ये एक निया CSS का rule बना है जो दोनों elements को select कर रहा है और जो common property है वो वहाँ पर आ जाएगी अब एक जगा पर मैंने लिखी है refresh करता हूँ and result save है ये पहले से बहतर code है continue करते है next यहाँ पर जो एक चीज़ है वो ये है कि जो inner cell border है और जो main table का border है उन दोनों के दर्मयान कुछ spacing है उसके लिए CSS में हमारे पास property है border spacing मैं वो property यूज़ करूँगा और वो property हमने सरफ और सरफ table को दे ली है और वो implement भी mainly table पे होती है क्योंके वो table के cells को उनके दर्मयान spacing एड़ करती है तो यहाँ पे मैं border spacing पूरा लिख लोगा ता कि मुझे सर्च ना करना परे और एक pixel देखेंगे कि क्या effect आता है refresh अभी थोड़ा सा कम है तो मैं ऐसे दो pixel करता हूँ refresh करते हैं तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफी हद तक similar result आ गया है अब एक चीज़ की कभी रह गही है वो यह है कि यह जो sell items हैं उनमें जो tags है और bottle जो है वो separate है उन दोनों के दरम्यान थोड़ी सी space है अगर आप गोड़ से देखें यहाँ पे तो आपको वो space नज़र आएगी यह इन दोनों के दरम्यान तो आपको पता है कि content और border के दरम्यान जो spacing होती है वो padding होती है तो यहाँ पे हम padding यूज़ करेंगे इसके ओपर padding और मैं one pixel की padding को add कर दोगा save करते हैं refresh करते हैं तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा end result है वो बिल्कुल same है और यहाँ पर यह बिल्कुल almost same end result है हम एक दफ़ा confirm कर लेंगे यहाँ पे आए और यहाँ पर एक property रह गई है border collapse की यह property basically क्या करती है यह जो border spacing की property है यह तब ही काम करेगी जब हम border collapse को separate पर set करेंगे तो आप question कर सकते हैं कि यहाँ पे तो हमने ऐसा कुछ नहीं किया तो यह अभी हमारे लिए क्यों काम कर लिए क्योंकि by default यह separate पर ही होती है हम इसको अगर चाहें कभी तो set कर सकते हैं border collapse collapse पे कि वो आपस में merge हो जाए save करूँगा refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि end result totally different हो गया उसने क्या किया है लेफ्ट और राइट वाले टॉप और बोटम वाले बॉर्डर को collapse कर दिया जमा कर दिया इस वज़ा से जब ही आपने बॉर्डर स्पेसिंग की प्रॉप्टी को यूज करना हो और end result आप सेम ना आ रहा हो यह आ भी रहा हो रहा अगर यह सेपरेट पर सेट नहीं होगा जैसे आपने भी देखा तो स्पेसिंग की प्रॉपर्टी काम नहीं करेगी सेव करूँगा रिफ्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं कि वो वाफिस काम करने लग पर लिए यहां तक हमने चार elements को यहां फिर चार CSS की properties values को डिस्प्ले के लिए जो property values हैं उनको study कर लिए उसको मैं यहां पर separate चल लूँगा जिनको हम study कर चुके हैं ताके हम आगे continue कर सकें यह और सिरफ और सिरफ एक और यह वाली ओके यह चार हम study कर चुके हैं next अब हम more phone करते हैं और अब हम line wise चल दे हैं next अब हम study करेंगे table caption की property को display table caption यह basically आपको ability provider tag के जो हमारे पास html में caption का tag होता है जो के table के अंधर ही use होता है table tag के बाद अगर आप foreign caption का tag use करेंगे तो यह इस table की caption show करेगा यह उसके लिए use किया जा सकता है यहाँ पे मैं कर देता हूँ table using html tags ओके और अब मैं चाहता हूँ कि यह same जो caption का जो div है जो कि यहाँ पे जो काम कर रही है वो same काम मैं यहाँ पे manually करना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं एक div introduce करवाँगा जिसे के यहाँ पे मैं caption की class दे दूँगा मैं वो ही class दे रहाँ जो के html tag का नाम है ताके हम थोड़ी सी similarity क्रिये कर सके और यहाँ पे मैं कहाँ दूँगा table using css property डिस्प्ले प्रोपर्टी ओके यहाँ पे आके refresh करते हैं इसको मैं थोड़ा सा वाफिज ले आँँगा जो size है वहाँ पे normal size पे और यहां से मैं थोड़ा सा zoom in कर लूगा मैंने 200% पे zoom in किया है refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यह जो caption है यह properly जो html में define है उस tag का behavior उसके तुरू काम कर रही है उसकी तरह काम कर रही है यहां पे जबके मैंने जो caption दी थी वो जो header row है उसके बाद show रही है caption होफुली आपने guess कर लिए पार सेफ रिफ्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं कि जो end result है वो same हो गया है एक अभी difference है वो यह है कि यहां पे यह central line है और यहां पे यह basically left line है hopefully वो आपको already पता होगा हमने वो वाली CSS की property study कर ली हुई है यहां पे आपको दिखा दूगा वो property जो हमने study की हुई है वो है हमारे पास यह वाली property tax align तो इसको use करते हुए kindly इसे center align करें वीडियो को post करें और यह challenge complete करें hopefully आपने इसे try किया होगा अब हम इसे मिलके complete करेंगे यहां पे यह बहुत straightforward था tax align center safe refresh करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसका result बिलकुल same हो गया इसी के साथ हमने इसे भी study कर लिया table caption को उसे मैं यहां पे mention कर दूँगा यह हमारी पहले ही study हो चुकी है next अब हम study करेंगे table column लेकिन उसके लिए हमें पहले study करनी पड़ेगी table column और table column group यह दोनों साथ पे ही study होगी तो next अब हम study करेंगे इन दोनों properties को table column group और table column यह basically represent करते हैं जो हमारे पास HTML में tag है call group और उसके बाद call और यह हमने जब table को study कर दे थे तब ही हमने study किया था मैं यहां पर repeat भी कर देता हूं यह basically हम इसे use करते हैं किसी एक whole column को style करने के लिए यहां पर मैंने इस column को call group के अंदर हम call के tag को use करते हैं और उसमें फिर हम styling implement करते हैं आप इसको चाहें तो class implement कर दे और class मैं यहां पर इसको implement कर देता हूं call 1 यहां फिर table call 1 ताके हम उसे थोड़ा जाए differentiate कर सकें और अब मैं यहां से से copy करूंगा और यहां पर आके यहां पर इसका background color set कर दूँगा red इससे क्या होगा क्योंकि यहां पर मैंने इस call के tag को को इस call span add नहीं किया कि यह कितने columns पर अपलाई होगा तो यह by default चिरफ एक column पर जो first column है उस पर अपलाई होगा और इस property को basically अगर आपने revise करने है तो HTML fundamentals में जब हम table tag को study कर रहे थे उस में इसे detail में हमने study किया था उस video का link description में आपको मिल जाएगा अब browser में आके मैं इसे refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहां पर जो first column है उसका background color है वो यहां पर red set हो गया यहां पर दूसरा show करने के लिए कि अगर एक से ज्यादा column को select करना हो तो क्या करना है यहां प span की जो है basically attribute उसको apply करेंगे और जितने columns चाहें उतने की यहां पर value दे रहेंगे obviously अगर मैं यहां पर three select set कर दूगा तो यह technically तीन column पर ही apply होगा लेकिन यहां पर एक column इसने ले लिए यह first one बाकी बचे ही सिरफ दो तो अभी के लिए show यह सिरफ दो पर ही होगा लेकिन जैस two और इसको मैं यहां से repeat कर दूँगा two के लिए let's say green यहां पर आकर refresh करता हूं तो यह और उस बात को clear करने के लिए कि मैं एक और add करूंगा क्योंकि मैंने यहां पर span को थभी किया है और यहां पर मैं ऐसे actions कह रहता हूँ और यहां पर आकर refresh करता हूं तो इस पर apply ही हो जाएगा लेकिन क्योंकि यहां पर है नहीं था इस वज़ा से वो दो पर ही apply होगा जितना इसको बेले बादा यहां पर मैं इसको two कर दोगा ताकि वो properly full of laws सही रहे refresh अब यह जो चीज है हम यहां पर css के साथ implement करेंगे सबसे पहले यहां पर आएंगे और basically मैं एक div लेके आओंगा जिसे मैं कहूंगा कि यह div behave करे इसकी तरह call group की तरह ओके और उसमें मैं फिर एक div लेके आओंगा जिसे के मैं कहूंगा यह div behave करे इसकी तरह अब मैं सबसे पहले इसको basically वो assign कर दूँगा इसकी css.call और इससे पहले call group ओके और इससे display property आजाएगी hopefully आपने guess कर ली आओगा table column group और lastly इससे display property आएगी table column यह हो गया और अब मैं यहां पे आके अभी के लिए refresh करूंगा तो कुछ नहीं होगा अब मुझे basically next काम करना पड़ेगा कि इसको css apply करनी पड़ेगी जो भी css जैसे कि मैं फिर इसे background भी देता हूँ और purple पे set कर देता हूँ safe और यहां पे आके मैं जब refresh करूंगा तो आप देख सकते हैं कि इसने जो कॉलम है उसके background कलर को purple पे set कर दिया है हमारे पास अभी यह वाला option नहीं है जैसे कि यह call tag है उस पे span का option है जिसको का अपर हमने two पे set किया तो उसने डो columns पे वो style apply कर दिया है क्योंकि यह div element है इस वज़ा से हम यहां पे span यह वाला जो attribute है इसको use नहीं कर सकते save refresh यह यहां पे अभी काम नहीं करेगा क्योंकि basically यह है itself div element ही यह सिर्फ और CSS की वज़ा से उस पर आप behave कर रहा है कि यह call tag है इस वज़ा से yes span का जो attribute है यह इस पे काम नहीं करेगा और अभी के लिए अगर आप चाहते हैं कि यह जो styling है यह दो columns पे apply हो यह तीन पे तो उसका simple workaround यह है कि आप इसको अतनी दफार repeat कर लेंगे copy paste refresh करेंगे तो वो दो पे apply हो जाएगा यह अभी के लिए इसका workaround है इसको basically मैं personally study करूंगा और जैसे ही इसका proper official कोई way मिल जाएगा मुझे तो मैं उसे वीडियो में include कर दोगा अभी continue करते हैं और next हम study करेंगे यह दो हमने study कर लिए है इन दोनों को यहाँ पे mention कर देंगे और next अब हम study करेंगे यह हमने पहले study कर लिया अब हम study करेंगे पहले table low group को क्योंकि यह equivalent है t body के और उसी के साथ हम study करेंगे again table cell को क्योंकि इसी को use करते हैं और हम td की जो functionality है उसको लेके आए तो next अब हम study करेंगे table t body को और td को continue करते हैं और यहाँ पे मैं introduce करवाँगा t body इसमें tr आ जाएगा और उसमें फिर td आ जाएगे जो table data cell होते हैं इनको मैं क्योंकि मेरे पास table header cell तीन है तो मैं यहाँ पे table data cell भी तीन रखोगा और one एहसान नेम की जगा और email की जगा मैं basically अपनी email यहाँ पे mention कर दूँगा इसी data को मैं यहाँ पे repeat कर दूँगा और two zions और info at zions.com save करेंगे और यहाँ पे आके refresh करेंगे तो आप देख सकते हैं कि वो data जो है वो properly यहाँ पे reflect हो चुका है अब मैं वाफिज आओंगा और इस चीज़ को हम achieve करने कोशिश करेंगे custom HTML के साथ और CSS के साथ यहाँ पे जहाँ पे टी head खतम हो रहा है वहाँ पे मैं उसके नीचे एक div introduce कर वाँगा और उसको मैं class दे दूँगा T body इसमें basically मुझे T row चाहिए TR वो class हमारे पास already है TR की और finally हमें TD की class चाहिए जो के हमारे लिए अभी नीव है class TD इसको मैं copy paste कर लूँगा और basically मैं यही data copy paste कर लूँगा ताके मुझे दूबारा लिखना ना पड़े one रहसन और email और इसी को मैं copy paste कर लूँगा और सरफ और सरफ data चेंज कर दूँगा जो data होना चाहिए save करते हैं यहां पर आके refresh करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो TR था वो ठीक रहा है ना हमारे पास T body है और ना ही TD है उसको अब हम correct करेंगे यहां पर CSS में आ जाएंगे और मैं start करूँगा T body से इसको हमने display देना है table row group यह basically equivalent है T body को यह assign होता है कैसे मुझे पता है एक तो obviously documentation से दूसरा आप खुद भी check कर सकते हैं यहां पर आके आप सरफ T body को select करें और यहां पर आप देख सकते हैं कि display की property जो है वो table row group पे है अगर आपको यहां पर नजर ना आ रहा हो तो आप computed के tab में जाए मैं भी style के tab में था computed के tab में जाके वहां पर आप सर्च कर सकते हैं display वहां से confirm हो जाएगा कि यह final property है जो इसको implement हो रही है अब ही हमने इसके save किया है refresh करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहां पर यह उसने basically जो टी आर थे उसको individual कर दी है नेक्स्ट अब हम देएंगे td को styling उसके लिए हमारे पास .td और इसको हमने display की property रहनी है table cell लेकिन वहां पर जाके चेक करेंटे से पहले एक अभी हमने बात की थी do not repeat yourself अभी मैं अगर इसको देखूँ तो यह same property मुझे t h में भी चाहिए तो यहां पर क्या होना चाहिए मैंने अभी इसको explain किया था please video को pause करें जो rule था वो हमारा था do not repeat yourself code में अपने आपको repeat नहीं करना तो उसको हमने correct करना है यह property मुझे इसमें भी चाहिए और इसमें भी चाहिए वीडियो को pause करें और इसको correct करें hopefully आपने इसे try किया होगा अब हम इसे मिलके complete करेंगे basically मैं यहां पर इसी रूल को अभी के लिए update कर दूँगा क्योंकि मुझे प्रेम हो गया है जो कि हमें required था एक चीज़ यहां पर रह गही है वो यह है मैं यहां से पहले background color को खत्म कर दूँगा क्योंकि अभी के लिए वो डिस्टर्ब्टर है और उसको मैं इस तरह खत्म करूंगा कि यहां पर आके इस code को comment कर दूँगा और उपर भी refresh अब एक ची जबके यहां पर वो खाली है तो यह आपका homework है आपने इनको collect करना है और अभी के लिए आज के लिए हम इस video को यहां पर ही खत्म करेंगे क्योंकि यह काफी लंबी हो चुकी है बाकी जो हमारा एक तो इस जो issue है यह वाला इसको हम next video में collect करेंगे और उसके बाद हम continue और table footer उसको study करेंगे और inline table उसको study करने के बाद इस जो table properties की values हैं डिस्प्ले में table properties की values उनको properly finalize करेंगे यह थी आज की वीडियो आपको वीडियो संद आई होगी वीडियो के related कोई भी question हो तो please comment section में उसको mention करें मैं उसका जवाब दूँगा next video तक आपका एक छोटा स homework है वो यह है कि आपने basically यह जो यहाँ पे result है इनके against border आ रहा है यहाँ पे नहीं आ रहा इसको collect करके लाना है next video में हम इसे मिलकर भी collect करेंगे तब तक अपना क्या रखिएगा video को like share and comment करें channel को subscribe करें मैं आपसे मिलूँगा next video में तब तक के लिए लिए लाफिस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum, मैं हूँ Aysan Mahmoud and welcome to Zions last video में हमने display property की जो table related values है उन में almost 80% values को study कर लिया था आज की video में हम वहीं से continue करेंगे और बाकी जो table related value है display property की उसको finalize करेंगे चलते हैं वीडियो की तरह हैं यहां पे code editor को open कर लोगा और साथ ही chrome browser को भी open कर लोगा last time हमने यहां तक study किया था जिसमें के हमने जो table related values को अभी तक study किया है उन में है display table सबसे पहले उसके बाग display table header display table low और display table caption display table column group display table column display table low group और display cell इन properties को अभी तक हम study कर चुके हैं जो properties display की table के related हमारी रहती हैं उन में है display table footer group और inline table यह दो properties mainly हमारी रहती है last property में basically मैंने आपको एक छोटा सा टेस्ट दिया था जो कि था कि यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो table data cells हैं उनके गिफ्ट भी border show हो रहा है जबके हमारी custom table में वो border show नहीं हो रहा तो यह आपका छोटा सा एक टेस्ट था कि यहां पे भी आपने उसको show करवाना था border को हम इससे start करेंगे और उसके बाद आगे continue करेंगे यहां पे border show करवाने के लिए सबसे पहले मैं यहां पे inspect open कर लूँगा right click करके आप inspect पे click कर सकते हैं otherwise shortcut की यूज़ कर सकते हैं मैंने यहां पे shortcut की यूज़ की यूज़ की है command plus option plus i उसको दबाएंगे तो close भी हो जाएगा और फिन दबाएंगे तो open भी हो जाएगा यह macOS की shortcut की है यहां पे मैं code में आ जाता हूं और सबसे पहले यह border वाला जो issue है उसको result कर लेते हैं border जो है वो t head पे किस तरह आ रहा है कि यहां पे basically मैंने इसे border यहां पे assign की है table और t head को यहां पे आप मुझे t d को भी border चाहिए तो मैं सिर्फ और सिर्फ यहां पे dot t d उसको mention कर दूँगा यहां पे आके refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि हमारा end result जो है वो same हो चुका है अब हम next continue करेंगे continue करने से पहले एक चीज़ जो और यहां पे मुझे अभी फरक नज़र आया है वो यह है कि यह जो हमारे text है basically t h का जो table header cells है उनका जो text है वो center line है actual table में जबके हमारा जो है वो left line है उसको fully clear करने के लिए मैं यहां पे name में भी तोड़ा सा data add कर दूँगा और ताके वो काफी easy हो जाए हमारे लिए देखना refresh तो आप देख सकते हैं कि name जो है वो center line है इसी तरह id पी आपके थोड़ा सा इत्वार कर सकते हैं वो भी center line है यहां पे यह जो है वो left line है यह आपका short test है वीडियो को post करें और यहां पे जो t h है उनमें जो text है उसको center line कर होगा और इस test को complete गिया होगा अब हम इसे मिलके complete करेंगे यह बहुत ही straight forward था हमने सिर्फ और सिर्फ यहां पे t h जो है वहां पे text align center करना था save refresh और यहां पे आप देख सकते हैं कि end result अब same भी हो चुका है और better भी हो चुका है अब हम continue करेंगे और एक चीज़ जो यहां पे अभी भी रहती है वो यह यहां पे padding है यह चीज़ मुझे मिस्स होगी यहां पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास one pixel padding भी इसको assign है तो अब मुझे यह property th के लिए भी चाहिए और td के लिए भी चाहिए अगें आपका यह short test है वीडियो को post करें और यह property मुझे th और td दोनों को assign करके दिखाएं hopefully आपने वीडियो को post किया होगा यहां से मैं जो property है उसको cut कर दूँगा और यह हमारे पास already वो rule यहां पे available है यहां पे सिर्फ हम padding को assign कर देंगे क्यूंकि th को यहां पे mold और central line भी assign हो रहा है इस वजह से वो हमें th को assign हो रहा है हमें वो td पे नहीं चाहिए इस वजह से हमने उससे यहां पे mention नहीं किया refresh और अब आप देख सकते हैं कि यह बिल्कुल exactly सेम हो चुका है अब हम next continue करेंगे और move on करेंगे जो हमारी next property रह चुकी है उस पे जो के है table footer group सबसे पहले मैं actual जो text के साथ table है उसमें इसको implement करूँगा जो के है tfoot और उसमें आ जाएगा tr और इसके अंदर मैं element लियाओंगा td यहां पे basically यह आ लिए और इसमें अभी के लिए जो table header में basically data है वही same मैं यहां पे show करवाना चाला हूँ id इसको मैं repeat कर लूँगा name और साथ में email save करते हैं और यहां पे आके refresh करते हैं यहां पे save भी हुआ refresh करते हैं तो आप देख सकते हैं कि जो end result है वो इस तरह हैं कि जो उपर जो data लिखा हुआ था वो ही नीचे भी लिखा हुआ है मैं यहां पे सरफ एक change करूँगा कि basically इनको एक special class देके text center इनका जो text है उसको भी center कर लोगा क्योंकि वो मुझे end result चाहिए मैं bold नहीं करना चाहता सिर्फ center अलाइन करना चाहता अगर मैं bold भी करना चाहता तो basically मैं सिर्फ THE यहां पे use कर लोगा यह मैं class text center की class दोंगा और text align center इसको apply करके यह हमारे पास center result आगे है अब हम इस same result को implement करेंगे custom CSS setting के साथ सबसे पहले मैं यहां पे code में आ जाओंगा और जो tfoot के respective है एक div add करूँगा उसको class दे दूँगा tfoot इसमें हमारे पास div wake आ जाएगी जिसको class मिल जाएगी tr जो हमारे पास already है और उसमें basically div आ जाएगी जिसको class मिल जाएगी td जो भी हमारे पास already है और इसको center align भी करना है तो मैं text center already दे दूँगा id साथ में name और साथ में email इसी के साथ देखते हैं कि end result अभी तक क्या है क्योंकि मारे पास tr भी थी td भी थी और text center इन तीनों को already CSS लगी हुई है सिर्फ T foot नहीं है देखते हैं refresh किया तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा end result ह वो बहुत हद तक सेम है सिर्फ एक चीज़ को जो उसको समय नहीं लगी कि यह एक T foot के section में आना था सिर्फ यह चीज़ रही है उसके लिए अब मैं यहां प्याओंगा और जो T foot है उसको implement कर दूँगा display table footer group safe refresh और अब आप देख सकते हैं कि मारा end result जो है वो बिल्कुल सेम है जैसे के ऊपर है इसी के साथ हमने इस property को भी cover कर लिया last हमारी एक ही property रहे गी है जो के है inline table यह हमारी property रहे गई है उसके लावा बाकी हमने सबको study कर लिया next time हम इसे study करेंगे और उसी के साथ हमारा यह section conclude हो जाएगा table को study करने से पहले basically यह समझना परेगा कि यह जरूरी क्यों है मैं यहां पर इस table को copy paste करता हूँ मैंने copy paste किया और visually आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारे पास बहुत सारी जगा है जिसमें कि कुछ नहीं तो कमज़ कम एक table तो और आई सकता है अगर दो नहीं भी आ सकते हैं लेकिन मैं यहां पर refresh करूंगा तो वो table नीचे ही show हो रहा है क क्योंकि table की सबने के as a display block की तरह काम कर रहा है कि उसके left या right पर कोई चीज नहीं आने दे रहा है यहां पे मैं इसको इस तरह भी show करवा सकता हूँ कि अगर मैं इन दोनों के दर्मयान simple expand element यूज़ करता हूँ और इसमें लिख देता हूँ अपना ना मैसल में mode लिख देता आया बलकि इन दोनों के center में आया यह वर्टिकली की तो यहां से आप देख सकते हैं कि क्यों हमें inline table की जोरत हो सकती है मैं यहां पे आऊंगा और मैंसलों यह main जो table की class है इसको replace कर दोंगा inline table से अभी फरक यह परेगा कि यह disturb हो जाएगा refresh किया वो disturb हो गया क्योंके inline table अभी exist नहीं करती ही वो class हमारी तो यहां पे आऊंगा inline table और display inline table save refresh और अब आप देख सकते हैं कि यह हो गया अभी मसला कहां पे है एक तो इसको spacing नहीं अलाओ और collapse जो border collapse है वो नहीं अलाओ border spacing border collapse और बाकी जो border की property वो भी नहीं अलाओ तो उसको हम correct कर देते हैं अब वो हमें कहां कहां पे चाहिए मुझे बेसिकली यह जो प्रोपर्टी है यह स्पेसी और collapse वाली यह table पे भी चाहिए और inline table पे भी चाहिए एक यह आपका short test है और दूसरा basically मुझे यह border भी यह दोनों आपके short test हैं वीडियो को pause करें और इनको properly inline table पर भी implement करें hopefully आपने वीडियो को pause किया होगा और इससे try किया होगा मैं यहाँ पे नीचे आ जाओगा और सबसे पहले एक नया rule out करूँगा table और inline table का इसमें मुझे यह दो properties चाहिए एक save करूँगा refresh तो आप देख सकते हैं कि almost 50% cover हो गया है एक चीज़ रहती है जो इस inline table को border assign करना है मैं इस class को copy करूँगा और border हमारा यहाँ पे assign हो रहा है यहाँ पे basically मैं उसको assign कर दो save refresh और अब आप देख सकते हैं कि end result हमारा बिल्कुल save हो गया है और पहले से बहतर भी हो गया क्योंकि अब inline भी हो सकता है मैं यहाँ पे आके इसको भी table inline कर दूगा inline table save और refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यह हमारा end result है इसी के साथ हमने जो display की property थी उसमें table related जो values थी उनको cover कर लिया यह बहुत important है बहुत जगा पे अकाम आता है लेकिन इससे भी ज्यादा जो important है वो है basically display flex जो कि most important है उसके बात जो और ज्यादा modern और उससे important है लेकिन अभी इतना commonly use नहीं होता modern है क्योंकि ज्यादा mainly अभी जो ज्यादा basically component libraries है जिनमें board strap, ionic, material UI, art design इस तरह की और भी बहुत जारी component जो libraries है जिनको obviously इंशाला हम future में study कर दे होंगे वो ज्यादा तर अभी flex box जो display flex है उसको use कर रहे है इस वज़ा से वो बहुत ज्यादा important है और mainly हम display में display flex तक study करके वहाँ पर stop कर देंगे क्योंकि display ग्रिट पर अगर जाएंगे तो वो थोड़ा सा अभी के लिए मुश्किल होगा यह भी थोड़ा मुश्किल है लेकिन यह ज्यादा जूरूरी है इसको हम study करने के बाद display की property को वहाँ पर stop कर देंगे और उसके बाद फिर हम अपने पहले एक proper test से start करेंगे जिसमें के मैं कोई वी यह template उठा लेंगे हम और उसको clone करने की कोशिश करेंगे वह clone करेंगे और उसके आगे हम काम करेंगे जावास के fundamental से start करेंगे उसमीं पिर basic functionality add करेंगे और आगे सीखते जाएंगे अंटिल अनलस के आम अपना फुल स्टेक ड्वैलपमेंट कम्प्लीट करें इन्शालों ओके यह हमारा रोड मैप है प्रोपर नी पहले हम फ्रेंट ड्वैलपमेंट को कम्प्लीट करेंगे फिर बैक एंट पर स्टार्ट करेंगे और और मूब को किया बाकी जो हमारी प्रोप्रीज थी वो हमने लास्ट वीडियो में स्टडी किया था जिसका के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाए रहा है यह थी आज की वीडियो जिस्पे हमने डिस्प्ले में टेबल रिलेटिट जो उसकी डिस्प्ले की प्रोपर्टी की व लाइकों को दुबारा ना भूले क्योंकि इस तरह की और बहुत सी वीडियो जाने वाली है मैं आप से मिलूगा नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्ला आपिस दोंट फर्गेट तो लाइक इस वीडियो और अलसो सबस्क्राइब तो मैं चैनल